हेलो रिवन वेलकम डू पीसे अस्तारथी सो आज इस लेक्चर में हम डिस्क्स करने जा रहे हैं हमारे पॉलिटी के mcu's हो आपको ये class बहुत अच्छे लगेगी और end तक इस class को देखना बहुत मज़ा आएगा अगर class जो है आपको सारी ना देख पाएं तो आप इसको parts में डिवाइड करके इसको देख सकते हैं और आपको बहुत मज़ा आने वाला है quality जो है आपकी 50% से भी ज़्यादा इस पूरी marathon class को देखके भी cover हो जाएगी क्योंकि हमने different different exams के questions, state PCS के exams के questions, UPSC के कुछ questions और different different exams के questions इसमें डाले हैं जिससे आपको जो है quality के questions का idea हो जाएगा कि किस तरीके से examiner question पूछता है और जो है अगर आपको class अच्छी लगे तो like करना और अपने दोस्तों के साथ इस class को share करना और अगर आपको लगता है कि हमारा जो channel है आपको किसी भी माध्यम से help कर रहा है तो वो भी आप मुझे comment section में लिखके बताना और एक चीज़ और है कि अगर आपको quality के इलावा को permission नहीं मिलती जवाब के last में वीडियो के end में comments होते हैं जो हमें show होते हैं सबको show होते हैं तो उससे हमें पता लग जाएगा कि आप कौन सी class चाते हैं तो end में इस class का जो है आप message लिखना कि आपको कौन सी class और चाहिए marathon बहुत सारी मैं लेके आऊंगा तो बस आज हम start करे हैं आज पॉलिटिके mcqs ध्यान दीजिए पहले कुशन की दराफ जी फटाफट अंसर दीजिए और फटाफट जितने भी आपको सब कुछ करवाएंगे यार सब कुछ करवाएंगे जी फैडरल स्ट्रक्चर फॉर इंडिया वाजब फर्स्ट पुट फॉरवड बाइदा इंपॉर्टन है संगिया धांचे की जो बात आई थी यह पहली बार कौन से एक्ट में देखने को आपको मिले थी फर्स्ट आफ ओल फैडरल करेक्टर की बात करें तो फैडरल टर्म का मत होती है मतलब डिवीजन होती है सेंटर की पावर अपने स्टेट की पावर अपनी लोकल गर्मेंट की पावर अपनी यह जो फैडरल स्कीम वाला पार्ट है यह हमने कौन से एक्ट से लिया है डैट इस गमेंट ऑफ इंडिया आक्ट 1935 उन्नी सो पैंटिस के एक्ट से हमने इसको लिया था अंसर इसमें क्या बनेगा आपका यहां पर बहुत सारी बाते और करी गई थी जो इंपॉर्टन फेक्ट्स हैं वो याद करें जो हमारा 75 परसेंट ऑफ इंडियन कॉंसिशन है जाने कि तीन बटा चार हिस्सा सवीधान का तीन बटा चार हिस्सा वह हमने कहा लिया है एक्ट ओफ 1935 से लिया है पहला दूसरी बात यह है कि आपके 1935 एक्टenden यह जो अन्धान क्या लिए तो तो यह हमें दुबारा से जो है गुलाम बनाने की शाजिस चली जा रही है तो इन्होंने वर्ड यूज किया था 35 के एक्ट में इन्होंने बहुत सारी बाते करी थी आर भी जो है हमारा इसके अकॉर्डिंग बना सुप्रीम कोट हमारी इसके अकॉर्डिंग बनी यहां पे प्रविंशल ऑटोनोमी देगी प्रांतों के अंदर जो है शक्तियां दी गई प्रविंशल ऑटोनोमी का मतलब प्र का मतलब क्या होता है अध्यादेश यहारी करना मतलब जब पार्लेमेंट सेशन में नहीं होती तो कानून बनता है तो मतलब राश्च्टपती कानून बना सकते हैं और यहां पर और्डिनेंस पावर किसके पास थी गवर्नर जनरल वाइसरोई के पास यहां पर दे दी गई थी यहां पर यह यूपी सी के कोश्चन पेपर में 17 और 18 के एक्जाम में आया था कि ओर्डिनेंस पावर लाइस इन दा हैंड ऑफ अकॉर्डिंग तो यहां पर जैसे कि 1909 आपको पता है इसको और क्या कहते हैं मौरले मिंटो रिफॉर्म मौरले मिंटो रिफॉर्म कहते हैं मौरले यहां पर सेक्रेटरी है मिंटो यहां पर गवर्नर जैनल वाइस राय है और यहां पर सेपरेट एलक्टोरेट की बात यहां पर करी गई थी 1919 के act की बात करें आज एक बच्चे ने मेरे कोई कोश्ण भेजा था वो कह रहे थे कि 1919 के act में प्रुविंशल डायार की जो है हमारी यहां पर स्टार्ट कर दी गही थी जहनकर प्रांतों में दोईशासन, यहां पर ट्रांसफर पावर भी रखी गई, रिजर्ब पावर भी कहते हैं मॉन्ट फोर्ड रिफॉर्म भी कहा जाता है इसका मतलब क्या हो गया मॉन्टेक्यू चैम्सफॉर्ड रिफॉर्म मॉन्टेक्यू कौन है यहां पे सेकरेटरी और चैम्सफॉर्ड कोन है गवरनर्ट जनरल वाइस राई 47 का एक्ट दिखें जब हमारा देश आजाद हुआ था तो एक प्लैन था माउंट मेटन प्लैन थ्री जून का प्लैन उसके अकॉर्डिंग घुशित क्या किया गया था कि हम आजाद करेंगे देश को 15 अगस्ट 1947 को लेकिन एक कानुन उससे पहले बनता है जिसे हम क्या कहते है इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 उसके अकॉर्डिंग जो है इंडिया और पाकिसान के बीच में लाइन खीची गई और इंडिया पाकिसान को आजाद किया गया और डैट लाइन वाज रैडड क्लिफ लाइन समझा आया तुम्हें क्लियर हो गया आप लोगों को तो यह द्यान रखना समझा जी चलिए तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा थर्ड ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर यह वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई है चीक है यह वही है थर्टी फाइव का एक्ट की बाद जो हमने डिसकस कर ली है अगला अंसर बताईए शाबाश अगे शाबाश प्रिवेंटिव डिटेंशन मीं इस वर्ड का मतलब क्या होता है झाल मतलब होता है कि हमें किसी के उवपर शक को की यह हमारे देश कर लिए どेश थे सकाम कर रहा है तो हम उसको पकड़ लेते हैं उसको पकड़ लेते हैं 24 गंटे के अंदर अंदर वैसे आप किसी भी person को हम retain कर सकते हैं तीन महीने के लिए और अगर उसके बाद अगर कोई टैर्रर वगईरा होता थो तीन महीने के लिए डिटेन कर सकते हैं यहां पर प्रिवेंटिव डिटेंशन मतलब क्या है कि कुछ आपका जो है रॉंग एक्षिन दिया जा रहा है जिसके अंतरगत जो है उस परसन को पकड़ा गया और वो रीजन क्या हो सकते हैं हमारे देश की सिक्यूरिटी हमारे लोगों की पब्लिक और का मेंटेनेंस करना औ हमारे देश के foreign affairs तो इन कारणों से जो है हम उसको पकड़ सकते हैं प्रवेंटिव डिटेंशन में हम उसको पकड़ सकते हैं तो इस वर दा रीजन द्यान रखना इंपॉर्टन कोशन है तो इस कोशन का अंसर बनना था सी ऑप्शन सी ऑप्शन इस आप्शन इस राइट वा इंडिया डिस्क्राइब इंडिया ऐस देखें जो हमारा सविधान सविधान का जो आर्टिकल नंबर वन है उसके अंतरगत ही हमें बताया गया है कि जो इंडिया है वो यूनियन आफ स्टेट्स है अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन बनेगा और राजियों का एक संग क्लिए option अब यहां पर मैं आपनेमपको बताता हूं कि क्या होता है हमारा union और Oh लिखा हुआ है और पार्ट अर्टिकल वन में लिखा हुआ है नेम एंड टारेटरीज ऑफ दा यूनियन मत्लब इंडिया इजे यूनियन आफ़ स्टेट यह पहले आपके सब्सक्शन में लिखा हुआ है दूसरा पार्ट यह आता है कि जो हमारा स्केडूल है कहने का मतलब य यहां पे जो constitution है इंडिया का वो बदाता है हमें union of states के बारे में answer इसमें क्या बनेगा a option बनेगा राज्यों का एक संग है answer is one option is the correct one यहां पे एक word है quasi federal what is the meaning of quasi federal अर्द संगिया इस word का मतलब यह होता है हमारा देश हमारे देश की जो government है हाफ federal है और हाफ unitary है मैंने अभी आपको बताया था federal word का मतलब क्या होता है जहां पे जो powers होती है वो डिवाइड होती है सेंटर में local government state में अलग-लग power है लेकिन क्या होता है कि जब हमारे देश में कोई emergency पर जाती है national emergency war होगी aggression external aggression internal disturbance चल रही है तो उसके according जो है हमारा देश फैडल ना रहके क्या बन जाता है यूनिटरी बन जाता है सारी की सारी power किसके पास आ जाती है आपकी सेंटर के पास आ जाती है तो इसी कारण अगर हम बात करें इस time पे at present हमारा देश क्या है क्वासी फैडल यहां पर देखने को मिलती है लेकिन अगर आपको याद होगा आपको याद होगा यह कैनड़ा से कैनड़ा से कैनड़ा के सभीधान से हमने एक वर्ड लिया था federation with strong center federation with strong center यह वर्ड हमने लिया था इस वर्ड का मतलवी क्या है आपका कि हमारे देश के अंदर federation तो है सब की power टो है लेकिन सबसे यादा strong कौन सा है center क्योंकि जब यूनिटरी गमेंट बनेगी जब एकात्मक सरकार बनेगी जब पूरी देश के अंदर एमर्जंसी आ जाएगी तो सारा रूल कौन करेगा सेंटर करेगी तो यह आपको इंपोर्टन है अंसर इसमें ए ऑप्षिन बनेगा करेक्ट उनियन ऑफ स्टेट इस दा राइट वान यूनियन ऑफ स्टेट अर्टिकल नंबर वान अगला बताईए अगला बताईए जी परसन में चेंज बट रूल्स शूड नॉट चेंज इस अप्रिंसिपल लॉफ बदल सकते हैं लेकिन जो कानून है नियम है वो नहीं बदल सकते तो इसमें किसमें आता है यह वर्ड जी बताईए बताईए यहां पे हम अलग-अलग टर्म्स पढ़ते हैं पहले इस कोशन का अंसर देखे कि क्या बनेगा इस कोशन का अंसर क्या बनेगा परसन में चेंज बट रूल्स शूड नॉट चेंज मतलब लोग वैसे ही लोग बदल सकते हैं लेकिन रूल्स वैसी जहां पे आपका सभीधान हो कहने का मतलत जैसे हमारे देश के अंदर हमारी देश में आज यहां कोई और को उर फ्रेंट रााश्टरपती रामनात को कोई पो यह और होंγे तो इट मैंस जो लोग है वो बदलते रहेंगे लेकिन सवीधान के according जो है आपके rules regulation जो बने हुए है वो चलते रहेंगे तो यह होता है constitutional comment अंसर इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा correct answer second option is the correct one यहां पर लिखा हुआ है absolute इसका मतलब क्या होता है absolute monarchy word का मतलब होता है कि जहां पर जो रूल्स और regulation है वो मुनार्की तो ही है यहां पर मतलब जो भी इन्होंने लिख दिया बोल है नोट लिख दिया जो जो मतलब autocratic power है मतलब एक सिंगल बंदा है जो रूल कर रहा है मुनार्की यह वहां पर चीक है और यहां पर अगर कोई सविधान बन गया रिटन एविडेंस बन गे लॉब बन गे उसके अकॉर्डिंग कुछ भी चेंज नहीं होने वाला एपस्लों ओनार्की के अंदर कुछ भी चेंज नहीं होने वाला लेकिन हां यहां कि मुनार्की में जो बंदा है वही जो जिसने बुझा बोल दिया और चुछ और बोल दिया वैसा ही होगा अगर सभिधान बन भी गया तो कोई कानून लिखित नहीं है वो कॉन्वेंशन से चलते हैं कॉन्वेंशन का मतलब जो बोल दिया वैसे ही आपका कानून है लॉज जो आपके automatically होते हैं वही चलते चलते चले जा रहे हैं तो डैट इस अन रिटन सपरते हैं जिसमें लोकसभा के लक्ति लोяться राजय सभा के लेक्टि लो स्टेट लाट सेट लाएकटर लोग इसमें पाटिसपेट करते हैं कोई नॉमिनेटर रुप नहीं करता ना ही आपके जो अधियोव पपड़नी है लोग द्वारा। तो इस question का जो answer बनेगा वो बनेगा B option, that is सविधानिक सरकार, answer is B option is a correct one, B option, constitution government word का मतलब क्या होता है, ये word देख ध्यान से समझेए, इसका मतलब होता है, एक limited government, मतलब एक सरकार, छोटी सी सरकार है, जिसके अंदर जो है आपके constitution rules ने, constitution rules बनाए हुए हैं, जिसके उसको सीमि बताईए, एक बच्चा बूझ रहा है कि सर, आप इतना ज्यादा content कैसे याद रखते हैं, मैं आपको एक चीज बता दू, मैं बहुत hard work करता हूं, मैं अपनी videos भी दुबारा से सुनता हूं, मैं आपको सही बताऊं, ठीक है, जो मेरा content होता है, जितनी मैं classes लेता हूं, मैं बहुत बार discuss करता हूं, मैं paid course के अंदर मैं अलग से बढ़ाता हूं, YouTube मैं अलग से बढ़ाता हूं, तो बहुत सारी चीज़े होती हैं, जो मेरे already दिमाग में चल रही होती है, और यही चीज़े होती है, जिससे मैं चीज़ों को link कर लेता हूं, तभी मैं हमेशा आपको यह मैं कहता हूं कि आप नए content की तरफ आप जब जाते हो ना, तो आपको अच्छा लगता है कि मुझे यह चीज़ आगी, यह चीज़ आगी वो लेनी भी चाहिए, no doubt नहीं लेनी भी चाहिए, बट ऐसा नहों कि जो आपका previous जो आपने पढ़ रखा है, वह भूलते चले जा र करते हैं, मेरे से बफादारी मत करो, या किसी और टीचर से बफादारी मत करो, आप अपने से बफादारी करो, जो आपने पढ़ लिया भाई, पढ़ लो इसको, मैं अगर कुछ कल को नई क्लास ले हूं, इसका मतलब यह नहीं कि वो देखनी है, कल को को दूसरा टीचर को औ और नहीं क्लास ले आए तो इसका मतलब नहीं वह देखनी है जो आपको पता है आपको चीज़े आती है पहले उसको रिवाइस किया नहीं किया चीजे तो नहीं नहीं लेकिन पढ़ना आपने हैं चलिए जी बीचरी फॉलिंग हुए ऻृप विचर अफॉलिंग इसनौत अफौट बताएय कि शाबाश बहुत बढ़िया नहीं अ Silenceberry कि कि आन्दर चाहर चीज़े होती है एक तो पॉपलेशन होता है लांड होता है ग Covernity, Samproob DA. इसका मतलब हमारे स्टेट का कौन सा पाट नहीं है, आरमी is not the part of the element of the state. आरमी is not the element of the state. ये चार elements होते हैं, population, land, government, clear, ये दियान रखी important है. अगर मैं बात करता हूँ, population और land की, ये दोनों की बात करता हूँ, ए और बी की अगर मैं बात करता हूं तो यह क्या बनाते हैं हमें physical basis हमारी state का physical basis बनाते हैं physical basis जा हम बता सकते हैं material basis ठीक है यह दोनों चीजे government की बात करता हूं sovereignty की बात करता हूं government की बात करूं sovereignty की बात करूं तो यह हमारे देश का political basis और spiritual basis बनाते हैं बेस बनाते हैं spiritual बेस बनाते हैं हमारे देश के अंदर political और spiritual बनाते हैं तो इस कोशन का अंसर क्या बनने वाला है आपका सी ऑप्शन बनेगा मैंने आपको बताया है कि अगर आपके concept clear है एक्जाम में आपको नहीं रोख पाएगा और आज जितने हम कोशन डिसक्स करेंगे पूरे के पूरे जो है आपके कॉंसेप्ट बेस कोशन है बहुत आदे पिछेदे जो होंगे वह नॉर्मल होंगे अधरवाइस पढ़ने वाले हैं यहां पर देखेंजी अलिमेंट के अंदर यहां पर एक का मतलब यह होता है कि हां आपके पास पावर है वो आप किसी के अधीन नहीं है आप अन-कंट्रोल वे में आपको पूरे तरीके से काम कर रहे हैं बस आपको एक गन्ट्रोल करने वाली जो चीज है वो आपकी लॉँ है गमेंट आपको कार रही है बट अधरवाइस ऐसा न सब्सक्राइब का मतलब होता है आपका डाइस संप्रूवता संप्रूवता चलिए अंसर बताइए इसका शाबाश ओट इस आप बेसिस ऑफ दा क्लासिफिकेशन ॉफद घुमेंट ८ेज ईनिटरी आण फेटरल उनिटरी गंट्रेणार फेड्रो'm और relationship ब्लेशिप बेइसकीटेशीफ चान करिए हम ने अभी बात करी सरकार और प्रेजिदेंशल सरकार में होता है क्योंकि पार्लेमेंट में पार्लेमेंट में होता है आपका एक्जिकुटिव इस्पॉंसिबल तो लेजिसलेचर और प्रेजिदेंशल में क्या होता है पूरा का पूरा एक्जिकुटिव ही कौन है आपका डैडिस प्रेजिदें करेंट होती है वहाँ पे सेप्रेशन और देखने कव को मिलती है वहाँ पर शोती है तो यह आपका रिलेशन होती हर यह बनेगा तो इस कोशिन का जो अंसर बनेगा वो बनेगा थर्ड ऑप्शन लेशेशेप इन दा लेश्याचर एक्जीट एंड जुडिशन गलत है यह आंसर इसमें क्या बनेगा थर्ड ऑप्शन थर्ड ऑप्शन बनेगा करेक्ट वान येस दिखें एक लकी नमबर आ गया हमारा यहां पर जो जितने बच्चे देख रहे हैं लकी नमबर चल रहा है 786 तो मतलब यह 786 जितने बच्चे लाएं देख रहे हैं इनका बला होगा चले अगला अंसर देखें क्या कहता है स्टेट ऑप्रेट्स रूप राज्या जो होता है किसके माध्यम से संचालित होता है राज्या जो हूती है राज्या जो होता है घर्मनेंट जो होती है वह किसके है काम करतीए येस बदाएं कि रधा सकते हैं से कोई भाट नहीं हें एक 1786 हो जाएंगे इस प्रिश के तुरु और पार्टी नहीं अप्रह पार्टी प्रजिटरट गर्नन को सही है जो बंसमें बनेगा अच्छा नष्म ने बहुत में बहुत बहुत आता है कि जो पॉलिटिकल पैंटी होती है यह कहां पर mention है किस article में mention है यह किसी article में mention नहीं है हमारी political parties के बारे में political party का जो mention है representation of people act 1951 में इसका mention किया गया है और दूसरा बात आपको एक amendment हुई थी मैंने आपको बदाया था 52nd amendment act 1985 जिसमें हमने discuss किया था anti defection law जाने की दल बदलने की विरुद्ध कानून अगर कोई दल बदलता है तो उसके according जो है यह लोग जो है आपके आपके इसको रिमूव कर सकते हम उसको हटा देते हैं कि आप member of parliament नहीं है जा आप जो है लोक स्टेट assembly के member नहीं है तो वो तो concept ह आगे बट इतना आपको पताना चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टी 52nd amendment act के अंदर भी लिखी गई है 10th schedule anti defection law के अंदर लिखी गई है तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा c option government is the correct answer चलिए अगला अंसर बताईए चलिए शाबाश कोशन बताईए कोशन पहले द्यान से समझे क्या बोला है नौट पूचा है कि इन में से कौन सा मेंबर नहीं है drafting committee जिसने ड्राफ त्यार किया था और उसके चेर परसन कौन थे डॉक्टर बीमराव अमेदकर यह चेर परसन थे और इस कमैटी के अंदर टोटल लोग थे साथ साथ लोग थे और इसमें अल्लादी कृष्ण स्वामी भी थे चीक है गोपाल गोपाल अचारा अयंगर चीक है प्रेजिडेंट थे यह कॉंसीशन असेंबली के समझाया अधरवाइस नौध इसमबर उन्नी सो चालिस को भी एक प्रेजिडेंट बैठे थे उनका नाम क्या था डैट वाज नौध इसमबर को प्रेजिडेंट का नाम था जो है सत्व बताईए कौन थे सचीदा नंद सीना सचीदा नंद सीना सिर्फ एक दिन के लिए बिठाए थे तो 11 को यह कर दिये गए थे अब तीन लोग तो यह हैं चार चौथा कौन था डैडिस के मुंशीज भी थे ठीक है मुहमद सदुल्ला संध यह भी थे और बी यल मितर बी यल मितर यस हां बी यल मितर को रिप्लेस किसे ने किया था यह न माधवराउं ने किया फार टीक है कितने ओगे दीपी खेतान NAजी को हो रिप्लेज किसे किया था कृष्ण मचारा टो इस कोशन इस आप थर्ड ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर राजिंदर परशाद रिज़ा करेक्ट वान समझ आया अब यहां पर कुछ इंपॉर्टन परशाद के अगर मैं बात करता हूं डॉक्टर राजिंदर प्रशाद जी की डॉक्टर राजिंदर प्रशाद जी जो है रूल आफ प्रसीजर कमेटी के भी प्रेजिट थे रूल आफ प्रसीजर कमेटी उसके प्रेजिडेंट कौन थे डॉक्टर राजिंदर प्रशाद डॉक्टर राजिंदर प्रशाद जो है एड होग कमेटी बिठाई गई थी एक किसकी एड होग कमेटी ओन नैशनल फ्लैग राश्टिय ध्वज की उपर राश्य जंडे की उपर उसके भी प्रेजिडेंट कौन थे डॉक्टर राजेंदर प्रशाद जी थे समझ आया आप लोगों को यह समझ आया हाँ अब एक चीज कमेटे के लिए एक सपेशल कम है बिदा गए थी समेशल कमेटी टू एग्जामीन सपेशल कमेटी टू एग्जामीन था ड्राफ्ट आप दॉस्वामी भी था यह दिहां रखना एक श्चन का समझाया लोगों को कि समझाया तुम्हीं येस स्पेशल कमेटी टू एक्जामीन दा ड्राफ्ट ऑफ दा कॉंस्यूशन उसके कमेटी के चेर परसन को थे अल्लादी कृष्ण स्वामी लेकिन अगर नॉर्मल कोशन बूचा कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेर परसन कौन थे तो आपका अंसर मैं एक दो पॉंट आपको बताना चाहूंगा डॉक्टा राजेंदर पशाजी जो हमारे देश के फर्स्ट प्रेजिजेंट थे आजाद भारत के राश्ट्रपती पहले राश्ट्रपती दो बार बने थे इनको हम गांधी ऑफ बिहार भी कहा जाता है जब हमारा सविधान बनना था एक इंटेरिम कमेंट बंठाई गए थी 1946 में अंत्रिम सरकार टेंपरीरी सरकार उसमें जो है फूड और अग्री कल्चर मिनिस्टर कौन थे फूड अग्री कल्चर मिनिस्टर ते डॉक्टर राजेंदर पशाज आजाद भारत के पहले राश्ट्रपती थे इन्हो इंडिया विंस फ्रीडम इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक किस ने लिखी है यह लिखिए अबुल कलाम अजाद जी यह भी याद करिए अबुल कलामा अजाद कौन है हमारे देश के पहले एजुकेशन मिनिस्टर दा यंगेस प्रेजेंट ऑफ आए-ंसी द लॉंगेस टे एजुकेशन डे क्लियर यह पॉइंट्स याद रखिए तो इस अर्वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट चलिए अगला अंसर बताईए कि शाबाश शाबाश बहुत बढ़िया कि देखता हूँ आपको कितना पता है इन चीजों के बारे में कितनी त्यारी चल रही है आप लोगों की कितने कॉंसेप्ट आपको क्लियर है हर कोशन के उपर दिमाग लगने वाली चीज़ है सिर्फ यह नहीं है कि हाँ आपने कोशन देखा और टिक्क्या और चले गए ऐसा नहीं है दिमाग लगाने वाले कोशन आप्शन पी ध्यान पे ध्यान से देखके चलिए जी बहुत बढ़िय विच्व फॉलिंग एक्ट टरिटोरिल डिवीजन ऑफ दा गवर्नेंस इंडिया वाउस डण बारत में शाशन का शेत्रिय विवाजन किया गया तो कौंसा एक्ट था यह बढ़ा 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 जैंतar अब यहां पर देखे ध्यान से समझे यह वर्ड उण्होंने कोश्चंकर अर्शंच कर दी जब कोशच्ट के लेइं चैंज होगि तो आपके अंसर सब के में यह हो सकता करा है यह हो सकता है वह वो सकता है लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाओ पावर्ज पहले किसके पास थी इंग्रिश इस इडिया कंपणी के फिर उसके कहां पर चली गई थी आपकी डैडिस कुईन के पास चली गई थी फिर कुईन के बाद तो भाई वही तो चला रहे थे सरकार आगे तो उसके बाद सब्देशी मुमेंट यह वह वह पता यह आगे सब्देशी आंदोला फिर सब्सक्राइब बहुत सारे इक्ट आते गई वो तो अलग चीज है लेगिन शेत्रे विवाजन जब उसके बोला था कि टेरिट्री स्की उपर मेरा कंट्रोल है वो मेरा कौन था डैड्वास कुईन का कंट्रोल है अब क्यून रूल करेगी जाने के इंग्लिश इस्ट इंडिय कंपनी का रूल खतम और क्विन के पास पावर आगी टेरिटरीज की उपर अब किसका रूल होगा क्विन का रूल होगा तो यह कौन सा एक्ट था यह था गर्मेंट ऑफ इंडिया एक्टर 1858 अंसर इसमें वन ऑप्षिन बनेगा और अंसर धिमाग लगाओ थोड़ा सा अच्छा दिवस अच्छा गुड़ गवर्नेस एक्ट इट्स नॉट दे इस एक्ट सुशासन का जो कानुन बनाया गया था 1858 बनाया गया था मैंने अभी गुड़ गवर्नेस डे लिख दिया था 25 दिसंबर को होता है वह अटर्वारी बाजबहींजी की बर्थ एनिवर्सर की सिदान्त खत्म किये जाएंगे क्या यह तीनों बातें पूरी होई थी नहीं इन्होंने धरम में दखल अंदाजी बंद कर दी थी क्योंकि इनको पता लग गया था हमने धरम पे ऊपर थोड़ा सा बात करी डैडिस 1857 के अंदर यह एंफील्ड राइफल लेका है जिसमें क लेका है जे और से नहीं पर वाहन पर आपके भारतिय शासन चल रहे हैं बारतिय हैं तो वहां पे हमाद우 रहीं हैं यह जवाब देगा distracted सेक्रेटरी जनरल बैठेगा कहां पे इंडिया हाउस में जो लंडन में है और वहां पे जो भी जब बात पहुंचेगी वह कुईन के पास पहुंचेगी तो यह बात हुदी आपकी टेरिटोरिल जो है गवर्नेंस की तो इसमें वन ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर लैंगुस क्या तुम्हें पेपर में ऐसे ही कोशन आने वाले है मैं तुम्हें बता दू मैं ऐसे नहीं कहा रहां कि कोशन आज गा कोशन लैंगुस देखे doubled कर गया वह एग्जामिनर वहां पर आप भी घूमW by जब रट नहीं हो Smith선 का रप रट्टे मार ले दस कोशन रट्टे मार ले तो दस के दस ही आगे concept clear नहीं है तो कुछ clear नहीं है आपका तो इसमें अंसर वन बनेगा 1861 की अगर हम बात करते हैं 1861 की बात करते हैं यहां पर बठाया गया नॉन ओफिशिल मेंबर को फर्स टाइम यहां पर बिठाया गया 1892 की अगर हम बात करते हैं 1892 एक्ट की बात करते हैं तो 1892 में पहली बार indirect elections की बात आई अपर्त्यक्ष तरीके से election की बात आई और यहां पे budget discussion की उपर भी बात करी गई तो इस question का अंसर बनेगा वन ओप्शन गर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 इस दा करेक्ट वान 1888 का एक यह गोशन भी देखते हैं कि कितने लोग सही करते हैं कि जी विच टाइप ऑफ डैमोग्रेसी डूई फॉलो इन इंडिया हमारे देश में किस तरीके का लोग तंत्र है डैमोग्रेसी है देखिए अगर हम बात करें डैमोग्रेसी इस वर्ड का मतलब होता है गम्मेंट टू सब्सक्राइब लोगों के लिए लोगों ने ही बनाई है तो यह वर्ड किसकी थी तो यह थे अबरहाम लिंक्त जी के अबरहम लिंक्त औरहां है है कि हम लोग अपने रिपर्जेंटिटिव को चुनते हैं जैसे आप इलेक्शन में करवाते हैं एलेक्शन में आपकी एक कॉंसिटेंसी का आपके महले का मतलब स्टार्ट फॉर्म दा लोकल गर्मेंट मुंसे पैरेटी फिर पंचायत फिर स्टेट फिर आपके एंपी सेंटर तो मतलब क्या हो गया लोकल जगह से भी स्टार्ट करते हैं तो एक एरिया एक ऐसे बढ़ते चले जाते हैं तो उसमें आप लोग पार्टिस्पेट करते हो और आप लोग वोट देते हो वोट देके एक बंदा चुना जाता है वह बंदा आगे जो जहां पर बैठेगा वहा कर राने में लोग सिधा वोट करते हैं कानून के लिया जैसे डिक डेमोग्रेसी देखने को मिलती है सुजदल toss and देखने को यह रिपरेजैने को मिलती है और यह पर वोट करते हैं और वहमारे liekानुन बनाते हैं अ कि चलिए अगला ऐनसर बताएं इंडिया इस रिपब्लिक मेंली बिकॉज बदाइए इंडिया को हम गन्राजिय की रूप में मानते हैं गन्राजिय बोलते हैं और हमारा फर्स रिपब्लिक डे जो है हमने सेलिवेड क्या था 26 जनवरी 1950 को कि अब बताओ कि हमारे देश को डिपब्लिक क्यों कहा जाता है यह तो आप बता सकते हैं अजी अरे भाइस अम आएंगे सब में आएंगे सब में आएंगे को चाहे आपका कोई बिएक्जाम हो इंडिया कोई पी एक्जाम सब में ऐसे कोशन देखने को आपको मिलेंगे इंडिया Is एक बच्चा पूछ रहा है इसमें से कि यह पेड़ कोट्स के अंदर कोशन है बिल्कुल ऐसे कोशन और भी बहुत सारे मेंने डिसक्स किये गए हैं इंडिया इस इस रिपब्लिक मेंली बिकॉस क्यों कहते हैं बिकॉस इट्स हैट ऑफ दा स्टेट इस एलेक्टेड वान डैडिज राष्ट्रपती जो है वह आपका मुख्या चुना गया है लोगों द्वारा चुना गया है अंसर इसमें वान ऑप्शन बनेगा बाकी तो ऑप्शन पढ़ने की जुरूत भी नहीं है अगला बताईए यह तो आप बता सकते हैं जब भी आप इलक्षन देते हैं अरे अप्शन नहीं पढ़ने की जुरूत थी वह सीधा आपका पहला अप्शन ही था वह चलिए अगला अंसर बताईए विच ऑफ दा फॉलिंग कैटेगरीज ऑफ दा सीटिजन ऑफ दा प्रि इसक्राइब करते हैं तो किसको आपके जो है कैटेगरी नहीं है बॉतर की वॉटर बोला है उन्हें बॉटर मतलब कि हम वोट कर सकते हैं चाहे बंक्रफ्ट हो तब भी वोटिंग करोगे आप love क्राइप किया हो तभी है कर hell वोट करसकते हैं मंतल़ छो है आपका क्रैक्टीरिया क्या नहीं है नौ को dryer चर्टरर यह एक जो 326 है आपका Right to vote उसकी बात कर रहा है Right to vote की बात कर रहा है यह Right to vote का मतलब Right to vote मतलब 18 और 18 प्लस वाला परसन जो है वोट कर सकता है जिसे आप Universal adult franchise Universal adult suffrage वर्ड यूस करते हैं और 326 में लिखा गया है यह और इसके एक्ट हुआ था 1988 का और इंप्लिमेंट हुआ था 89 में जब हमारी पहले एज थी 21 साल वोटिंगी एज थी अब हमारी 18 साल वोटिंग एज है अठारा और अठारा प्लस तो राजीव गांदी जी की गवर्मेंट में यह पास किया गया था तब यह कुछ भी नहीं था नौन रेजिडेट से टिजन का कोई भी वर्ड नहीं था की उपर में एक बात करना चाहूंगा कि जो हमारे डे होता है हमारे देश में हम सेलिब्रेट करते हैं करते हैं नौ जनवरी को इसी लिए सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि नौजबरी नवरी 1915 को गांधी जी इंडिया में आये थे भारत आये थे इंग्लेंड से तो स्वरी साउथ एफ्रिका से तो यह आपका जो है देखने को मिलता है अन्राइट अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर नॉन डेजिडेंट सिटीजन का कोई भी पार्ट इसमें नह लिए और लून चुकाने में आपने मना कर दिया कि हम नहीं चुकाएंगे तो बैंक आपको गोशित कर देगी चाहिए आप इंडिया में ऐसा थोड़ा है कि हाँ आपको विजे माले ही होना बढ़ेगा तो इंडिया में बहुत सारे लोग बैंक्रप्ट है आपने सुना नह अगर आपने अगर आपने अगर आपने लून ले रखा है नहीं आपने आपका जो है तो उसमें क्या होगा एक आरबे की तरफ से वहां पर लग जाती है डैडिज एन पी एंपिए नौन परफॉर्मिंग एसेट्स क्या देते हैं बैंकरप्टी हो जाते हैं आगे जाके फि कोशन क्या है इन में से हमारा पॉलिटिकल राइट क्या है राजनितिक अधिकार इन में से कौन सा है वट इस दापॉलिटिकल राइट हे पॉलिटिकल राइट बताईए इन में से कौन सा है जी शबाश बताए बताए ये पॉलिटिकल राइट इन में से कौन सा है कि आप पाटिस्पेट कर सकते हैं सिविल और पॉलिटिकल लाइफ आफ दा स्टेट स्वी विडाओ डिस्केमिनेशन तो इसमें जो आर्टिकल है वह है राइट टू contest election right to contest election is the political right answer is me be option बनेगा right to freedom आपका fundamental right है right to equality before law यह आपका fundamental right है right to life आपका fundamental right है right to freedom जो है article number 19 से 22 तक आते हैं equality वाला जो article यह 14 नंबर में आता है लेकिन equality वाले 14 से 18 तक आते हैं और right to life वाला 21 नंबर article में आता है तो यहां पर answer क्या बनेगा बी option right to contest election is the political right अब मैं आपको election commission के बारे में बताऊंगा election commission जो है independent body है हमारे देश में article 324 नंबर में लिखा गया है election commission के बारे में election commission का कारेकाल कितना होता है छे साल retirement age 65 दोनों में से जो पहले हो जाएगा वो इसके according हम उसको retirement दे देंगे तो इस question का जो अंसर बनेगा वो बनेगा बी option right to contest election is the correct answer right to contest election पॉलिटिकल राइट में देखे नैचरल जस्टिस लाइक फॉर एग्जामपल इंडिविजिल पॉलिटिकल फीडम और इंक्लूट राइट अव इंडिविजिल फीडम फॉर्ट यह आपके इंडिविजिल फॉलिटिकल फीडम मतलब यह फंडमेंटर इट क्यों पर बात कर रहा है राइट तू पार्टिसपेट इन दसीविश सोसाइटी अंड़ पॉलिटिक्स यह आगे कोशन की तरफ चलिए शाबाश 947 टाइम भी इतना हुआ है बच्चे भी इतने बैठे हैं 947 तुम कहीं और दुन तो नहीं लगा गया उपर भगवान के साथ चलिए बहुत बढ़िया चलिए शाबाश अच्छा है अगला कोशन देखे जी क्या गयता है विच और फॉलिंग के सिस्टा सुप्रीम कोल है ड़ा फंडामेंटर राइट सार अनमेंडेवल मतलब क्या है कि हम परवर् रखतन नहीं कर सकते यह कौन से केस में दिया गया था जल्दी सी जल्दी बताईए बश्यहाब कौ से केसे बोला गया था जी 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 ये यह बोला गया था गॉलकनाथ गोलकनाथ केस के अंदर इसमें डी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर 1967 में हमारा गोलकनाथ केस हुआ था और यहां पर सुप्रीम कोड ने बोला था कि सुप्रीम कोड जो है आपकी जो है फंटामेंट राइट्स कभी भी अमेंड नहीं कर सकते पार्लेमेंट कैन नो अथॉर् नंदा भारती केस है जो आपका 1973 में आया था और इसने बोला था कि हम सविधान में कुछ भी चेंजिस करें लेकिन आप बेसिक स्रक्चर ऑफ दा कॉंसलिशन को खतम नहीं कर सकते नहीं इसको अमेंड कर सकते हैं लेकिन बेसिक स्रक्चर है क्या वो हमारे सविदान में नही बताना चाहूंगा 1973 में ही हमारा प्रोजक्ट टाइगर चला था यह याद रखना प्रोजक्ट टाइगर चला था ठीक है अंसर इसमें फोर्ट ऑप्शन बनेगा गोलकनात केस अगला बताईए consent of the people means consent of देखे छोटा सा वर्ड है बहुत इजी सा वर्ड है लेकिन गडबड करने वाला वर्ड यह है कि मतलब क्या होता है क्या मतलब ऐसी इसका the consent of the people means consent of क्या होता है police chanique भी जब हम वोट करते हैं वोट करते हैं किसी भी परशन को मतलब एक्स वाइज-ड को किसी को स्वासन को चुणना तो हो सकता है आप आपने उसमें वोट नहीं किया उस इलेक्षिन में वोट नहीं किया सब्सक्राइब को कि इस पर्शन को वोट करना था मतलब हमने इन में से चलो तीनों में से एक बंदे को चुनना है और यहां पर हमारे स्टेट में सो लोग हैं सो लोगों में से 50 लोगों ने वोट किया और 50 का मतलब क्या होता है that means majority of the people कहने का मतलब यह होता है majority of the people Adi kaash logo ने जो है उसको चूना है answer इसमें क्या बनेगा see option bannay got correct answer see option नहीं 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 4th option नहीं बनेगा 911 बनेगा 92 बनेगा three option बनेगा correct answer that is the majority of the people clear answer us makes you option बने करेक्ट अंसर मिजरेटि ओधापीपक यैस ठाँप्षिन बने हां करेक्ट अंसर अध्य पढ़िय स्कोशन को पहले कि पहले स्कोशन को पढ़िये और ंताल जाज तुम कहां पे हो पता लग्या तुम में यस तो है बिलकुल शी है हाँ बाई हाँ बिल्कुल हमने ये question discuss किये हैं हमारे paid course के अंदर ऐसे question discuss किये हैं बार बार मत पूछा करो बिल्कुल किये हैं हमने discuss किये हैं ये नो पर्सन शेल बी a citizen ऑफ इंडिया if he has कोई भी व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा जदी उसके पास क्या होगा भारत के नागरिक बनने के लिए आपको पांच चीज़ों की जरुरत होती है बाइबर्थ मैं एक वर्ड बताता हूं ब्रैंड एक वर्ड होता है ठीक है तो इसी तरीके से जो है यह आपकी पांच चीज़ें यहां सकते हैं जातव का जनम यहां पे हुआ तरहेंगे आप यहां से रह रहे थे इंडिया में काफ़ी टाइम से रह रहे थे नैच्रल तरीके से रह रहे थे आप पर रिजिस्ट्र मतलब वह आपको अर्टमेटिक लिजो है हमारी इंडिया की सिडिजनश्प मिल सकती है आपके माता-पिता यहां के होने चाहिए तब भी आपकी citizenship हो सकती है तो यहां पर क्या बनेगा तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा लिव डिन ए फॉरंड कंट्री फॉर मोर देन फाइव यह गलत हो गया यह पॉइंट कॉन्विक्टेड और वाइए फॉरंड कोट अप्ड लॉक गलत हो गया वॉलिंट्री एक्वाइड शीड रिजन है उसके जा तो हमने दूसरे देश की citizenship ले लिए अपनी मर्जी से जा फिर हम किसी जो है यह ऐसी क्रिमिनल एक्टिविटी में involved है जो हमारे देश के अगेंस्ट है जैसे टेरिस्ट वगएरा ठीक है तो उसको हम कहा देता है कि यह देश की citizen नहीं है जा फिर आपके देश ने टर्मिनेट कर दिया आपको टर्मिनेट का मतलब क्या हो गया कि हाँ आपने दूसरे देश की citizenship ले लिए जा उदर ही रह रहे हैं आप लो तो हमारा देश जो है टर्मिनेट कर सकता है अगर आपने उदर की सिटीजिन ले ली है तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा सी ऑप्षिन डाइज वोलेंटरी एक्वाइट सिटीजिजन शिप ऑफन अनधर कंट्री अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करक्त अंसर सी ऑप्षिन अच्छा एक चीज मैं आपको बताता हूं सिटीजन की बारे में बात करेंगे सिटीजन शिप आप से पूचा आता है सि मैं अगर हमने सीटेजन शिप किसको देनी है तो वह किस मनतरालिया के अंदर काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ ओफॉमाफ एर चेंदर काम करते हैं सिटीजन शिप हमें चीज़ें आप बोलते रहते हैं यह पीडिएफ चाहिए भाई पढ़ ले पढ़ ले ठीक है पढ़ ले मतलब पढ़ ले मैं यहीं कहूंगा पढ़ ले in the constitution of India the fundamental rights भारत के सविधान में मौलिक अधिकार क्या है what is this क्या है यह चीज जल्दी बताईए शाबाश बहुत बढ़िया इडिज फॉर्म डे पार्ट ओव दा ओरीजिनल अक्ट में हमारे देश में फंडामेंटल डूटी एड करी गई थी और वह दस फंडामेंटल डूटी थी लेकिन यहां पे क्या वर्ड यूज कर रहा है वह फंडामेंटल राइट आप में से इतने बेकार तो नहीं कोंगा मतलब जो कहते ना कि जल्दबाजी में रहते हैं जल्दबाजी में तो वह अंसर करके एंगे यह फॉर्थ वाला ठीक है यह निपढ़ेंगे कि फंडामेंटल राइट बूच रहा है वह बस देख लेंगे 42 अमेंडमेंट्मेंट को ऑप्शन में दे दिया तो मतलब लगा दो डी ऑप्शन लगा दो फंडामेंटल डूटी दस फंडामेंटल डूटी एड़ करिए स्वान सिंग कमेंटव की रिकोमेंडेशन थी USSR से बोरो करिए तो दस फंडामेंटल डूटी एड़ करी और ग्यारवी फंडामेंटल डूटी एड़ करी थी हमने 42nd amendment act 1976 के according clear तो इस question का अंसर क्या बनेगा आपका a option बनेगा correct answer यह तो भाई original थे fundamental right के लिए हमारी committee के chair person कौन थे fundamental right की committee के chair person थे बल्लबाई पतेल याद रखिए important है जब हमारा देश आजाद हो रहा था जब हमारा देश आजाद हो रहा था तो आजाद होने से पहले भी fundamental rights की बात करी गई थी वो कहां कहां पर बात करी गए थी पहली बार बात आई थी 1922 1928 की नहरु रिपोर्ट में बात आई थी पहली बार तो यह रिपोर्ट जो यहां पर पास हुआ और fundamental right का resolution का जो ड्राफ्ट था वो त्यार किस ने किया था जो आहलाल नहरु जी ने त्यार किया था ध्यान रखो पड़ो ध्यान से यह समझाया अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्शन मैंने बोला था कि गलती यहां करने एकजाम में नहीं मैंने यह नहीं कहा था कि यहां पर जो कौशन उसको आँखे बंदगर कि टिक करते जाना है यह भी निकाए तो मैंने जब बोला है ध्यान से पढ़ पढ़के अंसर देने आज आपको तो मतलब ध्यान से देने आए ऐसी नहीं अच्छा यह तो लगा दो डी तो इना सर तो पताई देंगे ऐसा नहीं कहा था मैंने ठीक है हाँ अंसर इसमें यह अप्शन बनेगा करेक्ट अंसर थोड़ा सा दिमाग लगा के कुश्चन करो इसमें यहां पर देखे जी फंडामेंट राइट जो है हमारे सिक्स फंडामेंट राइट है एक्वालिटी का राइट है 14-18 नंबर आर्टिकल फ्रीडम वाला है 19-22 नंबर और तीस रेमेडी वाला जो राइट है वो आर्टिकल 32 में आता है एक हमारा राइट था राइट प्रॉपर्टी इसको हटा दिया गया है 44 अमेंडमेंट एक 1978 के अकॉर्डिंग हटा दिया गया है और इसको हमने एक लिगल राइट बना दिया है अंडर आर्टिकल 300 यह यह समझाया तुम्हें चलो अगला अंसर बताईए चलिए चलिए शाबाश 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 पड़ो कोशन को कोशन को पड़ो और अंसर दो कॉंसेप्ट मैं समझाऊंगा इनमें से ऐसी कौन सी राइट रिट है डैट के लाइव अगेंस परसन होल्डिंगे पब्लिक आफिस मतलब एक साजवनिक पर्द है गॉर्मेंट आफिस में बैठा है तो उसके अगेंस्ट जो है हम जो है यह रिट पेश कर सकते हैं मतलब खि परकांक को बताया था कि रिट रिट वर्ड जो होता है यह हमारे फंडमेंटर राइट के अंदर अक्रिक्ल 32 में रिट वर्ड आया हुआ है और रिट हम बिटेन कॉंसियूशन से हम लेते हैं का सवेधानिक उपचारों का अधिकार है एक आए पतना होना चाहिए कि छब आपके फंडामेंट राइट अगर वाइलेट हो जाएं तो उम्न पेश कर सकते हैं और आपके ऐपकी आपको बताऊंगा कौन कौनसी है इसी कारण हमारे अर्टिकल 32 को क्या बोला जाता है डैड़ीज दा कॉंसिशन रेमेडीज का आर्टिकल बोला जाता है सुपर इंपॉर्टन सविधानिक उपचारों का अधिकार यह बोला जाता है अब कोशें यहां पे देखिए हेबिस कॉर्पस वर्ड का पहले तो इस कोशें का अंसल लगाते हैं मतलग अगें इस कोई परसन बैठा है तो वह हमारा काम ही नहीं कर रहा तो हम उसके एक रिट जारी कर सकते हैं और उसमें कोड जो होती है उसको बोलती है एक्टिवेट करते है तू अपना काम कर दे भाई ठीक है तो डैट एक डैट रिट is called mandamus mandamus to activate जिसे हम कहते हैं तो एक्टिवेट करना यह हम डालते हैं किसके अगेस्ट पब्लिक ऑफिस्ट के अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर मेंडमस एक चीज द्यान रखना एक चीज द्यान रखना यह जो है आपकी जो है रिट है ना तो हम राश्च्रपती के दे सकते हैं ना ही हम गव आपको किसी परसन ने मतलब किसी किसी परसन ने पगड़ लिया विदाउट एनी रिजन तो आप जिसने पकड़ा है पुलिस वाले की बात कर रहे हैं तो उसके अगेंस्ट आप रिट फाइल कर सकते हैं और यह सीधी रिट आप हाई कोट और सुप्रीम कोड में डाल सकते है वो हाइब्ल प्रोहिबिशन वर्ड का मतलब लहता है टु इनेखपीवेट किसी चीज़ को रोख देना अगर मैं कहूं कि कोई केस अगर कोई केस है वो स फके बड़ा डिश्कりました का इसका से सुप्रिम कोड लेख सकती है मतलब कहने का मतलब यह है कि आपको आप नहीं जारे केस को सीधा जो बड़ी कोड़ से वो खीच रही है जिसके कारण जो लोगर कोड़ से उसको इनक्टिवेट किया जा रहा है आप उसमें डिसीजन नहीं देंगे उसमें उसको प्रोहिबिट कर दिया अगर आप लोगर कोड़ने कोई डिसीजन दे दिया लोगर कोड़ने डिसीजन दे दिया तो आपकी हाई कोड़ उसको खतम कर सकती है जा फिर हाई कोड़ने डिसीजन दे दिया तो सुप्रीम कोड़ उस डिसीजन को खतम कर सकती है यह प्रोहिबिशन और सैरिटोर और higher courts होती है high court या supreme court वो चलता चलता case अपने पास ले आती है तो यही difference होता है दोनों में एक है आपका डैडिस क्यू वरंटो क्यू वरंटो तो इसका मतलब होता है what is your authority अगर किसी public office में किसी person को आपने मतलब अगर आप public office में बैठे हो और उस public office के आप head for example तो आपने किसी जगा की ऊपर किसी और person को बिठा दिया और कहा दिया कि तेरी जगा रहेगी मतलब तेरी पोस्ट आई यह सब कुछ ऐसे है तो जिस बंदे की पोस्ट है ना तो वह मेरे गेंस केस करेगा जाने कि अगर मेने ने उसको बिठाया तो मेरे केस होगा और government court मेरे से बूचेगी कि मेरी क्या उसको बिठा दिया उस पोस्ट के उपर बिठा दिया लेकिन पोस्ट तो किसी और की है तो वह कौन सी आपके होगी जिन लोगों नहीं सुना उसको वीडियो को पीछे करो थोड़ा सा दुबारा से सुनो चलिए जग्रांस से बताई यह होगा मैंडमस का होगा जो मैंने आपको बताया था अब बताओ यह क्या होता है राइट वोट बिलॉंग्स यह हमने डिसकुस कर लिए वैसे तो यह जी जी ठीक है और नैच्रल राइट्स क्या होते हैं नेचर बाइचर ठीक है इसमें आपका कोई ना तो लॉल लगेगा ना कोई कस्टम लगेगा कुछ भी मतलब आपके रूल्स रेगुलेशन नहीं लगेंगे लिए अगल नैच्रल राइट्स सिविल राइट्स का मतलब क क्या होता है what is the meaning of civil rights yes civil rights जो आपके आपके civilians को बचाते हैं किसी भी चीज से प्रटेक्ट दा इंडिविज्विज्व सोचल और्गनाइजेशन होती हैं बना सकते हैं human rights बहुत सारे हैं human rights हो हमारे यह दो आपके united इंडिशन ने भी कर रखे है human rights act की बात कर सकते हैं बदाईए बदाईए हुम्हाराइट कमिशन बैठा गब था हुमाराइट कमिशन 1993 में यह याद अखना हमारे भारत में 1993 में बना था नैशनल हुमाराइट कमिशन 1993 में हुमन राइट्स डे कप होता है 10 दिसंबर को हुमन राइट्स के लिए एक और्गनेशन काम करती है युनाइटे नेशन हुमाराइट कांसिल इसके एड़कॉर्टर जिनिवा एक हैति है एमनेस्ट्री इंटरनेशनल इसके एड़कॉर्टर लंडन में अंसर इसमें फॉर्ट ऑप्शन बनेगा पॉलिटिकल राइट इस अक्रेक्ट वान अगला कोश्चन का अंसर बताईए the term fraternity fraternity word का मतलब क्या होता है मिलादरी fraternity word का मतलब क्या होता है what is the meaning of fraternity in the preamble of the Indian Constitution fraternity word का मतलब होता है brotherhood भाई चारा तो यहां पर अंसर क्या बनेगा आपका फॉर्ट ऑप्शन ब्रदर हुडिजा करेक्ट अंसर काफी लोगों को यहां पर फ्रेंड लगेगा लव एक्षिन या कुछ भी आप डाल दोगे इसमें एक्चुल अंसरी जफोट ऑप्शन यस ब्रेदर होड़ीज चारेक्ट ऑन सर ब्रेदर हुड अंसर इसमें फोर्थ ड्रणी वर्ड हमने फ्रांस के constituents से लिया था और French Revolution कब रुभा करेंच रोशन और她 1789 who is the child of the French Revolution that is Napoleon Napoleon Is The tourist challenge a French Revolution Napoleon of India किसे कहते है सुमूदाग appl reasonably को को तृप कवीराज आज भी इनको कहते हैं और इनको बोला था वीए स्मिथ ने बोला था डैड इस नेपोलियन ओफ इंडिया अंसर इसमें फूर्ट ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर नाना गरते मैं कहीं और ले जाता हूं पॉलिटी के अंदर साथ पर और चीज़ें भी डिसकस हो जाती है चलिए अगला अंसर बताईए कि शाबश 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 बहुत बढ़िया कि स्टेबिलिटी ओफ दा कि गमेंट इस एशॉर्ड इन कि जो गमेंट की स्टेबिलिटी है इसमें क्या होता है सब्सक्राइब कहां पर होती है यकुछन 110 परसेंट आपहंड़री परसेंट होतां होता है 100 परसेंट अपगल्ड करेंगे क्योंकि क्या क्वेक्शन समज़ने रहे हैं stability औफॉफ दा गर्मिट is assured in कि जाने के सरकार हमेशा रहेगी तो वो किसमें होता है यह बताएंगा आप लोग कि शाबाश इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन बनेगा अब मैं बताता हूँ कैसे होता यह पहले हम इसका पड़ेंगे फिर इसको देखेंगे कि पारलेमेंटरी जो मैक्सिमम स्टूडेंट पारलेमेंटरी बोल रहे थे वह गलत क्यूं है वह बाद में डिसकस करेंगे पहले अंसर प्रेजिटेशन फॉर्म आफ गमेंट क्यों है मैंने आपको बताया था अगर आपने आज लेक्चर ध्यान से सुना है कि प्रेजिटेशन फॉर्म आफ अपने मतलब जो अपने यह किसको जवाब दे ही नहीं है प्रेजिडेंट इसको जवाब देना है और इसका वाफिक्स होता है इसका टिने अरो पर चिलाएगी opposition party चिलाएगी ऐसा कुछ भी नहीं होता कि हां यहां पर पूरी government stable रहेगी clear US में देख लो stable government आवाम पर इसमें बी option बनेगा parliamentary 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 में जैसे हमारे इंडिया में है हाल देख लो हमारे इंडिया का हमेशा कभी opposition कभी ruling government कभी यह government क्या एक दूसरी के उपर ना मतलब वो लगा दे रहते हैं कि हाँ यह हो गया वो हो गया उसने कर दिया इसने कर दिया तो वह दब parliamentary presidential में हमेशा stable government रहेगी no doubt कि हाँ presidential government में डी मेरिट्स भी बहुत सा रहे हैं और आपके parliamentary में डी मेरिट्स बहुत सा रहे हैं और मेरिट्स भी बहुत सा रहे हैं बट अदर्वाइस इस question का अंसर क्या बनेगा आपका डैडिस वी option presidential government clear हो गया आप लोगो हाँ क्योंकि देखे पार्लेमेंटरी देखे एक चीज होती है पार्लेमेंटरी में जो भी आपका executive होता है वो responsible होता है legislature के जैसे हमारे देश में अगर मैं बात करता हूं हमारे जो council of minister होते हैं जाने के हमारे मंत्री परिशद यह real executive होता है यह responsible होता है लोग सबागे डिया प्लेक्टली रिस्पॉंसिबल टू लोग सबागे डिया इंडिविज्टल में difference में difference यह आता है कि राष्टपती सरकार में जो उसने बोल दिया बोल दिया लेकिन यहां पर parliamentary में उस चीज़ के उपर पूरी discussion होगी अगर किसी ने गलत कर दिया कुछ कानून लगाने में गलत कर दिया कानून गलत बनाया तो opposition party बैठी है discussion करने के लिए पार्टी को running government को गिरा भी सकती है वो चीक है तो यह सारी चीज़े इसमें देखने को मिलती है कि समझाया तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी option presidential form of government चलिए अगला अंसर बताइए लोक सभा लोक सभा आएगा अगला बताइए राजय सभा के पास बहुत ज्यादा पावर होती हैं लोक सभा के केस के लोक सभा से ज्यादा पावर हैं राजय सभा में किस केस में इन में से किस केस में सबसे ज्यादा जो है पावर होती हैं राजय सभा के पास ज्यादा होती ह है राजलेसभा जो आटिकल नमबर है हमारा आटिकल नमबर है Что-toこ 80 और लोगसभा का आटिकल नमबर होता है gehen है अब बात करे इस मेंधिल के केस में मनी बिल आठीकल 110 में आता है आपका और इस میں सारी की सारी पावर होते हैं लोग सभागी राजय सभागी कोई पावर नहीं होती नौन मनी बिल्स गरत ये बेगर सेटिंग अप ओफ आल इंडिया सर्विसे बिल्कुल अगर आपने अखिल भारतिय सेवाओं के लिए कोई कानू बनाना है अंडर आर्टिकल 312 में आते हैं औ तो पहली बार जो बिल उठेगा वो हमेशा राजय सभा से होगा त्यां रखिए और अगर मैं बात करता हूं कि इस चीज को क्रियेट कौन करेगा सारे मिलके राष्ट्रपती लोग सभा राजय सभा कहने का मतलब क्या है कि पार्लेमेंट इसको क्रियेट करेगी लेकिन लोग सभा तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा आपका थर्ड ऑप्शन नई अखिर भारतिय सेवाओं की स्थापना जो है आपकी 312 के कहां से स्टार्ट होगी राजय सभा से स्टार्ट होगी एक चीज और याद रखिए आपसे पूछा जा सकता है और इंडिया सर्विस के जो है इंडियां सरी और इंडिया सर्विस में आती है इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा और फ्रॉप्षन क्लियर होगे आप लोग को यह चोड़िए यह चोड़ो मैं आपको एक चीज और बदाता हूं एक एस आपको बदाता हूं आपको पता होगा आर्टिकल 249 याद है आ बिल्कुल अगर हमारे देश का कोई नैशनल इंट्रस्ट हो अगर हमारे देश का कोई नैशनल इंट्रस्ट हो आर्टिकल 249 के अकॉर्डिंग दो बड़ा तीन से बिल पास करेगी राजयसभा और कानून लौ बना देगी तो यह भी राजयसभा की पावर उसमें आती है च्पॉट चैंटिग अप आफ और कोशन और याद करतें All India services के father the father of all India services किसे कहते हैं बल्लबाई कि वर लेकिन father of civil services father of civil services in इंडिया किसे कहते हैं lord कारन न वालिस को यह पढ़िये ध्यान से वर्ड को प्याद पढ़ना है ध्यान से समझाया तुम्हें अंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर सेटिंग अप आफ और इंडिया सर्विसेज चले अगला अंसर बताईए यह बच्चे मेरे से बहुत कोशन पूछते हैं और यह गलत भी करते हैं वैसे मैं बताता तो हूँ ही ठीक है बट फिर भी पढ़ो इस कोशन को और अंसर दो कोशन खुझ से बढ़ो कि पढ़े बढ़िये जी कि सिंदूर तेरा बाद में बर लेंगे पहले इसको कर ले ठीक है सिंदूर बरने सारे आ जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है पहले इस कोशन को कर ले लड़कों को भी सिंदूर बदावाने करवाने इनको इसका अंसर बताई है कोशन को पढ़ो पहले सिर्फ ऐसे नहीं कि मैं ही बताऊंगा पहले पढ़ो पेपर चल रहा है स्पोज ऐसे करना है आपने अंसर हुआ कि फॉलिंग क्रिशाइड ओवर दा लोगसबा इन दा एपसेंस ऑप्र चैर परसन आपको पता कौन होता है फिकर होता है और उसके बाद बैठे का अगर स्पीकर आप सेंद द दूपिपिट बैठेगा दिव स्पीकर भी नहीं है तो इस चाइंग पे कौन बैठे गा a member appointed by the president गलत हो गया यह ऐसा कुछ भी नहीं होता member nominated by the members of the Parliament present in the house यह भी गलत है a person from the panel found by the speaker of the लोग सभा यह बिल्कुल सही है यह पैनल चुनके रखता है कि अगर यह absent है तो यह बैठेगा यह absent है तो यह बैठेगा और इस पैनल में से एक परसन को nominate कर देगा और उसको बिठा देगा सीनियर मोस्ट member of the house गलत तो अंसर इसमें सी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर थर्ड ऑप्षिन बनेगा है मनी बिल के इसमें में ट को पूछी जाती है मनी बिल मनी बिल तब कहला आया जाता है जब इसके उपर साइन हो जाए आटिकल बनन दूसरी बात यह है जोएंट सेशन के अंदर जहाँ स्बीकर फाफ यह परसन होते हैं और यह सब कुछ आपके स्पीकर के वे उपर होता है उसमें थर्ड आप्षण बनेगा अन्सर बताओ क पढ़के अंसर पढ़के कोशन पढ़के ध्यान से तो दो कि तुम्हारे बहुत कोशन गलत होंगे आज मैं तुम्हें बता रह वहön जो ह्ते या दस पढ़ लिए उदर से दस पढ़ लिए इदर से तो हमें आ गया बहुत कुछ गलत होगा आज तो वेरीज़ा कॉंसिटिशनल पावर लोकेटेड इने इनेबलिंग दा सेंटर गामेंट टू लेज़ेट ऑन दा काव स्लॉटर गो हत्या पे जो कानुन बनाने के सक्षम होती है सरकार पावर होती है तो कहां पे लिखा गया है बताएंगे आप लोग काव स्लॉटर के उपर कान बनाने के लिए आपका जो आर्टिकल नंबर 48 है जो डिरेक्टी प्रिंसीपल ऑफ स्टेट पॉलसी के अंत्रगत आता है उसमें लिखा गया है यहां पे देखते हैं एंट्री सेवंटी लिस्ट्री इंदा स्केडूल सेवन प्रिवेंशन अफ्र आपका काव स्लॉटर तो आपका लिखा गया है सवीदान में एमेर्जन्सी पावर गलत है एमेर्जन्सी पावर आपकी राष्ट्रपती बनाते हैं जैसे नेशन remember ऑप्ER लानेंछ वह बंचुल सही है जाने की अपनी reform नंबर जो है 48 मे लिखा गया है डायच्प्रिंसीपल का जो उदेशया होता है वह होता है वैल फियर औफ दा स्टेट और प्लस सोशल और एकनोमिक डैमोक्रेसी प्रवाइड करना और यह हमने कहां से बोरो किया है आयरलेंड से बोरो किया है तो उसमें क्या बनने वाला है फूर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर आर्टिकल 48 इंदा डिरेक्टिव प्रिंसिपल आर्टिकल 48 यहां पर डिरेक्टिव प्रिंसिपल देखिए जिसमें आपकी प्रोविजन जो वैलफियर के लिए डील करती है पढ़ लेना यह कोशन पढ़ लेना यूपीसी जैसे आप में से काभी बच्चे एपीफो के लिए त्यार कर रहे होंगे चीक है स्टेट पीसीस के लिए बच्चे आप पढ़ रहे होंगे लोग ठीक है तो उनमें आपको पेपर में पूछा जा सकता है यह बताइए वेलफेर के लिए कौन सा आर्टिकल है 38 42 45 47 ऐसा बताइए सोशल जस्टिस के लिए कौन सा है 39 41 43 46 डेमोग्रेसी के लिए कौन सा है 40 44 45 मिसलीनियस प्रोविजन रेटिंग दा इन्वार्मेंट 48 49 50 51 तो यह पढ़ ले ना भाई कि समझा है आप लोगं को यस अगर आपसे पूछा कि गांधियन प्रिंसिपल बताइए जो गांधि वायत की उपर बात करते हैं आटिकल नमबर 40 43 43 बी 46 47 48 यह आपके हैं गांधियन प्रिंसिपल्स यह वाले आर्टिकल्स क्लियर याद रखे सुदीज आर्दा आर्टिकल्स जो डिफिर्ट इफिर्ट आर्टिकल्स पूछे जाते हैं चलिए अगला बताते हैं बदाओ यह कोशन क्या बनेगा हां इनपोर जस्टीशेबल नहीं है यह रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन्स्टीट इन राज्य सभा इस अकौर्डिंग टो पढ़िये पढ़िये फड़ा हट कि सी बी देश के अंदर रिप्रेजेंटेशन जो है कि सी भी एन्स टेट इन राज्यस कि बारे में आपको बताया था फूर स्कैडियोल के बारे में फूर स्कैडियूल के अंदर लिखा गया है और जब भी आपकी राज्येसभा की सीट की बात होती है वह होती है अंशर पर दा स्टेट जाने की राज्या 1952 में पहली बार इलेक्शन हुए थे दियान रखना 1952 में राज्य सभा का जो एक्स ओफिश्य चेर्मेन होता है वह हमेशा वाइस प्रेज़ेंट होता है वाइस प्रेज़ेंट का चुनाव जो होता है उसमें आल दा मेंबर आफ पार्लेमेंट पार्टी स्वेड करते हैं लो option population of the state answer is B option is a right one अगला बता यह जी बहुत बढ़िया बदा सकते हों एक उस्ट्ट्ट्ट by which will bill does the government propose the collection of the revenue for a year एक साल का जो revenue होता है वो किस बिल के अंदर का देखने को आपको मिलता है वड़ावड बताईए कि बताइए बताईए तो वह लिखा होता है आपका finance दिल के अंदर आंसर इसमें B option बनेगा फाइनज बिल आर्टिकल बन-117 के अंदर लिखा होता है जिसमें आपके रेविन्यू के बारे में लिखी होती है चीज़े और इसमें B option बनेगा सदेर कर्याइं आंसर वी ओप्शेट फाइस विल है एक फाइनेंस बिल है तो मैं पहले ने में पलकत करूँ का मतलब यह होता है जिसमें हमारी एक्स्पेंडिचर और रैवीन्यू की चीज़ें ख Felix कुछ पे हुआ और खर्चा पैसा कहा थे कितला होता है जिसमें हम दो काटेगरी करते हैं फाइनेज फिलनास बिल ऑि मतलब फाइनेंस बिल जो REYता है छोटा है वह किसी भी सदन फाइनेंस बिल को लेकर आने के लिए धाव्त Aegis की मंजboro के के में होती है क्लियर हो गया और जैसे मनी बिल्ट के केस में हमने बदाया था कि मनी बिल्ट को कहने के लिए मनी बिल्ट के उपर साइन होने चाहिए स्पीकर गए तो फाइनेंस बिल्ट के आपको पता ही है औरेडी मैंने आपको समझाया हुआ है तो इस इस दा डिफ्रेंस बिटूइन दा ये वाला पाट कि जिया आर्टिकल 112 बजट का है यह सब को पता है अगरा बताओ कि अगला बताए कांसिल आफ मिनिस्टर डजन्ट इंक्लूड कांसिल आफ मिनिस्टर के अंतरगत हम कौन से पर्सन को नहीं लेते कांजल आफ मिनिस्क्र को हम इन में से कौन से नहीं लिते पहली बात तो कांजल मिनिस्क्र में परधान मंत्री के कुछ चुनिंदा लोग होते हैं कांजलो मिनिश्ट का हैड़ आपका प्राइम दितने मंत्री जा सकते हैं कि मनिस्टर के लिए चोर फरेंट की बात आइथि और सविश्य के अंदर के अनदर कैबिनेट मिनिस्टर भी होते हैं मैंस्टर ऑप स्टिेट भी होते हैं मिनिस्टर विदाउट पॉर्टफोलियो भी होते हैं लेकिन cabinet secretary is not the part of the council of minister answer में सिऑ आप्शन बनेगा यह जो person होते हैं यह bureaucracy के साथ लिंक करते हैं आपके तो यह बनेगा से आप्शन बनेगा कर्एक्ट और तरह काम करता है इसमें सी औप्शन बनेगा यहाँ बे points देखिए क्या कहते हैं देखे जी यहां पर cabinet ministers की अगर मैं बात करता हूं cabinet minister वो मनिस्ट्र होते हैं जो आपके जिनके पास ministry होती है है रोते हैं जो policies को decide करते हैं जो आपके executive authority होती है वो होती है cabinet minister उसके बाद आपके जो हां आते हैं minister of state word सुना आप लोग ने जिसके पास independent charge की ministry होती है जो independently किसी department को किसी ministry की department को handle करते हैं और यह हमेशा cabinet minister की अंतरगत काम करते हैं उनकी guidance में काम करते हैं और इसमें कोई भी member जोगा not member of the cabinet and do not attend cabinet meeting मतलब यह member जो होते हैं आपके independent charge के यह कोई भी cabinet की meeting को attendant नहीं कर सकते जो उसके बाद होते हैं deputy ministers deputy minister जो होते हैं वो minister को assist करते हैं उनकी administrative duty में कोई separate इनके उपर charge नहीं होता बगएरा बगएरा और अगर मैं बात करता हूं पूरे के पूरे की यह आपके deputy minister क्या आपके minister of state cabinet minister इनको collectively हम बोलते हैं council of minister जिनका जो आपके हैं collectively responsible होते हैं लोग सबा के लिए इन्डिविजनी रिस्पोंसिबल होते हैं आपके राष्ट्रपती के उपर चो this is important one इस इस इंपर्डवान है समझाया तुम्हें कि चलें आगे चलिए कि अगला अंसर बताईए कुछ बेखें सन्य तबिखें नहीं टीकले पड़ने की तरफ जयान देजिए पर्लिमेंट्री कमैटी इस पॉर्ल Remo जिव जांच करती है क्या की रिपोर्ट को वह आपका कौंसी कमैटि है क्या की कमेटी जो होती है क्या अपनी रिपोर्ट राष्टपती को देता है पार्लेमेंट में जाती है फिर आगे जाके आपकी जो है पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है आपकी लोग सेवा लोग लेखा समती होती है जो आपकी इन चीजों को देखती है अंसर इसमें थर्ड ही जो होते ह Sophia के कि रिपोट को और बबिश कर देते हैं और बताते है कि आग ने गोटाला निकाला सो इसलिए हम बोलते हैं करको बोलते हैं हुआ है और या ऑफ प्लिक अकाउंट बोल जाता है और प्लस ऐंडि यह न दिए तो और ग्याग आपके government के accounts को audit करता है audit करना audit की report आती है यह public account committee को जो publish होती है आगे तो यह बनेगा c option एक चीज़ में आपको बताना चाहूंगा public account committee और estimate committee इन दोनों को sister committee के नाम से जाना जाता है और यह दोनों financial committees है public account committee में 22 होते हैं estimate committee में total लोग होते हैं 30 और 30 के 30 आते हैं लोग सबा से समझाया दोनों का कारेकाल दोनों committees का कारेकाल एक साल होता है जो chair person होते हैं वो हमेशा opposition party के member और प्लस आपके speaker of the लोग सबाइन को पॉइंट करते हैं एक साल के लिए समझाया आप लोग को estimate का का काम estimate लगाना पैसे का budget बजट का वगएरा वगएरा चीज़ों का estimate लगाना तो अंसर इसमें क्या बनेगा थर्ड ऑप्शिन public account committee is the correct one बताईए अगला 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 अंसर बताईए देखते हैं आप अंसर क्या देंगे इस question का पढ़ो अंसर पहले question पढ़ो फिर अंसर विच इन्नोवेटिव discussion process is introduced by the Indian Parliament to the world parliamentary system कौन सा जो है इंडिन पार्लेमेंट discussion पहली बात तो यह word use क्या कर रहा है discussion discussion का मतलब होता है जिसमें सारे मेंबर एक दूसरे के साथ discuss करेंगे बाते करेंगे तो वह इन्नोवेटिव decision है आपका zero hour शुन्या का जिसमें हमेशा public importance के लिए जो चीज़े discuss करी जाती है तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा correct answer be option is the right one be option zero hour is the correct answer यहां पर देखिए जब भी आपका Parliament start होती है 11-12 का time होता है question R का जिसमें आपके governments के उपर जो चीज़े होती है उसका check और represent किया जाता है लोगों के according question R में तीन तरीके question होते है एक start question होता है जिसमें आपको oral answer देने होते हैं अंस्टार्ड question होता है जिसमें आपको written answer देने होते हैं एक short notice question होता है जिसमें आपको दस दिन का time ले दिया जाता है और तब आप अंसर देते हैं लेकिन 12 बज़े से दिमाग लगाओ दिमाग दिमाग लगा के काम होना यह हाँ कि दिमाग लगा के अंसर दीजिए शाबाश which item out of the following is contained in the concurrent list समवर्ती सूची में इन में से कौन सी चीज आती है समवर्ती सूची में इन में से कौन सी चीज आती है हमारे 7th schedule है सात्वी अनुसूची है जिसमें तीन लिस्ट हैं सेंटर लिस्ट स्टेट लिस्ट और concurrent समझाया सेंटर लिस्ट जो होती है जाने कि आपकी जो है संग वाली होती है सेंटर वाली सेंटर लिस्ट जो होती है आपकी इसके अंतरगत कि इसके अंतरगत जो होता है सेंटर लिस्ट में यह होता है कि आपकी राज्या सेंटर कानून बनाता है स्टेट लिस्ट में स्टेट कानून बनाती है कंकरेंट लिस्ट में समवर्ती सूची में सेंटर प्लस स्टेट दोनों मिलके कानून बनाते हैं औ फोल स्टेट है मार्किट एंड फिर स्टेट का पार्ट आता है यह स्टेट लिस्ट में है अंसर इसमें क्या बनेगा ट्रेड यूनिए इस एक तर एक्जैंपल और इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रस आपको पता है हिस्ट्री में पढ़ा था हमने 1920 लालाज पत्राय जो है इसके चेहर परसन बने थे और प्लस एनम जोशी जौसफ बैप्टिस्ता नाम इतने बड़े-बड़े प्रॉमिनेंट नेम जो थे इस यूनियन के साथ लिंक करते थे तो अंसरे में क्या बनेगा वान ऑप्शन बनेगा ट्रेड यूनियन जो होता है आपका एक प्रेशर ग्रूप की तरह भी काम कर सकती है किसकी तरह प्रेशर ग्रूप की तरह प्रेशर ग्रूप क्या होते हैं यह एक पियर पियर ग्रूप होता है तो उसमें ट्रेड के लिए बाते होंगी लेबर यूनिन हो सकती है कोई भी यूनिन हो सकते है तो मतलब उनकी कि कोई कि या करते हैं दर ने दरते हैं जा कुछ भी आप सरकार सबाइं उसके अंदर आई थी तोrog बात है कि बाते बातु पुरी थी वह तो अलग चीज़ें हैं लेगिन वो एक तरह का प्रेशर गुप था समझाया आप लोगो तो अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्षिन और कंकरेंट लिस्ट में देखने को आपको मिलता है यह वाली चीज अंसर इसमें वन और ऑप्षिन इस दरेक्ट वां ट्रेड यूनियन इस राइट वां ट्रेड यूनियन चीक है अच्छे एक चीज़ आपको बदाता हूं एक आपके पांच सब्जक्ट थे पांच सब्जक्ट थे जो 42 अमेंडमेंट अक्ट 76 के अंत्रगत हमने स्टेट लिस्ट से कंकरेंट ल प्रटेक्शन ओफ वाय्ल लाइफ एन अनिमर्स पॉटेक्शन ओफ वायल लाइफ एन अनिमर्स यह पांच चीजे थी जो हमने 42 सेकंद अप्रमेंडमेंट अक्ट के एक्वाडिंग स्टेट से कंकुरेंट लिस्ट में डाली थी तो यह आपको पता होना चाहिए आप लोगं को नहीं क्लियर यह द्यान रखे यूनिलिस्ट सेलिस्ट और कंकुरेंट लेस्ट कोशन समझी अंसर दीजिए कोशन को समझी और अंसर दीजिए अब कि अधर यह दब्वलिश्थ अपर हाउस ओफ धस्ट लेस्टेंट बिलॉंग स्टू अब पर लेजिस्टेटर इपर हाउस उफदा स्टेंट लेश्यचे की बात कर रहा है तो मतलब state legislative council की बात कर रहा है और जिसे हम क्या कहते हैं विधान परिश्यद मैं आपको बताऊं जैसे लोक सभा है उसका सेम काम है आपका state legislative assembly विधान सभा जैसा राज्ये सभा है उसका काम है एक राज्यopia और आपका विदान प्रिशत द्वारा ऊंसील करसकते हैं इसको कभी भी डिसॉल्व नहीं किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को राज्यसभा हमेशा रहेगी लेकिन स्टेट लेश्टिटिव काउंसिल जो आपकी विधान परिशद है इसको हम क्रिएट भी कर सकते हैं और इसको खतम भी कर सकते हैं अबॉलिश भी कर सकते हैं समझाया यह लिखा गया है अंडर आर्टिकल 169 के अकॉ होते हैं special में जोटी 2 मतलब दोबडढ़ा 3 द्वारा बेल पास करते हैं फिर अगर यह में पास हो गया तो यह जाएगा कॉटम भी किया सकता है तो यह कौन बनाएगा यह कौन बनाता है और क्रिएक करता है संसर्समें क्या बने गनी 1890 अबनेगा करक्टन सर्व को यहांसर इसमें क्या बनेगा जी आपका बी-opption बनेगा कर्यक्त बी-opption अब आपको बताता हूं कि कौन-कौन से राज्यों में स्टेड डेस्टिटिफ काउंसल आपको देखने को मिलती है कहां कहां पर है आपकी डैस करनाटक तैलैंगना आंधरपरदेश महाराश्र, बिहार और यूपी तो ये छे राज्या हैं जहां पर आपकी स्टेड लेस्टेटिव काउंसिल देखने को मिलती है इससे पहले जम्मो कुश्मीर में भी थी तो आपको पता कि जम्मो कुश्मीर के अंदर अब नहीं है तो ये चीज जिया रखिए ये क्लियर होना है वह आपके आएंगे municipality से वह आपके पंचाय से local government से जो है चुने जाएंगे एक बड़ा तीन एक बड़ा तीन मेंबर एक वाटा 12 मेंबर जो होंगे वह कहां से आएंगे जो आपके graduates होंगे जिन लोगोंने तीन साल graduation कर रखी होंगी उसका एक बड़ा बारा आएंगे और जो रह गए जो रहे लगो आपके नॉमिनेट करेंगे आपके गवरन्र नॉमिनेट करेंगे और गवरनर जो training करेंगे वह पांच्विल्ड से कर सकते हैं वह 5 ओंसी है एक बटा बारा टीचर एक बटा बारा जो है आपके ग्रेजुएट्स एक बड़ा तीन मुंसेपलिटी और उसके बाद एक बड़ा तीन जो है असेम्बली एक बटा छे गवर्न चुनेंगे तो डिस इस वैरी बारी इंपॉर्टन कि अगला बता ही है कि क्या हो गया थक गये है कि क्या हो गया थक गये बस होगी टाइटाइम फिश खतम का नहीं अगर वैसे तो सर यह करा दो वो करा दो आज तो आंखे भी खुल गी होंगी आप लोगों की पता भी लग जाओगा कि कहां पर स्टेंड करते हो तुम लोग हो पॉइंट जा सेक्रेटरी जैनल आफ दा लोकसभा सेक्रेटरी जैनल को लोकसभा के कौन पॉइंट करता है सेक्रेटरी जैनल जो होता है यह एडमिस्टेटिव हैड होता है एडमिस्टेटिव हैड होता है लोकसभा के अंदर और इसको पॉइंट करते हैं आपके स्पीक चलिए जी अंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर चलिए चलिए शाबाश अगलान सा बताईए रोल तो मैंने आपको बताई दिया responsibility होती है उनकी administration करवाना प्रॉपर तरीके से कि पार्लेमेंटरी और पेजिदेंशल गवर्मेंट कैन बी डिस्टिंगुष्ट मेली बाई अगर यह कोशन आप कि पार्लेमेंटरी और प्रेजिदेंशल गवर्मेंट कैन बी डिस्टिंगुष्ट कैसे डिस्टिंगुष्ट किया जाते हैं जे फैडल स्ट्रुक्चर नेचर से गलत दा इज़िद दी अफ गॉंशिशन यह भी गलत दा प्रेजिदेंशल कमेंट में एग्जीगुट इस दा प्रेजिदेंट और वो किसी को जवाब देही नहीं होता अंसर इसमें क्या बनेगा फोर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट एंसर टालेजिटेटिटिव एक्जीगुटेव रिलेशनशेफ यहां पे देखो बेसिस है पार में कोई कर सकता है किसी भी पर सन को राश्टर पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी को जो नहीं चले जाएं तो यह खतम हो सकती है है लेकिन प्रेजिजेंशल में हमेशां फिक्स रहेगा टेन्योर यह याद रखना इंपॉर्टन्ट है कि अगला बताईए कि शाबाश कि अगला अंसर बताऊं कि यह कोशन ध्यान से समझने वाला कोशन है कि अंसर बताईए दिमाग लगा के कोशन को पढ़ो पहले फिर अंसर दो फिर मैं आपको बताऊंगा इसका मतलब क्या था कि अंसर आफ्र दा कोशनर a motion moved by a member of Parliament to draw the attention of the executive for discussing a definite matter of public importance जब सब्सक्राइब भी हम public importance के लिए बात करते हैं जी टुट्राइब अटेंशन ओफ दे एक्जीविट फॉर डिस्कॉसिंग एक definite matter of the public importance तो उसको हम क्या कहते हैं कि अज़ी जी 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 भाइंब्व पार्लेमेंट यस बिलकुल सही इसको हम क्या कहते हैं अजंट्मेंड प्रीज जाता है पहली ब the कर दिया आफ्टर दा कोशीन आवर की बात करते हैं पहली बद पर करी है आगर बात करता कि नौर्मल ही बात करता तो क्वाल अटेंशन मोचम बझाता लेकिन कोशन आवर के बाद ही colaborative पब्लीक इंप्टनेंस के लिए डिसकेसिन करते हैं तो एजंदमेंठ मोशन किया जाता है एस अगर कोई के साथ गटना बगहरा हो जाती है पुलिस फाइरिंग औरने पीस्फूल प्रसेशिश प्रॉसेश अगर हम बात करें कि कोई आप स्टूडेंट्स हों है कोई वो कर रहे थे मतलब आइम इंट उसे बैठे थे आप लोग ठीक है और नॉर्मल तरीके से बैठे थे और अपना जो बाद सरकार को बोलना चाहते थे लेगिन आपके उपर गोले जला दी ठीक है जब किसी भी प्रेशर गुर्प के उपर गोल अन्सर बनेगा येस समझाएं आप लोगं को तो इस कोशन का जो अंसर बनेगा वो बनेगा थर्ड ऑप्शन लोंug Confidence मोशन का मतलब क्या होता है उपजिशन सरकार चलाती है और पर पॉझिशन गुब्रेश्न चलाती है लोकसभा में हमेशा आता है नोग कान्फिनेंज मोशन की दूसरी सरकार को घिराने के लिए कि उसके पास मेंजोरटी नहीं प्रिविलेज मोशन का मतलब क्या होता है आपके neighbor of the Parliament को बहुत सारी privileges मिलती है अगर उसका ब्रीच होता है तो इस प्रिविलेज मोशन के अंदरगत वो चीज़े डिसक्स करें जाते हैं कि हान आपने इन प्रिविलेज ब्रीच किया है तो वह बाते होती हैं आपकी हाउस के अंदर तो अंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर एजेंटमेंट मोशन इस दा राइट वान चलिया जी यह कोशन मैंने अभी एक्स्प्रेंशन में आपको डिसकस किया था हाउ मैंडी मेंबर आपके मैंने बताया था ग्रेजुएट्स तीन साल के एक बटा बारा ते एक बटा तीन आपके मैंबर आंगे असेंबली के एक बटा तीन जो आएंगे लुकल जाने कि मुंसिप्लेटि डिस्टिक बोर्ट से आएगे और प्लस पांच बटा छे तो हो जाते हैं एक बटा शे रह जाते हैं पीछे रेस्ट और वह नॉमिनेट कौन करता है गवनर ने दी जाए अपना अलग राज्या बनाना चाहते हैं वह अलग राज्या किस फिल्ड के लिए बनाना चाहते हैं कि हां हमें वो किस चीज की डिमांड करते हैं वो किस चीज की डिमांड करते हैं कि कि किन कानूनों की डिमांड करते हैं अपने लिए वो आपके विधायक शक्तियां जाते हैं कानुन बनाने वारी शक्तियां जाते हैं वो प्रशासनिक शक्तियां जाते हैं जा फिर वो वित्य शक्तियां जाते हैं वो सब कुछ चाहते हैं यारी तो अंसर इसमें क्या बनेगा डी ऑप्शन वो सारी पावर चाहते हैं कि हां हम खुद करें हम किसी के उपर dependent ना बने और नहीं वो राज्या हमारे लिए कुछ कर रहा है वो जो हो सकते हैं कि काफी जगा ऐसी हो सकती है एक स्टेट का कुछ पर्टिकुलर एरिया डैवलपी नहीं है ठीक है तो उस पर्टिकुलर एरिया वाले जो लोग हैं उठके खड़े ह सब्सक्राइब करते हैं हमारा एक अलग राज्या बनाया जाए तो वह अलग राज्या बनाना इसलिए होता है ताकि सारी चीज़े आए और वह उस पर्टिकुलर जगा के उपर वो लागू कर सके तो आल अब अबव इस दा करेक्ट अंसार अल अबव अगरा बताईए जे करती हैं गलरोक अबारेशन टू तो आपकीस्थानियां सरकार हुती है वह क्या आपको बता दूँँ कि जो लोकलंन कोटी है जो वो जो पावर होती हैं जो कुछ भी शक्तियां होती है वो स्टेट गवर्मेंट से ही लेती है मतलब स्टेट गवर्मेंट उनको बताती है कि यह काम आपके अंतरगत है मतलब स्टेट गवर्मेंट के अंतरगत रहके वो काम करती है जब वो स्टेट गवर्मेंट के अंतरगत रहे के काम करती है तो वह डैल ग्र scripture बन के काम करती है अंसर इसमें क्या बनेगा प्रेग्री ऑप्षिन बनेगा करेक्ट बनेगा राल मिसक्टरマ यह ऊट stret्या है डेलिगेट अथारिटी इंडिपेंडेंड अथारिटी नहीं है डेरिवेटिव है और डेलिगेटेट अथारिटी एंसर इसमें बी ऑप्षिन बनेगा चलि अगला अंसर बताईए ऐसे आएंगे ना प्रद पता लगएगा वन फीचर इस कॉमन डूदा कॉंसिशन इन के लिए एक कॉमन फीचर है बताईए कि क्या पॉइंट आपका सही है इन में से इन में से कौन सा पॉइंट आपका सही है सुप्रीम कोड एलेक्शन कमिशन यूपीसी कैग पहली बात तो यह चारो के चारो जो है हमारे सविधान के अंदर इंडिपेंडेंट बॉडिज यह किसी के अंत्रकत जो है डिपेंडेंट नहीं है अपना काम खुद गरते हैं देयर अडवाइजरी बॉड़ी गलत यह किसी को डवाइज नहीं देते अडवाइज सिर्फ सुप्रीम कोड देती है राश्ट्रपती को आर्टिकल 143 के 324 है और UPSC का 315 से 323 तक आते हैं और क्या का ओफिस है 148 का ठीक है यह भी आपका गलत हो गया दियार कंट्रोल्ट बाइद लेजिसेचर नहीं मैंने आपको बताए इंडिपेंडेंट बॉडिस यह बिल्कुल सही है अंसर इसमें क्या बनेगा फॉर्थ ऑप्शन बनेगा इस दा करेक्ट अंसर समझाया तुम्हें चलिए अंसर इसमें क्या बनेगा फॉर्थ ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर फॉर्थ ऑप्शन इस दा राइट वां अगला बताओ दडिसाइडिंग अथॉर्टी ऑप्श्टेट शेर इंदा सेंट्र टैक्स इस सरकार के पास के पास टैक्स आ चुके हैं स्टेट्स में डिवीजन करना है तो किसके पास होता है सारा काम देखें यह होता है फाइनेंस कमिशन के अंत्रगत आर्टिकल नमबर 288 के अकॉर्ड के करते है जो भी आपका पैसा होता है सेंटर और वह फाइनेश कर फाइनेनस कमिशन करवाता है जब कोई भी ग्रांट ऐसे में डिवाइड करवा नहीं हो तो भी क्रवाता है मतलग कहने काम यहाप हैसे का कुछ एक एक ओकरन होता है और यह जो है आपके पहल फिफ्टींध finance commission कौन है अभी चल रहा है जो हमारा एन के सिंग और पहले finance commission के चेर पर्सन कौन थे केसी नियोगी समझाया planning commission तो गलत हो गया planning commission तो प्लैन बनाता था जो आज कर नीटिया योग है national institution for transforming इंडिया एक जनवरी 2015 को बना था election commission आपको बताया था independent authority 324 में finance minister finance ministry जो बनाती है वो आपकी बनाती है fiscal policy राज कोशियन निती जो बात करते हैं आपके tax का management tax को खर्च करना बगएरा बगएरा fiscal policy बनाती है finance ministry आपका जो है budget भी पेश करती है याद रखी important है answer इसमें क्या बनेगा a option finance commission with आयोग is the correct answer with आयोग यह बदाओ देखते हैं आपको पता यह नहीं पता यह question बड़ा simple सा question है यह बीरो क्रेसी नौकर शाही किस चीज़ का परदेशन करती है क्या काम करती है इट परफॉर्स वाट फॉंक्शन क्या परफॉर्म करती है जे ओनली दा administrative function परशासनी कारह करती है only पहली बात तो एक्जाम में जब भी only word आता है maximum time वो गलत होती है option मैं आपको बता दूं maximum time कहा रहा हूं ऐसा नहीं कहूंगा कि 100 के 100% 90% होता चांसी यह होता है कि जब भी only word आता है वो option गलत होता है administrative function अकेला काम नहीं करना होता है यह करते हैं और भी बहुत सारे काम करते हैं judicial function करते हैं नहीं judicial नहीं करते जूडीशन जैसे करते हैं तो यह गलत हो गया यह दूसरा option गलत हो गया only legislative function यह भी आपका गलत हो गया option administrative जो कोसी एक्जीगूट भी करते हैं लोग क्रियेट भी करते हैं और उसके उपर जो है नया एक भी पावर होती है इनके पास अंसर इस डी इस दा करेक्ट वान वही चीज है रेगुलर जो है प्रॉपर द्रिके से कानुन बनाना फंक्शन करना अफ्जर्ब करना ऑथोरिटीज की हयार्गी को और प्लस सोशल रेशन्शिप बनाना इंप्लॉईस को रेगुलर वेजिस प्रोवाइड करवाना यह ब्यूरो के सिक अंतरकत आता है यह सारी क आपको याद हो पार्लेमेंट एक्सराइज कंट्रोल ओवर दा पॉब्लिक एक्स्पेंडिचर थू मैंने आपको बताया था कि जो पॉब्लिक एक्सपेंडिचर के जो आडिट्स होते हैं वह कौन करता है आपके क्या करता है तो अबिसली बात है क्या इसका क्या बनेगा र स्कौर्णाओं Fol común बनाते स्ट्रिस अब्सक्राइब सेथ हैं ख्र्मेंट के ऊँपर अगर को कश चल रहा हो श्न क्यों बातें करसeline नहीं कर सकता क्योंकि वह मेंबर आफ पार्लेमेंट नहीं है और फुल टाइम मेंबर नहीं होता गवर्मेंट का यह अपना प्राइविट काम भी कर सकता है लेकिन वह प्राइविट काम में गवर्मेंट के अगेंस्ट केस नहीं हो सकता ठीक है कमर्स मिनिस्टर गलत हो गया फाइनिस और याफ नबर आर्टिकल के अंदर लिखा गया है 149 में उसकी ड्यूटीज पावर्ज क्या है 150 में उसका लिखा गया कि union और स्टेट्स के अकाउंट को देखना है 151 में लिखा गया है कि जो भी अकाउंट्स है यूनिन के कि वह हमेशा राष्टरपती को वह समिट कर देगा राष्टरपती आगे पार्लेमेंट देन उसके पाद पैक कमेटी पॉबलिक अकाउट कमेटी के पास जाएगा क्लियर तो करह का कारेकल 6 साल होता है रिटार्यमेंट 65 यह जो होती है जो भी दोनों में से पहले हो जाए जो आगला अंसे बताईए what is the implication of the center government granting special status to a state implication बताना है center government का जो grant करती है special status to the state इसका implication क्या होगा what is the implication फड़ा फड़ा से बताओ special status substantially large percent of a center assistance will be a grant in aid बिल्कुल सही यह इनको special assistance दी जाती है the extent of the loan as a percentage of the total assistant will be low extent of the loan as a percentage of total assistant will be low current account budget deficit will be bridged by the central government यह गलत है यह गलत है option the extent of the loan as a percentage of the total assistance will be low हां यह बोल रहा है कि loan की percentage मतलब क्या होगा कि जो आपका उसको loan देंगे उसकी उपर जो ब्याज लेंगे वो कम होगा यह भी आपका option सही है तो मतलब फूर्थ option क्या बनेगा आपका correct answer बनेगा दोनों point मैं बताता हूं इसका मतलब क्या है यहां पे देखिए पहली बात तो special status उस state को कहते हैं जहां पर आपके हिली टेरेन हो मतलब ही एरिया जो पॉपलेशन डेंस्टी लोह पॉपलेशन ली नहीं वहां पर तो बिजनस कहां से होगा तो बॉडर के अरॉंड लग रहे हैं देश सैंट करते हो इसके अंत्रगत यह आते हैं स्पेशल स्टेटिस का सपेशल स्टेटस दिया जाता है जिसमें अगर बात करें कि सेंटर गार्मनेंट जो है 90 परसेंट जो होती है इसको प्रोवाइड करती भी दे रहे हैं उसके उपर परसेंटेज सबसे कम जो आएगा वह स्पेशल स्टेट वालों को कम पैसा मिलेगा और बाकियों को तो ज्यादा मिलेगा तो यह चीज द्यान रखना इस इंपॉर्टन वान क्लिया तो यह याद रखना है आपको अगला अंसर बताईए अगला अंसर बताईए सिक्केम वाज ग्रांटेड स्टेट हुड इन दा इयर सिक्केम को राज्या कब गुशित किया गया था 35th सुरी 36 अमेंडमेंट एक्ट 1975 द्वारा गुशित किया गया था हमारे देश का 22 वा राज्या बना था सिक्केम तो अंसर इस में क्या बनेगा 1975 आट्सएट करक्ट अंसर 1975 खकेम जो है पहली ऑर्गेनिक स्टेट है पहली ओपन डिफिकसिन फ्री स्टेट जो है अमारी सिक्केम बनी यह मिलता है यह पास där नाघिल करने के लिए अचाल के साथ यह टिल करने के लिए बंख है एक है लिपू लेक उत्राखंड में और एक है शिपकिला पास जो आपका शिपकिला पास हिमाज्य परदेश में अंसर इसमें सी ऑप्शन 1975 विजा करेक्ट अंसर यह देखे यह नॉर्थ इस्टन स्टेट्स का जो जिक सौप पैटन है कैसे आया था 1972 के अंदर बात करते हैं मनिपू में जो आपकी मनिपूर और उनाचर परदेश को स्टेट बना दिया यूटी थी पहले अब स्टेट बना दिया गया यहां पे ठीक है और उसके बाद जो है 1991 में हमारे देश के अंदर 69th amendment act 1991 हुआ था जिसके अकॉर्डिंग दिल्ली को हमने ncr का पार्ट नैशनल कैपिटल तरी का वर्ड यूस किया था तो इस इस इंपर्टन वान तो यह हैं आपके राज्या अगला बताओ शुआ लोन ऐसे नहीं मिलता जैसे हमने बात कर दी लोन ले लेंगे मतलब उनके पास पैसे नहीं धरे पड़े कि हाँ पैसे आसी दे देंगे हैं कंडिशन देखी जाती हैं और प्रॉपर दरीके से मैनेज करके सब होता है बजट का मतलबी होता है कि बज़ट के अंदर लिखा होता कि हम स्टेट को कितना-लपस का पैसा कहां-कःसा देने वाले हैं ठीख है तो उसमें लिखा होता है चीजिजह ऐसी नहीं कि कि बाहर से पैसा आता है वो देखते हैं डैवलेमेंट होनी है नहीं होनी कि ऐसे तो बैलेंस बिगड़ जाएगा रहे बैलेंस कहां बिगाड़ रहे हो तुम लोग बैलेंस बिगाड़ने में चल दे रहा करो तुम देश का चलिए जगला अंसर बताईए आपस्ट्राइसे हैं नंटावर्त बात्री जो है आपका यह कॉंसेंडीं वाहरा वाटर है ्सका ब्र B टो अपने गा यहां मत्यापरदेश चिक है गुजरात यह भी गलत सिधा अंसर आया सी ऑप्षन है के गुजराट महराष्ट राजर्थान और मत्या पर जो है आपकी अमर कांट्र मेच बीच में चलती है ब्लॉक माउंटेंस का पाड़ बनाती है रिफ्ट वैली का पाड़ बनाती है और जाके अरब सागर में गिरती है चार राज्यों से निगलती है मद्या परदेश महाराष्ट गुजरात और राजसान चार रीवर वाटर रीवर्स यहां पानी डिस्टिबूट होता है और यही देखे सदासर रूवर्द्ट भी है और प्रॉजक्ट है आपका यहां पे जो ढिस्प्यूट चलता है रहता है कही ना कहीं पर में जलता रहता है आई इंका याद कीजिए महराश्रा नाटक और एक और याद किजे आपको पेपर में आता है कावेरी वाटर दिस्पूट कावेरी है आपका केरा तमिल्नाडू कंझटेघ करनाटक और पॉडिजी इनका आप अपस्समें डिस्प्यूट है तो मह良 कि इनका पस्समें बॉल्ट इस्प्यूट ilgili का वीरी का ठीक को तो यह याद रखना एक उबर सब्सक्रूज आता है पर में कोशिन को पड़ो और अल्सर दो कोशन पढ़िये और अनसर दिजींद हुआ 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 है शीविल अफेर्स लाइक मैरिज डाइवोस इनहेरिटेंस एट्सेटरा विच विच विन ऑथराइज बाइडा कॉंसिशन तुमेक लिगल लौ यह कहां पर है यह यह कहां पर गीवन है कुछ बनेंगा Guru यह मैरिज डाइवos इनहेरिटेंस एक फेर्स जो हैं सिवेल यह कौन सी लिस्ट में दिए गए हैं यह आपकी Union लिस्ट में दिए गए इहां जिसमें आपका सेंटर कानू मनाएगी सुँषिग है कोरपा ये कणकर रस्ट में दिए गए हैं संभरती शोची में दिये गए हैं जिसमें सेंट्र और ये दूनों मिलके कानूं बनाएंगे अंसर इसमें क्या बनेगा स्थार्ड आप्षिन बनेगा है और से ऑप्षन बनेगा चोपकल कश दंसर지 ऑप्षन कंकरेंट लिस्ट में दिये गए हैं सेंट्र और स्टेट मिलके कानू बनाएंगी मैरिज डाइवोस इन हैरिटेंस की उपार इन में से ऐसा कौन सा सुप्रीम कोट का केस था जिसमें बोला गया था प्राइमेसी ओफ फंडामेंटर राइट ओवर डिरेक्टि प्रिंसिपल मतलब मॉली कर्तव्या जो है वो हमेशा ऊपर हेंगे अपर हेंड रहेंगे तो यह किस एक्ट में किस केस में बोला गया था इस इंपोर्टेंट कि अधाइमेशी ऑफ दा फंडेमेंटर राइट्स ओवर दा डिरेक्टी प्रिंसिपल आफ श्टेट पॉलिसी primacy of the fundamental rights over the directing principle of state policy yes so this is in the Minerva milk is Minerva milk is key antaragat ये लिखा गया है all नहीं है इसका option C बनेगा Minerva milk is key antaragat लिखा गया था ये सी option ठीक है केशव नंदा भाती केस में आपको बताया था कि basic structure of the Indian Constitution के बारे में बात करता था equality before law in India is derived form हमारे देश में equality before law जो है article number 14 के अंदर लिखा गया है ये जो फ्रेस है equality before law ये हम ने UK के constitution से लिया गया है मतलब equality before law का concept जो है हमने UK के constitution से लिया है तो अब तो सिधर इंसर आगया आपका UK के constitution से लिया है तो ऑविसली बाता ये derived कहांपे है सविधान से derived किया गया है अंसर इसमें क्या बनेगा थार्ड ऑप्शन बनेगा correct answer अब यहां पर आपको चीज बताता हूं क्या मतलब क्या होता है आर्टिकल 14 के अंदर दो चीज़े आती है equality before law मतलब कानून के आगे सब बराबर है कानून के आगे सब बराबर है है equality before law यह UK के constitution Britain constitution से लिया है और दूसरा वर्ड आता है आपका equal protection of law equal protection of law हमने US के constitution से लिया है मतलब जो सविधान है जो आपका equally protect करके रखेगा आप लोगों को सब को लेकिन कानून के आगे सब बराबर हैं यह हमने लिया है UK के constitution से तो यह दोनों टर्म्स आपकी अलग अलग है equality before law phrase UK constitution equal protection of the law that is US constitution दोनों में घड़बड मत कर देना paper में समझाया तुम्हें अगला बताईए दट्री टियर ऑफ दपंचाईतिरा सिस्टम जो है आपका यह क्या है वाट इस पंचाईतिरा सिस्टम के बारे में बात करते हैं आर्टिकल नंबर 243 एसी लेके ओ तक आपके आर्टिकल आते हैं पंचाईत की बात करें विलेज पंचाईत बनाना जो है आपका आर्टिकल 40 में लिखा गया है जो स्राज्य सरकार बनाएगी 73rd amendment act 1992 हुआ जिसमें 29 सब्जक्त की उपर कानू बना सकते हैं पंचाईत ग्यार्वे स्केड्यूल ग्यारवी अनुसूची में लिखा गया है पार्ट 9 के अंदर लिखा गया है यह सो दिस इस इंपॉर्टन वान सो बताईए फड़ा फड़ यह त्री टियर आप पंचाईती राज सिस्टम जो है आपका कहां पे लिखा गया है त्री टियर में आपको आपक्मेंडेशन थी बलवनतराय कमेटी 1957 वे बैठी थी उन्हों ने ये थ्री टियर के बारे में बताई थी जिसमें ग्राम पंचायत ब्लॉक समती और जिला परिशाद ते कहां पर आई ऑप्शन यह वाला सी ऑप्शन बनेगा यह वाला बनेगा डैडिस ग्राम पंचायत ब्लॉक समती और फंचाय समती और बनेगा जी इसमें घिजंट 2 बनेगा जीले प्शेड जो होती है यह ऑगये फ्शेट गलेक्टर kisses परूपर होती है इसको मतलबी स्के अअ बहुत होते हैं तो असरे इसमें क्या बनेगा सिव ऑप्शन बनेगा कर्यक्ट गशा डंसर समझ क्लियर a law can be enacted or executive order issued even contrary to the article 19 during the procurement of emergency १ापाद कालिन की उध्स गोशना के दोरान एक कानूर बनाया जा सकता है ज Advisor कार्यकारी आदेश जारी किया जा सकता है और यह आपका article 19 के विप्रिद्ध भी किया जा सकता है article 19 आपको मैंने क्या बताया था आर्टिकल 19 में आपको क्या बताया था येस आर्टिकल 19 क्या होता है freedom of speech freedom of expression समझाय अप लोगो तो इसमें कौन सा जो आर्टिकल है आर्टिकल 19 के विपरीद जो है तो आ sled क्या होंनुए आपका फार्वन लड़ाय के लिए अगरेसिन के लिए लगी होता आपका लिए लगी ओतो 229 को रहता है तो वह आपका सब्सक्राइब नहीं होता है तो तो है केस में लगेगी यह लगेगी वार और एक्सटेनेल के कीस में अंसर इसमें क्या बनेगा वन ऑप्षिन आप करेक्ट तुन ऑन समझाया तुम्हीं जी यहां वन ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर बिल्कुल सही ठीक है और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा हमारे देश के इंदर नैशनल एमर्जनसी वो तीन कारणों के कारण लगती है एक तो बॉर एक्सटरनल एग्रेशन और आपका आम्ड विलियन ठीक है बॉर जो यूज नहीं होता था इंसर बाणीजी देप्सराइब क अंसर कहा बनेगा आपका लूप्षिन बनेगा करेक्ट यस यह कोशन बता है साविधान के अंदर कि लिखा गया है सोशल जस्टीज का जो बर्ड है यह कहां पे लिखा गया आय करता है अभी हमने बात करी थी ऑतीकल 15 की बात करें तो यहां पर आप डिस्केशा सकते मूवी देखी होगी आप लोगों आर्टिकल 15 आजुश्मान खुराना वली तो उसमें उसके जाइक सकते कि जात पात की उपर Texas की उपर इस पे सोचल एकनामिक और प्लिटिकल जस्टिस आपका प्रवाईड कौन करवाता है प्रेयंबल प्रेंबल इस दा परी फिए फियस ऑफ दा इंडियन कॉंसिटूजूशन प्रिफेस और प्रिएंबल जो होता है आपका इसका पहला वर्ड था अबज्यक्टिव रखोलीशन जो जो हला नहिरु जीने स्टाट क्या था बाद में इसका नाम प्रेंबल में बना प्रिम का पंसर्च हमने यूै Pixalis से के Constitution से लिया गया है प्रियंबल के अंदर एक बार अमेंडमेंट हुई है 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 जिसमें हमने तीन वर्ड एड किये थे सोचलिछ सेकुलर इंटेग्रिटी समाजिक पंथन निर्पेक्ष दरन निर्पेक्ष और अखंडता वर्ड एड किये थे आंसर इसमें डी is the correct answer प्रस्तावना इस दा करेक्ट वंसर यहां पे देखे सोच यहां पे बात करते हम अगर लिखा क्या है कि अगर अंसर बताइए कि दा बेसिक फीचर ऑफ दा इंडियन कॉंसिटिशन विचान नॉट अमेंडेबल अंडर आर्टिकल 368 बेसिक फीचर का मतलब यहां पर बेसिक स्ट्ट्चर ऑफ दा कॉंसिटिशन के ऊपर बात कर रहा है जो हमने बात करी थी कि इसको अमेंड नहीं कर सकते हैem sovereignty टेरिटोरिय इंटिघ्रियटी जुडिशल रिव्यूं फैडल सीस्टम यह आपका पॉइंट बिल्कुल सब्सक्राइब यह आता है सौभर्य टेरीटोरिल इंटीटिकर एंट पार्लेमेंटी सिस्टम वी आपका अंसरे सही है के जुडिशल रिव्यूद ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है तो सही होगे चौथा देखते हैं सौभ्रिणी को अलग नहीं कर सकते टेरिटोर इंडिकी को नहीं कर सकते स्पूरिप एसका मतलब चौथा प्शन प्रेक्ट अंसर तो सारगासार क्या बनेगा इसको हम नहीं कर सकते मैंने आपको बताया था कि आर्टिकल 368 क्या होता है आपका अमेंडमेंट ऑफ दा Constitution और प्लस बेसिक सक्टर जो है हमारे सविदान में नहीं लिखा गया यह सारी पवर से हम इसने बताई है Supreme Court ने बताई है कि यह बात करूं इसके इलावा बात करूं सेपरेशन ऑपावर की बात करूं ठीक है Wow कॉंसेशन के अगर हम बात करते हैं और आपकी सुम्रीमेंजृ में की बात करते हैं इंडीपेडनस ए हैं तो यह आपका सारे के सारे बेशिक सब्ट्रोडा एंडियन कॉंसेशन में आते हैंट तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा दी ऑप्शन डाइट इस डी इस अ करेक्ट वान सुप्रेमेश्य आपको पताया था बेसिक शुक्चर का के शमनंदा भारती के इसके साथ लिंक था वहां पे 1973 समझाया आप लोगं को अगला बताओ जी इन में से अंडर विच आर्टिकल ओट लपरिवन का इसिजिजन ऑफ दा सेंटर अडमिस्टरिटिटेड ट्राइब can be challenged in the Supreme Court can be challenged in the Supreme Court किस आर्टिकल के दोरान हम जो है आपका Central Administrative Tribunal का जो जो डिसीजिए ना वो Supreme Court में हम चैलेंज कर सकते हैं ट्राइबनल जो है आर्टिकल 323A और 323B में लिखा लिखा गया है ठीक है 323A के अंदर लिखा गया है कि हम ट्राइबनल बनाएंगे पब्लिक सर्विसिस के लिए 323B के अंदर बहुत सारी चीज़े लिखे गई है जिसमें 323B के अंदर बहुत सारी यह 323B में आता है अब बात यह है कि यह चैलेंज किस आर्टिकल के एकोर्रीं ऊगा क्योंकि देखें ट्राइबनल का आर्टिकलphonie है तो आपचा ओशिकलके अंदरकत हम इसको चैलेंज कर सकते हैं क्योंकि c23 की बात करें तो आपका election commission के साथ समबंदीत है ना कि कोड्स जो है electoral matter में जो है interference नहीं कर सकती यस बार तुदा इंटरफेरेंस बाइदा पोड़ इन दा electoral matters कि समझाया तुम्हें अरे नहीं option option से निकालो यह question option से अंसर इसमें one option बनेगा क्योंकि ट्राइपनल्स का आर्टिकल नंबर ही 323 यह है तो इसमें आपका एस अंसर बनेगा करेक्ट वान कि अगला अंसर बताओ कि फ्रॉम विच हिस्टोरिकल वर्क वर्ड वर्ड वर्ड्स सत्यमेव जियते अपेरिंग अनदर नैशनल के अंबलम सत्यमेव जेते सत्य की जीत होना यह किस आपके किसमें लिखा गया है यह हमारे मुंडग ऊपनिश्रत के अंदर लिखा गया है अंसे इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा उपनिशद ट्रोटल कितने हमारे 108 एक-108 उपनिशद है अनसर इसमें फोर्थ ऑप्शन बनेगा रमाइना वालमिकी जी ने लिखी है रमाइना राम्चृत मानस जी की ऊपर बात करेंगे हम यह लिखी है तुलसी दाजी ने और प्रफ्चन बनेगा करेक्ट अंसर विच गवर्मेंट एजंसी इस रिस्पोंसिबल फॉर अ मैपिंग एंड एक्सपोंडेशन अफ मिनरल्स इं इंडिया हमारे इसमें हमारी सरकार के अंदर मानचितरन और अपनृशन की मैपिंग एड एक्सपोंडेशन आफ दम मिनरल्स कौ कौन सी एजंसी जो है जिम्हिदार है इसमें मि सेमिनेटरी अकेड़मी के हैड़कॉरटर भी देखने को मिलते हैं आंसर इस में बी ऑप्षन इस डा करेक्टल से जो लोजिकल सर्विय ओफ इंडिया इस अ करेक्ट वान कि ये statement किसने दी थी जो अच्छी citizen है अच्छे नागरी कह tercerाज्य बनाएंगे बिकार बनागरी तो बुरा अगरी करता बुरा राज्य बनाएगा स्टे इसकी स्टेट मेंट अंदी है बताइए इस्तेमेंट किसकी है कि स्टेटमीन किस ने दीती यह दी थी अरिस्टूटल नहीं अरस्तू कु ही जांतर ऑफ दा यदी ऑफ दा फ्लावग कॉलडि ऋन्सार इसमें सी इस अक रहेक्यर अंसर नहीं सी तै YOU सी आप्शन अरस्तू से देमोक्रेसी लोगतंतर तु डिस्रेस्पेक्टेबल है इसलिए मैं तुसे प्यार करता हूं तो यह वर्ड किसे यह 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 किसके थे यह एक आइरिश पर्सन है जर्ण जर्ण जडिस कॉल्ड जॉज बर्नाट शाह इनके वर्ड थे बस इसका अंसर याद करेंगे हम अंसर तुम्हें इसमें ए ऑप्षिन बनेगा करेक्ट अंसर वन ऑप्षिन क्लियर सो गाई यह थे आज की लेक्टर के अंदर कोशन आई होप आपको लेक्टर कर देखने का मज़ा होगा अच्छा लगा तो लाइक और शेर कर देना अपने दोस्तों के साथ और प्लस टेलीग्रा और फेस्बूक की ऊपर जो भी आपको अपडेशन होते हैं यहां पर मिलते रहाते हैं आप मुझे यहां पर फॉलो कर सकते हैं जैसे अभी हमने में स्कूर्ण के पॉलिटी के ऐसी हमारे चैप्टर वाइस टॉपिक वाइस हमारे एंसी कूर्स में और आपको लेवल पता ल सबके अलग-अलग से टॉपिक बनाए गए हैं सब फर्दर ठीक है पॉल्टी हिस्ट्री जोग्रफी सब कुछ इसमें डिसकर्स किया गया है यहां पर आप देख सकते हैं जी स्कोर्स जो है यह पूरा का पूरा थेरी कोर्स है बिलकुल टॉपी की अंडरस्टेंडिंग क्य है एक-एक टॉपी को लेकर हमने इसमें डिसकर्स किया है यह दोनों कोर्स सेपरेट कोर्स है जी एस कोर्स थेरी कोर्स है यह 10,000 mcq mcq कोर्स है अब आप इन कोर्स को परचेस कहां से कर सकते हैं दो जगा से जातो हमारी स्टडी आईक्यू एप के उपर जा हमारी जो भी आपको को अच्छे लगे आप परचेस कर लेना और मैं आपको बता दूं पढ़ लो ठीक है क्योंकि उसके अंदर मैंने स्पैशल फोल्डर भी बनाए हमारे एमसी कोर्स में जिन बच्चों का ससी का एक्जाम है ठीक है तो वहां से वह ससी रेलवे और डिफेंस वाल पढ़ेंगे एक दो महिने में एक्जाम है वह स्पैशल फोल्डर भी आप पढ़ जाओगे ना तब भी आपका बहला हो जाएगा और जिनका पर नेक्स्ट यह रहा है वो तो अराम से पढ़ेंगे उस को आराम से पढ़ें जिनका हाल फिलाल में पर आने वाला है तो वह मेरे से पूछना एंडे से पूछ सकते हैं कि एक बच्च었다 कि सर और पढ़ाएं अरे मेरे से पढ़ाने से उस नहीं आपके पढ़ने से मतलब मैं न갈ah करेंगे आपका दिमांग इतना चलने लग जाएगा कि आपको पूराจะ जो धिमाग में घुमने लगउन रहीए करें काodor और करंट फेर्स की मैराथन वगयरा कुछ भी नहीं होती मैं आपको बताओं बैस्ट 200 के क्लासिस होती है में मंत के करंट डाल दी है जून मंत की उपर मैंने काम करना स्टार्ट कर दिया जल्दी वो भी वीडियो आने वाली है समझाया है तुम्हें चलो बहुत बढ़िया है अगर आपको अच्छे लगें तो बहुत बढ़िया है चीक है कि देखें मेरा जो 10,000 mc की कोर्स आप बात कर रहे हैं वो कम्मेंट इंडिया का कोई भी एक्जाम है जिसमें जीएस आएगी जीएस जनल स्टडी जनल अवेरनेस कोई भी एक्जाम है उससे बाहर नहीं होगा यह गैरेंटी है लेकिन सिर्फ बात एक यह है आप पड़े हो और यह अच्छी बात है ठीक है सुगाइस चलते हैं और करंट अफेर आएंगे सुबह चार बजे और बढ़ते हैं आगे जी बेल्कुल बीपी एसी के लिए ले सकते हैं बिल्कुल 100% ले सकते हैं अगर आपको अगर आपको मैं कुछ बता दूं कोई पे कोई बी एक्जाम है इंडिया का कोई भी एक्जाम है आप इस वाला पार्ट मैं अपने लिए बात करूंगा जी एस जीके वाला पार तो आपको कोई परिशानीन होगी अगर आप इस को पढ़ते हैं चलिए चार्ट बीड़ी ले election was held in during पट जो पहले election हुए थे वो कब हुए थे एक्जेक्ट डेट भी पूछ सकता है वो 25 अक्तूबर 1951 से लेके 25 अक्तूबर 1951 से लेके कब तक हुए थे 21 सरबरी 1952 यह election देखने को मिले थे और इलेक्शन की अगर हम बात करें, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया की बात करें आर्टिकल नंबर 324 आता है और इलेक्शन कमिशन की बात करते हैं तो 324 से 339 तक आते हैं जिसमें एक आर्टिकल है 326 रायट वोट जो हमारा एक जो है constitutional राइट है clear और यह हमारा अभी वोटि अब हमारी है 18 इसके लिए अमेंडमेंट हुई थी 61 अमेंडमेंट एक 1988 जो इंपलिमेंट होई थी 89 में तो यह चीज आपको याद रखनी है अंसर नंबसी इस दा करेक्ट अंसर अंसर नंबसी 51 52 चलिए जगला अंसर बताएं फटाफट cultural duties के लिए हमारा कौन सा अर्टिकल है इस में से फंडमेंटल duty पहली बात तो फंडमेंटल ड्यूटी को हम इनफोर्स नहीं कर सकते लागू नहीं कर सकते जब्रचिसे फंडामेंटल डूटी के प्राफधान USSR रश्या से हमने लिया है सौन सिंग कमेंटे की रिकुमेंडेशन से और 42nd Amendment Act 1976 एड़ हुआ था जिसके अकॉर्डिंग हमने 10 फंडामेंटल डूटी अड़ करी थी अब टोटल ग्यारा फंडामेंटल डूटी है और 11 फंडामेंट डूटी जो होती है वह हमारी 86 Amendment Act 2002 एड़ करी गई थी जिसमें 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ाना पेरेंट्स की ढूटी है अब बात यह है कि फंडामेंटल डूटी कौन से आर्टिकल में हैं तो आर्टिकल नंबर 51 के अंदर का देखने को मिलता है और आपका पार्ट नंबर फूर पार्ट नंबर फूर एक के अंदर का देखने को आपको यह चीज मिलती है तो अंसर नंबर क्या बनेगा जी आपका yes answer number c is the correct answer article 80 की अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमें बताता है राजय सभा की बारे में और 79 बात करें तो पार्लेमेंट में 81 की बात करें लोग सभा की बात करते हैं article 343 की बात करते हैं तो official languages की बात आती है राज के बाशाओं की जिसमें हिंदी जो है है हमारी official language है देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखी गई है आर्टिकल 356 की बात करते हैं प्रेजिडेंट रूल की बात होती है यहां पे और constitution emergency और आपका जो है स्टेट emergency जब भी यह लगेगी अगर स्टेट अपने constitution के तरीके से काम नहीं कर रही तरीके से काम नहीं कर रही तो भी यह एमर्जंसी लगा जाती है राष्ट्रपति लगाते हैं minimum जो है छे महीने के लिए लगती है और maximum तीन सालों के लिए लग सकती है अगर तीन साल के बाद भी उसको बढ़ाना पड़े कभी कई बार तीन साल से ज्यादा भी लग सकती है जैसे पंजाब में हुआ था अगर तीन साल से बढ़ेगी आगे तो amendment करनी पड़ेगी otherwise time period यही को बताया है क्लिया तो अंसर नंबर के आपका सी ऑप्शन आर्टिकल 51 ए तो यह आपको fundamental duties एक बार याद कर लेना अपनी बुक से अपनी कॉपी से जो भी आपने पड़ी हो रंखी होंगी पहले चलिए अगला कोशन देखे जी क्या गयता है एक परसन विल लॉस ही सिटिज जो है आपके पार्ट तू में आती है क्लियर आर्टिकल नंबर फाइव तो 11 में आती है और जो अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स के अंतरगत देखने का आपको मिलती है अब बात यह है कि अगर राश्ट अगर परसन जो है सिटिजिशन शिप कैसे खो सकता है अगर वो है अपने मर्ची से दूसरे देश में किसी दूसरे देश की सिटिशिप ले लिए तब भी वह कि जा सकती है तो डेट मेंज आपड़ा इस अगरेक्ट वान और देखे दो नाइंटिन 59 को दो पंचाईती राज इंट्रीवस किया था हमारे देश में कहां पर देखे पहली ब विलेज पंचायत को और्गनाईज करवाना आर्टिकल 40 में लिखा गया है जो डिरेक्टि प्रिंसीपल ऑफ स्टेट पॉलिसी का पार्ट देखने को मिलता है पंचायती राज इंस्टिशन की बात करता हूं आर्टिकल 243 ए से ओ तक लिखे गए है आपका तिहत्रमा संशोधन 73rd Amendment Act 1992 है जो इंप्लिमेंट हुआ था 93 में 29 सब्जक्ट के उपर कानूर बना सकते हैं पंचायत 11 स्केडूल है आपका 11 अनुसूची है और पार्ट 9 के अंतरगत देखने को मिलता है और यह नागोर राजस्तान में हमारी पहली पंचाय जो है स्टार्ट करी गई थी अंसर न सब्कीक हम तीन हिस्सामीं इवाइड करें हैं टैडि रभ निपन इंपन ऐसाट में एपक्स सर्पानिकर करते हैं टैनल कि इस इस प्रिख ना मतलब 23 कि आ कि तुपर बल्वंत राइक मेटिकी रिचमेंटेशन थी हैं बल्वंत राइक गरमेंडेशन से से हमने हिसको ती हिसों में डिवाइड किया था वल्वन तराइक कमेटे की रिकमेंडेशन से विलेज पंचायत ब्लॉक समती और जिला परिशद यह आपको सारे पॉइंट्स याद रखने हैं इंपॉर्टेंट है चले जिए अगला अंसर बताईए जी अगला कोशन देखे जी कया कहता है शाबाश अगला कोशन कहता है कि अगर वाइस प्रेजिट की इलक्षन का Crisput पढ़ जाए तो कौं सब्सेस दो दो चीज़ें आपको पता होने चाहिए वाइस प्रेज़ेंट और प्रेज़ेंट यह दो ऐसे इलेक्शन है अगर इनका डिस्प्यूट पढ़ जाता है तो सिर्फ और सिर्फ आपकी सुप्रीम कोर्ट संबाल सकते है आर्टिकल 71 में यह लिखा गया है अदर्वाइस सुप्र वाइस प्रेज़ेंट का जो इलेक्शन होता है वों के इसन वह कष़ेंट के चाहे वह सारे के यह लोग सभा राज्यों दोनों के लोग जो होते हैं वो वोट करते हैं Vice President के election में कोई dispute पढ़ा तो Supreme Court संभालेगा election करवाता कौन है? election commission करवाता है Article 324 में लिखा गया है President का election भी election commission of India करवाता है dispute पढ़ जाए President के election में तो वो भी राष्टपती राष्टपती के dispute पढ़ जाए तो वो भी आर्टिकल 71 में लिखा गया है और वाइस प्रेजिडेंट का आर्टिकल प्रेजिडेंट का आर्टिकल नंबर है 52 चेर्मैन ऑफ राजय सभा यह तो वाइस प्रेजिडेंट की बात होगी speaker of लोग सभा यह चुनके जाता है majority party जो जीती होती है उनसे यह चुना जाता है अंसर नंबर सी इस दा करेक्ट अंसर सुप्रीम कोर्ट चलिए जगर अंसर बताईए इन हाँ इन हाँ इन हाँ मैनी वेस इंडियन सिटिजेंशिप कैन बी एक्वाइड कैसे हम सिटिजेंशिप ले सकते हैं भारत की नागरिक्ता लेने के एक वर्ड याद कर लो ब्रैंड हमेशा मैं आपको याद कर रहता हूं ब्रैंड वर्ड याद कर लिजे वीफ और बर्थ अगर जनम है रिजिस्टर करके अगर आपने कोई प्रॉपर्टी एक्वाइर करी है नैच्रल तरीके से और अगर आपके माता पिता यहां के तो पांच तरीके से जो है हम इंडिया की सिटिजेंशिप ले सकते हैं अंसर नंबर फाइव इस दा करेक्ट अंसर आपको सिटिजेंशिप का कॉंसेप्ट में ने अल्रड बता दि प्रेजिजेंट के अंद्रगत आती है और इन में से एक एक ऐसी टेरिटरी है जो तीन जगा के उपर है and that is the पूडूचेरी अंसर नबर डी जा करक्त पूडूचेरी में कैसे अगर मैं बात करता हूं पूडूचेरी जो है आपका जैसे कारेकाल कि यह कहां पर है that is in the Tamil Nadu clear Yanam sorry not Yanam it's yeah Yemen Yemen clear यह कहां पर है आंद्रापरदेश में और एक राज्या और है और एक राज्या और बताओ जो का जो केरल में है माहे माहे केरल में है यह ऐसी स्टेट है जिनके अलगलग जो डिस्ट्रिक्स हैं अलगलग टरिटोरियल एरियास है अलगलग स्टेट में है तो अंसर नमबर डी इस दा करेक्ट वान डैडिज पुदुचेरी इस पुडुचेरी अच्छा प्रेजिडेंट की एलक्षन में कौन- तरीके से होता है तो यून टेर्टरिस आएंगे तो बताए जाएगा लेकिन अभी एड प्रेजट्ट दिल्ली और पूडुचेरी ही पार्टिस्पेट करती है क्योंकि यहां पर स्टेट लेस्टेटिव असेंबली है सत्तरमा अमेंडमेंट एक नाइंटी नाइंटी टू जो एसी जूरिशल रेमेडी बताएए जहां पर एक स्टेट जो होती है वो बताती है कि इस परसन को जो डिटेइन किया गया है हिरासत में लिया गया है वो वैद है यह नहीं तो यह अगर आपको जूरिशल रेमेडी की बात हो तो इसका मतला आपको याद होगा रिट वर्ट article number 32 में हमने लिखा था constitution remedies में कि अगर आपको कोई person जबर्दस्य ऐसे पकड़ के रख ले तो habeas corpus के according जो है आप इसमें जो है रिट फाइल कर सकते हैं बंदी पर तक्षी करण के against clear तो इसमें क्या होता है कि हम उसको पूछते हैं obviously बात है हमारे पास एक body है body मतलब supreme code और हाई code पूछती है कि क्यों person को detain आपने जबर्दस्ति किया हुआ है answer number a is the correct answer मैंड़ मस्की अगर मैं बात करता हूँ यह होता है कि कि किसी person को activate करना to activate यहां पे activate का मतलब क्या है activate का मतलब यहां पर यह कि कोई भी person ऐसा जो government official है काम नहीं कर रहा तो वहां रिट फाइल करी जा सकती है यह रिट प्रेजिडंट और गवर्नर के अगेस्ट नहीं जारी करी जा सकती बाकि किसी भी अगेस्ट करी जा सकती है सेरी शरी और सेरी टॉरी जो वर्ड होता है इसका मतलब क्या होता है lower court का lower court का decision जो है वह आपने cancel कर दिया cancel कर दिया by the higher court clear कहने का मतलब यहां पर यह है कि कल को अगर supreme court high court का decision cancel कर दे जा हाई district court का cancel कर दे तो उसकों क्या कहते हैं territory और शरी शरी वर्ड यूज किया जाता है क्यूब रंटो क्यूब रंटो का मतलब होता है what is your authority what is your authority आपकी इस authority से आपने यह जगा ले रखी है अगर public office जबर्दस्ती किसी person ने किसी सीट के उपर कबजाह कर लिया post के उपर तो अविस्टी बादा गवर्मेंट पूछे बैटे यहां पे तो अंसरी में क्या बनेगा जी है सब्सक्राइब करेक्ट अंसर है बेस्कॉर्पस क्लियर एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा आपका आर्टिकल 32 में हमने लिखा रिट वर्ड देखे फंडामेंटर राइट के लिए हम रिट फाइल कर सकते हैं पहली बात तो क्लियर यह रिट वर्ड हमने लिया है ब्रिटेन कॉंसिट्यूशन से लेकिन फंडामेंटर राइट हमने लिए है यूएसे से क्लियर फंडा प्रणूनी हख आपको आपसे चीने जा रहे हैं तो आप जो है हाई कोट ही जा सकते हो डैट मीज हम हाई कोट फंडामेंटर राइट के लिए भी जा सकते हैं और प्लस आपके लिगल राइट के लिए भी जा सकते हैं यह द्यान रखना तो इसका मतलब राइट के मामले में प अर्टिकल 360 ओफ दा कॉंस्टिशन आफ इंडिया आर्टिकल 360 ऐसे इसके साथ रड़ेट करता है हमारे देश में प्रेजिडेन डूल इंद गलत प्रेज़ेंट डूल तो आपको मैंने बताया था 356 में आता है इलेक्शन कमिशन भी गलत हो गया यह 324 में आता है जनल एमर्जनसी क्या होते हैं कुछ भी नहीं फाइनेशल एमर्जनसी इस दा करेक्ट असर आर्टिकल 360 फाइनेशल एमर्जनसी अगर लगी तो मीनिम्म सा अनुछेद हमारे देश में लागू नहीं हुआ वह लागू नहीं हुआ आर्टिकल 360 अभी तक लागू नहीं हुआ यह यादर करना इंपॉर्टन कोशन है येस क्लियर होगे आप लोगो यास अंसर नंबर डी जब करेक्ट अंसर फाइनेशल एमर्जनसी चलेजी अगला गोशन बताईए चलेजी एक बच्छया बोल रहा है कि उनको सिक्स टैन थाउजन एमसी कोर्स बहुत अच्छा लग रहा है तो बहुत बढ़िया अच्छे से पढ राज्या और केंदर राज्या केंदर और राज्या की बीच में रिलेशनशिप के लिए किया गया था सरकार्य कमिशन एक आपको मैंने बताया था पुंची कमिशन पुंची कमिशन 2007 में था यह बी किसके लिए था सेंटर स्टेट के रिलेशनशिप के लिए तो अंसर इसमे money bill जो है आपका वो किस article में देखने को मिलता है article में देखने को मिलता है money bill अर्टिकल नमबर 110 में देखने को मिलता है money bill धन विदेग बिल एक बिल को money bill तब कहा जाता है जब speaker की उसके उपर sign हो जाएं clear हो गया आप लोगों को और ये money bill हमेशा आता कहां पे है लोकसभा में आता है money bill को पास करने के लिए 14 दिन का time होता है लोकसभा ने अगर पहले दिन पास कर दिया राज्यसभा अगर उसको 13 दिन पकड़के रखे तो और लोकस्वाध की कोई बी पावर नहीं है मनीबिल के केस में तो साथ है जैसे जैसके एक्जक्जामबल कोई टेक्स है कोई बढ़ाया गा यहां बढ़ाया वो सब कुछ इसमें लिखा होगाheure के वारे में जहां पर लिखा होगा आपने loans, interest बगएरा पे करना है उसका आपने भारत की संचित निदी consolidated fund of India से पैसा निकालवाना है, वो सब कुछ इसमें लिखा होगा, clear, article number 110 is the correct answer, 109 में इसका special procedure लिखा गया है आपका money bill का, clear, राष्ट्रपती हाँ कहते हैं, bill को 111 में ascent to the bill इसमें लिखा गया है, तो that means money bill जो defined किया गया है, under article 110 में किया गया है, clear हो गया आप लोगो, एक और याद कर लो, 112 number, that is called budget, budget word तो लिखा नहीं गया सवीधान में, but otherwise budget का article 112 होता है, budget actually word है क्या, annual financial statement, हमारे देश में budget word तो यूजज नहीं होता, हम वैसे normal use करते हैं, सवीधान में annual financial statement उसको कहा गया है answer number C is the correct answer, center state के center के लिए article number 110 में होता है, और 199 में state government के लिए होता है, याद रखना, यह दोनों articles याद रखने हैं आपको, चलेजे, अगरा question देखे जी, governor of state is appointed by the president on the advice of, देखे जी, governor जो है, पहली बात तो governor बनने के लिए age matter कितनी होती है, 35 साल age होनी चाहिए, governor को appoint करता है, राश्टरपती करता है, किसकी advice पे, प्राइम निस्टर की advice पे इसको appoint किया जाता है, किसी भी राज्या में, article number 153 में लिखा गया है, governor के बारे में, और एक governor 2 या 2 से ज़्यादा states का common governor हो सकता है, 7th Constitutional Amendment Act 1956 में लिखा गया है, कि एक governor 2 या 2 से ज़्यादा राज्यों का common governor हो स चले जी अगरा कोशन देखिए, को clear, याद रखना important question है, answer number C, President को शबत कौन दिलाता है, ओत कौन दिलाता है, वो दिलाता है, Chief Justice of India, Senior Most Judge of Supreme Court, answer number C is the correct answer, answer number C, ये देखे जी, हमारे office कितना होता है, article number 56 में लिखा गया है, कि 5 साल, 5 साल के लिए जो है, आपके राश्ट्रपती चुने जाते है, याद रखिए, चलिए अगला question बताईए, शाबाश, अगला question देखे जिए, फड़ा फड़ा बताईए, answer इसका क्या बनेगा, Vice President का term कितना साल होता है, Vice President और President का term होता है, 5 साल, answer number A is the correct answer, answer number A, clear, retirement age कोई नहीं होती, जब ये चाहें, तब तक retirement ले सकते हैं, answer number A is the correct one, yes, जी, answer number A, clear, 6 साल के लिए कौन-कौन चुने जाते हैं, जैसे Comptroller and Auditor General of India, election commission चुना जाता है, UPSC के members चुने जाते हैं, clear, और क्या चुना और कौन चुनते हैं, 6 साल के लिए, क्याग हो गया, election commission हो गया, UPSC हो गया, that's it, clear, और that's it, answer इसमें A option बनेगा, 2 साल के लिए, आपको याद होगा, one third member, राजय सभा के, हर 2 साल बाद retirement होती रहती है, answer number A is the correct one, 5 years, clear, 5 years, सर्वपाली, रादा क्रिशन हमारे पहले वाइस प्रेजिडेंट थे, अभी कौन है हमारे, comment section में लिएक के बताओ, बड़ा simple सा question आईए, जी, समझ आ रहा है तुम्हें, ऐसा feature बताईए, इनमें से जो राजय सभा और विधान परिशद में difference है, देखिए, राजय सभा अगर मैं बात करूं, center में upper house है, और विधान परिशद स्टेट लेस्टिटिव काउंसिल, ये states में upper house है, clear, ये भी permanent house है, ये भी permanent house है, देखिए, जी difference क्या आता है, power of impeachment, बिलकुल, power of impeachment, देखिए, राजय सभा में हम impeach कर सकते हैं, कौन आपके vice president को हटा सकते हैं, clear, लेकिन विधान परिशद में जो member होता है, वो अलग होता है, विधान परिशद में, जो उनका member होता है, वो ही बिठाते हैं, लेकिन हमारे राजय सभा में ex official chairman कौन होता है, ex official chairman of raja sabha is vice president, clear, indirect election दोनों में होता है, दोनों के 6 साल के लिए point की जाते हैं members, nomination of members भी होता है, क्योंकि आपके राजय सभा में अगर हम बात करते हैं, राजय सभा में भी nomination of members होती है, क्योंकि राजय सभा में हम बात करते हैं, 12 और विधान परिशद में जो है, एक वटा 6 members आपके चुने जाते हैं, clear, और दोनों दोनों आपके चुने जाते हैं अलग-अलग field से, तो yes, power of impeachment, clear होगे आप लोगों, यह just read कर लेजे, already, already पढ़ रखा है आम नहीं चीज़े, अगला बताईए, चीफ मनिस्टर आफ ओल दा स्टेट्स आद एक्स ओफिश्यों मेंबर ओफ, अब देखे ये कोशन जब आया ना, ये कोशन जब आया, तो आप इसमें देखे, ध्यान से देखे, प्लैनिंग कमिशन में तो नहीं होते थे, NDC में होते थे, ठीक है, NDC अब तो है नहीं, क्योंकि नितिया योग है, इंटर स्टेट काउंसिल में भी एक्स ओफिश्यों मेंबर जो होएं, आपके कौन आते हैं, आपके CM आते हैं, क्योंकि आपको याद होगा, इंटर स्टेट काउंसिल जो है, आर्टिकल 263 में, 1990 में बनाया गया, राष्ट्रपती के कहने पे बनाया गया, क्लिर आर्टिकल 263 में, इनका वर्णन किया गया है, Ministry of Home Affairs के अंतर कट करत देखने को आपको मिलता है, क्लिए होगे आप लोगए और इसमें unitaris को cabinet rank के होते हैं इसमें येस जी और इसमे जो होता है पढ़ान मंत्री जो होता है न होता है क्या जो सारे आप लोगए अब बात यह है 2 सकते मांसा अब बूllowनमारी एक लेकिन अडि का क्या सकते हैं प्लैनिक कमिशन सक薦 नाम अब नितिया योग है आपको पता है नैशनल इंसिटिशन फॉर ट्रांस्वर्मिंग इंडिया एक जनबरी 2015 को यह इंसिटिशन बना था फाइनाइस कमिशन की अगर हम बात करते है आर्टिकल 280 में लिखा गया है और अभी पंदर मां फाइनाइस कमिशन चल रहा है एनके सिंग इजाचेर परसन फाइनाइस कमिशन का काम यह होता है सेंटर रहाट बीच में पैसे का विवाजन करना टैक्स का विवाजन करना ग्रांट्स का विवाजन करना सब कुछ प्लिए आसनाइस सी जा करेक्ट अंसर इंटर स्टेट काउंसेल चले जी अगला अंसर बता होता है जे पब्लिक मनी जो होती है आपकी जे पब्लिक मनी जे तो भड़ा भड़ा बताईए दूंग दा फॉलिंग है जा फाइनल राइट उसेंक्षिन दा एक्स्पैंडिचर ओफ पब्लिक मनी इन इंडिया देखें पहली बात तो पार्लेमेंट के बीना कुछ नहीं हो सकता पार्लेमेंट के बीना कुछ भी नहीं हो सकता पार्लेमेंटरी अप्रूवल आपको चाही ही होगा होगा क्लियर हो गया आप लोगो को यस पार्लेमेंटरी अप्रूवल क्योंकि आपको याद होगा मैंने आपको बताया था दो फंड है आपके कंसॉलिडेटिट फंड औफ इंडिया आर्टिकल 266 में है कोई कोई भी पैसा देश का आता है जाता है वो यहां से आता है यहां पे पार्लेमेंट सब कुछ डिसीजन देती है एक होता है कॉंटीजंसी फंड ऑफ इंडिया भारत की अक्समिक्ता निदी जो एमर्जंसी में यूज कते है यहां पे कोई भी आपको पर्मिशन की जुरत नहीं पड़ती किसी भी चीज़ की पर्मिशन लेने की जुरत नहीं पड़ती है यह प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया यह चलो छोड़ो अगला कोशन देखिए चीफ जसीज़ ऑफ हाई कोड़ इस अपॉइंटेड बाई जो चीफ जसीज होते हैं हाई कोड के वह पॉइंट किसके थूरू होते हैं राश्ट्रपती द्वारा सब्सक्राइशा राश्ट्रपती तो इसमें क्या बनेगा प्रेजिडेंट इसदा करेक्ट अंसर राश्ट्रपती इस राइट वान येस क्लियर हो गया और चीफ जसीज़ ऑफ हाई कोड़ अपॉइंट होते हैं आर्टिकल 217 में लिखा गया है अंसर नंबर बी और हाई को सिक्सी टू यह कोड़ी होता है इसकी एज कितनी होती है इसक्स कीसे correct one answer number B चले जी ये statement बताई है किसने बताई है ये question अभी recent किसी exam में भी देखने को मिला था same to same already हमने पहले भी question discuss किया हुआ है and I for and I for and I will make the whole world blind आंख के बदले आंख दिखाना पूरी दुनिया को अंदा कर देगा ये word किसने बोला था महात्मा गांधी जी के word है ये तो ये question सीधा का सीधा याद कीजिए clear होगे आप लोगों को महात्मा गांधी जी के word है answer number B is the correct one and I for and I for and I will make the whole world blind answer number B महात्मा गांधी तो ज्यादा आंखे मत दिखाया करो किसी को चले एकला question देखे who is the present chief election commissioner of India यह comment section में आप अंसर देंगे यह आपका आपका homework है यह comment करेंगे यह homework है आपका नॉर्मल कोश्चन आई चीफ election commissioner of India यह अल्रडी बता चुका हूं मैं 324 में लिखा गया है 61st amendment act होई थी 21 साल से 18 साल एज वोटिंगे जोगी थी और पहले सिर्फ एक election commissioner होता था तो उसको वह ही चीफ होता था फिर हमने एडिशनल दो एड किये वह भी 61st amendment act द्वार ही एड किये गए थी इसको comment section में अंसर लिखके बताना कि इसका अंसर क्या होगा clear चलिए सेम कोश्यन इसका अंसर सीधा लगा दो 21 साल से 18 साल एज होगी थी वोटिंगे एट एट इस सिक्स्टी वन आर्टिकल नंबर 326 यूनिवर्स एडल्ट फ्रेंचाईज यूनिवर्स एडल्ट सफरेज अंसर नंबर सीधा करेक्ट वान अंसर नंबर सी सिक्स्टी फर्स्ट अमेंडमेंडमेंट एक 1988 जो इंप्लीमेंट हुआ था 1989 में बोटिंग एज चले यह अकला अंसर पताईए राजीव गांधी थे उस ट्राइम पे गए यस राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे आर्टिकल 18 जो है वो किसके बारे में बताता है चौदा सोय लेके अठ्रा तक जो आते हैं वो आर्टिकल एक्वालिटी के आते हैं फ्रीडम वाले जो आर्टिकल आते हैं 19-22 तक आ गए रिलिजन वाला जो है 25-28 तक आ जाता है रेमिडिस वाला 32 आता है और आपका बीच में रहागा 2324 राइट अगेंस एक्स्प्राइट आते हैं लेकिन आर्टिकल 18 में लिखा गया होता है टाइटल नाम के ना तो आगे लगा सकते हैं ना ही पीछे लगा सकते हैं क्लियर यह आपको याद रखना और 14 नंबर आर्टिकल क्या बताता है इक्वालिटी बिफोर लौ 15 बताता है आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं करन था और 18 टाइटल को रिमूव करने की बात आई थी तो अंसर नंबर डी इस अपर एज़ा करेक्ट अंसर एक्वालिटी चलिए एकला कोशन बताए बड़ा सिंपल कोशन है कुई जाने के सब्रिदान का सरंक्षन कौंग है कौन है सरंक्षन कौन है डैडिस सुप्रीम कोड और जहां पर जुडिश्री वर्ड भी आ सकता था तो अंसर क्या बनेगा क्योंकि टाइम टू टाइम सुप्रीम कोड जो है इंटर्पर्टेशन देती है बेसिक स्ट्रक्टर ऑदा कॉंसिशन को बना के रखती है सारी चीज़ से अंसर नंबर डी जा करेक्ट अंसर तो कोई यह हो सकता है कि election commission is appointed by यह कोशन हो सकता है यहां पर यह मुझे समझी नहीं आया था कोशन क्या बोल रहा है बट इसके प्रेशन को प्वैंट करता है कोई भी नहीं क्योंकि इनका election होता है क्लियर प्राइम निस्टर को बनाने के लिए सरकारिय कमिशन की याद रखना इंटर स्टेट कांसिल बनाने के लिए किसे ने किया था सरकारिय कमिशन क्योंकि सरकारिय कमिशन सेंट्र और स्टेट के लेशन्शिप के लिए बात करता था तो इसी इंटर स्टेट कांसिल बनाया गया और इंटर स्टेट कांस बात क्या करते हैं international nation को बना रहें के लिए disaster को manage करने के लिए health में planning में law and order governor का rule और local government को strengthen करने के लिए ये बाते करे जाती है चलिए अगला अंसे बताईए india is a what is india india is a union of state india is a union of states राज्यों का संग है ये article number one में ही लिखा गया है आपका india is a union of states clear answer number one is the correct answer राज्यों का संग है ये answer number one yes answer number one is the correct answer चलिए जगला अंसे बताईए पब्लिआ को मेंट के लिख कैसे ह focusing है यकायूंट क्मैटे है क्या जो क्याक की रिपोर्ट को पॉब्लिश कर देती है और बताती है कि क्याग ने गोटाला निकाला बाइस लोग होते 15 लोग सभा से आते हैं और 7 राज्य सभा से आते हैं जो पब्लिक अकाउंट का चेर परसन होता है उनको स्पीकर पॉइंट करता है स्पीकर एक साल के लिए पॉइंट करता है वन यह के लिए और हमेशा यह ओपोजिशन पार्टी का मेंबर होता है यह आपको याद रखना है लेकिन यह बाइस लोग हैं 21 वाकी कहां से आएंगे तो यह कैसे चुने जाते हैं बाइदा पॉइंट करता है चेर्में को लेकिन मेंबर्स पूचा है मेंबर्स तो अंसरे मबसी है और यह आपकी 62 अब इश्वास नहीं करेंगे यह पीश्यस लेवल के वूश्यन है ठीक है मनदब पीश में आई हूँ है नोट लेवल मैं कहूंगा PCS में question आये हुँ है ये ठीक है वहीं से मैंने question उठाये था ये आई से number C चले जगरान से बताईए आप कहेंगे कि सर इतना easy question पेपर में यही गलत हो जाते हैं आपको पता ही लगता President of India is elected by राष्टपती जो होता है ये elect कैसे किया जाता है ये मैंने आपको बताया था राष्टपती कौन करते हैं elected member vote करते हैं सिरफ चुने हुए लोग कौन से लोकसभा के राजयसभा के इन दोनों को मैं डाल के पारलेमेंट बर डाल सकता हूं और elected ये पार्टिस्पेट नहीं करते हैं तो यहां बेडेखें जी प्रेजटेंट फिंडिया इस लेक्राइण गवाई डाल मेंब्स अब्स अब्स याइज गलत द्रे क्याट बाट्रेकल गलत बोड़ा हाउसीज ओफ अ पार्लेमेंट अलों इंड दर मेंब्स आश्टेटिश assembly answer number D is the correct answer answer number D yes answer number D is the correct one G answer number D चलिए जे आर्टिकल 21 of the Indian Constitution ensures आर्टिकल 21 क्या दर्शाता है हमें right to life right to life and personal liberty answer number C is the correct answer clear हो गया right to religion आपका 25-28 वाला आर्टिकल आता है और राइट लाइफ इस 21 नंबर आर्टिकल 21 a क्या आता है education right to education जिसमें 6-14 साल के बच्चों को पढ़ाना उनका हक है fundamental right है और अगें आपका education जो है वो fundamental duty भी है 11 fundamental duty अगें यही amendment हुई थी और आपका आर्टिकल नंबर 45 में भी education के बारे में बात करते हैं education कौन सी लिस्ट में आता है concurrent list में जिसमें center प्लस state दोनों मिलके कानून बनाते हैं 42nd amendment टेक्ट हुआ था जिसमें हमने state list से इसको concurrent list में डाला था concurrent list में 42nd amendment द्वारा पांच सब्जक्ट एड़ किये थी जिसमें एक education था और एक था weight and measures administration of justice clear और बताओ protection of wildlife and animals protection of wildlife and animals एक रह गया weight and measure administration of justice forest clear यह जो है चार पांच सब्जक्ट state list में हमने डाले थे तो answer इसमें क्या बनेगा c option बनेगा right one यह आपके article 21 में है right to privacy right to shelter right to food right to livelihood right to healthy environment education I do medical care so all these are in the all these are in the right to life article number 21 चली जगर अंसर बताईए public health and sanitation जो है यह किस list में आता है public health और sanitation किसमें आता है state list में आता है answer number one is the correct answer यह तीनों लिस्टेट सेंटर और concurrent list कहां पे हैं seven schedule में लिखी गई है जहां भी विवाजन है सारा कुछ यह concurrent list का प्रावधान हमने कहां से लिया था उस्टेलिया से यह भी आपको याद ना तो इन तीनों list में कहीं फिर भी निन लिखा हुआ नया कानून बनना जा रहा है तो वो होता है Citizen power जैडिस अफशिष्ष्ष्ष्य शक्तिएं और यह किसके पास होती है पार्लेमेंट के पास होती है सारा कानूल जो है पार्लेमेंट बनाता है इन अगर इन तीनों लिस्ट में कोई ना हो तो वह कानुन रेज़ुलिरी पावर जाने की पार्लेमेंट बनाएगा यह याद रखना अगर आप दाईए यह कोशन द्यान से समझे पंचाइती राज सिस्टम के बारे में कहां पर लिखा गया है मैंने आपको बताया था पंचाइती राज के बारे में बात करें आर्टिकल 40 में लिखा गया है 243A से ओ तक लिखा गया है तो यह किसमें आते हैं डिरेक्टी प्रिं अल्रीड डिसकस कर चुका हूं मैं एंसर नंबर सी डिरक्टी प्रिंसिप्र ऑफ स्टेट पॉलसी जो है आर्टिकल नंबर 36-51 तक आते हैं आयलेंड से हमने बोरो किया है सोशल एंड एकनोमिक डेमोक्रिसी प्रवाइड करना इनका में जो है इनका वो है उदेशया होता है व यह हमने एड करी है 86 अमेंडमेंट टेक्ट 2002 वारा और डिसकस कर चुके हैं इन में से इनफोर्सिबल क्या है सिरफ फंडामेंटराइट हम इनफोर्स कर सकते हैं अगर फंडामेंटराइट छीन लिए जाए आपसे तो आर्टिकल 32 के अकॉर्डिंग रिट फाइल कर सकते हैं आज से नंबर सी इस दा करेक्ट अंसर डिरेक्टी प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलसी यह देखे डिरेक्टी प्रिंसिपल तीन तरीके के हैं सोशलिस्क गांधियन और लिबरल यह आर्टिकल पढ़ लिजे इसको स्क्रीशोट ले लिजे पेपर में पूछे जाते हैं कि अब क्लीचर को अपने स्क्रिप्ट को बचा सकते हैं लेंगoup को बचा सकते हैं इसको एक पास अपना हक है यहां फियर होगा आप लोगों को कि यह जह तो च 5 इस्टाम के अबागभ वान इस लोगे को चले अच्छा एक चीज आपको बदाता हूं एक बच्चे ने मिरे से माइनोरीटी का कुषिन पूछ जा था कि माइनोरीटी का मतलब क्या होता है माइनोरीटी का मतलब होता है कि हमारे से देश में जिनके संख़या हो संखया कम हो इसका मतलब यह नहीं को जाती-पाथी के उपर है संखया कम जिसकी यह संखया कब होगी हमारे देश में माइनौरिटी का स्टेटश है वो तो दो तरीके से हम देते हैं एक तो language basis के अदार पर पर वाशा गया दार पर और एक देते हम religion के basis के अदार पर यहां रखना यार question paper में यह बहत बार आता है language और religion की basis के अदार पर हम minority का status देते हैं लेकिन minority सविदान में नहीं लिखा गया यह भी आपको द्यान रखना है क्लियर होगा आप लोगों को गड़वर मत कर देना पेपर में चले अगला कुशन देखें जी क्या गयते हैं अब्जेक्टिव रिजुशन जो है ये कब कॉंसिशन असेंबली में किसके दौरा मूव किया गया था अब्जेक्टिव रेजुशन सविदान की अउदेशी का जोह अलाल नहरूजी दौरा स्टार्ट किया गया था 13 दिसंबर 1946 को start किया गया था 13th of December 1946 को यह start किया गया था ज्यौला नैरूजी द्वारा और इसको बाद में प्रेंबल का नाम दिया गया था प्रेंबल इसदा political horoscope of India यह किसने बोला था horoscope याम इसी ने बोला था झाट है कि यह बताओ ढाइदिन्टी टी काड़ दिन इंट फैन कीशन किंप याँ की सूल आ। वड़ाव कार्था किसने बोला था यूरी अपन्सेंप प्रियंब जो है इंडिक ऑड है कार्ट एका सूकरण का और इकिसने दोनों मांबेदकर जी को आर्किटेक्ट और फिंडिन बाइजाता है फादर फिंडिन कोंशिचन कहा जाता है मादमा गांधी ने कॉंसिचिशन एसेंबली में पाटिस्पेट नहीं किया था बी और राओ जो हैं constitutional advisor है सेविधानिक सलाहकार क्लियर तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए ऑप्शन जोहाला नहरू इस दा करेक्ट अंसर जोहाला नहरू प्रियंबल में कभी अमेंडमेंट हुई है प्रियंबल में यस 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 तीन चीज़ तीन वर्ड एड किये थे सोशलिस्ट सेकुलर इंटिग्रिटी समाजिक पंथन निर्पिक्ष और अखंटता वर्ड एड किये थे यह तीन हो चलिए जैकल अंसर बताओ विच आर्टिकल ऑफ इंडियन कॉंस्यूशन दा इंट्रेस्ट ऑफ माइनॉर्टी जार कवर्ड माइनॉर्टी अल्प संक्या अगें आर्टिकल 29 और 30 तो अंसर नंबर सी इज़ा करेक्ट अंसर 29 में मैं आपको बताई दिया था कि 29 है क्या कि व हमारे देश में है लेंगुज के आधार पे और रिलिजन के आधार पे सेम जो मैंने आपको बताया था 21 नंबर आर्टिकल में ने बताया था अभी राइट लाइफ है और 24 क्या है हम जब अधस्ति लेबर नहीं करवा सकते किसी परसन को खास करके 14 साल से कम बच्चों को जो 361 of the Constitution of India a criminal proceeding cannot be instituted in a court against the dash during his term of office आर्टिकल 361 नंबर 361 जो है यह बताता क्या है कि जो क्रीमिनल proceeding है किसी भी परसन के अगेंस जो है आप किस परसन के अगेंस जो है आप चला नहीं सकते जब तक वो अपने जब तक वो अपने जो है कारेकाल में बैठा है तो कौन सा परसन है वो यहस बिल्कुल सही गवर्णर तो अंसर इसमें क्या बनेगा फोर्ट ऑप्शन बनेगा जब तक वो कारेकाल में बैठे होते हैं अगर आपसे पूछा कि चुल ठीक है जी क्रेमिनल प्रसीडिंग तो ठीक है लेकिन सीविल प्रसीडिंग जो सीविल केसी होते हैं वो कर सकते हैं बिल्कुल सीविल केसी के लिए आपको करना क्या होता है कि अगर आप इनके सीविल क इस फाइल करना है तो आपको दो महीने पहले ही इनको एक जो है भीजना पड़ता है कि प्रसीडिंग के लिए जाने के टू मन्थ येस क्लियर हो गए आप लोगो जी कि दो महीने पहले आपको जो है अभी सीविल प्रसीडिंग स्टार्ट करने वाले हैं तो पहले इनको लैटर बेजा जाएगा दो महीने जब तक के बारे में और इक चीज मैं आपको और बता दूं कि गवर्नर जो है हमारे एक स्टेट का जो सरी एक गवर्नर जो है दो या दो इससे ज्यादा स्टेट का कॉमन गवर्नर हो सकता है सेवंध कॉंसिटिशन अमेंडमेंट टेक्ट जो हुआ था 1956 उसके अकॉर्डिंग जो है यह बात बोली जाती है तो यह याद रखना इंपॉर्टन कोशन है यह अगला देखे जी कोशन बोलता है इनमें से कि वॉल्यम इंक्रीज कीजिए क्या मतलब अरे भाई तू अपने फोन की करो ना मेरी की वॉल्यम इंक्रीज करनी है आगे कान में बोलूं आके तुम्हारे कोशन देखो जी अगले क्या कहता है इनमें से आपको सही मैच कौन सा करता है वो आपको बताना है देखे जी आट आर्टिकल नंबर 19 ए पहली बात तो 19 के पारे में बात कर रहे हैं तो 19 से लेके 22 कि तक जो है आपका फ्रीडम एंड एक्सप्रेशन का आता है जिसमें आर्टिकल नंबर 19 एक ही अगर मैं बात करता हूं तो वह होता है राइट फीडम और स्पीच एंड एक्सप्रेशन यह बिलकुल आपका सही ऑप्शन है पहला ही बी की अगर हम बात करते हैं 19 बी की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि आप असेंबल हो सकते हैं इकठे हो सकते हैं पीस्फुली असेंबल हो सकते हैं पीस्फुली और सी नंबर बात क्या करता है एस्सोसियेशन बना सकते हैं मतलब आप ग्रूप बना सकते हो प पांचवां बताता है आपको कि किसी भी इंडिया के किसी भी पार्ट में आप सेटल हो सकते हो तो यह हमें एक्सपेशन फ्रीडम और स्पीच के बारे में यह बाते करी जाती है तो यह सारे आर्टिकल आपको पता होने चाहिए क्लियर हो गया आप लोगों को और झो शोड़רי आप असेंबल हो सकते हो और तर्डवाला है एस्सड किसी पार्ट में जा सकते हो और च्छटा यह जो सकते हो रहता है अगला बताईए हमारे पहली लोकसभा speaker DPT speaker पूचा है अगर मैंने speaker word use किया तो speaker आपको पता है कौन है speaker है हमारे जीवी मावलंकर जीवी मावलंकर जो थे वो पहले speaker थे जीवी मावलंकर पहले speaker थे पर यहां पर बात क्या हुई है DPT speaker की पहले DPT speaker जो है लोकसभा के कौन है तो वो है यहां पर जो नाम है एक यह MN call है एक नाम आता है MN Roy MN Roy कौन है जिनोंने constitution का आइडिया दिया था एक नाम आता है BN Rao यह हमारे कौन है constitutional advisor है सलहकार है constitutional advisor सवेदानिक सलहकार ठीक है यह आपको याद रखना है answer इसमें क्या बनेगा B option बनेगा right one पहले DPT लोक speaker clear हो गया speaker अगर अपना resign किसको देगा DPT speaker को और DPT speaker किसको resign देगा speaker को wise versa case होता है यह भी आपको याद रखना है तो अंसर इसमें B option बनेगा correct answer चलो comment section में लिखके बताईए अभी current जो है हमारे speaker और DPT speaker दोनों का नाम बताईए comment section में लिखके अभी current में speaker speaker और DPT speaker कौन है चलिए अगलान से बताईए अर्टिकल 24 के according जो है 24 के according हमें बताता है कि किसी भी person को हम factory में नहीं काम करने दे सकते उसको harmful businesses में नहीं डाल सकते आर्टिकल 24 के according article 24 के according कोई भी person जो है 14 साल से अगर नीचे है तो हम उसको कभी भी किसी factory में harmful factory में किसी भी जगा के उपर आपको employee नहीं कर सकते तो answer इसमें क्या बनेगा डाटिकल 24 डाटिकल होता है यह दू में किस में आता है राइट अगेंस exploitation में आता है जिसमें 23 और 24 आते हैं आर्टिकल नंबर 23 हमें बात क्या करता है कि कि किसी भी person को हम bonded labor नहीं करवा सकते कर सकते मतलब बंदुवा मजदूर जिसे आप कहते हैं human trafficking sale purchase किसी भी person का करना वो सब कुछ बैन है आपके according आर्टिकल 23 में clear और हाँ 23 के according यह भी बात कर सकते हैं आप prohibition of compulsory services that means आप किसी भी person को जो है किसी परसन को state जो है force कर सकती है like for example India को जुरूरत है तो इंडिया हमें कभी भी मजबूर कर सकती है हम अपने देश के लिए कोई भी काम करें so this is the fundamental right clear और आर्टिकल 24 आपको पता है कि कोई भी परसन है 14 साल से अगर नीचे एज है उसकी तो हम उसको factories में harmful businesses करने में नहीं बेज सकते तो यह भी आपको याद रखना है so this is very very important clear याद रखें चलेज़े अगला अंसा बताईए कोशन देखें जी कोशन बोलता है आपका डैडिस ωसेंडान इन में से कौन है जी सवेदानिक सलाहकार इन में से कौन है यह आपका ऐसन है यह हमनेatus किया था Tadisinch भीएंड राउव तो इसमें क्या बनेगा सी ऑप्शन बनेगा च्रीक्त आइसरण अंसा ॉप्टर राजिंदर प्रेशाहाद क्या है Constitution Assembly के जो थे Permanent President थे Permanent स्थाई 11 December 1946 को ये President बने थे Assembly के 9 December को हमारी Meeting पहले हुई थी और 9 December को Dr. Sajidhanand Sina जी को बिठाया गया था और ये temporary बैठे थे एक दिन के लिए और 9 December को Clear क्योंकि सबसे ज़्यादा Senior थे और जो आपके Vice Chair Person के अगर हम बात करें Vice President of the Constitution Assembly की अगर हम बात करें तो वो थे HC Mukherjee HC Mukherjee clear हो गया और Dr. Bhimraa Ambedkar कौन थे यहां पर ड्राफ्टिंग कमेटी के चेर Person टोटल साथ मेंबर थे और साथ में से एक बीमरा अबेदकर थे जो चेर परसन थे और शिरी के मुंशी ये आपके कॉंशी त्र्ट इनिवरा कंव धी के मैंबर थे के मुंशी ने एक worst use किया था प्रेंबल confirmed के लिए प्रियंबल के लिए एक वर्ट यूज किया था यदि सप्तिया पालिटिकल ह्ःवर पाफ इंडिया प्रिया किस्ha कैन थे एडिद्ट mandate होना है यह बीमरा अमेतकर जी और बाकिट टोटल छे लोग अलग हैं अगला बताइए जी डियूरिंग एमर्जंसी जब हम एमर्जंसी लगाते हैं अकॉर्डिंग दा आर्टिकल 53 52 352 के अकॉर्डिंग जब 352 के अकॉर्डिंग हम चलाते हैं नैशनल एमर्जंसी राष्टिय आपात काली निस्थिती वो तीन कारणों से लगती है एक लगती है एक्टनल एग्रेशन के कारण और एक लगती है आपकी वार के कारण जा फिर लग सकती है आम्ड रबिलिन के कारण क्लिर हो गए आप लोगों को अब जब नैशनल एमर्जंसी लग जाए तो कौन से राइट खतम हो जाते हैं हमारे फंडमेंटार राइट खतम हो जाते हैं और एक्टनल एग्रेशन और वार के अकॉर्डिंग चल रही हो तो आर्टिकल 19 सपेंड हो जाता है और सारे आर्टि अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि national emergency जो है वो कितने time के लिए impose की जाती है छे महीने के लिए Parliament इसको impose करती है President जो है आगे decision देते हैं कितने time तक चलती रहेगी छे महीने छे महीने छे महीने छे महीने चलती रहेगी जब तक वो problem solve नहीं होती और एक महीने के अंतरगत जो है इसको pass कर दिया जाता है कि हाँ हमारे देश में national emergency लगेगी अब दूसरा question ये है कि कितनी बार national emergency लगी है तीन बार लगी है वो कौन-कौन से reason के कारण कब-कब लगी है 1962 external aggression के कारण लगी है 1971 इंडिया पाकिस्तान वार में लगी है 1975 जो है आपकी internal disturbance के कारण लगी है जो इंद्रा गांदी जी के टाइम पे लगी थी फिर internal disturbance को हमने 44th amendment act 1978 के according जो word है change कर दिया था armed rebellion में सेन्य विद्रों में वर्ड चेंज कर दिया था यह आपको याद रखना है clear answer number 3 is the correct one और fundamental right के अगर हम बात करते हैं यूएसे से लिया है आर्टिकल 12 से 35 तक है पार्ट 3 में देखने को आपको मिलता है और पार्ट 3 को हम क्या करते हैं that is Magna Carta of Indian Constitution Judicial Review जब हम किसी भी कानून को कानून को बताते हैं कि वो सविधानिक Constitutional तरीके से वैलिड है या नहीं है तो वो किस से बताया जाता है Judicial Review इसका प्रावधान भी हमने यूएसे से लिया है Amendment सविधान में संशोधन करना बदलाब करना 368 के करते हैं हम इसको और South Africa से हमने इसको बोरो किया है राज्या की नीती निर्देशक सिदान Directive Principles of State Policy 306 251 नंबर तक आर्टिकल आते हैं आइलेंड से हमने इसको बोरो किया है सोशल एंड एकनोमिक डेमोग्रेसी प्रोवाइड करना प्लस वैल फेर अव्टेट करना यह सारे उदेश्यां है आपके डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स के तो ऑंसर इसमें क्या बनेगा सी ऑप्षेन ड़िज़ फंडामेंटल राइट चले जी अगला अंसर बताइए अगला अंसर बताइए क्या कहता है जब हम एन्नेल फाइनेशल स्टेटमेंट पेश करते हैं पार्लेमेंट क्या आगे वर्ट इस अमेनिंग फैनेशल स्टेटमेंट डैडिज बजट जहम किसी चीज़ को लगाना खतम करना कम करते जब बढ़लाव करना किसमें के अंदर बजट के अंदर एक बिल पेश किया जाता है इसमें करसकते हो नहीं कर सकते हो ऑन्सट बता कर सकते है अनसर यह प Dad आर्टिकल 110 क्या बताता है हमें मनी बिल के बारे में मनी बिल के बारे में धन विदेक बारे में हमें बताता है अब आपको पता होना चाहिए मनी बिल का कॉंटेक्स्ट होता गया है मनी बिल को पहली बातों मनी बिल कब कहते हैं किसी भी बिल के उपर अगर स्पीकर साइन कर द जाने के राश्टबती की recommendation जरूरी है, बिल लोकसभा में आएगा, 14 दिन के अंदर-अंदर पास करना जरूरी होता है, लोकसभा फटा-फट इसको बिल को पास करेगा, राजय सबा के पास जाएगा, राजय सबा ने अगर बिल अपने पास रख लिया, तो automatically, automatically 14 दिन में बदल कर दिया, तो लोकसभा की मर्जी होती है कि ये बदलाव माने या ना माने, ये सिरफ money bill के context में ही लिखा होता है, तो that means, राजय सबा की कोई भी power इसमें नहीं है, सारी power किसकी है, लोकसभा की power होती है, अब now the question is, इस money bill में लिखा क्या होता है, ये दनविदेग bill में लिखा गया होता है, टेक्सिस के बारे में कोई घटाया, बढ़ाया, लगाया, वो, प्लस आपकी जो है, salaries के बारे में लिखा होता है, यहां पे, और आपका consolidated fund of India से जो भी आप खर्चा निकालते हैं, बारत की संचित निदी से, जा फिर आपने कोई interest पे करना है, वर्ल्ड बैंक क को, IMF को, किसी वर्ल्ड की दूसरी कंट्रे को, तो सारी चीज़े इसमें लिखी होती हैं, यह, clear, तो यह याद रखना, तो answer number one is the correct answer, 14 दिन के अंदर अंदर पास करना जरूरी होता है, चलिजे, अगला answer बताईए, कोशन बोलता है, सविधान में, सविधान में हमने बहुत सारी चीज़े बौरो करी हैं, जैसे कि federal scheme of union of states, federal scheme of union of states, article number one हमें बताता है कि India is a union of states, clear, तो यह हमें federal scheme बताता है, federal scheme के बारे में हमने कहां पे लिखा गया है, कौन से सविधान से हमने लिया है, इस चीज़ को, तो यह लिया है Canada, जहां पर हमने वर्ड यूज किया है, federation with strong center, federation with strong center की बात हमने करी है, यह हमने प्राफदान कहां से लिया है, Canada की constitution से लिया है, याद रखना important है, be option बनेगा correct one, clear होगे आप लोगो, yes, clear, जी, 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 बी option बनेगा correct answer, अगर आप से पूछा कि Canada से हमने और क चीज़े बोरो करी है, तो यहां पर लिखा हुआ है, रैजुडरी पावर्स, जो अफशिष्ट शक्तियां होती है, वो किसके पास होती है, पार्लेमेंट के पास चली जाती है, और जो advisory jurisdiction होती है, जाने कि सरहाकार, सरहाकार शक्तियां, जो राष्टरपती के, जो सरहाकार होती है, जो राष्टरपती जो है, सुप्रीम कोड से पूछता है, आर्टिकल 143 के according, वो भी जो है, आपके Canada Constitution से हमने ली है, USA से हमने बहुत सारी चीज़े लिए है, written Constitution की बात करें, judicial review की बात करें, independence of judiciary की बात करें, और fundamental rights की बात करें, तो यह हमने सारा कहां से लिए है, USA स Ireland से हमने directly principle of state policy, Russia से हमने fundamental duty का concept, five year plan का concept हमने यहां से लिया है, तो answer number B is the correct answer, Canada, clear, अगर आप से पूछे कि हमारे इंडिया का सविधान का सबसे ज़्यादा हिस्सा कहां से लिया है, तो 75% हिस्सा सविधान का, जाने के 3 बटा 4 हिस्सा, वो हमने लिया है, Government of India Act 1935 से, Government of India Act 1935 से हमने यह सारा प्रावधान लिया है, जी, अगला question देखें, जी क्या गयता है, इन में से कौन सी जो है आपकी fundamental duty नहीं है, नौट पूछ रहा है, इन में से कौन सी fundamental duty नहीं है, येस बताइए, इन में से कौन सी fundamental duty नहीं है, पहली बात तो fundamental duty का concept हमने कहां से बोरो किया है, USSR, रशिया से 42nd amendment act 1976 द्वारा इसको एड किया गया है, दस fundamental duty एड करी गई थी, और ये स्वन सिंग कमेटी की recommendation से, स्वन सिंग कमेटी की recommendation से, अभी total हमारी कितनी fundamental duty है, 11, और 11 वी जो एड करी गई थी, वो 86 amendment act 2002 द्वारा एड करी गई थी, यह याद रखना, अब बात कहा करता ह है, इसमें से not a fundamental duty पूछ रहा है, तो पहला point देखे जी क्या है, राष्टिय द्वज का सम्मान करना ये बिल्कुल सही है, हमारे भाईचारे को और सद्वाव को बढ़ावा देना, ये भी आपका सही है, fundamental duty में आता है, हमारी संप्रूबता जाने के हम आतम निर्भर बने र आता है, clear हो गया, तो fundamental right का concept है, तो answer number D is the correct one, yes, article number 18 is the correct one, article number 18, अगला बताईए, कौन से commission ने बताया था, permanent interstate council बनाने के लिए, establishment of permanent interstate council, जिसे हम intergovernmental, government council भी कहते हैं, जाने के अंतर अश्टिया परिशद, जो अंतर, अंतर, सरकारी परिशद के नाम से जाने जाती है, संस्था का, निर्मान करना समर्थन किया था, कौन से commission ने किया था, देखें सीधी सी बात ये कर रहा है, अगर हम interstate council की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे state और state का कोई भी dispute होगा, वो solve किया जाएगा, यहाँ पे, तो obviously बात है, आपको याद होगा, मैंने बताया था, center state के relationship बनाने के लिए कौन सा commission था, जो center state का relationship मतलब आपका federalism को बनाने के लिए, federalism, federalism का मतलब क्या होता है, distribution of power, clear, तो यह center state का relationship जो आपका बताता था, वो कौन बताता था, सरकारिया commission, सरकारिया commission 1983 में हमारा बैठा था, इसके इलाबा, कौन सा commission जो center state के relationship के लिए बात करता है, पुंची commission, पुंची commission, पुंची commission जो है 2007 में, यह आपको याद रखना है, तो answer number B is the correct answer, that is, सरकारिया commission is the correct one, सरकारिया commission, clear, यहाँ पे सरकारिया commission की जो main point है, आपका है, establishment of interstate council, जो है आपका establishment of interstate council, national government council, zonal council बनाए, governor की appointment कीजिए, और आपका careful use कीजिए, president rule का, states में, all in the services की बात, high court के judges की appointment, planning commission, जो आपका a fair play of the states, balance distribution of power, यह सारी चीज़े किसे ने बताई थी हमें, यह बताई थी सरकारिया commission ने, जो बैठा कहां पे था, काउन से year में, 1983 में बैठा था, clear होना चाहिए आपके दिमाग में, चले जी अगला question देखें, जी क्या कहता है, तो next question देखो, क्या कहता है, इंडिया opted a federal form of government, इंडिया ने opt किया federal form of government, because of, देखें federal word का मतलब क्या हो गया, यहां पे against संग्यत चरित्र की बात आगे, तो जहां पे center state का जगडा, state और state का जगडा, जह आप ऐसे भी कह सकते हैं, कि आपका distribution of power की बात करी गई, तो यह क्यों किया गया, इंडिया को जो है federal form of government क्यों अपनाया गया, कि उसकी विशाल शेत्र है, जह संस्किति एकी करण है, जह आपका linguistic and regional diversity है, बाशाई और शेत्र विवित्ता है, पर शासनिक सुविदा administration के लिए किया गया, तो बताईए फट अफट इसमें क्या बनेग है, हर दो किलोमेटर के बाद आपके जो भाशा है वो चेंज हो जाती है, कुछ ना कुछ अलग तरह से लोग यूज करते हैं, वर्ड बोलते हैं, तो अविसली बात है, language का तो बहुत बड़ा रूल है, original diversity, आपने देखा होगा, कोई अलग तरीके से रहता है, कोई अलग त सरीके के सारी चीज़ें, खाना पीना, सब चीज़ें, क्लियर, तो यह diversity है, हमारे देश में विवित्ता है, जिसके कारण जो है, हमारे देश में federal form of government देखने को मिलता है, answer number C is the correct one, answer number C, अगला बताईए, Indian constitution has borrowed the idea of preamble from the, देखे, preamble का idea हमने कहां से लिया था, again, same question आगया यहां पे, preamble का idea हमने लिया था, constitution of USSA, मैंने explanation में आपको समझाया था, preamble क्या कहते हैं, हम जिसे, preamble को क्या कहा जाता है, preface of the Indian constitution इसको कहा जाता है, preface, clear, और idea हमने USA से लिया था इसका, और preamble की बात करें तो एक बार ही amend हुआ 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 है, बदला हुआ हुआ है, यह तीन वर्ड हमने add किये थे, preamble में, याद रखना, और preamble हमने दिया किसको है, to the people of India, clear, that is to the people of India, लोगों को हमने provide करवाया है यह, तो answer number D is the correct answer, यहाँ पे French word लिखा हुआ है, French constitution, French constitution से हमने concept लिए है, equality, liberty और fraternity word यह लिए है, equality, liberty और fraternity, तो answer number D is the correct answer, clear answer number D, यह देख लेजे, एक बार पढ़ लिजे, इसको screenshot ले लिजे, Canada, Australia, Russia, France, Germany, South Africa, Japan, इस से हमने अलग-अलग तरीके से बोरो की हैं चीजे, clear, इसका screenshot लेना, screenshot ले सकते हैं, आप लो, अगला देखे, कोई भी member है, वो, कोई भी person है, वो who is not a member of either house of the parliament, बनला वो किसी भी सदन का member नहीं है, लेकिन councilor of minister ने उनको member of house अपॉइंट कर दिया है, वो कब तक आपका जो है member of house बनना रहेगा, बड़ा simple सा question है, कोई भी person जो है, अगर वो member नहीं है, और मंत्री ने उसको member बना दिया है, तो छे महीने के लिए वो minister बन सकता है, छे महीने के अंतरगत जो है, उसको, छे महीने के अंतरगत जो है, उसको member of parliament बनना पड़ेगा ही पड़ेगा, तो answer number D is the correct answer, answer number D, अगला बताईए, the principle concerning the provision of grants in aid to the states out of the consolidated fund of India are recommended by, देखे जी बात क्या कर रहा है, जो grants हम provide कर रहे हैं, किसको, states को, out of the consolidated fund of India, मतलब कि जब हम states को पैसा देते हैं, out of the consolidated fund of India, ये कौन recommend करता है, मैंने आपको बताया था, grants की बात हो, tax की बात हो, कि tax भीवाजन हो रहा हो, जो tax collect हुआ है, जब कोई भी पैसे की बात हो, वो center और state में कौन divide करवाता है, finance commission करवाता है हमेशा, तो answer number one is the correct answer, with IO, finance commission की बात कर करते हैं, तो article 280 में लिखा गया है, और article 280 में ये भी लिखा हो गया है, कि एक chief commissioner होगा, और चार additional, जो है, चीफ finance commission होगा, और चार उसके members होगे, और finance commission का main काम ये होता है, कि जो है, sound finance को बना के रखना देश के, और plus center state में पैसे के बिवाजन, plus tax का बिवाजन करना, clear, और कारेकाल होता है, पांच साल, और इनको appoint कौन करते हैं, president appoint करते हैं, और finance commission की बात करते हैं, तो first finance commission, finance commissioner कौन थे, केसी नियोगी, केसी नियोगी, और अभी हमारा 15th finance commission चल रहा है, जिसके chair person कौन है, N.K. Singh, N.K. Singh, तो answer number one is the correct answer, answer number one, clear, और that's it, और यहाँ पे पहला finance commission बैटा नाइटीं 51 में, और article 280 की बात मैंने आपको बताई दिया है, राश्टरपती पॉइंट करते हैं, central state के बीच में पैसे का भीवाजन करना, बगएरा बगएरा, यह सारे इनके काम देखने को मिलते हैं, अगला पिताईए, अगला question देखें जी क्या कहता है, question बोलता है, question क्या बोलता है, when an advance grant is made by the parliament pending the regular passage of the budget, it is called, देखें, सीदी सी बात यह बोलता है, कि अगर आप जो है budget क्या, निमेट जो time में पास करने का, उसके साथ आप क्या करते हैं, कि कुछ पैसा उस budget को पास करने से पहले ही हम दे देते हैं ministers को, कि आप पैसा लगाईए, तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, तो उस चीज़ को हम क्या कहा जाता है, that is called vote on account, यह मैं आपको बाखी terms भी बताऊंगा, vote on account उसको कहते हैं, vote on account का मतलब यह होता है, जो सिर्फ और सिर्फ expenditure के लिए बात करता है, यह दो महीने के लिए लगाया जाता है, और इसके लिए कोई permission की जुरुत नहीं पड़ती पार्लेमेंट से, और इसमें जो खर्चा दिया जाता है, वो फुल बजट का एक बटाच्छे हिस्सा दे दिया जाता है, आपको पैसा खर्च करने के लिए, और फुल बजट में क्या होता है, जिसमें expenditure भी लिखा होगा, और पैसा कहां से आएगा, वो भी लिखा होगा इसमें, और बारा महीने एक साल के लिए लगा रहता है, और इसमें पार्लेमेंट की permission की जूरत होती है, प्रॉपर द्रेकर से discussions होती है, तब पास किया जाता है, यहाँ पे कोई discussion नहीं होती, कि सिर्फ खर्चा दे दिया जाता है, कुछ महीने चलाने के लिए, क्योंकि आपका जो है, यह budget पास होगा, budget को पास होने से पहले, जो है यह चीज़ दे दी जाती है आपको, clear, अब answer number A is the correct answer, लेकिन यहाँ पे एक word लिखा हुआ है, token grant, what is the meaning of token grant, token grant का मतलब यह होता है, कि अगर आपने कोई नई service डाल दी, new services के लिए अगर आप पैसे ले रहे हैं, तो that is called token grant, clear होगया, आपने कोई bill propose किया, expenditure, मतलब obviously बाद है, खर्चा करने के लिए, लेकिन वो खर्चा जो होगा, वो आपका नई services के लिए होगा, तो that is called token grant, clear, supplementary grant किसे कहते हैं, अनुपूरक अनुधान, supplementary grant किसे कहते हैं, for example, current year चल रहा है हमारा, ठीक है, जो इस साल वाला current year चल रहा है, तो आपके पास कोई आपने service ले रखी थी, कोई काम ले रखा था, उस काम के लिए जो आपके पास पैसा उसको दिया गया था, तो वो कम पड़ गया, तो अगर हम उसको additional पैसा दे रहे हैं, तो that is called supplementary grant, current year में कोई भी आपकी service चल रही थी, service आप कर रहे थे, तो उसके लिए पैसा अगर आप दे रहे हैं, तो that is called supplementary grant, clear होगा आप लोगों को, yes, vote on credit का मतलब क्या है, vote on credit का मतलब यह होता है, कि कई बार आप एक unexpected demand आ जाती है, like for example, you do गया, for example, flood आगे, तो unexpected demand, clear, तो unexpected demand के लिए, जो हमारे resources, yes, resources से हम पैसा लेते हैं, obviously बाता है, सब के पास resource क्या है, आपका consolidated fund of India जा आर्बे, तो वहाँ से पैसा लिया जाएगा, unexpected demand को meet करने के लिए, तो that is called vote on credit, clear, ध्यान रखना, द्वार रपीट कर रहा हूँ, vote on account वो होता है, जब budget पास होने से पहले आपको खर्चा दे दिया जाता है, आपका काम करने के लिए, token grant यह होता है, कि नई service आपको लेके आनी है, तो उसके लिए पैसा, dad is called token, supplementary grant, current year में आप कुछ काम कर रहे थे, और उस काम करते करते आपका पैसा कम पढ़ गया, dad is called supplementary, vote on credit का मतलब यह होता है, कि आपके देश में कोई आप unexpected demand आगी, जैसे मैंने बताया, war हो गया, floods आगए, इस तरीके से, तो unexpected demand होगी, तो आप अपने resources से पैसा लेंगे, और यह पैसा indefinite period के लिए आपके पास रहेगा, समझाए आप लोगो, जी, तो अंसर इसमें क्या बनेगा, ए option, vote on account is the correct one, vote on account, चलिए जैसे अगला अंसर बताईए, कोशन क्या बोलता है, कौन सा ऐसा आर्टिकल है, जो बताता है, सुप्रीम कोड की establishment के बारे में, सुप्रीम कोड की establishment के बारे में, सुप्रीम कोड पहली बात तो कभ इस्टैब्रिश किया गया था, regulating act, 70-73 में, और established हुआ था, 74 में, कहां पे, कैलकटा में, clear federal code बनाई गए थी, फिर उसके बाद सुप्रीम कोड का जो प्राफधान है, आपका वो बना, government of India Act, 1935 के according, और जो है ये, 1950 में हमारी सुप्रीम कोड बनी, निउ डेली में, ये आपको ध्यान रखना है, सुप्रीम कोड का आठिकल जो है, वो क्या है, article number 124 is the correct answer, 124 number article जो बताता है, ये बताता है हमें, supreme court के बारे में, 122 number article हमें क्या बताता है, 122 number article हमें बताता है कि जो courts हैं, वो कभी भी दखल अंदाज नहीं करेंगे, कहां पर यह दखल अनदाजी नहीं करेंगे, पार्लेमेंट में, मतलब पार्लेमेंट के अंदर कोई डिसकरशन चले रही है, तो कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगी, तो 122 में लिखा गया है, 324 के अगर हम बात करते हैं, तो election commission कमिशन के बारे में बात करी गई है जो हमारे एलेक्शन को बगारा को कंड़क्ट करवाते हैं 324 में में सिकागे है 315 में क्या लिखा गया है आपका अब गैसा पारन Independent Standard लिखा गया है यह इस पाब्लिक सर्विस कमिशन फॉर कंड़े प्वर hasag DS c कर नंबर 16 से अगला बताओ को अगली जी किया कहता है एंस कि अ किज बिए संग्या राज्या होता है तो उनमें से इन में से क्या चीज़ होगी यह आपका कोशन है फैडल स्टेट के बारे में कोशन है तो बताइए फैडल स्टेट में इन में से क्या चीज़ होगी स्टेट्स और मोर पारफुल देन दा सेंटर यह आपका पॉइंट गलत है ऐसा कुछ भी नहीं होगा इक्कुल डिस्टिबिशन ओपावर होती है यहां पर सेंटर इस्टेट नहीं प्रेजिदेंशल फॉर्म दा गर्मेंट होती है नहीं सब्सक्णेटम सेंट्स ने सेंटर इसाठ ने सेफ गाड़् असेफ़कड अगेंस अधंसा चॉलकुल डिविशन ओपावर देखने को आपको मिलती है अधनों छी अंस नीज दा करर्टर करेक्त इस गलिए अब होती है distribution of power होती है distribution of power होती है और division of power होती है decentralized power होती है decentralization जो आपका powers divide कर देता है center state और local government में division कर देता है याद रखना important है answer number D is the correct answer answer number D जहाँ पर आपका national importance की बात करी जाए तो national obviously बात है center कानूं बनाएगी state की बात करेए जाए तो state बनाएगी और दोनों बनाएंगे तो आपकी concurrent list में आता है जो आपका 7th schedule में लिखा गया है साथवी अनुसूची में लिखा गया है आपकी distribution of power के बारे में लिखा क्या है तो याद रखना important है अगला बताओ बड़ा simple सा question है राष्टरपती किसको resignation देते हैं प्रेजिडेंट जो होते हैं वह resignation किसको देते हैं उपर राष्टरपती को vice president of India को vice versa चलता है और vice president president को जो है अपना resignation देते हैं chief justice of index को resignation देते हैं राष्टरपती को speaker deputy speaker को prime minister आपका अगें प्रेजिडेंट को chief election commissioner again आपके प्रेजिडेंट को तो यह आपको resignation के बारे में सब पता होना चाहिए कि कौन कौन किसको जो है यह रेजिडेंट देता है तो answer number a is the correct answer उपर राष्टरपती अभी उपर राष्टरपती कौन है हमारे वेंखाई नाइड़ू जी अगला देखिए कोशन दे बोलता है यह कुछ प्रोविजन हैं आपकी तो इसमें बोलता है जो गवर्नर होता है गवर्नर assembly जो state की आजनकी विधान सबा को वह address करता है संबोदित करता है वो किस article में लिखा गया है यस बताईए गवर्नर जो होता है विधान सबा को संबोदित करता है वो किस article में लिखा गया है मैं सारे article बताता हूँ 172 में लिखा हुआ है duration के बारे में हमारी assembly की duration कितनी होगी और आपको बता है कि 5 साल के लिए assembly appointment की जाती है clear हो गया दूसरा लिखा हुआ है 166 नंबर आर्टिकल 166 नंबर आर्टिकल में होता है कि गवर्नर जो है special address करता है आपके विदान सबागो तो answer उनकी सीड वेकेशन होगी है वेकेट होगी है अर्जा उन्होंने resignation दे दिया है clear 187 क्या बताता है secretary of the state legislature मतलब सचीवालिया सचीवालिया जो है आपका विधान विधान पालिका का सचीवालिया जो है वह 187 नंबर आर्टिकल में लिखा गया है तो answer पढ़ लेने हैं आपको ठीक है जो सबसे आदा इंपोर्टन आडिकल है वह मैं आपको बताता हूं यहां पर 169 बहुत है जहां पे आप विधान परिश्यत को बना भी सकते हो और खतम भी कर सकते हो लेकिन इसको डिजॉल्व नहीं कर सकते यह याद रखना स्टेट जो होती है उसे special majority से बिलपास करना होता है और परिश्यत को सिंपल मेजोटी से बिलपास करना होता है तो हम परिश्यत को बना भी सकते हैं और खतम भी कर सकते हैं ध्यां रखना एक सो इक इंपॉर्टन जिसमें विधान परिश्यत की कॉंपोजिशन के बारे में लिखा गया है बाकी मैं आपको आर्टिकल बता दी है वह आपको याद करने हैं यह दोनों याद कर लेना 169 और 171 याद कर लेना कौन सा आर्टिकल है सविधान का जो बात करता है इंटर स्ट स्टेट काउंसिल के बारे में कौन सा आर्टिकल जो है हमें बताता है यस कौन सा जो आर्टिकल बताता है हमें इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में जिसमें स्टेट और स्टेट मिलती हैं और जो भी प्रॉपर दरेके से डिसकॉशन होती है यहाँ पे और उनके जो और फ्री में कमेंट सेक्शन में कोशन बताईे लिखके कि Interstate Council के चेर परसमौन होते हैं इसके चेर परसन कोण होते हैं यह मैंने आपको बहुत बार कोश्ट परती करें हैं यह कोशन मैंने इसलिए दिया क्योंकि आप इस कोश्चन को गलत करेंगे ठीक है इसी लिए मैंने कोश्चन दिया ताकि आप गूगल करें जाब अपनी कॉपी पर जो लिखा हुआ है उसको देखें पढ़ें और उसके बार दो दिन चीज़े और भी पढ़ लोगे तो इंटर स्टेट काउंसिल के चेर परसन कौन होते है इंपोर्टेंट है 267 कॉंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया जाने के जो एमर्जेंसी के लिए फंड होता है जो राष्टरपती के पास होता है वो आर्टिकल 267 में लिखा गया है अगर मैं 266 की बात करता हूं तो इसमें लिखा हुआ है कंसॉलिडेटेट फंड ऑफ इंडिय ठीक है चलिए according to the article 170 of the Indian Constitution the minimum and the maximum number of members of the legislative assembly of a state can be respectively कोशन क्या कह रहा है article 170 है उसके according बात कर रहा है कि जिब विधान सभा में minimum कितने सीटे हो सकती है और maximum कितने सीटे हो सकती है यह आपका कोशन है तो minimum और maximum की उपर कोशन है तो फटा फटा बताईए इसका अंसर क्या पनेगा यह इसका अंसर सिंपल कोशन है यह अंसर नंबर डी इस अकरेक्ट अंसर 60 60 and 500 ठीक है 60 and 500 अंसर नंबर डी इस अकरेक्ट अंसर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और अगर मैं बात करता हूं इस अगला बताईए दब टू में यूनियन टेरिटरी विच एफ इन हो समें संशोद्ण हुआ है उसके अकॉर्डिंग जो है हम जो है दो शेट्स को पाइसिपेशन लेके आते हैं वह क्या है देखे अगर अगर हम बात करते हैं जम्मो कश्मीर और यह हमारी लदाग की अभी यूनियर्टरिस बनी है लेकिन इसको पीपल रिप्रेजेंटेशन पीपल पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट जी उसमें उसमें उनके लिए उनको कुछ कहां नहीं गया लेकिन जैसे हमारे प्रेजेंट के लेक्शन होंगे तब तक आई थिंग जो है कोई ना कोई रूल बन जाएगा जम्मो कश्मीर और पुडुचेरी जम्मो कश्मीर और लदाग का पाडिस्पेशन का बट अभी तक कुछ भी नहीं है चीक है बट राश्टरपती के लेक्शन में दो यूनिट पाडिस्पेट करती हैं के अंदर्शास्ति प्रधेश और वो कौन-कौन से दिल्ली और पुडुचेरी तो अंसर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर बी ऑप्शन इस दा राइट वान येस ऑप्शन नंबर भी हमारे राश्टरपती का इलेक्शन जो है वो 54 नंबर आर्टिकल में लिखा हुआ है दा इलेक्टोरल कॉलेज ऑफ दा प्रेजट जिसमें हम पाडिस्पेशन जब करवाते हैं वो कौन-कौन से मेंबर पाडिस्पेट करते हैं ओनली इलेक्टेड पीप और पूर्डुचेरी भी पाडिस्पेशन देती है ध्यान रखना सिरफ इलेक्टेड पीपल फिर कौन वोट नहीं करता नॉमिनेटेड पीपल वोट नहीं करते मनोनित के हुए लोग वोट नहीं करते प्लस स्टेड लेस्टेट कांसिल जाने कि विदान परिशद भी पाड इस्पेशन करते हैं यस चले जब अंसर बताईए अगला अंसर बताईए फट अफट अफट जी Central Bureau of Investigation CBI आपको पता है करप्शन के लिए है तो इसमें पूछ रहा है कि नौट करेक्ट मैच पूछना है कि कौन सा करेक्ट नहीं है यह आपका बिल्कुल सही है 1963 Central Vigilance Commission यह ओविसली बात है जितने भी Government Officials हैं वो करप्शन चार्जिस बगारा को देखने के लिए यह बनाई गई थी संथनम कमेंटे की रिकमेंडेशन जी 1964 में यह भी आपका आप्शन सही है एंटी करप्शन एक्ट बहुत सारे हैं बहुत सारे करता है जो एकनोमिक क्राइम होता है कोई पैसे का क्राइम अगर आप करते हैं बड़ा घोटाला करते हैं पैसे का क्राइम करते हैं इकनोमिक चेर्मेन ऑफ एड्मिस्टेटिव रिफॉर्म कमिशन नाइंटें इक्स्टीन सेवन वाज रिक्कमेंड़ फॉर लोकपाल और लोक आयुकता आपको पता है लोकपाल सेंटर लेवल पे लोक आयुकता स्टेट लेवल के उपर और यह देखेगा अगें करप्शन चार्जिस ज लाइरे में आएंगे कि कोई पैसा घुटाला जा कोई पैसा इधर से उदर तो नहीं कर रहा तो यह लोकपाल और लोक आयुकता की बात 1967 में स्टार्ट हुई थी तो पहली बार इसको चेर्मेन कौन थे डैड़ वाज मुराजी दिसाई अंसर नंबर एज़ा करेक्ट अंसर मुराजी दिसाई is the right one मुराजी दिसाई जी के बारे में बात करूँगा कि अगर आपसे पूछा हाइस्ट एज में कौन से प्राइम मिनिस्टर बने है मुराजी दिसाई क्लेर होगे आप लोगों को मुराजी दिसाई बने है जनता पार्टी इन ने बनाई थी 1978 में पहली पार जनता पार्टी और कॉंग्रेस गवर्मेंट नहीं थी उस टाइम पर दूसरी बात करें अगर हम लोगपल और लोक आयुकता की तो काफी देशों में इनको वर्ड यूज क्या जाता है अमबर्जमें यह वर्ड कहां से आया था यह आया था स्वीडन से यह वर्ड कहां स्वीडन से इन्हों ने इनागरेट किया था अफिशली इनागरेट किया था क्लियर होगा आप लोगो न्यूजिलेंड और नॉर्वे ने इसको जो है डॉप्ट किया था 1962 में नॉर्वे ने और नॉर्वे ने और किसने यास नॉर्वे और नॉजिलेंड ने इसको अफिश पर लॉब मिनिस्टर थे आपके कौन से अशोग गुपता इनके द्वारा करी गई तो यह कोशन पेपर में पूछे जाते हैं आपको इसलिए मैं बता रहा हूं अशोग गुपता जो हमारे देश में एक जो है अमबर्ज में आना चाहिए लेकिन फिर अगर आपसे पूचा दे लोग पालन लोग आयुक तक वर्ड वर्ड क्वाइंड बाई दो वर्ड क्वाइंड बाई लम सिंग वी यहां रखना इंपॉर्टेंट है अंसर नंबर ए इस दा करेक्ट अंसर चौद्री चरण सिंग ऐसे हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं जिनों ने कभी भी पार्लेमेंट को फेस नहीं किया संथनम कमेटी जो आपको बताया था मिने सेंट्र विजिलेंस कमिश इनके चेर्मेंशिप के अंतगत बना है अंसर नंबर ए इस दा करेक्ट अंसर मुराजी देशाई बाकी मुराजी देशाई जी के बारे में देख लिए फर्स्ट प्राइमनिस्टर टू है इंडियास फर्स नॉन कॉंग्रेस गर्मेंट 77-79 रहे हैं बहुत सारी जगा के मिन चलिए अगला अंसर बताईए जी हां चौदरी चरण सिंग जी की चौदरी चरण सिंग जी की जो बर्थ अनिवर्स्टी होती है उस दिन हम किसान दिवस सेलिब्रेट करते हैं बिल्कुल सही अगला कोशन देखें जी क्या कहता है बाइविच फॉलिंग आर्टिकल अपॉल चौदरी च्वेस्ट अब सिविल राइटक्ट सरी पोटेक्शन और सीविल राइटक्ट नैंटीन सेवंटीसिक्स और अन्टचीबिल्टी हमारे आर्टिकल 17 में लिखा गया है आर्टिकल 17 में लिखा गया है कि हां हम यह वर्ड अब यूज नहीं करेंगे चौदा से लेख होगे आप लोगों को और आर्टिकल 15 यह मूवी भी देखी होगी आप लोगों ने आयुश्मन खुराना वाली इसमें हम बात करते हैं प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन हम डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सके किसी भी परसन को आप लोगों को यहां पर आर्टिकल 16 में हम बात करते हैं कि आपको उपरचनिटी जो है आपको उपरचनिटी जो है आपको प्रोवाइड करवानी है ठीक है है एस ओर इंए पाइटन व में ना मैट्र ऑफ पुब्लिक इंप्लीमंट इनत्र उस्क्रिम इंटेमि इंट इम ग्राफिंट साथ 8 1 नंबर क्या है 73rd Amendment Act के according जो है इनमें से कौनसी स्टेट्मेंट जो है आपकी करेक्ट है आर्टिकल सोरी 73rd Amendment के अकौनसी चीज आपकी करेक्ट है 73 वा संशोधन 1992 में हुआ था इंप्लिमेंट हुआ था 293 में और इसमें 29 सब्जक्ट के ऊपर कानून बना सकती है पंचायत यह लिखा गया था पंचायत का वर्नन जो है आर्टिकल 243 एसे लेके ओ तक लिखा गया है और आर्टिकल 40 द्वारा आपकी सरकार जनकी राजय सरकार वह बनाएगी विलेज पंचायत यह लिखे गई है चीजें और पंचायत का आर्टिकल जो है पंचायत का जो 9 आपका पार्ट है और 11 11 आपका स्केडियूल है 11 अनुसूची है तो अब कोशन नहां पर आता है 73 संशोधन के कौर्डिंग कौन सी स्टेट्मेंट करक्ट है इन दिस पंचायत वर असेप्टेड एस इंस्यूश गलत यह सेगेंड वाला ऑप्शन जो किया गया था वह सेवंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक नाइंटी नाइंटी तू द्वारा किया था क्योंकि अर्बन बात आगी है यहां पर और यहां पर मुंसेपैलेटी की बात आई थी जो इंप्लिमेंट हुआ था 93 में आपका बार अगली पंचायत नागोव डिस्ट्रिक राजसान फिर उसके बाद अंद्रपरदेश में और मुंसेपैलेटी जो है आपके मुंसिपल कॉर्परेशन जो है सबसे पहले स्टार्ट कहां पर हुई थी वह हुई थी आपकी मुंसिपल कॉर्परेशन वगरा स्टार्ट हुई थ कॉंसी कंट्री ने पहली बार मिलिटरी के अंदर जो है ट्रांसजेंडर को अलॉग किया था कि वह हमारे देश की सेवा कर सकते हैं सेनय भूमिका में सेवा कर सकते हैं उनको रोल प्ले करवाया था तो कॉंसी आपकी स्टेट ने करवाया था येस बताईए कॉंसी कंट्री ने बताया है यह सूंबर भी सब्मकर अंसर बी उएश के प्रैजन है जो बाइडन है कि यह कोशन आपका होमवग है यह कोशन आप लिख लीजी यह आप जर्सक्राइंगे कि इसका अंसर ऑमसर क्या है यह यह तो नून के ले कमेंट सेक्शन में लिखके आपको बताना है चलिए मोहमद इश्टाई जो अभी रिसेंट नी न्यूज में थे यह प्राइम मिनिस्ट्र है कौन सी कंट्री के यह मोहमद इश्टाई जो है यह हैं आपके पैलेस्टीन बस इतना सही मैं आपको बताऊंगा और जार डिटेल मे नहीं जाएंगे पैलेस्टीन चलिए अगला अंसर बताईए अगला बताईए अगला कोशन देखेंजी क्या गयता है विच और फॉलिंग डिस्क्राइब इंडिया एज सेकुलर स्टेट कौन सी जो चीज बताती है कि इंडिया जो है सेकुलर है सेकुलर वर्ड का मतलब क्य कोई धर्म नहीं है लेकिन इंडिया में सभी धर्मों की रिस्पेक्ट है क्लियर तो आपको आप कोई भी धर्म अपनाएं कोई भी कुछ कर सकते हैं सेकुलरिजम बहुत जारा हमारे देश में है किसी भी धर्म की संस्था में आप जा सकते हैं लेकिन कंट्री अपना धर्म क प्रेंबल में यूज कि अगया था सविदान की प्रस्तावना में प्रेंबल वर्ड के अंदर जो है तीन वर्ड एड किये थे सोशलिस्ट सेकुलर और इंटीग्रिटी समाजिक पंथ ने पेक्षव और अखंड़ता वर्ड एड किये यह तीनों वर्ड हमने एड किये थे 42nd amendment act 1976 द्वारा तीनों वर्ड एड किये थे तो अंसर नंबर डी इजा करेक्ट अंसर सविधान की प्रस्तावना क्लियर होगे आप लोगों को और सेकुलर धर्म की अगर मैं बात करता हूं सेकुलरिजम इस दा बेसिक स्क Crystal जो है वह बेसिक स्ट्रक्टर है यह केस आया था इस सर्ब माई केस 1995 उसमें हमने बात करें फिस थर six司 क्लियर होगे z hop roku. ccology प्रेमबल हमने दिया किसको है प्रेमबल हमने दिया है टुजा पीपल आफ इंडिया हमने लोगों को यह प्रवाइड करवाया है और सभी प्रस्तावना में एक ही बार अमेंडमेंट हुई है और वह है आपकी 42 अमेंडमेंडमेंड यहां पर देखने को आपको मिला था क्लियर फंडमेंट राइट आपके पार 3 में देखने को मिलते हैं आर्टिकल नंबर 12 और 12-35 तक यूएसे से हमने इसका प्रावधान लिया है और डिरेक्टिव प्रिंसिपल की बात करें सोचल और एकनोमिक डेमोगरेसी प्रवाइड करन वेलफेर ऑफ दा स्टेट करना वो डिरेक्टिव प्रिंसिपल का काम है अर्टिकल नंबर 36-51 तक देखने को आपको मिलते हैं और Part 4 में देखने का आपको मिलते है प्रूर प्रूर में चीक है और एक चीज़ आपको बता दूं कि डेक्टिव और प्रिंसिपल जो है हमने कह से बोरो किये है आयरलेंड से बोरो किये है आयरलेंड अन्जानमबर डी जा करेक्ट अंसर दा कॉंस्यूशन ऑफ इंडिया है अगला बताईए पार्ट थ्री मेंगना काटा ओफ इंडियन कॉंस्टिशन बिल्कुल सभी कोशन है राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं एक वड़ा तीन वो कितने साल बाद रिटायर हो जाते हैं राज्यसभा की एड़ प्रेजेंट मेंबर हैं 245 और मैक्सिमम मेंबर कितने हैं 250 जिसमें आप सबसे ऑर्ट स्ब्रU сब्द से और आपका सोशल सर्विस यह छार फिल्ड से इनको क्या गया है है तो यह हर दो साल बाद जो हैं रिटायरियमेंट होती है राज्य सबा जो है वो फॉम्मर का मतलग है हमेशा रहेग इसको डियोल्व नहीं कर सकते कभी vwee कर लेकिन एक बढ़ा थीन मेंबर हर दो सान बागर जो हैं इनकी रिटार्मेंट होती रहती है तो नंबर बीजा करेक्ट वान अंसर नंबर भी सेकंड यरिजा करेक्ट वान कि पंबनेंट हाउस है डेजलिशन नहीं होगा हर जो है दो साल बाद हर वन थर्ड मेंबर निकलते जाएंगे अगला कोशन देखे जी लेजिसलेटी पावर आर वेस्ट इन विधाइक शक्तियां जो कानुन बनाती है लॉइसली बात है हमारे देश की पार्लेमेंट के पास संसर के पास होती है दो निकालते हैं जब और प्रडिनेंस इशू करना वह प्राइजिडेंट की क्या है लेश्टेटिव पावर होती है अंडर आर्टिकल 123 यह तब इशू करवाई जाती है जब पार्लेमेंट सेशन में नहीं है तो अब्विसली बाता उसके बाद पावर किसके पास आती है राश्ट्रवति के पास तो अ लगाना और जुदिश्री जो होती है उसकी उपर जज्जमेंट्स आपको प्रवाइड करना यह आपको सविधान में देखने को मिलता है हमारे हाई कोड के जज की जो रिटार्मेंट एज होती है वो कितनी है देखे हाई कोड के जज की होती है 62 years of age सुप्रीम कोड के जज क होती है 65 years of age तो answer number a क्या बनेगा आपका correct answer बनेगा हाई कोड की बात करते हैं आपका इंडियन हाई कोड एक्ट इंडियन काउंसिल एक 1861 द्वारा जो है आमारी हाई कोड बनाई जा रही थी सबसे पहले कलकत्ता दैन बॉंबे दैन मद्रास यह आपको पता होना चाहिए clear यह तीनों में गई थी और 1966 पहली परविंशिल पहली प्रुविंशिल हाई-कोड बनाई गई थी अलहबाद में और ऐसी कौनसी ऊनिटरिटरी है जिसके पास अपनी हाई कोड है डेटिस डिल डिली में 1966 में बनाई गई थी और कौनसी जो एक एक हाई कोड जो है वह कौ ग अब high court का जो judge होता है उसको appoint करता है राश्टरपती appoint करते हैं और राश्टरपती तो appoint करते हैं लेकिन किस से पोछ के Chief Justice of India से Governor of dat State उससे पोछ के जो है इसको appoint कर लिया जाता है याद रखना important है 62, 62 से 60 65 जो है Iidelaw Judge की Retirement Age होती है तो answer number A is the correct one अगला है जी कौन-से ये ने पहली बार जनेर्ली एलेक्षण वोग थे हमारे इंडिया में है जनेर्ल自她 से पहुए थे पहली बार हमारे चुनाव जो हुए थे 1952 में देखने को आपको मिले थे पहले जैनल इलेक्षण 50 152 में काफी बचे इसमें सी भी टिक करेंगे गलत है ध्यान रखना डी इस अ करेक्ट अंसर डी ऑप्शन जी 51 52 में किये गए थे चली अगला गोशन देखिए हमारे सभीधान में अभी कितनी अनुसूचियां है यह बता रहे हैं अनुसूचिया स्केडियूल्स की बात करते ह हैं यह हमेशा हमारे देश की गवर्नेंस में उसका साशन चलाने में आपको हेल्प करवाते हैं गवर्नेंस चलाने में जब हमारा सभीधान बना था तो आठ थे और अब टोटल कितनी हैं बारा तो अभी पूछा है तो अंसर क्या बनेगा आपका बारा क्लियर सी ऑप्शन करिक्त आनसार मैं आपको सारे कसारे में हमेशा बता तो जब भी एक कोश्चन आता है पहले डिखा षा समत्थ च Minh i सेवंंत में आपका लिस्ट के बारे में जिसमें आपका चनर स्टेट दोड़ार जो है इसको एड गया था और्स बाथ करें एंटी डिफेक्शन लौ दल बदलने के विरूद कानून फिफ्टी सेगंड अमेंडमेंट एक्ट नाइटी फाइव के द्वारा इसको एड किया गया ग्यारवा पंचाइती राज इंस्ट्यूशन के बारे में तो आंसर नमबर सी इस दा करेक्ट वन अंसर नमबर सी चलेजे अगला देखिए ऐसा कौन सा राज्या है जहां पे आपकी सबसे ज्यादा स्केडूल कास्ट की जो है पॉपुलेशन देखने को मिलती है अनुसूचित जातियों की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा जो है हमारे क तो पहली बात तो इसने पूछा है पॉपुलेशन के बारे में हम बात करते हैं तो उत्तर परदेश में अगर यह पूछ लेता तो पंजाब बन जाता तो उत्तर परदेश एज़ा राइट वान उत्तर परदेश राष्टरपती जो है युएस के राष्टरपती जो है युएस के वो कितने साल बाद इलक्ट होते हैं देखे युईस के जो प्रेजिएंट होते हैं हर चार साल बाद यह इलक्ट किया जाते हैं अन्सर बी क्लिया अभी यूएस के जो प्रेजिटेंट है वो है जो बाइड़न और आम मुझे कमेंट सेक्षन में लिख के बताएंगे कि जो बाइड़न जो है वह कौन सी पार्टी से बिलॉग करते से बिलॉंग करते हैं या रिपब्लिक से बिलॉंग करते हैं कमेंट सेक्शन में लिखके आप बताएंगे चलिए एक लगोशन देखें कोंस्तियुशन ऑफ इंडिया के गार्जेन सरंख शक कौन है हमारे संविधान को बचायेगा तो वह बचाएंगे सुप्रेम कोट सरंख्षक है आपका सुप्रेम कोट आपका आर्टिकल 124 में बारे में लिखा गया है सुप्रीम कोट पहली बार एक अक्ट 73 द्वारा बनाई और इसको Government of India Act 1935 द्वारा बनाया गया था और यह बनी कब थी हमारी 1950 में ध्यान रखना important है तो answer number C is the correct answer. Parliament आपको बताया हुआ है article number 79 के बारे में बात होती है Attorney General of India भारत के महानिया इबादी जिसे हम क्या गयते हैं the first law officer of the country, first legal officer of the country, government के case कोई भी civil case होगा तो attorney general उसको बचाती है government को, लेकिन ध्यान रखना attorney general criminal case में कोई भी participation नहीं देता इनका कारेकाल 5 साल होता है, राष्टरपती पॉइंट करते हैं, Supreme Court के judge की, Supreme Court का जो है आपका judge बनने की requirement होनी चाहिए इसमें ध्यान रखना ये गन जो है देश का हमारे देश का हमारे भारत का हो मतलब fully member नहीं है, fully member मतलब मतलब whole government official नहीं है, मतलब क्या है कि जब इसको इसका काम पढ़ तो इसको बुला लिया जाता है, ठीक है, और ये अकेला ऐसा, एक ऐसा व्यक्ति है, जो पार्लेमेंट में आ सकता है, बोल सकता है, डिसकेशन कर सकता है, लेकिन वोट नहीं कर सकता, प्लिया अब ध्यान रखना, राश्ट्रपदी के बारे में हम डिसकुस किया हुआ है, आर्टिकल 52 में, तो अंसर नमबर C is the correct answer, सुप्रीम कोड, अगला बताईए, विचिस प्रिसाइड़ बाई नौन मेंबर, देखेंजी, गैर जो है, आपके नौन मेंबर मतलब, किसके गैर सदस्य द्वारा करी जाती है, मतलब इन में से कौन सा सदन है, जिसमें वो मेंबर नहीं होता, तो फिर भी उसको अधिक्ष्टा दे देते हैं, राज्यसभा, हम जो एक्स ओफिशी चेर्मेंट क्या होता है, वाइस प्रेजिडेंट होते हैं, तो अंसर नंबर A is the correct answer, लोगसभा के स्पीकर होते है, विधान सबा का जो स्पीकर होता है, वो उसके मेंबरस में ही चुना जाता है, अंसर नंबर A is the correct answer, और इसमें काफी बच्चे कुछ और भी गलत कर देंगे, मैंने आपको बताया ना, आज दिमाग लगाने वाली classes है, तो अंसर नंबर A is the correct one, चलिए अगला कोशन देखे, जी क्या कहता है, अगला कोशन देखिए, कोशन क्या कहता है, फर्स एलेक्शन कमिशनर आफ इंडिया कौन है, पहले एलेक्शन कमिशनर पहले चीफ एलेक्शन कमिशनर ओफ इंडिया वो है सू कुमार सेन, अंसर नंबर क्या बनेगा, C option बनेगा, C option, clear, और एक चीज़ आप कमेंट सेक्शन में लेके बताइए, अभी करंट में कौन है, अभी करंट में इलेक्शन कमिशनर कौन है, चीफ एलेक्शन कमिशनर की जो पोस्ट है 1989 में क्रेट करी गई थी और इसके साथ दो एडिशनल दो और एलेक्शन कमिशनर की पोस्ट और अमेंडमेंट हुई थी 61st Constitutional Amendment Act 1988 जो इंप्लिमेंट हुई थी 89 में जिसमें हमने दो चीज़े चेंज करी थी चीज़े वोटिंगेंज 21 साल से 18 साल एज करी थी जनके 18 साल वोटिंगेंज है अब और चीफ एलेक्शन कमिशनर और दो अडिशनल कमिशनर की बात यहां पे करी गई थी आज जो आपका एलेक्शन कमिशनर है वो 324 में लिखा गया है आर्टिकल नंबर और 18 साल वोटिंग एज है वो 326 में लिखा गया है यूनिवर्सल एडल्ट सफ्रेज यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज वर्ड इसमें यूज किये गए हैं ध्यान रखना इंपॉर्टन है जीवे माव सबस्पीकर है है हमारे फॉर्स्ट लोग सबस्पीकर क्लिया तो अंशा नमब च इजora क्रेक्टं सर नंब छी सू कुमार सीन के देख लिजिए, डेमोक्रीसि जो वर्ड है, यह हमने कौन सी भाशा से लिया है? डेमोक्रीसि, डेमोक्रीसि का मतलब क्या होता है? डेट इस गौर्मेंट टूदा पीपल, बाइदा पीपल, फॉर दा पीपल, यह वर्ड जो मैंने यूज़ किये, सरकार लोगों दवारा लोगों के लिए चुनी जाती है और ये अबरहम लिंकन ने वर्ड यूज किये थे अबरहम लिंकन आप यariat युवर्य प्रेजन इसकान लिए लेकिन ज़ो oa sacrifice word है ये जूक्रिक भाशा से लिया है इसदए है अन्सर नमरहivo जाने के हम हमारे देश में रिपर्जेंटेटिव चुनते हैं और वो हमारे देश में आगे कानून बनाते हैं क्लियर हो गया और बाकी देशों में काफी में डिरेक्ट होती है डिरेक्ट में जिसमें लोग सीधा पार्टिस्मेशन करते हैं लौ बनाने में कानून वगारा बन बीम्राव अम्बेदकर जी ने जो हमारे ड्राफ्टिंग कमेटी के जो है चे परसन थे और फादर आफ इंडिन कॉंस्टिशन भी इनको कहा जाता है अंसर नमबर वान इसा करेक्ट अंसर नमबर वान क्लियर एमके गांधी की अगर मैं बात करता हूं तो महात्मा गांधी पत्राइए अन हैपी इंडिया इनको पंजाब के नाम से भी जानते हैं इनका बुक है चीक है सदार पटेल सदार टाइटल आपको पता है बार्दोली सत्यगरह से लिया गया था जो 28 में हुआ था गुजरात में महात्मा गांधी के बारे में आपको सबको पता है कि इनको जो है इनको जो है महात्मा गांधी जी को महात्मा का टाइटल किस ने दिया था डैड़ेज बाइदा रविंदरना टैगोर जी और यंग इंडिया इन्होंने कहां से लिखा था पेपर यंग इंडिया फ्रॉम दा डैड़े साउथ अफरीका बाद उसके इलाबावा जो है यहां पर हिंद सुराज ठीक है हिंद सुराज नवजीवन हरीजन यह सारी चीज़ें इन्होंने इंडिया में आके लिखी थी तो अंसर नंबर ए इस दा करेक्ट अंसर डॉक्टर बेमरां अमबेदकर ठीक है चलिए अगला अंसर बताईए शाबाश अगला कोश्य देखिए देखिए जॉइंट सीटिंग अगर हम बात करते हैं जो आर्टिकल एक सो आठ में लिखी गई है आर्टिकल नंबर एक सो एट में से की बुलाता है लेकिन उसमें जॉइंट सेटिंग में जो प्रिसाइड करता है जाने की चेर्में कौन होता है वह होता है हमेशा लोगसबा का स्पीकर अगर लोगसबा स्पीकर जो अपसेंट हो तो डिपड़ी स्पीकर ओफ लोगसबा जो है उसको प्रिसाइड करेंगे द्यान रखना answer number C is the correct answer answer number C राष्टबधी का काम सिर्फ बुलाना होता है यह द्यान रखना समन करना होता है उनका चलिए जएक लांसर बताईए जनवरी 26 जो है हमारा date of constitution को जो है inauguration of the constitution रखा गया था क्यों रखा गया था जनवरी 26 देखे हमने अडॉप्ट तो 26 जनवरी 1949 को कर लिया था लेकिन लागू जानके हमने इनाग्रेट कब किया 26 जनवरी 1950 को ठीक है क्योंकि हमारा सब विदान बन गया था 26 नवंबर 1949 इसलिए 26 नवंबर को हम क्या कहता है constitution day और 26 जनवरी 1950 को हम अपना पहला जो है republic day celebrate करत हमारा इंडिपेंडेंस दे 1930 में पूर्ण सब्राज सेशन की बात चल रही है जोहला नेरू वाज़ा प्रेजडेंट टाइम लाहौर रेजलूशन नियर रीवर रावी क्लियर तो आंसर नंबर सी इस अकरेक्ट असर क्योंकि 1930 में कॉंग्रेस गर्मेंट ने आजाद भारत स कहा जाता है फर्स्ट मनिस्ट्रों फाइनेंस इंडिपेंडेंट इंडिया कहा जाता है जल्दी से जल्दी बताइए यस तो यह नाम है आर के शन मुखन चेटी तो आर के शन मुखन चेटी जो है यह हमारे आजाद बारत के हमारे फाइनेस मिनिस्टर थे कमेंट सेक्शन मे के बताईए अभी करंट में हमारे finance minister कौन है करंट में हमारे finance minister कौन है comment section में लिक्के आप बताएंगे clear तो answer number a is the correct answer India's first जो है मनिस्टर थे आर के शनमुखन इस वेरी वेरी important part अच्छा father of tax reform father of tax reform in India किसे कहा जाता है tax reform के जनक किसे कहा जाता है राजा चिल है यह याद रखना है आपको clear so guys यह थे आज की lecture के अंदर question I hope आपको lecture अच्छा लगा होगा अगर lecture अच्छा लगा है तो like और share कर दीजिए बाकी updates आपको मिलेंगे हमारे telegram channel की उपर डॉक्टर विपन गोईल के नाम से मेरे साथ यहां पर 141,000 प्लस बचे जुड़े होए हैं तो आप भी आके जुड़ सकते हैं और आप मुझे Instagram और Facebook की उपर भी follow कर सकते हैं जो भी हमारे कोई भी आपका exam होता है तो आप मुझे हमेशा mail कीजे यहां पर तो उसका वीडियो solution हम डालेंगे और आज हम Assam PCS का solution डालेंगे देखते हैं टाइमिंग क्या रखूंगा मैं उसके recording आपको बता दिया जाएगा clear हो गया और जी हां बिल्कुल बिल्कुल सारे के सारे जो हैं आपको PDF बगारा भी मिलेंगे सब चीज़े आपको मिलेंगी तो स्टार करें जी पहले कोशन से जी देखिए मैं आपको इस चीज़े बढता हूं लेक्चर में बहुत ऐसे जो गयते ना एलियंस आते हैं ठीक है जो मेरे को कुछ गंदा बोलेंगे आपको कुछ गंदा बोलेंगे बोलने दो ठीक है बोलने दो क्या देना कुछ तो लोग कह है कहना ओके हो कहती ही रहेंगे ठीक है अभी मुझे कह रहे हैं आपको कह रहे हैं जिन्दगी में जाके आगे जाके वह अपने आपको कहेंगे तो उनका काम ही कहना है तो लेवेट फोकस on the studies focus on यूर सेल्फ मतलब अपने आपकी ऊपर focus करो और अपनी study की उपर focus करो सबसे इंपोर्टन इस राइम पर आपके लिए यह है ना मैं हूं ना कोई और है सिर्फ आपकी स्टडी आपके लिए में है समझाया चले जी चले जी कोशन देखें यह क्या क्याता है नैशनल एमर्जनसी लॉंच करी गई थी इंटर्नल डिस्टर्बेंस के अकॉर्डिंग तो यह जो नैशनल एमर्जनसी थी यह कब आपकी प्रोक्लेम की गई थी देखें थी नैशनल एमर्जनसी की पहली बात करते थे हैं कि यह कब करी गई थी 25 जून 1975 को 25 जून यह डेट याद रखना एक्जाम में डेट पूछते ह ही पूछते हैं क्लिया 25 25 जून यह 1975 इस दा करेक्ट अंसर अगर आपसे पूछा यह कब तक चली थी तो यह चली थी 21 मार्च 1977 यह इस टाइम तक चले थी 25 जून 1975 से लेके 21 मार्च 1977 यह डेट याद रखना यह डेट दोनों आपको याद रखनी है क्योंकि किसी स्टेट PCS के इस ऑफ़ने एक्जाम में मैं यह नहीं कहा रहा कि आप लूबर इग्सvent नहीं पढ़ सकते मिने आपको को बताया कि मैं चोटे से बड़े disturbance के लिए वो कब से कब तक लगी थी तो 25 जून 1975 से लेकि 21 मार्च 1977 तक जो है यह आपकी जो है emergency लगी है तो यह याद रखना है important part है clear होगे आप लोगों को अब बात नहां पर यह है कि जो national emergency है जब यह आपकी internal disturbance के कारण लगी थी तो यह article 352 के according लगी है पहली बात तो और यह लगी किसके time पे थी प्राइम मिनिस्टर इंदरा गांधी जी के time पे लगी थी और प्राइम मिनिस्टर इंदरा गांधी जी ने यह लगाई थी internal disturbance के कारण लेकिन article 352 में तीन कारण होते हैं जिसके कारण हम लगाते हैं एक होता है war एक होता है external aggression ठीक है और थर्ड होता है आपका armed rebellion पहले एक reason था internal disturbance लेकिन अब word में armed rebellion में change कर दिया गया है 44th amendment act 1978 के according जो है हमने internal disturbance word change करके armed rebellion में change कर दिया है तो this is very important part clear तो इस question का answer क्या बनेगा c is the correct answer जब भी national emergency लगती है तो एक साल लोकसभा का कारेकाल बढ़ जाता है यह 42nd amendment act 1976 के according add किया गया था यह याद रखना है आपको 1976 के according और यह सारी चीज इस तरीके से पास हुई थी तो answer number c is the correct answer चलिए जी अगला question बताईए money bill is finally determined by जो money bill होता है यह finally जो है निधारित कौन करता है money bill का मतलब क्या होता है देखिए एक bill होता है bill क्या होता है परपोजल जस्ट एक परपोजल होता है उसको money bill कहने के लिए क्या होता है जब तक speaker के sign ना हो तब तक वो money bill कहलाएगा नहीं तो it means finally किसके द्वारा determine किया जाता है speaker of looks द्वारा किया जाता है बिल एक proposal होता है लेकिन money bill में पैसे के बारे में बात लिखी होगी यह money bill जो होता है article 110 में लिखा गया है और इसमें कोई tax लगाया भढ़ाया गटाया वो लगा होगा कोई salaries के बारे में लगा होगा ठीक है कि salary जो है आपकी जितनी भी लोगों की salaries है उनके बारे में लिखा होगा यहां पर आपने कोई जो है loan provide loan दी गया है loan की payment करनी है interest pay करना है clear वो इसमें लिखा होगा consolidated fund of India से कोई पैसा आप निकाल रहे हैं खर्च कर रहे हैं बारत की सचित नीदी से जुडिश्री के उपर पैसा खर्च हो रहा है तो सब चीज़े यह हैं जो है money bill में लिखी होती है लेकिन money bill हमेशा आएगा कहां पर लोकसभा में आएगा clear हो गया और राज्यसभा की कोई भी जो है आपकी power नहीं होती money bill के case में this is also important लेकिन लोकसभा जब लोकसभा में bill आता है किसकी permission से राष्ट्रपती की permission से आता है जैसे लोकसभा में आया speaker sign कर देंगे कि हाँ ये money bill आ चुका है money bill के उपर discussion स्टार्ट हो जाएगी proper तरीके से और ये bill जो है राज्यसभा को दिखाया जाता है लेकिन उसकी कोई power नहीं है money bill जो है 14 दिन के अंतरगर जो है पास होना ज़रूरी होता है कि इसकी अब दी 14 दिन है 14 दिन में पास करना ज़रूरी है तो इस question का अंसर क्या बनेगा बी और एक चीज मैं आपको बता दूं जोइंट सिटिंग जिसे हम कहते हैं आर्टिकल 108 के अंतरगर अगर कोई बिल की उपर discussion होती है पास नहीं होता तो जोइंट सिटिंग राश्टरपती बुलाते हैं लेकिन कि money bill के case में constitution amendment bill के case में joint sitting कभी भी नहीं होती ये भी आपको याद रखना है पॉइंट समझ आया चलिए जी अगला देखे अगला गुशन देखे गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट पास एक्ट टू प्रोटेक्ट दा हुमन राइट्स इन दा इयर हुमन राइट्स को प्र हुमन राइट को प्रटेक्ट करने के लिए कौन से एयर में जो है एक्ट पास किया गया था तो दिस वाज इन दा इयर 1993 1993 के अंत्रगत हुमन राइट कमिशन जो बैरता है उसमें बहुत सारी मेंबर्स होते हैं और इनके 6% जो होते हैं Chief Justice of India होते हैं बहुत सारी जो women भी होत नम्हें होते हैं वह चाहिताइच जो लोग होते हैं वो इस कमिशन में बैढ़ सकते हैं बट में इस चीफ जिस जो आपके चेर परसन होते हैं तो जीर करेक्ट अंसर लिए मैं बात करना चाहूंगा इस जो होता है हमारा 10 दिसंबर होता यूनाइट इनी नेशन बीज़ा गरेक्ट अंसर नुम्ब भी नाइटी इस आ राइट अंसर नाइटी चले जी अगला गुशन बताइए फटाफट अगला गुशन बताइए इन दा कॉंसिशन ओफ इंडिया दा प्रेक्शन अफ लाइफ और पर्सनल लिबर्टी इस गैरेंटेड अंडर अर्टिकल नंबर इसी में ही एक अमेंडमेंट मेंट वी ती आटिकल टॉंटी वन एके साथ वो था आपका right to education it means 86 amendment act 2002 द्वारा उसको add किया गया था this is very important आपका 73 वाला जो part है वो है आपकी executive power of the union के बारे में कि आपकी जो powers है executive powers जो है union की वो क्या है आपकी इसमें लिखा गया है yes मतलब किस हद तक जो है आपकी power अगर दे सकते हैं बिल्कुल सही 49 क्या है 49 यह है कि जो state होती है state होती है जो हमारे national importance के लिए monuments होती है उसको protect करना state की जिम्मेदारी होती है article 370 जो बात करता है यह बात करता है मतलब जो जेमू और कश्मीर का जो special status था उसको हमने रिमूव किया था पॉइंट समझाए आप लोगों को जी तो अंसर इसमें क्या बनेगा one is the correct answer answer number one तो यह है जी आर्टिकल 21 कि अगला बताईए कि जी अगला कुशन देखे जी कि दा पोटल सुपेस लॉंच फॉर विच कोट इन इंडिया दिखे किस इसुपेस जो पोट लॉच्ट किया गया था क्यूंकि देखें जब भी आप कोई भी करते हैं तो उसके पास डेटा बहुता होता है एक ऐस होता है और बहुत सारे टा बहुत सारा होगा और उस डेटा को प्रापर तरीके से कंटोल करने के लिए उस डेटा पोर्टल फॉर एसिस्टेंट इन दा कोड्स एफिशेंसी इस इस फुल फर्म और इसको चेर किसे ने किया था हॉनरेबल श्री जस्टिस शरत अर्बिंद बॉबबदे जो चीफ जसस ऑफ इंडिया है लेकिन इसके पहले चेर्मेन कौन रहे हैं उनरेबल श्री जस्टिस एल नागेश्वर राओ तो यह चेर परसन रहे हैं यह याद रखना है आपको तो अब कोशन यहां पर यह है तो सुपेश को जो लॉंच किया गया था तो यह किसके लिए लॉंच किया गया है तो दिस इस फॉर्दा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अंसर नबर सी इस दा करेक फिर उसके बाद 28 जनवरी 1950 को यह बिल्डिंग शिफ्ट करके हम कहां पे लेगे न्यू डैली के अंदर गत ले गए और यह गर्मेंट ऑफ इंडिया एक 1935 के अकॉर्डिंग जो है हमारा सुप्रीम कोड दिल्दी में बना था तो इस इस वेरे इंपॉर्टन पार्ट सुप सुप्रीम कोड की जजी में क्या चाहिए एक भारत का नागरिक होना चाहिए जा तो हाइब कोड के जज्च का एक्सविरेंस पान साल का जबत साल उसने एडवोकेट का किया हो जा फिर एक नॉर्मल नॉर्मल ने कोंगा एक डिस्टिंगूश जूरिस्ट हो तो राष्टर पुछ इसको अपॉट देते हैं तो दिस आपका आया था सेवन कॉंसिटिशन अमेंडमेंट मेंट के अकॉर्डिंग बात करी गई थी सैवन कॉंसिटिशन अमेंडमेंट मेंट आइंटिन 156 तो दिस इंपॉर्टन वान क्लियर याद अखना है आपको चलिजे अगला अंसर बताईए लक्षद्वीब की जो आपकी ऑफिशियल लेंगोईज है वो क्या है देखें लक्षद्वीब की जो अगर मैं बात करूं लक्षद्वीब की है वो है मल्यालम जाफिर इंग्लीश मल्यालम जाफिर इंब्लिश के इसकी इलावा लोकल लेंगोईज ये लोग आपस में बोलते हैं वहाँ पे गोज बोलते हैं लक्ष्ट्वीप के लोग तो इस कोशन का अंसर क्या बनने वाला है आपका बी इस अ करेक्ट अंसर मल्यालम अगला बताइए मल्यालम में यहां पर लक्षट्वीप में आपको क्या चीज़ देखने को मिलते हैं इंडिया में चार जगह के उपर मिलते हैं एक लक्षट्वीप में एक गल्फ ऑफ कच में गल्फ अफ मनार में और अंडेमा निकबार आइलेंड में आ dłनो så बड़ा सिंपल सा कोशन है आए वट इसा मक्सिमम स्टेंथ औह रहा है यह डाल दिया तो यह यह दखना है सो इस यह लोग सब पता आपको कि राज्य राज्य सभाँ में रोग सब क्या है जो सब चीज़े आपको कुलियर हैं यह चीज़े ऑलड़ी तो बढ़ा सिंपल सा पार्ट है चलिए अगला अंसर देखिए अगला कोशन देखिए अगला कोशन देखिए कोशन बोलता है fundamental right जो है हमारे सभीधान के अंतरगत हमने कहां से लिए fundamental right की बात करूं तो part 3 में देखने को मिलता है जिसे हम क्या कहते हैं magna carta of the Indian constitution कहा जाता है सबसे पहले fundamental right मिले थे US को written constitution यूएस का था पहली बात और वो ही सारे चीज़ें हमने इंडिया ने यूएस से बोरो करी तो fundamental right का concept भी हमने यूएस से बोरो किया यहां पर independence of इसको बोरो किया है याद अखना है कैनेडा की बात करें federation with the strong सेंटर का मतलब क्या है हमारे देश में जो फेडरेशन तो ही है मतलब पावर्स डिवाइड है लेकिन सब में स्टॉंग कौह सा है आपका सेंटर स्टॉंग है क्लियर होगे आप लोगो कैनेडा से हमने रेजुडरी पावर भी ली है जाने कि अफशिष शक्तियां जो आर्टि पावरो कि आज हमारे देश में कुछ ऐसा कानून आ गया जब बनाना पड़ा कि ना तो सेंटर लिस्ट में नाहीं स्टेट लिस्ट में आ जाएगा और रेजिटरी लिस्ट में बनाएगा हमेशा सेंटर कानून बनाएगी तो यह चीज़ भी हमने कहां से लिए है केनड़ा के Constitution से हमने इस चीज को बोरो किया है क्लियर हो गया आप लोगो को समझ आ गया तुम्हें तुम्हें समझ भी आ रहा है नहीं आ रहा हूं येस और USSR USSR Russia से हमने क्या बोरो किया है अगर आपसे पूछा सविधान का सबसे ज़्या है सबसे ज़्या है हमने Government of India Act 1935 से और यहां से हमने लिया है 75% हिस्सा 75% जाने कि तीन बटा चार हिस्सा हमने यहां से लिया है आपका D is the correct answer USA तो यहां पर इस सारी चीज इसमें गिवन है इसको आप पढ़ सकते हैं चलिए अगला कोशन देखिए जी क्या कहता है कोशन देखिए इन में से International Court of Justice के लिए statement बतानी है आपको कौन से correct है International Court of Justice आपको पता होगा कि UN का part है और UN का एक organ है जिसके headquarter कहाँ आप है हेग में मतलब International Court of Justice के और UN के headquarter है नियू यॉक में यह सबको पता है International Court of Justice में जो होते हैं लोग वो 15 लोग होते हैं 15 judges होते हैं और हर judge का कारेकाल होता है 9 साल 9 years और एक judge जो होता है वो एक ही country से आएगा मतलब 2 judge एक country से नहीं आ सकते यह भी इसका concept है तो अब point देखते हैं क्या है मतलब इसमें true statement बतानी है सही statement इन में से कौन सी है देखें जी the judges of the courts are appointed according to the direction of the secretary general ये point गलत है जितने भी judges होते हैं उनको appoint कौन करता है United Nations General Assembly प्लस United Nations Security Council ये दोनों मिलके आपका काम करते हैं United Nations General Assembly का मतलब क्या होता है जैसे assembly है सारे जितने भी country हैं वो इसमें part होती है United Nations Security Council कौन है जिसे हम कहते हैं police man of the world कहा जाता है अब United Nations Security Council में कितने लोग होते हैं ये इसमें 15 लोग होते हैं जिसमें 5 जो होंगे आपके permanent member होते हैं जिनके पास बिट्टो पावर होती है दस non-permanent member होते हैं जो हर साल दो साल के लिए चुने जाते हैं और पूरे वर्ल्ड के अंतरकत जो कोई भी गड़बड हो जाए तो वह संबालते हैं युनाइटे नेशन सेक्रेटी काउंसल तो पहला पॉंट आपका गलत है नोट टू जजीज में बिलोंग तो दा सेम कंट्री येस दिस इस स्टेटमेंट करेक्ट है दा कोड़ कंसिस्ट आप 20 जजीज नहीं वह 15 जजीज होते हैं यह भी आपका गलत है यह भी गलत है और यह भी गलत है तो मतलब अंसर क्या बनेगा आपका बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट अंसर नुबर बी युनाइटे नेशन बना कब था 24 अक्तूबर 1945 को बना था 24 अक्तूबर जो है आपका UN Day है F.D.Rosevelt ने F.D.Rosevelt जो युएस के प्रेजडेंट थे उन्होंने नाम दिया था UNO वर्ड यूज किया था हमारे लिए और युनाइटे नेशन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें ऐटेशन लेंगर कॉन सी है 2015 है रुशिया इंगलिश है जैनिश है जो है आपकी चैनीज है स्पैनिश है और ऐरे विक है जब आपो अपट यह को मानने मिली हुए है लेकिन वर्किंग लेंगर क зачसकी मत इनगलिश और व्रेंच यह आपकी working languages है, यह भी आपको याद रखना है, तो answer इसमें क्या बनेगा, B is the correct answer, answer number B, चलिए जगला answer बताईए, चाबाश, next question is, समझा आगे तुम्हें यह चीज़े होती है, पेपर में इस तरीके की चीज़े पुछी जाती है, अगला question देखे जिए क्या कहता है, पहली बात तो President of India जो होंगे, वो absent क्यों होंगे, राष्ट्रपती जो होंगे, जातो बिमार हो, पहला, उनकी death हो गये, retirement age हो, impeachment चल रहा हो, दूसरी देश में गए हो, सब चीज़े ही जो है, यह है, यह है, President of India के context में, अगर राष्ट्रपती absent होते हैं, तो उनकी जगा की उपर कौन आएगा, that is Chief Justice of Supreme Court, that means answer नंबर क्या बनेगा, आपका B is the correct answer, Chief Justice of Supreme Court, और पहली बाहर, जो है, मुहमद हिदायतुला, मुहमद हिदायतुला, जो है Chief Justice of India थे, जो के as a President बने थे, मतलब, as a President बने थे, so answer नंबर B is the correct answer, answer नंबर B, चलेजे, अगला answer बताईए, बढ़ कोशन निखे, if the President of India, if the President of India exercise his power as provided under Article 356, Article 356 के अंदर President की power है, तो ये क्या कर सकता है, of the Constitution in respect of particular state, पहली बात तो आपको पता होना चाहिए, आपका President rule कहते हैं, हम Article 356 में, ठीक है, 356 में, जिसे हम कहते हैं, Constitutional Emergency, जा फिर स्टेट एमर्जंसी की नाम से भी इनको जाना जाता है, अब President rule में होता गया है, President rule में होता है, कि अगर कोई स्टेट जो है, Constitution के तरीके से काम नहीं कर रही, तो Governor जो होते हैं, उस राज्य के, तो वो राष्टरपती को कहते हैं, कि हाँ आप President rule लगा दीजे, और राष्टरपती President rule लगा देता है, जब भी President rule लगता है, तो हमेशा minimum 6 महीने के लिए लगेगा, अगर extension जाएगी, तो भी 6 महीने, 6 महीने, और maximum जो होगा, वो कितने टाइम के लिए लग सकता है, maximum 3 years, clear, minimum 6 months और maximum 3 years के लिए लग सकता है, तो this is very important point, clear, अगर suppose करो, कि कल को किसी स्टेट में ऐसे हो गया, कि हाँ national, constitutional emergency, जो है, वो extend होगी, 3 सालों से भी उपर जा रही है, जब भी वो 3 सालों से उपर बढ़ेगी, 3 सालों से उपर बढ़ेगी, तो बढ़ेगी कितनी 6 महीने, तो इसके लिए एक amendment करनी पड़ेगी, सवीधान के अंतरगत, जहां रखना, clear, अगर ये साढ़े 3 साल तक भी खत्म नहीं होती, फिर आगे कितनी extend होगी, 6 महीने, तो अगले 6 महीने को extend करने के लिए, फिर भी क्या होगी, आपकी amendment होगी, संशोधन किया जाएगा, तो ऐसा case देखने को मिला था, पंजाब के case में, जब amendment को बढ़ा बढ़ा दिया गया था, point समझाए, आप लोगो, clear हो पता है, कानुन बनाना, जो powers है, state की कानुन बनाने की, वो सारी exercise कौन करेगा, वो करेगा, पार्लेमेंट के अंतरकत करेगी, कोई भी authority करे, पार्लेमेंट के अंतरकत करेगी, ये बिल्कुल point आपका सही है, article 19 जो है, वो suspend हो जाएगा, नहीं, article 19 जो होता है, ये आपका article 352 क के according जो है, suspend होता है, इसके according suspend नहीं होता, president can make laws relating to that state, ये भी गलत है, देखे, rule उसका हो जाएगा, लेकिन सारा काम जो होगा, वो दाइरे के अंतरकत होगा, किसके पार्लेमेंट के दारे के अंतरकत होगा, point समझाया आप लोंगो, जी, answer number B is the correct answer, yes, answer number B, clear होगया, answer number B is the correct answer, चले जी, ये वो ही चीज़ है, जो मैंने आपको समझायी है, अगला question देखिए, when was the Indian constitution passed by the constitution assembly, when was the Indian constitution passed by the constitution assembly, मतलब constitution assembly ने Indian constitution को passed कब किया है, कौन से year में किया है, so that is in the year 26 November 1949, 26 November 1999 को जो है हमने इस सविधान के अंदरकत ये पास किया था, 26 November जो है, आपका क्या होता है, that is the constitution day, सविधानिक दिवस इसको कहते हैं, लेकिन हमने इसको pass कर दिया था, लागू हमने कब किया, 26 जनवरी 1950 को लागू किया, reason being, 26 जनवरी 1930 को हमारे पूर्व प्रधान मंतरी, जाने की first प्रधान मंतरी जोहाला नहरू जी ने जो है celebrate किया था, first independence day celebrate किया था, हमारी history का part है, उस time पे लहौर सेशन चल रहा था, इनका लहौर सेशन रीवर रावी के किनारे पे, इन्होंने complete independence day celebrate किया था, पूर्ण सोराज की बात इन्होंने करी थी, तो इस question का answer क्या बनेगा, 26 November 1949, clear, सविधान बनाना start कप हुआ था, 9 December 1946 को, और बन कप गया था, 26 November को, दो साल 11 महिने 18 दिन आपके लगे थे, 64 लाग रुपीज का खर्चा हुआ था, 11 session हुए थे, 165 दिन पूरी meeting हुई थी, और 114 दिन पूरी चर्चा हुई थी, पॉइंट समझ आया, जिसमें आपके 389 मेंबर से टोटल, और डिफेंट डिफेंट लोगों की डिफेंट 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 जो है, चेर परसन मिले थे, अलग-लग committee अलग-लग बनाए गए थे, ड्राफ्टिंग committee is very important, जिसमें डॉक्टर बीमराओ अमबेदकर जो है, आपके चेर परसन थे, clear हो गया आप लोगो, और Constitution Assembly के प्रेजडेंट, पहले प्रेजडेंट जो 9 तारी को अपॉइंट के गए थे, यह temporary थे, एक दिन के लिए पॉइंट किया गया था, क्योंकि यह सबसे senior थे, फिर 11 तारी को किसको अपॉइंट किया गया था, डॉक्टर राजिंदर परशार जी को, the permanent president of Constitution Assembly, फिर उसके बाद H.C. मुखरजी जो है, वो आपके DPD Chairperson जा वाइस Chairperson थे, Constitution Assembly के, आपको याद रखनी है, 29 August 1947 को ड्राफ्टिंग कमेंटी अपॉइंट की गए थी, ड्राफ्ट कम्प्लीट हो गया था, 26 November को याद रखना, और यह hand return जो हो गया था, 24 January को साइन हो गया था, और उसके बाद जो है, यह मैंने आपको बता दिया, बाकी पॉइंट, इस वेरी वेरी इंपॉइंट पॉइंट से याद अखने सारे के सारे, चलिए जगलांसा बताईए, अगला कोशन बताईए, अगला कोशन फटाफट बताईए, शाबाश, Economic Justice has been incorporated in the Constitution of India under, देखे, Economic Justice की बात कर रहे है, Justice जो है, वो तीन टाइप का होता है, एक Economic, Political and Social Justice, clear, पहली बात तो मैं तीन टाइप के जो Justice बोले है, Economic, Political and Social, यह आपके प्रेम्बल में देखने को मिलते हैं, और साथ के साथ यह Justice आपको देखने को मिलता है, Directive Principle of State Policy में भी रिस में क्या बनेगा आपका, A is the correct answer, पॉइंट समझाया, यह है तीनो टाइप के Justice, Directive Principle of State Policy में भी देखने को मिलते हैं, Directive Principle जो है, Article 36 to 51 तक आता है, लेकि यह Justice की बात जो आती है, वो आपके आती है, Article 38 में देखने को मिलती है, Directive Principle of State Policy हमने आइरलेंड से बोरो किये है इसका उदेश्या क्या होता है, welfare of the state, social and economic democracy provide करना, यह इनका main उदेश्या होते है, Directive Principle का, clear, यह हमने आइरलेंड से बोरो किये हैं, और यह enforceable नहीं है, और जो है, enforceable भी नहीं है, और justiciable भी नहीं है, यह याद रखना, answer number A is the correct answer, Regidatory Powers मैंने आपको बताया था, Article 249 के अंदर देखने को मिलती है, जितनी भी Regidatory Powers होंगी, वो हमेशा जाएंगी, कहां पे आपके center के पास वो कानून बनाया जाएगा, Fundamental Right आपका है, 12 से लेके 35 तक, आपका पार्ट जो है 3 में आता है, और USA से हमने इसको बोरो किया है, यह justiciable भी है, और enforceable भी है, Fundamental Duty एड करी गई थी, 42nd Amendment Act 1976 के according, 10 Fundamental Duty एड करी गई, 11 एड होई, 86th Amendment Act 2002 द्वारा एड करी गई, जिसमें 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ाना, पेरिंट्स की डूटी होगी, Fundamental Duties are not enforceable, not justiciable, Fundamental Duties जो है, हमने सोवन सिंग कमेंटे की recommendation से एड करी थी, तो all these are very important facts, clear, यह ऐसे चुटकियों पर होने चाहिए तुम्हें, अगर यह याद है ना, तो पेपर में चीज़े clear होंगी तुम्हारी, तो answer number A is the correct answer, answer number A, clear, article 36 से लेके आपते 51 number article तक देखने को मिलते हैं, directive principle, so this is very important point, clear, चले जिए, अगला गोशन बताईए, जावाश, अगला गोशन बताईए, which amendment of the constitution of India, incorporated the Goa, Dumban and Dew, as the 8th Union territory of India, amending the first schedule of the constitution, पहली बात तो ध्यान से समझे क्या कह रहा है, Goa, Dumban and Dew को हमने 8th Union territory board use किया था, तो जिसके कारण हमने पहले amendment को संशोधन किया था, और इसमें क्या हुआ था, that is the 12th amendment act देखने को आपको मिला था, तो answer number क्या बनेगा, A is the correct answer, 12th amendment act हमें देखने को मिला था, जिसमें हमने इनको add किया, तो answer number A is the correct answer, now the part is, ध्यान से समयना है, now the part is, Goa सबसे last state थी, जो हमने आजाद करवाई थी, 1961 में आजाद करवाई थी, from the Portuguese, and that operation is, जिससे हमने आजाद करवाई थी, operation विजे था उस टाइम पे, this is important one, clear, पहला schedule जो है, ये क्या बात करता है हमें, पहला schedule बात करता है, union and states के बारे में बात करता है, और schedule जो है, जब सवीदान बना था, तो 8 थे, और अब total कितनी है, 12 है, ये भी आपको याद रखना है, point समझाया, answer number A is the correct answer, 12th is the right answer, 12th Constitutional Amendment Act 1962, जिसके incorporate किया गया, गोवा, दमंद्यू, 8th Union Territory, और इस से हमने first schedule जो है, amendment किया, so this is very very important point, clear, चलिजे, अगला question देखिए, जे, which of the following year, did the Indian National Congress make the demand for a constitution assembly, देखिए, ये जो question है, इसमें जो option है, वो option में, option number गलत है, पहली बात तो, लेकिन हमें टिक करना पड़ेगा, जो paper में ये question आ गया, देखिए, इंडेनेशन कॉंगरस की बात, बात में है, पहले, सबसे पहली बात, डिमांड किस ने करी थी, 1934 में M.N. रॉय जी ने करी थी, महिंदरनाथ रॉय जी ने इसको बोला था, कि हमें एक सविधान होना चाहिए, idea सविधान का इन्होंने दिया, फिर INC ने कब बोला था, 1935 में बोला था, कि हमें सविधान चाहिए, clear, मतलब इन्होंने आपका डिमांड करी, तो यहाँ पर 35 तो ही नहीं है, तो इसलिए हम टिक क्या करेंगे, C option को टिक करेंगे, 1934 को टिक करेंगे, पॉइंट समझाए आप लोगगो, International Congress ने Assembly की बात करी थी, 1934 में, तो इसका अंसर क्या बनेगा, आपका C is the correct answer, अब यहाँ पर देखे, 1928, यह आपकी आई थी नहरू रिपोर्ट, यह नहरू रिपोर्ट कौन है, यह नहरू कौन है, यहाँ पर मूतिला नहरू, जो जोहाला नहरू के पिता जी है, नहरू रिपोर्ट में, यह एक Constitutional Report है, जहां पर हमें बात करी गी थी, Dominion Status की, Dominion Status का मतलब यह होता है, कि हाँ, पावर आप बनाओगे, काम हम करेंगे, लेकिन आप हमारे उपर सर के उपर बैठेर होगे, सर के उपर बैठने का मतलब, आप करता धरता रहेंगे, लेकिन काम हम करेंगे, तो यह वर्ड यूज किये गे थे, नहरू रिपोर्ट में, मतलब वर्ड नहीं, यह Constitutional Report दे, Dominion Status की बात करी गई थी, 1919 की बात करें, Paris Peace Conference हुआ था, जिसमें ILO बना था, International Labor Organization यहां पर बनी थी, जिसके Headquarter कहां पर, जिनिवा में देखने को मिलते हैं, 1939 में Second World War देखने को मिली, 39 से 45 में, प्लियर यह याद रखना, Indian National Congress ने Demand तो कर दी, लेकिन अंग्रेजों ने पहली बार हमारी Demand को Accept कब किया था, कि हाँ, हम आपका सभिधान बना के देंगे, 1940 में उन्होंने अंग्रेजों ने बोला था, August offer में, August offer उन्होंने दिया था हमें, और जो हमने नाकार दिया था, लेकिन August offer में पहली बार अंग्रेजों ने बोला, कि हाँ हम जो है सविधान बनाएंगे आपका पॉट्ट समझाया तो answer इसमें क्या बनेगा C is the correct answer, 34 is the right one 34 अगला बताईए, फटा फट, शावाश The right to reshuffle the council of minister rest with मतलब क्या हो गया, जो मंत्री परिशद को अगर हिलाना है, इदर उदर करना है, reshuffle करना है तो ये सारी powers जो हैं, आपकी किसके पास आती है, yes जी बताएंगे आप लोग शाबाश, बहुत बढ़िया इन में reshuffle करने की जो power होती है, वो किसके पास होती है, yes बताओ, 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 बताओ reshuffle करने की जो power होती है, वो किसके पास होती है, yes बिल्कु सही, the prime minister, answer इसमें क्या बनेगा, c is the correct answer देखे, council of minister में क्या होता है, मंत्री परिशद में क्या होता है, कि परधान मंत्री अपने कुछ लोगों को nominate करता है, nominate करता है, और राष्टपती उसको appoint कर देते हैं, अगर रिशी, reshuffling भी करनी हो, अगर परधान मंत्री ने reshuffling भी करनी हो, तो again करता कौन है, परधान मंत्री नॉमिनेट कर देते हैं, राष्टपती कर देते हैं, point समझ आया, तो अब यहां पे यह है कि power किसके पैस है Russ किसके पास होती है प्राइम मिनस्टर के पास अब यह अमेंडमेंट हुई थी 91st Amendment Act 2003 इसके according जो है यह वर्ड किया यूज किया गया था यहां पर तो यह है वैसे प्रेजिदेंट आफ इंडिया के बारे में चलो छोड़ो इन चीज़ों को अंसर चलते हैं अगले कोशन की तरह चलिए जी बढ़िया Cabinet is the part of the council of ministry बिल्कुल अगला बताईए जी आर्टिकल 280 इंडिन कॉंसिशन इस हैड़िड बाई एसोशीटेड विद मतलब आर्टिकल 280 जो है वो सभीधान का किसके साथ डील करता है वो डील करता है आपका Finance Commission के साथ अंसर नंबर क्या बनेगा A is the correct answer Finance Commission का क्या होता है सेंटर औ Finance Commission के पास होता है Finance Commission 5 साल के लिए पॉइंट किया जाता है इसके जो मेंबर होंगे उनको नॉलेज होने चाहिए Finance की जडिपार्टमेंट में काम किया होना चाहिए जा फिर इनको चाहिए क्या हमारे देश का Finance साउंड करना है इनका जो है मेन उदेश्य यह होता है Finance Commission का one is the correct answer election commission की बात करें तो 324 से 329 तक देखने को आपको मिलता है 324 जो बात करता है चीफ election commissioner वगेरा के बारे में बात करते हैं 326 नंबर आर्टिकल बात करता है right to vote जो के हमारा constitutional right है और पहले voting age कितनी होती थी हमारे 21 अब कितनी है 18 21 से 18 चेंज करी की 61st amendment act 1988 दोरा जो अब implement होई थी 89 में होई थी 18 साल वाला person जा पलस वाला person जो है vote कर सकता है जी से हम कहाँ रहते हैं universal adult franchise universal adult suffrage जो आपका आर्टिकल 326 में लिखा गया है public service commission union public service commission ये आर्टिकल कितने में आते हैं 315 से 323 में देखने को आपको मिलते हैं union public service commission का जो चेर परसन होगा वो राष्टरपदी पॉइंट करेगा 65 इसकी retirement age देखने को आपको मिलेगी तो इसका अंसर क्या बनने वाला है A is the correct answer finance commission is the right one अगला बताईए बढ़िया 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 अगला कुशन देखे जी the resolution for removing the vice president of India can be moved in vice president of India को हटाने के लिए जो resolution होगा वो कहां से start होगा vice president of India is the ex-officio chairman of the राज्यसभा ex-officio chairman of राज्यसभा तो obviously बात है उप राष्टरपती को हटाना है तो इसका हटाने का process जो होगा वो राज्यसभा से start किया जाएगा answer number क्या बनेगा आपका that is D is the correct answer लेकिन vice president को अगर appoint करना है तो उसमें सारे member vote करेंगे all the members of parliament all का मतलब यहाँ पर elected plus nominated clear और parliament का मतलब लोगसभा plus राज्यसभा वाले लोग दोनों मिलके part करेंगे participate करेंगे अगर इसको चुनना है लेकिन अगर हटाना है तो राज्यसभा ही इनको हटाएगी answer number D is the correct answer answer number D point समझाया याद एखना अगर उपर जो है president को appoint करना है president को appoint करने में क्या होगा कि इसमें लोगसभा plus राज्यसभा plus state legislative assembly के elected लोग जो होंगे वो इनको चुनेंगे अगर राष्टबती को हटाना है तो वो किसी भी सदन से जो है बिल वो start होगा either house one fourth member जो है return में देंगे और 14 दिन के लिए उनको pass किया जाएगा कि 14 दिन के अंतरकर जो है राष्टबती इनको मना ले अगर राष्टबती नहीं मनाते तो obviously बात है ये बिल जो है आगे पास होता है लोग सबा राजय सबादवारा लेकिन इनिशेट होता है किसी भी सदन से होता है लेकिन वाइस प्रेजिड़न के केस में ये बिल इनिशेट होगा राजय सबाद से ये ध्यान रखना आपको clear answer number D is the correct answer answer number D चले जी अगलान से बताईए Constitution of India was adopted on जो सविधान है हमारे भारत का सविधान हमने अडॉप्ट कब किया था तो was adopted on येस बताईए अडॉप्ट कब किया था सविधानिक assembly ने अडॉप्ट किया था 26 November 1949 को और इसलिए जो है इस दिन को हम क्या काते है Constitution Day 26 जन्वरी को हमने लागू किया था effective कर दिया था यूज करने लग गए थे 15 अगस्त आजादी का दिवस 9 December हमने सविधान assembly का पहला दिन clear तो answer इसमें क्या बनेगा C is the correct answer C is the right one clear new constitution effective यहाँ पे हुआ था ये सी राज को पाला चारह है जो है देखे हमारा जब देश अजाद हुआ था तो Governor General थे Lord of Mountbatten फिर उनकी जगह क्यों पर कौन वाट गया था डैडिस सी राज को पाला चारह जो लास्ट Governor General of free India थे तो इस इस आज़से वेरी important point clear चले जी अगलान से बताईए अगला कुशन बताईए the dispute regarding the election of the president are decided by मतलब राष्टपती का कोई election हो रहा है उसमें dispute पढ़ गया तो उसमें संभालेगा कौन देखे इलेक्शन अगर राष्टपती का हो उसमें dispute हो चाहे उपराष्टपती का हो तो उसको संभालती कौन है हमेशा Supreme Board of India under article 71 under article 71 जो है राष्टपती और उपराष्टपती के जो चीज़े होती है उनको decide करने वाली authority Supreme Court है तो answer इसमें क्या बनेगा one is the correct answer answer number one clear so this is very important point answer number one is the correct answer answer number one Supreme Court clear so guys ये थे हाँ के lecture के मारे question I hope आपको lecture अच्छा लगा होगा lecture अच्छा लगा है तो like और share कर दीजिए बागी updates आपको मिलेंगे telegram channel की उपर Dr. Vipan Goyal के नाम से मेरे साथ यहाँ पे 1,45,000 प्लस बचे जुड़े होए हैं तो आप भी जुड़ सकते हैं आप मुझे personally follow कर सकते हैं Instagram की उपर और कोई exam हो, doubts हो आप मुझे यहाँ पे send कर सकते हैं इस email ID की उपर clear ठीक है तो चले जी start करते हैं पहले question से तो फड़ा फट start करते हैं answer देना चले जी start with the first question चले जी question number one which one of the following is not correct about not correct बूचा है about the panchayat as let down in the part 9 of the constitution of India पहली बात तो अगर मैं panchayat की बात करता हूँ तो panchayat जो है आपका article 40 में बात करी गई है the organization of village panchayat panchayati राजी institution की बात करे गई है article 2, 43 ए से लेके ओ तक ये हमारे part 9 में देखने को मिलता है और schedule की बात करें तो 11 schedule आता है amendment है 73rd amendment act 1992 जो के implement हुई थी आपकी 93 में और 29 से जखकी उपर कानून बना सकती है panchayat बना सकती है ये हमारे सविधान में लिखा गया है पर बात यहां पर यह है कि कौन सी statement इन में से incorrect आपको बतानी है कि कौन सी correct नहीं है जाने के जो chair person होता है वो directly elected होना चाहिए ताके वो अपना right to vote कर सके panchayat की meeting में पदा नहीं सही है गलत है देखते है आपका आर्टिकल 243 में डी में लिखा गया है आपका reservation के बारे में जिसमें से जो women की reservation है वो one third reservation दी गई है तो यह आपका point सही है unless dissolved earlier एवरी panchayat बिल्कुल जब तक dissolve ना हो तो panchayat पांक साल तक चुनी जाती है बिल्कुल सही है state legislature may be law may law make provision for audit of accounts of the panchayat बिल्कुल सही है जलने कि state legislature आपका panchayat के accounts को audit करेगा क्योंकि ये state legislature में आपका जो auditor general of India होते हैं वो panchayat और municipality के करते हैं तो ये तीनों के तीनों point सही है तो ये point आपका जो है गलत बन जाता है तो answer number क्या बनेगा आपका a a is the correct answer clear हो गया आप लोगों को जी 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 डिरेक्टली लेक्टिड नहीं होता ठीक है जी डिरेक्टली लेक्टिड नहीं होता पहली बात तो यहां पर लिखा हुआ ना कि पहंचायत का जो चेर पर सुन होता है वो डिरेक्टली लेक्टिड होता है लोगों द्वारा वो नहीं होता चलिए जी अंसर नंब वाणीज दा क्रेक्ट चलिए अगला अंसर बताईए विच वाण दा फॉर्लिंग फॉर्म दा बेसिक प्रिमाइज फॉर दा डेवलपिंग दा इंडिन कॉंस्यूशन हमारे सभीधान का जो विक्सित करने की मूल अनुमति है इसका गठन किस ने किया था देखे जी बात यह है कि हमारा जब सभीधान बना था तो हमारे सभीधा सभीधान का 75% हिस्सा जाने के तीन बटा चार हिस्सा हमने कहां से लिया है और इसमें हमने बात करी है आपकी किस चीज के बारे में दा जो है आपका अइमजनसी प्रोविजन के बारे में बात करी है गवर्मेंट ऑफ इंडिय एक्ट से जो हमने फैडल जो फैडल करेक्टर की बात करी है बैडल करेक्टर का मतलब क्या है संगिय परनाली जहां पर आपका पावर्स की डिस्ट्यूबिशन आती है और यहां आप से लिए और पावर हमारी किसके पास है प्रेसिडेंट के पास है और इसमें गवर्वर्ने किकल सिपनह बात करते हैं oh no doubt about it कि पल हमने इर्लेंड से लिए हैं लेकिंने deserved लृट इंस्ट्रॉमेंट एक सेशन सब्सक्रं करें ऊरिगा claiming नंबर क्या बनेगा one is the correct answer U.S. के Constitution से हमने क्या क्या लिया है Fundamental Right का Concept लिया है Judicial Review, Return Constitution, Preamble का Concept और और क्या लिया है हमने Fundamental Right Judicial Review, Independence of Judiciary यह सब चीज़े हमने U.S. के Constitution से लिए हैं clear British Constitution British Constitution से Britain के Constitution से हमने क्या लिया है Rule of Law का Concept लिया है Bicameral Legislature का Concept Single Citizenship का कॉंसेप्ट रिट वर्ड का कॉंसेप्ट पार्लेमेंटरी फॉर्म ऑफ गर्मेंट का कॉंसेप्ट हमने यहां से लिया है यूँएंच चार्टर छोड़ो ठीक है तो अंसर इसमें क्या बनेगा वन इसा करेक्ट थर्टी फाइव का एक्ट यहां पे देख लिए यहां पे रांक्तों को पूरी ऑटोनॉमी दे दी थी प्रवीशल ऑटोनॉमी समझ आया आरवी की बात करी गई सुप्रीम कोड ऑफ इंडिया की बात करी गई जो लोग है वह आपका जो है युनिवर्सल एडेल्ट फ्रेंचाईस से लोगों को चुनेंगे और इसमें जो आपका इंस संख्या हो अनौर्व बोले जाते हैं जिनकी संख्या कम हूं जिनकी पॉपराट हो और हमारे देश में लैंगुज बेसे सिसके आधार पे क्लियर wyst jar वेवेस geb Arpai जो है रहे हम क्या जरते हैं आउस को मैन याद रखने है सारे चीज़ए आपको कू अपलिशन ऑफ डाइंड अगला कोशन बताईए चालाश मालीमत कमैटी जो है यह किस चीज के लिए आपको देखने को मिलती है जो 2003 में बैठी थी मालीमत कमैटी 2003 में बैठी थी तो एक किस चीज का रिफॉर्म्स के लिए बैठी थी तो दिस वाज़ा क्रीमिनल जस्टिस सिस्टम इंडिया भारत में अपरादी नियाय परनाली के लिए जो है मलिमत कमैटी बैठी थी तो अंसर नंबर क्या बनेगा बी इस दा करेक्ट अंसर अंसर नंबर बी यहां बे देखे जी 2003 158 रिकमेंडेशन दी थी इन्होंने फॉर्दा क्राइम इंवेस्टिकेशन एंड परिश्मेंट अमं लगता है कि यही अंसर है तो ध्यां रखना कॉंसेप्ट अगर आपके पॉल्टिके क्लियर हैं तो आपको चीजे समझ आती रहेंगे और बहुत इजी लगेगी आपको कोशन ठीक है तो देखे जी कोशन क्या गयता है आपको स्टेटमेंट बतानी है इन में से आपका स्टे स्टेकर और डिपिटी स्टेकर चुनते हम यह स्टेकर और डिपिटी स्टेकर कब तक सीट के उपर बैठे रहेंगे जब तक नहीं लोगसबा नहीं आ जाती द्यां रखना जब तक नहीं लोगसबा नहीं आ जाती तब तक यह सीट के उपर बैठे रहते हैं यहां रखना ब dpd speaker vacate his office and speaker shall not vacate his office until immediately before the first meeting of the log saba after the dissolution बिल्कु सही है only dpd speaker vacate his office मतलब अकेला लोग सभा का dpd speaker अपना जो seat छोड़ सकता है और speaker नहीं छोड़ सकता जब तक आपका पहली meeting नहीं होती लोग सभा की after the dissolution until immediately बिल्कु सही point है आपका यह तो मतलब क्या बनेगा fourth point is the correct answer पहला और तीसरा point आपका विल्कुल correct है और आपका जो है second point आपका गलत है clear हो गया one and three is the right answer yes one and three कि अभी बताया था मिन्हें यह question just अभी बताया था मिन्हें आपको यह question यह amendment act 1992 का था implement का हुआ 93 में हुआ और 24 तारीक को हुआ 24 अपरल को इसी लिए 24 अपरल को हम कहते हैं पंचायती राज डे कहा जाता है clear यह याद रखना है आपको आपको बताया था मैंने पंचायत के लिए article 40 जो आपका state होती है पंचायत बनाती है और आपका आपका आर्टिकल 243 यह से लेके ओ तक आपके आर्टिकल जाते हैं और हमारी पंचायत जो पहली बनी थी नागो डिस्टिक में बनी थी clear और जो है नागालें में गालया मिजोरम जो है यहाँ पर आप प्रदान मंतर नरसी मार आओ थे क्योंकि आपको पता होगा एलपीजी रिफॉर्म भी आए थे जब हम एकनॉमिक्स में बढ़ते हैं लिबलाजिशन प्राइविटाजिशन ग्लोबलाजिशन तो उस तेम पर भी सरकार किसके थी नरसी माराओ जी की नरसी माराओ जी को फादर ओफ एलपीजी रिफॉर्म इन इंडिया भी कहा जाता है य कौने Çब AI करता है वह हमेशा करवाते हैं स्टेइछ इसमें के बनेगा सी सेंटर एलेक्शन कbe et hen查म क् & कहते हैं वह करवाते हैं आपका विधान सभा विधान परिशत लुक सभा राज्य सबाउ सब के एलेक्शन कौन करवाता है आपका सैंटल election commission करवाते हैं पंचायत और municipality के third जानने के state election commission जो है आपका election करवाते हैं बिल्कुल सही answer number C is the correct answer अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा elections की बात करें तो election commission of India के बारे में बात करी गई है आपकी election एक्षिन कमिशन ऑफ इंडिया 324 नंबर आर्टिकल में 326 नंबर आर्टिकल में करी गई है राइट वोट जिसमें अठारा और अठारा प्लस वाला परसन वोट कर सकता है यूनिवर्स एडल्ट फ्रेंचाइज उनिवर्स एडल्ट सफ्रेज जिसे हम कहते हैं और आपका को मताया के अन्यार पावर्स के बारे में बताना है आपको लोकल गंकी बारे में ऐंडिया में कॉंसीह में इसस्टेटमेंट local government की जो power है इन में से आपकी consistent statement जो है आपकी correct आती है देखते हैं पढ़ते हैं the local government has constitutionally earmarked the taxation power local government को ऐसी कोई power नहीं है local government लगा सकती है अगर state आपकी चाहे law अगर आपका चाहे तब लगा सकती है otherwise नहीं constitution में नहीं है constitution में तो आपका center और state दोनों लगा सकती है local government के पास कोई power नहीं है ऐसे clear जो आपके है local government are empowered to जाने कि empower का मतलग हमने उनको शक्तियां दी है to revise such tax as per permitted under the law ये बिल्कु सही है आपका point क्योंकि ये point बिल्कु सही क्यों है क्योंकि 73rd amendment मैंने आपको जैसे बताया उसमें कुछ powers आपको मिल गी थे 29 सब्यक्त की उपर कानून बनाने की शक्ति आए आपको तो इसमें हमने local government को empower किया था 73rd amendment के according और ऐसे ही 74th के लिए हमने local government में municipality को power दी थी point समझाया ताकि आप अपने कानून बना सकते हैं तो दूसरा point भी आपका बिल्कुल दूसरा point सही है local government are empowered to live by charges all the time within the state नहीं all the time नहीं है with the permission of the department concern ये भी नहीं है तो ये जब तक आपका कानून नहीं कहेगा तब तक आपका text नहीं लगाया जा सकता तो इसका answer क्या बने होगा B is the correct answer answer number B मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि अगर आपके concept clear है तो आपको quality आता होगा 100% आता होगा तो कि अगर यहाँ पे concept clear है ना तो सब चीज़े आपके clear है तो ध्यान रखना है इस चीज़ का आपको मैंने बताया था बलबंत राइक कमेंटी की recommendation से अब बात यह है कि इसमें apex authority मैंने आपको बताया था ओलड़ी जिला पंचायद was the apex authority जिसका है जो मतले handle कान करता है district collector इसको handle करते है answer number C is the correct answer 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 number C यहाँ पे देखें village level gram ग्राम पंचायद में gram सबा ग्राम सबा वो होती है जिसमें 18 जा 18 प्लस वाले लोग होते हैं जो वोट करते हैं ग्राम पंचायद गाओं में होगी नए पंचायद वो होती है कि जो थोड़ा सा ऐसा area जो आपका शेहर में थोड़ा बहुत तब्दील हो रहा हूं जांपर पॉपलिशन थोड़ी सी ज़्यादा है ब्लॉक लेवल की उपर करंब बात करते हैं कि कुछ ब्लॉक सा जाती है पंचाय समधी जन्पत सबस्या बोला जाता है डिस्टिक लेवल की उपर जीला परिशत जिसको हेंडल करते हैं क्लियर हो गए आ आज आपने क्या गलिया पंचायत के उपर इतने कोश्चन करवा दिये और आपका एक टॉपिक बुरा त्यार हो जाएगा लोकल गवर्मेंट का पावर ठीक है लोकल गवर्मेंट की क्या पावर होती है यहां आपको सारा समझ आज आएगा अगरा कोशन देखे लोकल सेल्फ जो आती है वो किसमें इंक्लूड करी गई है मैंने अभी आपको बताया था लोकल सेल्फ गवर्मेंट का मतलब क्या हो गया कि जिसमें आपकी पंचायत और मुंसे पैरिटी की जो पावर होती है इलेक्शन करवाने की वो किसके पास है स्टेट इलेक्शन कमिशन के पास है अगर ठेक्स की बात आती है टेक्स को विवाजन करने की बात आती है पावर की बात identifies तो स्टेट वाइनेंच कमिशन के पास आती है तो ड 17 मेंट जो पावर आती है वह आपकी स्टेटं लिस्ट में देखने को आपको मिलती है को अनसरा इसमें क्या बनेगा a is the correct answer सिऔर इसम मतलब क्या होता है स्टेट का मतलब यह होता है कि यहां पे सिर्फ और सिर्फ कानून को बनाने वाले शक्ति किसके पास है स्टेट के पास है और स्टेट अपने स्टेट कहीं पे भी अपने स्टेट में कहीं पे भी कानून लगा सकती है यूनिन लिस्ट की बात करें यहां पर आपके center कानून बनाएगी, concurrent list में दोनों, center plus state दोनों मिलके कानून बनाएगे, ये concurrent list का जो प्रावधान है, हमने कहां से लिया है, Australia के constitution से लिया है, ये भी आपको याद रखना है, this is also very very important, clear, तो answer इसमें क्या बनेगा, one is the correct answer, आप यहाँ पर कुछ पावस देख लीजिए, center के पास कौन सी है, concurrent में कौन सी है, government कौन सी है, state वाले, center में देखिए, जैसे defense के उपर, banking के उपर, currency, foreign affairs, communication, इसमें आपका center कानून बनाती है, state में जैसे police हो गया, trade हो गया, agriculture, irrigation, इसमें state के उपर, state list के उपर, state कानून बनाएगे, और ऐसी जिसमें दोनों मिलके कानून बनाएगे, education, forest, trade, marriage, adoption, succession, यह आपका concurrent list में आता है, जिसमें center state दोनों मिलके कानून बनाएगे, so this is also very very important, clear, यह paper में आज आते हैं question, ऐसे पूछ लिया जाता है, कि marriage जो है, वो कौन से list में आता है, education कौन से list में आता है, clear, आपका police कौन से list में आता है, agriculture के इस list में आता है, ऐसे topics question पूछे जाते हैं paper में ध्यान रखना, चलिए अगला अंसर बताईए, अगला question देखिए, प्रेंबल अवर कॉंसिशन इस तू इस आफ एक्स्रीम इंपॉर्टेंस एंड़ कॉंसिशन शूट बी रीड एड एंड इंटरप्रेटेड इंड लाइट अफ ग्रैंड और नॉबल विजन एक्सपेस्ट इन दा प्रेंबल, जस्टिस सिक्री एक्सपेस्ट अबव ऑपीनियन इन दा केस ऑफ जस्टिस सिक्री ने ये वर्ड यूज किये थे प्रेंबल के लिए कि प्रेंबल के दाहरे में रहागे उसका विजन को देखे ही हमें सारी चीजों के कानूं जो भी लौ बताने हैं, इन डिसीजन देना है, इंटरपरेशन करनी है, वो कर सकते हैं, और क्योंकि हम बात करते हैं कि जो प्रेंबल है, प्रेंबल इस आई ओपनर फॉर ओपनर वर्ड लिखे गई हैं, जिसको देखके आप कोई भी फैसला दे सकते हैं, लेकिन जुडिश्री ऐसे नहीं कि कोई भी फैसला कैसे भी सुना दिया, अगर आप में अगर जुडिश्री भी जज़ भी किसी काम पर फर्स जाते हैं, डिसीजन क्या दे, तो वो प्रेंबल को पढ़ते हैं, प्रेंबल को पढ़ने का मतलब क्या है कि उसमें जो भी उसने आसे डिसीज़न हें उसके उपर highly impact कैसे पढ़ेगा, society के उपर क्या फरANS पढ़ेगा, धरम क्यों पर नहीं आ रहा, लोगों की unity integration की उपर नहीं आ रहा, समाज में तो नहीं आ रहा, किसी चीज़ की उपर नहीं आ रहा, तो उस तरीक के आपका जो है decision उस लेवल का उस तरी भी थी हमारे देश में basic structure of the constitution है क्या वो कहीं पर भी नहीं लिखा गया लेकिन साथ के साथ यह भी बोला गया है कि जो आपके कानून हुआ Supreme Court है जो जजीज है जा आपकी जुडिश्री है वो time to time हमें बताती रहेगी कि हां कि यह basic structure है यह basic structure है बट basic structure is not written anywhere in the constitution of India clear to answer इसमें क्या बनेगा fourth is the correct answer number four अगला बताईए अगला कुश्चन दिखे जी क्या गयता है the constitution of India has borrowed its federal scheme of union of states हम कहते है federal scheme of union of states का मतलब यहां पर क्या आ गया कि आपकी federal का मतलब हमने बात करी थी कि powers division हो गई ठीक है आपकी federal में जो है that is power division distribution हो चुकी है अब बात करते है union of state हम बात करते है federation with strong center मतलब powers divided भी हैं लेकिन सबसे strong कौन सा है आपका center है तो वही बात करी है union of state federal scheme के बारे में तो वह बात करी गई है आपके Canada के constitution में तो answer number क्या बनेगा आपका B is the correct answer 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 number B clear this is also very important point clear और Canada में जो residery power है आपकी अप्षिष्ट शक्तियां जो है वो किस के पास है आपकी center के पास आपको देखने को मिलती है है so this is important one clear होगे आप लोगों को जी Canada से हमने लिख लिया गया है advisory jurisdiction मतलग supreme code advise देती है किसको राष्टपती को advise देती है राष्टपती की उपर बाइंडिंग नहीं होती लेकिन advisory jurisdiction जो आर्टिकल 143 में है वो भी हमने Canada के सविधान से बात करी है मतलग वहां से हमने इस चीज को adopt किया है अमेरिका में बता दिया मैंने आपको Ireland से हमने डिरेक्टी प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी का concept हमने लिया था रश्या से फंडामेंटल ड्यूटी 5-year plan का concept हमने लिया था यहां पर यह सब चीजे इन्होंने यहां पर हमरी करी थी तो this is very very important point clear हो गया जी यह आपके Ireland से election of the president भी लिया गया है election president का कैसे होगा वो सब चीजे बातें यहां पर करी गई है answer number B is the correct answer Canada Constitution so here is the Canada Constitution जहां पर हमने बात करी है फेडरी सिस्टम और फेडरीशन विदे स्टॉंग सेंटर की बात करी है तो this is important one clear यह याद रखना और सबसे ज्यादा हिस्सा हमने कहां से लिया है government of India 1935 75 परसेंट हिस्सा जाने के तीन बटा चार हिस्सा हमने यहां से लिया है चले जी अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन देखे जिए कोशन देखे लिए for the purpose of the part 3 of the constitution of इंडिया which one of the falling are not the state इनमें state किस वर्ड के लिए नहीं use किया गया आर्टिकल 12 से लेके 35 तक आपका क्या होता है सविधान में आपके fundamental right के लिए part 3 को हम बोलते है magna carta of the Indian constitution बोला जाता है अब बात यहां पर यह है कि जो आपका article number 12 है उसमें हमने किस वर्ड को define किया है एक state word को define किया है state word में एक government of India Parliament के बारे में हमने discuss किया है government जो है आपके हर state की बारे में discuss किया है जब कोई भी authority जब कोई भी office जो government of India ने उसको joha acquire किया है उसके बारे में हमने लिखा है जो उसके control में आती है पर बात यहां पर यह है कि कौन सी चीज़ जो है श्टेट में नहीं देखने को आपको मिलती कौन सी चीज़ चीज़ में देखने को नहीं मिलती अगर मैं और नच्छरा कोनी ग्रमेंट ऑफ इंडिया के अंतर गताता है अप लोगों को जी अप लोगों को क्लियर अंसर नमबर एज दा करेक्ट अंसर येस अंसर नमबर वाण अगरा कोशन देखें आर्टिकल 14 अर्टिकल 14 के उपर कोशन है येस शाबाश खररर ऐसी ऑसी अर्टिकल 14 गैरेशन एकृटिक्स बीक्वसोर् लाव जीकिश सरी येस Equality Before Law समझाए है Equality Before Law का मतलब क्या हुआ Rule Of Law ज़ते कि जो भी territory में रहेगा हमारे देश की territory में रहेगा तो वो आपका rule की जो कानून के आगे सब बराबर है तो सब चीजों के उपर बराबर रहेगा अब बात यहां पे यह है कि Equal Protection Of Law इस वर्ड का मतलब क्या है that means all the person living within the territory of India they are equal before law and उसमें protection की जाएगी उसकी किसी जीत की protection करी जाएगी that is the persons की protect किया जाएगा लोगों का protection दी जाएगी जो हमारी territory में आते हैं तो answer इसमें क्या बनने वाला है आपका A is the correct answer answer number A is the right answer मतलब जहां जहां पर एरिया जो जो एरिया हमारे इंडिया के अंतरगत आता है वह आपका आर्टिकल 14 में देखने को आपको मिलेगा आर्टिकल 19 में देखो यह rights के बारे में बात करता है जिसमें speech, expression, assembly, movement किसी पर जगा की उपर रहना यह सब चीज़े आती है 21 बात करता है आपका protection of life and personal liberty की बात करता है तो यह सब चीज़े देखने को आपको मिलती है अगला कुशन देखिए क्या कहता है जी कोशन देखिए जो चुवा चूत है वो punishable है और उसको abolish करना चाहिए according to the untouchability article कितने में आता है article 17 में आता है untouchability के लिए अगर हम मैं बात करता हूँ आपका untouchability को act को दूर करने के लिए हमारा protection of civil right act बनाया गया था dad is in the 1976 1976 में तो इस question का जो answer बनेगा वो बनेगा third is the correct answer article 15 की बात करता हूँ तो इसमें आपका बात आती है कि हाँ हम किसी person को discrimination नहीं कर सकते इसको हम किस आधार पर discrimination नहीं कर सकते religion, race, caste, sex, place of the birth के उपर आधार पर हम उसको discriminate नहीं कर सकते 16 बात क्या करता है कि अगर आप किसी government public employment में जाना चाते हैं अगें आपसे बेदवाब नहीं किया जाएगा आर्टिकल 17 बता दिया आर्टिकल 18 नाम के आगे नाम के पीछे आप अपने titles नहीं लगा सकते except education degree और आपके military degree लाइक अगर मैं डॉक्टर हूं तो डैट मीज डॉक्टर विपन लगाता हूं तो डॉक्टर इस माई एजुकेशन डिग्री कल को government of India सविधान की कह दे कि हाँ आपने एजुकेशन डिग्री भी नहीं लगानी तो मैं नहीं लगा सकता तो सिर्फ मैं विपन ली लिखूंगा यह चीज दिया रखना अगर मैंने डॉक्टर लगाया है तो डैट इस माई एजुकेशन डिग्री तो दिस इस इंपॉर्टन वा अगला पता यह अगला कोशन दिख मतला एक राजिया की एक कंट्री की सिक्यूर्टी के उपर बात आ रही है हम उसकी फ्रीडम के उपर रिजनेबल रिस्टिक्शन लगा सकते हैं किस आधार की उपर स्पीच और एक्सपेशन पीस्फुल असेंबली एस्सेशन मूवमें यह जो है यह तो आपके आर्टिकल 19 म में आते हैं यह तो आते हैं स्पीच और एक्सपेशन के उपर आपके जो रिजनेबल रिस्टिक्शन लगी होती है कहीं ऐसा ना हो आप ऐसी कोई स्पीच दें कि आप धंगे करवा दें हिंदु मुस्लिम वर्ड यूज कर दें जाती बात कुछ इंटर्यूस कर दें जा नी यह बहुत-बहुत इंपोर्डन है या लाइक फॉर एक्जामपल फॉर स्टेट रेफर्स दो शीरेशन एक्रिविटेट फॉर्म पब्लिक डिसॉर्डर पब्लिक डिसॉर्डर नहीं कर सकते हैं एक्जामपल देखे रेबिलियन मतला आपने कर दिया वेजिंग वार अगें डाय डाय टॉरीडम ऑफ रिलिजंग कान नॉटब ज स्टेट लॉड़ regarding मतलब अगर आपकी health की उपर कोई इश्य नहीं होना चाहिए लोगों की नैतिकता morality की उपर असर नहीं होना चाहिए आपका जो public order है जो peaceful assembly की रिए मतलब लोग रहते हैं उसकी उपर कोई असर नहीं होना चाहिए तो मतलब answer number 4 is the correct answer answer number 4 अगला देखे fundamental rights under article 12 to 35 जो 12 से लेकर 35 अंबर तक fundamental rights यह क्या है they are absolutely flexible they can be amended they not justiciable they cannot be amended they cannot be amended यह amend नहीं कर सकते हम point समझाया they cannot be amended answer number की आपने का आपका 4th is the correct answer yes 4th is the right one 4th option चले जी अगला गुश्य लेकिए they cannot be amended right to property was dropped right to property was dropped from the list of the fundamental rights by जन्ड की जो right to property है उसको हटा दिया गया था fundamental right की जगा की उपर हमने legal right constitutional right बना दिया constitutional right is the main दूसरे नंबर पर legal right under article 300a और यह हमने बनाया 44th amendment act 1978 के according हमने बनाया answer number C is the correct answer answer number C 44th amendment act 1978 के according clear this is very very important और इसी के according हमने एक word use किया था एक national emergency लगती थी internal disturbance के कारण और यह word हमने change किया armed rebellion में 44 amendment act के according ही इसको add किया गया answer number C 42nd amendment act 1976 की अगर हम बात करते हैं तो इसको हम mini constitution of India भी कहते हैं और इसके according हमने बहुत सारी चीजिस चींजिस किये हमने जो है हमारी पांक सब्जक्ट स्टेट लिस्टे amendment के according क्या था कि पार्लेमेंट जो है हमारे फंडामेंट राइट कभी भी छी नहीं सकती जो उसको अमेंड नहीं कर सकती इस इंपॉर्टन वान क्लियर होगे आप लोगों को जी हमारे हम से छीन नहीं सकती फंडामेंट राइट तो इस कोशन का अंसर क्या बनेगा सब्सक्राइट को चेंज किया गया आर्टिकल 352 में बोला गया कि प्रेजिएंट जो है आपका कैबिनेट की अडवाइस के ऊपर ही जो है आपका फंडामेंट जो है यह इंटनल नैशनल अमिजन्सी लगा सकता है इस वास दन आफ्टर दा केस ऑफ इंद्रा गांधी वर्सिस राज नरायन यह यह केस हुआ था उसके बाद हम कर सकते हैं और दिस इस इंपर्ड़न वान क्लियर यह द्या रखना येस जी क्लियर सबाइस यह थे हैं हमारे लेक्चर के अंदर कोशिन आई होप आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक और शेर कर दीजे बाकि जितने भी अपडेट्स होंगे सारे के सारे आपके टेलिग्राम चैनल के उपर आपको मिलते हैं डॉक् आप यहां पर को एकजाम में हैं पेपर है डाउř सो हैं मुझे यहां पर सेंड कर सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं पहले बश्यंसे चले जी उतर बड़ बड़ violation of the constitution, अगर सविधान जो है, अगर राष्टपती जो है, सविधान को वाइलेट करते हैं, वाइलेट करने का मतलब क्या है, यहां पर वाइलेट करने का मतलब हमारे सविधान में कहीं पर भी ने लिखा गया कि इस word का मतलब है क्या, ठीक है, violation का मतलब है क्या, violation of the constitution का मतलब है क्या अब बात यहां पर यह आती है कि violation of the constitution यह word use तो हमने कर दिया कि there is violation of the constitution लेकिन है क्या exact word वो हमें mention नहीं किया गया यह violation of the constitution और प्लस impeachment का जो procedure है हमारा यह आपका लिखा गया है article 61 में राष्टरपती के अंतरगत आता है अब इसमें होता क्या है actually जब राष्टरपती को हटाना है तो वो किसी भी सदन से हटाया जा सकता है either house चाहे वो लोगसभा से हो चाहे वो राज्यसभा से हो तो बिल जो होगा हटाने का वो किसी भी सदन से हटाया जा सकता है actually किसी इस भी सदन के एक बटा चार लोग जो है इस बिल को प्रॉसेस करते हैं कि हां हम राष्ट्रपती को हटाएंगे For example मैं कहता हूँ कि वो लोगसभा वाले लोग हैं कि वो राष्ट्रपती को हटाने की बात कर रहे हैं एक बटा चार लोगसभा के लोगों ने राष्ट्रपती को बेज दिया कि हम आपको हटाने जा रहे हैं और राष्ट्रपती के पास 14 दिन का टाइम होता है कि इन एक बटा चार लोगों को मना लें और इनकी जो भी दुख तगलीफ है इनको धूर कर दे ठीक है पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ अगर राष्ट्रपती 14 दिन के अंदर कोई जवाब नहीं देते कोई भी जवाब नहीं देते तो ये बिल जो होगा ये सेम हाउस में बापिस आ जाएगा सेम हाउस का मतलब यहाँ पर क्या आ गया लोग सबा क्यों क्यों क्योंकि मैंने आपको स्टार्ट गा था कि ये सपोस करन के चलते हैं कि बिल लोग सबा से स्टार्ट हुआ है ये बिल राजे सबा से भी किसी भी सदन कोई भी सदन हो सकता है जिस सदन से स्टार्ट हुआ उसी सदन में बापिस आ जाएगा और उसी सदन के 2 बटा 3 जाने के special majority से वो बिल पास हो जाएगा अगर 2 बटा 3 से पास हो गया फिर दूसरे सदन में जाएगा की राज्येशभा में यहाँ से भी दोबटा तीन से पास हो जाएगा तो उसके बाल उसको हटाडिया जाएगा रा PP2 को तो यह जो प्रैजजेंट को हटकरें बात करें तो वाइस प्रेज़ेंट जो होते हैं एक्स ओफिश्यू चेर्मैन होते हैं राज्यसवा के इसी लिए जो बिल हटाने की बात आएगी वह हमेशा राश्टरपती के थ्रू ही देखने को आपको मिलेगी तो आंसर नंबर जो है इसका एबनेगा क्लियर आंसर नंबर एग यह वह का मतलब क्या होता है सामोहिक तोर से अब एक चीज़ बताओ इन जो काउंसिल आप मिनिस्टर को बेजा किसने हैं लोगों को बेजा किसने हैं हम लोगों ने चुनके बेजा है तो अगर मैं बात करता हूं कि यह यूनियन काउंसिल आपका अंसर बन जाएगा अगर वो आता है इंडिविजली रिस्पॉंसिबल तो वो आपका रिस्पॉंसिबल हो जाते हैं राष्ट्रपती के लिए ये भी आपको याद रखना है तो इस कोशन का अंसर बनेगा c option is the correct one c option बहुत सारे पॉइंट से याद करने के लिए ध्यान से समरना यूनियन काउंसिल आप मनिस्टर जो होती है यही आपकी रियल एक्जीकुटिव होती है कारय पाली का शक्तियां जो मेन होती है रियल वाली वो council of minister के पास होती है और इनके जो head होते हैं वो always क्या होते हैं प्राइम मनिस्टर होते हैं और council of minister में हम कितने लोगों को nominate कर सकते हैं 15% of the लोगसभा seat हाँ मतलब परदान मंत्री 15% लोगसभा seat के जो होते हैं वो council of minister में रखता है और यह एक amendment हुई थी that was 91st amendment act 2003 जिसके according जो है आपके परदान मंत्री मंत्री परिशत में 15% of the लोगसभा seat रख सकते हैं answer number C is the correct answer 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 number C very very important question clear और यहां पर लिखा हुआ है प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं इन्हें हम कहते हैं head of the government clear और राश्ट्रपति को हम कहते हैं head of the state यह याद रखने हैं सारी चीज़ें और chief spokesman of the country किसे कहते हैं chief spokesman that is prime minister को कहते हैं कोगी वो ही हमारी चीज़ों को बताता है clear council of minister में cabinet मंत्री जो secretary level की उपर होते हैं उसके बाए minister of state particular आपने एक एक जो है छोटा-छोटा department सब दे दिया उसको और deputy minister भी इसमें देखने को आप council of minister चलेजे अगला कोशन बताईए कि चाबाश कि जी कोशन देखें दी क्या गयता है कौन सी amendment हुई थी बिटिन दा land boundary agreement between the land boundary agreement के लिए बिटिन दा इंडिया एंड बंगलादेश लैंड boundary agreement हुआ था बिटिन दा इंडिया एंड बंगलादेश तो उसके लिए कौन सी amendment देखने को आपको मिली थी अगर मैं बिल की बात करता हूँ बिल की तो वह हुआ था आपका 119, 119 amendment bill clear हो गया आप लोगों को, yes, 119th constitution amendment bill clear हो गया अगर आपसे पूछा जाए Act के बारे में तो वो आपकी 100th Act हुआ था अगर कानुन पूछा तो 100 वा था और बिल पूछा तो 119 वा था तो इस Question का अंसर क्या बनेगा 100th Constitutional Amendment Act 2015 Clear? जिसके कारण जो है Land Boundary आपकी Exchange वोई थी Between the India and the Bangladesh हमारा इंडिया जो है सबसे जज़ा जो Boundary share करता है वो बंगलादेश के साथ share करता है 4096 किलोमेटर की Boundary share करता है 4096 किलोमेटर की Boundary Clear? ये याद रखना 4096 किलोमेटर की Boundary जिसमें आपकी कौन-कौन से State आती है West Bengal आती है Asam आती है Clear हो गया Asam आगी, Tripura आ गई और Meghalya आ जाती है और Mizoram आ जाती है तो ये 5 State होती है जो इंडिया और बंगलादेश के बीच में Boundary share करती है सबसे ज़ज़ा Boundary जो है वो West Bengal के साथ जो है बनाता है कौन? बिटिन दा इंडिया और बंगलादेश जो सबसे बड़ी Boundary है वो West Bengal के साथ होती है So this is important one Clear? याद रखना चलेजे अगला कुशन बताईए अगला कुशन बताईए जी क्या कहता है Who can appoint a judge of a high court as an acting chief justice of as an active chief justice of the high court Clear? जी बताईए जी Appointment of the high court judges को कौन करता है Yes जी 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 देखे एक चीज मैं आपको बताता हूँ Actually क्या होता है जी अब देखे जी जो judge of high court की बात आ रही है उसको acting chief justice of high court की बनाने की बात आ रही है Article 217 में लिखा गया है कि हम high court के chief justice को appoint करते हैं कौन करता है? President of India in consultation with chief justice of India plus governor of the state clear ये आपके करते हैं तो that means कौन appoint करते है high court के judge को तो वो appoint करते है राश्टर पती तो इसका answer क्या बनेगा? पहले तो A option क्या बनेगा? आपका correct answer बन जाएगा लेकिन जब हम chief justice of high court की बात करते हैं तो इसको भी appoint करने के लिए collegium system देखने को आपको मिलता है collegium system clear होगे आप लोगों को other judges को appoint करना है तो collegium system आपको देखने को मिलेगा और इस collegium system में क्या होता है? आपका तील लोग होते है chief justice of India plus two other judges of the supreme court दो दूसरे judges होते है supreme court के वो उनका nomination सब चीज़े ये करते है but appoint करने वाली authority जो है वो president है वो consult करेंगे chief justice of India और governor से और appoint कर दिया जाएगा high court के जो judges होते है उनकी qualification क्या होती है? citizen of India होना चाहिए भारत का नागरिक और इसके पास जो है 5 साल 10 years advocate के experience होना चाहिए clear होगे आप लोगों को और high court के judges की जो आपकी retirement age होती है वो 62 होती है और ऐसे ही 65 होती है आपके supreme court के judges के और आपके जो high court होती है high court high court act आया था आपका 1861 में और इसके according कलकत्ता बॉंबे मदरास में आपकी high court खुली की थी 1862 में इस इंपर्टन वान clear और high court की बात करें हमारी 25 high courts देखने को आपको मिलती है तो इस question का answer क्या बनेगा A राष्ट्रपती is the correct answer राष्ट्रपती चलिए एकला answer बताईए J question देखें जी क्या गयता है which of the falling condition is the Indian citizenship lost मतलब क्या है हम भारत की नागरिक्ता छोड़ सकते है जड़ कोई जा सकती है किन माध्यम से देखें बारत की citizenship के अगर हम बात करें तो citizenship act कौन सा है हमारा 1955 का और हमारे भारत देश में single citizenship का concept है जो हमने कहां से लिया है Britain के constitution से लिया है UK के constitution से हमने लिया है अब बात ये है कैसे खोई जा सकती है like for example अगर आप अपने खुद से voluntary तरीके से आपने खो दी मतलब मुझे नहीं चाहिए मतलब मुझे नहीं चाहिए इंडिया की citizenship जा फिर आपने दूसरे देश की citizenship को acquire कर लिया है दूसरे देश की citizenship में आप ले ली है तो आपको कहेंगे कि आप जाओ आप कोई भारत के नागरिक नहीं हो और जा फिर आप किसी criminal activity में involved है जो भारत देश के against है मतलब भारत देश के against है आप smuggling में हो मतलब भारत देश के अगें तसकरी कर रहे हो हत्यारों की जब confidential information जो है हमारे भारत देश की अलग जगा पर पहुंचा रहे हो तो ओविसी बात है भारत की नागरिकता इनसे छील ले जाएगी clear हो गया तो ये क्या होगा if a person is in prison for lifetime गलत हो गया दूसरी कंटरी में सैटल हो जाता है if a person acquires yes settle होना is different thing clear हो गया settle होना different thing अगर दूसरे बरसन दूसरा देश का citizenship ले ले लेता है तब इसकी citizenship जो है खोई जा सकती है if a person is without a property ये भी कोई citizenship का खोने का reason नहीं है तो answer इसमें क्या बनेगा c is the correct answer भारत की नागरिक्ता जो होती है आपकी कौन सी ministry के अंतरगत आती है ministry of home affairs के अंतरगत देखने को आपको मिलती है home affairs ministry के अंतरगत this is important one clear और एक चीज मैं आपको बताओ citizenship के बारे में बात करूँ तो article 5 से 11 तक आपको देखने को मिलते हैं ये articles देश ने किसी देश की property को acquire कर लिया हो जा naturalization आप यहां पर आके बस गए है और 10 साल के बाद automatically आप भारत के citizen बन जाएंगे आपके माता पीता यहां के हैं आपका origin यहां पर है descent के through तो ये brand word याद रखना तो obviously बात है इन पांच माध्यम से हम citizenship ले सकते हैं और इन चीज़ों के कारण हमारी citizenship खोई जा सकती है तो answer number C is the correct answer answer number C clear हो गया renunciation, termination, deprivation renunciation मतलब अगर आपने खुद voluntary तरीके से छोड़ दी termination अगर आपके दूसरे देश की citizenship ले लिए भारत छोड़ देगा आपको deprivation अगर आप criminal activity में involved है बारत के इस कुछ आप कर रहे हैं तो चलिए एकला question बताईए अगर parliament session में नहीं होता तो राष्टपती जो होता है वो आपका ordinance जारी कर देता है जो के ratify किया जाता है parliament द्वारा कितने time में पहली बात तो question पे अंदर ही एक answer है जब parliament session में नहीं होती तो राष्टपती क्या कर सकते है ordinance जारी कर सकते है यह ordinance जो लिखा गया है आर्टिकल 123 में लिखा गया है clear यह राष्टपती की legislative power में आता है कानून बनाने वाले शक्ती में आता है यह याद रखना लेकिन जो ordinance होता है वो आपका एक law है executive law है कि यह लागू हुआ कानून है आपका point समझाया जब भी राष्टपती जो है ordinance issue करती है तो वो हमेशा 6 महीने के लिए जो है आपकी ordinance लगती है 6 महीने तक clear अगर 6 महीने में 6 महीने के उपर कोई चर्चा नहीं होगे 6 महीने के बाद अगर राष्टपती को लगे कि इसके उपर जो पार्लेमेंट को लगे कि यह प्रॉपर तरीके से कानून बनना चाहिए जो ordinance issue करी गई है यह अच्छी करी गई है क्योंकि 6 महीने तक तो कानून लग गया 6 महीने के बाद अगर पार्लेमेंट सोचे कि इससको कानून बनाना है एक्ट बनाना है तो 6 महीने के बाद 6 weeks के अंदर जो है इससको ratify करना ज़रूरी होता है अगर राष्टप अगर पार्लेमेंट 6 हफ्त के अंदर कुछ ना करें तो automatically 6 महीने के बाद यह बिल खतम यह ordinance खतम हो जाती है तो मतलब पार्लेमेंट ratify करेगा that is 6 weeks of the date of the issue of the ordinance clear answer number के आप अने का जी आपका C is the correct answer यहाँ पे देखिए यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे word क्या हो गया मैंने आपको अंसर लगा दिया कि यहाँ पे 6 weeks from the 6 weeks यहाँ पे लिखा है 6 weeks from the date of issue अरे ordinance issue नहीं जब ordinance 6 महीने खतम हो जाएंगे that means 6 weeks from the reassembly of the parliament जब आपकी parliament मिलेगी 6 महीने के बाद उसके बाद जो है आपके 6 हफ्तों के अंतरगर जो है अगर राष्टपती की death हो जाती है तो उप राष्टपती जो है वो प्रैजिजडन की तरह काम करते है कितने टाइम के लिए काम करते है एक राष्टपती जो है किन कार्णों से absent हो सकता है offices में जा तो उसकी death हो जाए ठीक है जा उसके 5 साल complete हो जाए जा फिर उसको वो foreign country में गया हो उसके उपर impeachment का process चल रहा हो मतलब माहवियोग का किसी भी कारण से जा बिमार हो तो उस कारणों से राष्टपती office में नहीं होता उनकी absence में राष्टपती की absence में उप राष्टपती as a president बनते हैं और उप राष्टपती जो होते हैं उनको salary भी प्रेजटट की तरह मिलती है चाहे एक दिन के लिए बैठे चाहे दस दिन के लिए बैठे clear अगर vice president भी जो absent हो तो chief justice of India जाने के आपके senior most judge of supreme court जो है आपके as a जो है राष्टपती बैठते हैं तो this is also very important part clear अब बात यहां पर यह है कितने time तक वो रहेंगे that is 6 month तक 6 महीनों तक जो है 6 month तक आपके वो vice president जो है रहेंगे 6 महीनों तक as a president maximum रह सकते हैं और 6 महीने के अंदर अंदर जो है आपका election हो जाना जाएगे राष्टपती उपराष्टपती राष्टपती बन सकते हैं 6 महीनों के लिए maximum 6 महीने के अंदर election अगर दोनों absent है तो chief justice of India जो है आपके 6 महीनों के लिए आपके बन जाएंगे अगे 6 महीने के अंदर election हो जाना चाहिए और ऐसे chief justice of India पहले chief justice of India जो आपके as a president बने थे that is मौमद हिदायतुला मौमद हिदायतुला is the correct clear चले जे अगला अगलान से बताईए अगलान से बताईए Indian constitution provides for the appointment of the ad hoc judges temporary judges के लिए तो वो कहां पे appoint हो सकते है ad hoc judges की बात आ रही है yes Indian constitution provides for the appointment of the ad hoc judges in जे जो temporary judges होते हैं वो कहां पे appoint के जा सकते हैं supreme court में high court में session courts वगएरा में तो कहां पे appoint के जा सकते हैं जल्दी जल्दी बताओ जाबाश जे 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 देखे ad hoc judges की अगर हम बात चलो यह आपका चलो आप थोड़ा सा दिमाग आप लगाओ तो इस यह ओमवर्क थोड़ा सा दिमाग आपका भी खराब होना चाहिए ठीक है आपका भी तो दिमाग खराब होना चाहिए अकेला मैं क्यों करो थोड़ा सा आप भी करें चलो यह आपका होमवर्क दे दीआ मैंने ठीक है जी थोड़ा थोड़ा कभी कभी मैं ऐसा हो जाता हूं थोड़ा सा मैं क्रिवल हो जाता हूं क्रिवल मैं ऐसे नहीं है मतलब पॉजिवल हो जाता हूं आप लोगों के लिए कि आप इस कोशन को मत्था मारो दिमाग लगाओ कितरा हो सकता है क्या हो सकता है कौन से आर्टिकल्स हैं ताकि आपको पता लगे आपको भी पता लगे चीज़े कैसे सर्च करते हैं और क्या प्राइम मिनिस्टर बने थे 1996 में पहली बात तो उस टाइम पे कितने दिनों के लिए बने थे तेरा दिन के लिए सरकार बनी थी इनकी जाने के टूवीक्स अंसर बी ऑप्शन इस दा करेक्ट अंसर अंसर नबर बी क्लियर और एक चीज़ में आपको बता दूं अटल ब्या पोखरन 2 टेस्ट किया गया था जो हमारा निकलोक टस्त था इस बिर वयर्ली इप्रॉडन पॉइंड आटल ब्यारी बात प्डेश रहिए नहरे भारतदेश के प्राइम निस्टर नहें अटल ब्यारी बात पच्पई जी के ऊपर और में और क्या बता सकता हूं आप लोग आर्टिकल फाइव जो है हमारे सविधान का भारत के लिए डील करता है किस चीज़ के लिए आर्टिकल फाइव से 11 तक बात करते हैं हम citizenship of इंडिया के लिए आर्टिकल नंबर 5 से 11 तक आता है यह मैं पूरा डिसकस कर चुका हूँ citizenship का concept लेंगुजी की बात करते हैं भारत में लेंगुजी आपकी आर्टिकल 343 में लिखा गया है कि देशल भी ऑफिशल लेंगुज देशल भी हिंदी इसे लेंगुजी इंदा देवनागरी script लिखा गया है और लेंगुजी का concept अगर मैं बात करूं तो पार्ट 17 में लिखा गया है है Language concept आत्मे må consists को सेप्स-टोया और हाप की-शीं है पहले 18 ती जब शबिदान बना था तो जो यह आपकी चौदा बहुदा यहें ओफिशभ ऑटील 22 है लास्ट में चार बहाइँ एड करिछी थी वडो डोगरी मैथली संथाली यह चार भाशाइं एड करी गई थी डैट इस वाइदा 92nd अमेंडमेंट टक्ट 2003 द्वारा एड करी गई थी तो इस वेरी वेरी इंपॉर्टन पॉइंट क्लियर लेंग इसका कॉंसेट एजुकेशन की अगर मैं बात करता हूं तो 11 आवंथ फंडामेंटल ड्यूटि आपकी अग्यूगेशन की उपर बात आती है आर्टिकल 21 यह आपका जो राइट टुएजिशन आता है आर्टिकल 45 जिसमें बच्चों को पढ़ाना शेट की जिम्मेदारी भी होता है यह याद रखना एजुकेशन की बात करें तो एजुकेशन जो है आपका कंकरेंट लिस्ट में आता है समगर्ती सूची में देखने को आपको मिलता है कंकरेंट लिस्ट में यूनियन प्लस स्टेट दोनों मिलके कानून बनाते हैं कंकरेंट लिस्ट का प्रावधान जो है ह 50% plus 1 President voting जो है आपके वो कर सकते हैं, changes कर सकते हैं, boundaries change कर सकते हैं, answer number A is the correct answer, 5 to 11, चलिए अगला question बदाईए, शावाश, अगला question बदाईए जी, amendment का procedure जो है हमारे सविधान में इन में से किस part में लिखा गया है, amendment का procedure जो है वो किस part में लिखा गया है, पार्ट 13, 20, 21 और आपके 11 में किस में लिखा गया है, कौन से part में लिखा गया है, जल्दी से जल्दी बताईए, अगर मैं पार्ट 13 की बात करता हूँ, तो यहाँ पर trade and commerce की बात आती है, business की बात आती है, आपके पार्ट 13 में, पार्ट 11 की अगर मैं बात करूँ, तो relationship आता है, union और states में आता है, पार्ट 15 की अगर मैं बात करता हूँ, तो यह आपका आता है, जो है elections के बारे में, पार्ट 20 की बात करता हूँ, तो वो आता है आपका amendment के बारे में, amendment का मतलब क्या होता है, जहां पर आपका सविधान में संशोधन किया जा सकता हो, संशोधन मतलब जो चीज गीवन है, उसके में बदलाव करना, डैडिस कॉल्ट amendment, amendment का procedure जो लिया गया है, वो South Africa Constitution से लिया गया है, और इसका जो आर्टिकल नंबर है, वो है 368, आर्टिकल नंबर 368, clear answer नंबर क्या बनने वाला है, इसका B is the correct answer, part 20, answer नंबर B is the right one, answer नंबर B यह देखेजिए, सारे आपके पार्स देखने को आपको मिलते हैं, 368 में, चलिज़े एकला answer बताईए, question बोलता है, question बोलता है, इन में से कौनसा ऐसा constitutional amendment है, जहां पर बोला गया था, right to property as a fundamental right इसको खतम कर दिया गया था, पहले right to property जो है, fundamental right होता था, लेकिन एक amendment हुई थी, 44th amendment act 1978, जिसके according जो है, fundamental right हटा कि, इसको हमने constitutional right बना दिया, under article 3, under A, और आपका, और आपका legal right हमने इसको बना दिया, clear, answer number C, 44th amendment act में ही, आपका एक reason होता है, national emergency का वो कौन सा होता है, that is internal disturbance, clear, internal disturbance की जगा के उपर हमने word डाल दिया था, armed rebellion, ये भी आपको याद रखना है, send me withdraw, तो इस question का answer क्या बनेगा, C is the correct answer, C option, clear, 42nd amendment act 1976 की अगर मै बात करता हूँ, तो इसको हम mini constitution of India कहते है, socialist, secular, integrity, ये तीन word प्रेंबल में डाले गए थे, और हमारी fundamental duties जो 10 एड़ करी थी, वो इस amendment के कारण एड़ करी गए थी, 42nd amendment की अगर हम बात करें, तो 5 subject जो है, वो state list से डालके हमने concurrent list में डाल दिये थे, जिसमें education, weight and measures, administration of justice, protection of wildlife and animals clear, ये सब चीजी इसमें से देखने को आपको मिल दी थी, clear, याद रखना answer number 3, 44th amendment act is the correct answer, 44th amendment act 1978, अगला बताईए जी, अगला कोशन बताईए, अगला कोशन देखें जी, इन में से ऐसा कौन सा article है, सविधान का, जिसमें हमारी decisions, मतलब इमपावर करता है, center to take control of the state, administration, मतलब center जो है, वो state administration को control कर सकता है, on the recommendation of the governor, मतलब क्या हो गया, CDC बात ये है, center का control करना state को governor की recommendation से, that means, उस state में क्या लग रहा है, president rule लग रहा है, article 356 लग रहा है, president rule, clear होगे आप लोगो, राश्टरपती को बताएंगे, और राश्टरपती उस जगह के उपर, president rule लगा जाने के आपका state emergency वहाँ पर लगा देगा, state emergency, president rule और constitutional emergency लगा देगा, और इस word का मतलब ये होता है, कि अगर एक राज्य जो है, सविधानिक तरीके से काम नहीं कर रहा, अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा, तो उस state में जो है, आपका president rule लगा दिया जाता है, governor अगर article 356, clear, जब भी constitution emergency, state emergency लगती है, तो minimum पहले 6 महिने के लिए आपको लगती है, अगर हम 6 महिने के बात करें, तो अगर extend भी 6 महिने, 6 महिने तक होती रहती है, लेकिन maximum time period कितना हो सकता है, 3 साल तक हो सकता है, 3 years तक, clear, अगर 3 सालों तक भी ये problem solve ना हो, तो क्या करना पड़े 3 सालों तक अगर problem solve ना हो, तो आपकी अगर 6 महिने के लिए extend हो जाएगी, एक amendment आपको करना पड़ेगा, जो भी amendment number होगा, तो amendment करके आप अगर 6 महिने बढ़ा सकते हैं, अगर 3 सालों तक भी problem solve ना हो, तो भी आगे जाके amendment करो, फिर 6 महिने बढ़ा, ऐसे किया जाता है, यह पर, clear, 105 नमबर आर्टिकल की बात करते हैं, तो यहाँ पर power privileges की बात की जाती है, कि उसकी शक्तियां क्या है, privileges क्या है, आपके parliament की, house की, members की, committees की, वो सब देखने को मिलता है, आर्टिकल 124 की बात करते हैं, तो Supreme Court के बारे में हम बात करते हैं, Supreme Court Regulating Act 7073 द्वारब बनाई 28 जनवरी 1950 को बनाई गई थी, तो this is जो है आपकी Supreme Court, आर्टिकल 243, 243 ए से लेके ओ तक की अगर हम बात करें, पंचायदी राज इंस्टिशन की उपर बात आती है, 73rd Amendment Act 1992 जो है इसमें इंप्लिमेंट हुआ था, 93 में इंप्लिमेंट किया गया था, 29 सम्जक्ट की उपर कार बना सकती है, पंचायद, और PC लेके Z की अगर हम बात करते हैं, तो यह municipality के लिए बात आता है, 74th Amendment Act 1992 आपका इसमें से देखने को मिलता है, 93 में इंप्लिमेंटेशन होती है, और 18 सब्जक्ट की उपर कान बना सकती है, municipality, तो all these are very important, answer number A is the correct answer, answer number A, 356 is the correct answer, 356, चले जे अगल से बताइए, अगर कोई minister जो है आपका, no confidence motion पास हो जाए, तो क्या करना पड़ेगा, what is the meaning of no confidence motion, first of all, no confidence motion का मतलब होता है, no majority, no majority का मतलब क्या हो गया, कि उसके पास बहुमत नहीं है, बहुमत नहीं है का मतलब क्या है, कि like for example, अगर कोई, अगर मैं कोई किसी house के 100 member हैं, अगर उसके पास 51 member नहीं है, तो obviously बादा में जोटी नहीं है, तो that means उसी सदन के 50% plus 1, अगर लोग आपके साथ जुड़े होए हैं, तो that means confidence motion है, अगर 50% plus 1 से कमी आ रही है, तो no confidence motion आपका आ रहा है, clear, अगर no confidence motion पास किया जाए, लोग सबा में, तो उसमें क्या करना तो that means the whole council of minister resign, मतलब पूरी मंत्री परिशद को जो है, इस्तिफा देना पड़ेगा, answer number 6 is the correct answer, clear, एक word होता है, censure motion, censure motion जो होता है, ये एक किसी मंत्री के उपर चलाया जाता है, ये याद रखना, और ये क्या होता है, कि अगर उसकी policies, उसके law regulation जो बना रहा है, अच्छे नहीं बना रहा, और उस मंत्री के against लगा दिया जाता है, censure motion, और इसमें अगर censure motion पास भी हो जाए, तो इसमें ऐसा मतलब नहीं है, कि पूरी मंत्री प्रिशद को resign करना पड़ेगा, ऐसा नहीं होता, तो इस question का answer क्या बनेगा, C is the correct answer, answer number C, अगला बताईए, अगला बता 329 के बीच में हम बात करते हैं, elections के लिए, answer number A is the correct answer, part 15 में देखने को आपको मिलता है, election में, this is important one, clear, 324 बात करता है, election commission of India के बारे में, 326 बात करता है, right to vote, जो के हमारा constitution right है, जो के आपका constitution right है, 326 में, right to vote, और आप universal adult franchise, universal adult suffrage, ये word यूज़ करते हैं, कोई भी person 18 जा 18 प् पूट करने की अब 18 है, तो 61st amendment act 1988 दौरा इसको पास किया गया था, जो implement हुआ था 1989 में, राजीव गांदी की सरकार उस टाइम पे देखने को मिली थी, या रखिये, answer number A is the correct answer, पंचायद के अगर मैं बात करता हूं, तो पंचायद में आपको बताया था, article number 2243 इसले के को तक 73rd amendment act 1992 आपको देखने को मिलती है, जो कि implement हुई थी 93 में, 29 subject की उपर कानुर बना सकती है, पंचायद, part 9 में आपको देखने को मिलता है, और schedule की बात करें, schedule 11 में देखने को आपको मिलता है, तो this is important one, clear, minority की protection, minority मतलब अलब संख्यक, जिनकी संख्या कम होती है, तो वो आते ह अगर हम बात करते हैं, तो यह आपका आता है 29 और 30 में, जहां पर उसनके cultural और educational rights की बात आती है, और हमारे देश में minorities की बात आती है, language basis के आधार पे, और धर्म के आधार पे हम minority word use करते हैं, अल्प संख्यक word use करते हैं, गवर्नर की power के बारे में बात करते हैं, तो यह article 161 म लिखा गया है, उनको माफ करने की शक्तियों के बारे में लिखा गया है, तो answer number A is the correct answer, election is the right one, चले अगला अंसर बताईए, शाबाज अगला अंसर बताईए, अगला कोशन दिखिए, which of the falling is not true, regarding the, इन में से कौन सी चीज़ ट्रू नहीं है, regarding the payment of the emoluments of the president, मतलब क्या हो गया, कि इन में से जो आपकी emoluments, salary वगरा है, payment वगरा है, राष्टपती की, उनके लिए statement कौन सी correct नहीं है, they can be reduced during a financial emergency, बिल्कुल सही है, जब भी राष्टिया अपात का लिए स्थिती लगेगी under article 360, तो सभी की salary आपकी कम हो जाती है, ये point आपका बिल्कुल सही है, they are shown separately in the budget, ये भी आपका point सही है, they are charged on the contingency fund of India, contingency fund जो होता है, ये emergency के लिए होता है, article 267 में लिखा गया है, तो contingency fund में नहीं है, ये आपका जो payment आती है, consolidated fund of India में देखने को आपको मिलती है, consolidated fund of India में जो बारत की संचित निदी में, article 266 में देखने को मिलती है, तो obviously बात है, so they are not charged on the contingency fund of India, और they do not require any parliament sanction, obviously बात है, इसके उपर parliament sanction वगएरा, कुछ भी चाहिए नहीं होती, तो answer इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer, answer number C, C option is the correct answer, answer number C option, चले जे, अगला answer बता हिए, अगला answer बता हिए, अगला answer बता हिए, मतलब unity word से, unity of the nation से, unity and integrity word use कर दिया, by amending the preamble of the constitution, मतलब क्या हो गया, प्रियम्बल में हमने कुछ changes किये, जिसमें तीन word add किये थे, socialist, secular और integrity तीन word add किये गये थे, तो यहाँ पे जो integrity word है आपका, integrity word है, यह आपका word change हो गया है, तो यह किस से change हुआ, यह तीन word preamble में डाले किये थे, 42nd amendment act 1976, द्वारा add किये गए थे, तो answer इसमें क्या बनेगा, B, तभी हम कहते है, 42nd amendment act को क्या कहते है, mini constitution of India, क्योंकि major changes जो किये गए है, सविधान में, वो 42nd act कि द्वारा किये गए है, preamble की अगर हम बात करते है, तो preamble जो है, आपका preface of the constitution होता है, जाने कि जब सविधान का पहला पेश खोलते हैं, तो हमें पहला कहते है, preamble दिखता है, preamble हमने दिया किसको है, preamble is given to the people of India, भारत के लोगों को हमने, preamble के बारे में हमने बताया है, और preamble हमने दिया है, तो this is important one, clear, 42nd amendment act, एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूंगा, प्रियंबल के बारे में एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा, कि 42nd amendment हो गया, और ये word add हो गये, ये भी आपको मैंने बता दिया, और और क्या बता सकता हूं मैं, 42nd amendment act, preface, ये हमने बात कर ली है, और और क्या बता सकते हैं, हाँ, preamble is given to the people of India, ठीक है, preamble जो है, आप soul of the Indian constitution, ये हमें किसने बताया था, soul of the Indian constitution है, preamble किसने बताया था, comment section में लिखके बताएगे, mini constitution, 1976 में ये है, ये है, और डिसकस कर चुके हम ये, 42nd amendment act, चले जी अगलान सा बताएगे, राष्टरपती को, अभी हमने discuss किया था, पहला question discuss किया था, राष्टरपती को हटाया जा सकता है, उसके office से, कौन हटाएगा, एक बटा चार member, किसी भी सदन के उसके bill को initiate करेंगे, हटाया जाएगा special majority से, दोना सदनों से pass करके हटाया जाएगा, लेकिन bill का initiation जो होगा, वो violation of the constitution, वो है क्या, वो हमने सविधान में नहीं लिखा गया, और 61 नंबर आर्टिकल में लिखा गया है, impeachment के बारे में, तो answer इसमें क्या बनेगा, violation of the Indian constitution, answer number B is the correct answer, सविधान का उलंकन करने पर, answer number B is the right one, चले जी अगला answer बताएगे, अगला answer बताएगे, अगला answer बताएगे क्या कहता है, screen के उपर, इन में से कौनसा ऐसा article है, जो बात करता है कि राश्टवधी की जो age है, आपकी 35 साल होनी चाहिए, जब भी election वो लड़ता है, चीक है, election जब लड़ता है, वो 35 साल age होनी चाहिए, तो ये qualification के बारे में हमें कौन सा article हमें बताता है, qualification के बारे में हमे चाहिए, insolvent नहीं होना चाहिए, bankrupt नहीं होना चाहिए, यह सब बाती करता है, article number 58, clear होगे आप लोगो, 56 की बात करते हैं, तो राष्टपती का जो कारेकाल है, उसके उपर बात करते हैं, term of the constitution के उपर बात आती है, राष्टपती चुना कितने time के लिए जाता है, 5 साल के दिलाता है, राष्टपती को शपत दिलाते है, Chief Justice of India, that means, Senior Most Judge of Supreme Gordon को शपत दिलाते हैं, so this is very very important point, clear, article number 62 की अगर हम बात करें, तो इसमें हम क्या कहते हैं, कि राष्टपती की अगर seat खाली हो जाती है, तो उनकी जगा के उपर Vice President बैठ जाते हैं, Vice President भी अगर ना हो, तो Chief Justice of India भी बैठ जाते हैं, मतलब उनकी seat अगर vacant है, तो उनको फिल कैसे किया जाएगा, वो 62 नंबर आर्टिकल में लिखा गया है, तो अंसर नंबर इसमें क्या बनेगा, 4 is the correct answer, आर्टिकल नंबर 58 is the right one, आर्टिकल नंबर 58, clear, यहां बे देख लेते हैं, 58 में लिखा गया है, citizen, 35 लोगसभा का मेंबर बनने की qualification, office of profit नहीं होना चाहिए, bankrupt वगरा नहीं होना चाहिए, clear, चले जी, अगला कोशन बताइए, the report of the CAG relating to the accounting of a state is, जो CAG की report होती है, CAG जो है, article 148 में लिखा गया है, आपका, CAG का मतलब क्या होता है, कि government accounts को audit करना, यह government accounts को audit करते हैं, report बनाते है report राश्च्रबदी को जाती है, अगर हम center की बात कर रहे हैं, फिर parliament में आती है, parliament में जाती है, public account का मेंटे के पास, तो same विद्धा, अगर state की बात करते है, तो state की report जाती है, governor के पास, governor आगे, जो, मतलब, governor के पास जाती है, governor आगे, state में, legislature में, विदान सभा में देता है, public account का मेंटे उसको publish करती है, और कहते हैं कि गोटाला निकाला, तो अब बात करते हैं, कैग के उपर, clear, तो कैग ये क्या करता है, देखे जी क्या क्या करता है, it, कैग report करता है, governor of the state को, who places it before the legislature of the state, बिल्कुल सही point आई आपका, ये आपका point बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर यहाँ पर आता, state की जगा के उपर center, या union word आ जाता, तो इसमें क्या करता, राष्टपती जो है, पार्लेमेंट के सामने वो पेश कर देते, यहाँ पर governor पेश करेंगे, क्योंकि यहाँ पर राज्या की बात आ रही है, clear होगे आप लोगो, uploaded on the unofficial, यह ऐसा कुछ भी नहीं ह पब्लिक अकाउंट कमेटी करेगी, पब्लिक अकाउंट कमेटी तो गोटाला कहते है, गोटाला निकाला, वो क्या की रिपोर्ट को पब्लिश कर देते हैं, पब्लिक अकाउंट कमेटी में 15 लोगसभा के लोग, साथ आपके राज्यसभा के लोग होती है, टोटल 22 लोग हो आपका पॉइंट का अंसर क्या बनेगा अंसर नंबर वान है राज्या का जो गवर्णर होगा उस रिपोर्ट को स्टेज लिस्वर के सामने पेश कर देगा तो यहीं इसका पॉइंट है अंसर नंबर वान is the correct answer answer number one clear so guys यह थे आज के लेक्टर के इंदर कोशन आई रोब आपको लेक्टर अच्छा लगा होगा लेक्टर अच्छा लगा है तो लाइक और शेर कर दीजिए बाकि जितने भी अपडेट्स होते हैं वह आपको टेलीग्राम चैनल के उपर मैं आपको बताता रहता हूं दॉक्टर विपन को लगे नाम से मेरे साथ यहां पर 145,000 1,45,000 प्लस बच्चे जुड़े होगे हैं सारे लेक्टर पीडेफ वगारा मैं यहां पर शेर करता हूं आप मुझे इंस्टाग्राम के उपर भी जूट सकते हैं कोई एक्जाम है पेपर है तो आप मुझे यहां पर अपना डाउट वगेरा सेंड कर सकते हैं चलिए जी स्टार्ट विदा फर्स्ट कोशन कोशन देखे जी पहला कोशन क्या गयता है कॉंसिशन अमेंडमेंट एक्ट है 73 अमेंडमेंट एक्ट 1992 जो की एम करता है पंचायत राज़ फर्मिशन को जिसमें क्या क्या चीज़े आती है देखे पंचायती राज की बात करते हैं तो आर्टिकल नमबर 243 एसे लेके ओ तक आपके आर्टिकल जाते हैं अगर मैं बात करूँ आर्टिकल 40 की तो ये आपका स्टेट के पास पावर होती है कि वो आपका विलेज पंचायत को बनाएगा ये उसके पास आती है 73rd Amendment Act 1992 है जो की इंप्लिमेंट हूई थी 93 में 29 सब्जक्ट की उपर कानून बना सकती है 11 स्केडूल आपका देखने को मिलता है और पार्ट जो है आपका 9 देखने को हमें मिलता है Now the part is कि 73rd Amendment में क्या होगा The Constitution of the District Planning Committee ये point गलत है District Planning Committee गलत हो गया क्योंकि ये Municipality के अंतरकत आता है Point समझ आया 74th Amendment Act 1992 के अंतरकत आपको देखने को मिलता है ना के 73rd के State Election Commission जो बनाएगा पंचायत की इलक्शन करवाएगा बिल्कुल सही है और आपका State Finance Commission बनेगा जो के Shares का Division करेगा टेक्स का विवाजन करेगा ये भी सही है तो दूसरा और कीसरा point आपके बिल्कुल सही है तो answer इसमें क्या बनेगा C option is the correct answer answer number C Point समझ आया आप लोगों को और आपको बता है पंचायती राज जे कब होता है 24 April को पंचायती राज दे कहते हैं नागा लेट मेगालया मिजोरम में आपकी पंचायत देखने को नहीं मिलती है पहली पंचायत जो है नागोर डिस्टिक राजस्तान में स्टार्ट करी गई थी उसके बाद जो है आंध्रा परदेश वाज़ा स्टेट जहां पे आपकी फुली पंचायद देखने को मिली थी और एक चीज मैं आपको बता दूँ बलबन तराई कमेंटी की रिकमेंडेशन से जो है आपका तीन टीर जो है आपका पंचायद देखने को मिलता है विलेज पंचायद, बलॉक समती और जीला परिशन जिसमें हैड कौन होता है मतलब टॉपमोस्ट एपक्स अथोरिटी कौन सी है जीला परिशन जिसको हैंडल कौन करते हैं डिस्टिक कलेक्टर हैंडल करते हैं यह आपको याद रखना है यह है थ्री लेवल के उपर बलबन त अगला कोशन के उपर आपका कोशन है इनमें आपको स्टेटमेंट बतानी है कि डिलिमिटेशन कमिशन की क्या चीज़े सही है इसके जो ओर्डर होते हैं वो चैलेंज नहीं किये जा सकते किसी भी कोट ओफ लॉव में यह पॉइंट आपका बिल्कुत सही है क्यों सही है क्य आपका पॉइंट क्या जाता है राष्टरपती द्वरा अगर आपने किसी स्टेट के अंदर जा किसी कंट्री का हमारी कंट्री के अंदर हम कहते हैं कि इतनी पॉपुलेशन की बिछे एक MP है वो हम कहते हैं इतने लोग इतने लोगों का मतलब उसकी एक सीमा बनाई गई है वो सीमा किस ने बनाई है डिलिमिटेशन कमिशन ने बनाई है तो इसका जो order होगा वो किसी भी code में चैलेंज नहीं कर सकते हैं बिलकुल पॉइंट आपका सही है वेन दाउर्डर अवडर ऑगों का जो भी decision होगा अगर लोगसाब और विधान सही है तो वो चेंज नहीं कर सकते हैं ना ही challenge कर सकते हैं ये point आपका बिल्कुल सही है कि मतलब क्या हो गया delimitation commission का जो decision होगा ultimately क्या होगा yes हाँ यही आपका decision है तो answer इसमें क्या बनेगा both one and two is the correct answer answer number c is the right answer both one and two clear होगे आप लोगो चलिए जी अगला question देखें इनमें से कौन सा जो article है वो बताता है हमें equality before law के बारे में बताता है मतलब कानून के आगे सब बराबर हैं सामने सब बराबर हैं तो यह हमें बताता है article number 14 article number 14 clear answer number a is the correct answer article number 13 क्या बताता है judicial review के बारे में अगर हमारा कोई भी ऐसा कानून बना हुआ है जो अगर हमारा ऐसा कोई भी कानून बना हुआ है कि वो आज उसकी सविधानिकता मतलब वैद्य है यह नहीं है मतलब उसकी constitutionality जो है वो वैलिड है यह नहीं है वो हमें कौन बताता है article number 13 बताता है पॉइंट समझाया article number 17 जो है untouchability छुआ छूट को खतम करने की बात करता है यहां पर protection of civil right act जो है इसके लिए पास किया गया था that is in the 1976 clear और article number 26 हमें बात क्या करता है article 26 क्या करता है कि आपका जो है आपके पास right है आप fundamental right है कि आप किसी भी संस्था को धर्म की संस्था को manage कर सकते हैं उसके religious affair में जो है आप जा सकते हैं कोई भी धर्म को अपना सकते हैं आपको कोई भी बात नहीं की जाएगी point समझाया आप लोगों को जी हां clear हां बिल्कुल administration आप करें बिल्कुल करें लेकिन according to the law according to the law मतलब जो हमारा country का कानून है authority ने law बनाया हुआ है उसके according आपको इसी भी धर्म के अंदर जो है administration आप कर सकते हैं यह article 26 में बताता है तो answer number one is the correct answer answer number one is the right one clear equality before law जो है इसका मतलब ही rule of law है जैसे हमारा UK के concept में हमें लिखा गया है equal protection of law मतलब कानून सब को बराबर आपको करेगा तो this is a positive concept equal protection of law हम नहीं लिया है USSE लिया है clear होगे आप लोगो तो this is very very important point चले जी अगारा कुष्ण बताईये किया गयता है जी article 243-d जो पंचाितिवराज institution में आता है यह आपकी सीटों की reservation बताता है किसकी सीटों की reservation बताता है देखे हमारे पंचाहितिराज institution में सीटेе reserve जो हैSE की ST की seet Kabiner store और PLUSE Women की seat लिए रिजर्व हैं जितनी सीटे रिजर्व हैं उसकी 1 3rd सीटे जो रिजर्व होती है वो आपकी women के लिए रिजर्व होती है ये भी आपको याद रखना है तो इस question का point बनेगा A is the correct answer मतलब schedule cast, schedule tribes and women answer number क्या बनेगा जी आपका one option is the right one one option याद रखें very important point clear article 243D में हम बात करते है reservation की अगला बताइए which of the falling is not the power of the लोकसभा इन में से power of the लोकसभा कौन सी नहीं है not the power of लोकसभा it makes law on the matters included in the union and the concurrent list ये बना सकते हैं obviously बात है लोकसभा की power center में तो है ही है concurrent में center plus state मिलके कानून बनाते हैं तो इसमें भी लोकसभा की power आती है it can introduce and enact money and non money bill बिलकुल money bill के case में सारी powers किसके पास होती है लोकसभा article 110 और कोई भी non money bill मतलब एक normal bill की भी power किसके पास है लोकसभा के पास है it can initiate procedure for the removal of the vice president of India नहीं vice president को हटाने का removal जो process start होगा वो राजयसभा से ही start होगा तो ये उसके पास power नहीं है it amend the constitution of India article 368 में बिलकुल ये amend कर सकता है सभीधान तो इसका answer गया बनेगा आपका c मतलब ये आपका wrong statement है vice president को हटाना है तो article 368 से start होगा राजयसभा start करेगी अगर राष्ट्रपति को हटाना है तो वो किसी भी सदन से start होगा बिल आइधर house से start होगा और उसके one by fourth member किसी भी सदन के जो है इस बिल को initiate करेगे point समझाया answer number c is the correct answer answer number c next question is जी बड़ा simple सा question है ये वाला इन में से ऐसा कौन सा article जो है सभीधान का जो हमें empower करता है parliament को amend the constitution मतलब सभीधान को amend करना बदलाव करना तो ये कौन सा article है amendment procedure article 368 में लिखा गया है और ये हमने लिया है South Africa से part 20 में लिखा गया है आपका amendment of the Indian constitution clear होगा आप लोगो answer number b is the right answer 253 article 253 article ये बताता है कि कोई भी आपने international agreement किया हो उसके उपर legislation करना अगर आप उसके उपर कानून बना रहे हैं तो article 253 में वो लिखा गया है answer number b is the correct answer answer number b चलिए जी अगला कोश्य बताइए शाबाश बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अग्स question देखें the constitutional provision regarding the disqualification of the members on the ground of defection are in which schedule of the Indian constitution defection का मतलब क्या होता है दल बदलने के विरुद्ध कानून clear दल बदलना मतल परसन जीत गया जीत के उसने अपनी party को change करके दूसरी party में वो चला गया clear अब disqualification अगर आप defection के लिए करते हैं तो वो कौन से schedule में दिखा गया है वो आपका schedule है 10th schedule 10th में आता है 50 second amendment 1985 में यह सब चीजे लिखी गई है clear दल बदलने के विरुद्ध कानून और यह याद रखना है तो answer इसमें क्या बनेगा D इसमें से कोई भी आपका schedule नहीं है answer number D schedule 7 की बात करें तो list के बारे में बात होती है यहाँ पर powers division की बात होती है center, state और concurrent list की बात यहाँ पर देखने को मिलती है schedule 9 के बात करों तो land reform की बात आती है यहाँ पर तो land reform जाने की जमेंदारी प्रथा को खतम किया गया था तो first amendment act 1951 में जो है यह चीज़ करी गई थी और उसके बाद है schedule 8 schedule 8 में आता है languages के बारे में और हमारी last में 4 बाशाइं add करी गई थी बोडो, डोगरी, मैथली और संथाली जो के आपके 92nd amendment act 1993 दवारा जो है add करी गई थी चार बाशाइं clear याद रखना answer number D is the correct answer जब हमारा सवीधान बना था तो 8 schedule थे अभी total 12 schedule है तो पहला schedule क्या करता है union and states के बारे में बात करता है salaries के बारे में, तीसरा बात करता है शपत के बारे में, चौथा बात करता है राजयसभा की seats के बारे में, पांचवा बात करता है scheduled area की administration के बारे में छटा भी बात करता है scheduled area की administration जिसमें आपके असम, त्रीपुरा, मिघालया और मिजोरम की बात आती है 7th बात करता है list के बारे में center state concurrent list में 8 बात करता है languages के बारे में clear 9 बात करता है आपका land reforms के बारे में 10 एंटी defection law 11 पंचाइती राज institution 12 आपका municipality यह 8 जो है जब सविधान बनाता तो आपके add थे यह add करे गए है 9 एंटी defection law आपका आया था first amendment act 1951 द्वारा 10 वाला add किया था आपका 52nd amendment आपका 1985 द्वारा clear 11th add किया था 73rd amendment act 1992 द्वारा और 74 add के थूँ add किया था आपका municipality वाला यह याद रखना है so these are very important facts clear चले जी अगला गुशन बताइए हर्याना से पंजाब पंजाब और हर्याना अलग किये गए थे full flash state बनाई गई थी कब बनाई गई थी दोनों state बनी है एक November 1966 को यह एक commission की report थी आपकी तो वो कौन सी थी commission की report शा commission शा commission की report से जो है इंडिया और पंजाब को जो है बीच में boundary की जी गई थी और answer number क्या बनेगा जी इसका B is the correct answer yes B option clear होगे आप लोगो answer number B is the correct answer 1966 is the right one 1966 1966 पंजाब चंडिगड हर्याना next question is Indian constitution declares the modalities for free and compulsory education to all the children in which of the falling age group मतलब education provide करना बच्चों को कौन से age group के तो वो 6 to 14 years के बच्चों को education provide करना यह इसके अंतरकर देखने को मिलता है कैसे देखने को मिलता है अगर मैं बात करूं article 21A right to education की article number 45 जहाँ पे 0 to 6 years के बच्चों को पढ़ाना और 11th fundamental duty यह आपका है 6 to 14 years के बच्चों को पढ़ाना parents की duty है यह तीनों add किये गए थे 86 amendment act 2002 द्वारा add किये गए clear जिसमें आपका fundamental right, directive principle, fundamental duty तीनों आपके आते हैं education के अंतरकर education पहले क्या होता था state subject होता था बाद में इसको concurrent list में डाल दिया गया जाने के संवर्ती सूची में जिसमें आपका center plus state दोनों मिलके कानून बनाएंगे और यह add जब किया गया था concurrent list में तो वो add किया गया था 42nd amendment act 1976 द्वारा जिसमें पांच subject को change किया गया था state list में जिसमें क्या क्या आते है education, forest, protection of wildlife and animals, administration of justice and weight and measures तो यह जो चीजें है पांच चीजें यह हमने state list में डाली थी तो all these are very important facts clear याद रखना important है चले जे अगला गुश्ण बताई कि विच ओधा फॉलिंग आर्दा विच ओफ दा फॉलिंग आर्दा रिट्स एस पर दा constitution of इंडिया रिट वर्ड जो है यह कहां पर लिखा गया है आर्टिकल 32 में आर्टिकल 32 जो हम कहते हैं the constitutional remedies सविधानिक उपचारों का अधिकार जिसे हम क्या कहते हैं heart and the soul of Indian constitution बीमराव अंबेदकर जी ने ये word यूज किये थे वाइ बीमराव अंबेदकर जी ने ये word यूज किये थे कि अगर आपके fundamental right वालेट हो जाएं तो आप रिट फाइल कर सकते हैं रिट वर्ड जो लिया है हमने बिटेन के constitution से लिया है और किस टाइप की रिट है हमारे सविधान में तो वो है पहली habeas corpus ये सही है habeas corpus में क्या होता है कि अगर आपको कोई भी जवर्दस्ती पकड़ ले आपके fundamental right वालेट कर ले तो आप habeas corpus के according जो है आप supreme court या high court जा सकते हैं तो that means habeas corpus का मतलब होता है to have a body to have a body का मतलब जा तो हमारे पास high court है हमारे पास supreme court है हम जा सकते हैं mandamus अगर suppose करो कि कोई भी government authority काम नहीं कर रहा और आप उसके against जो है आप जो रिट फाइल कर सकते है mandamus की तो इसका मतलब होता है to activate recharge कर तो उसको clear कि आप काम करो ये रिट हम राष्टपती और governor के case में नहीं लगा सकते ये याद अखना है आपको Q warrant का मतलब होता है what is your authority आपने case authority के आधार पे ये decision लिया है अगर आपको लगे कि आपका fundamental right violate हो रहा है और आपकी authority आपकी उसने किया है तो आप उसके लिए file कर सकते है तो आपसे जो quote बूचे की what is your authority clear होगे आप लोगे को it means all of these are the rates clear इनके इलावा दो रिट और होती है जिसका एक होता है prohibition prohibition का मतलब क्या होता है to inactivate किसी चीज़ को रोक देना for example कोई case है ठीक है कोई case है वो lower court में चल रहा है और चलता चलता case वो high court ने अपने हाथ में ले लिया जा supreme court ने अपने हाथ में ले लिया बड़ी कोट ने छोटी कोट का केस चलते चलते अपने हाथ में ले लिया तो that is called prohibition जिसमें उन्होंने बड़ी कोट ने छोटी कोट को रोक दिया कि आप decision नहीं देंगे decision हम देंगे ये jurisdiction में नहीं आता आपके ये हम decision देंगे पॉइंट समझाया तो that is prohibition एक होता है आपका territory और territory और territory और territory और territory इस word का मतलब क्या होता है to quash the order to quash the order it means is to quash the order का मतलब क्या होता है कि अगर suppose करो कि lower court ने कोई decision दे दिया और higher court ने उस decision को cancel कर दिया that is called आपका territory उसको हम कहते हैं so this is very very important point clear answer इसमें क्या बनेगा D is the correct answer so all these are the जो है आपकी रिट है यहां पर चलेजी अगला कुशन देखें जी क्या कहता है अगला कुशन देखें अगला कुशन देखें अगला कुशन देखें आपको इंप्लाइमेंट के लिए जो है आपको पीछे नहीं हटाया जा सकता मतलब इकुल ऑपरजनेटी है इंप्लाइमेंट लेने के लिए आर्टिकल 15 क्या करता है कि आपको बेदवाब नहीं किया जाएगा डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा रंग के आधार पे कलर के आधार पे क्लियर सेक्स और बर्थ पेस और जहां पे आप रह रहे हैं उसके आधार पे डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा ऐसी पब्लिक इंप्लाइमेंट में ओपर्चनिटी आर्टिकल 16 में हमें बत या कोशन देखिया जी विच ओधर फॉलिंग इस नौट ए वैलेट ग्राउंड फॉर इंपोजिंग दा रिस्टिक्शन और फ्रीडम और स्पीच अंडर आर्टिकल 19 टू मतलब क्या हो गया कि इन में से कौन सा ऐसी चीज नहीं है जिसके अधार पे हम रिस्टिक्शन नहीं लगा सकते अधरवाइस आपको पता है आर्टिकल 19 क्या गयता है फ्रीडम और स्पीच एक्स्प्रेशन देने की पर किस चीज के अधार पर नहीं कर सकते हैं पॉलिक ऑर्डर के थुरू आपके उपर रिस्टिक्शन लगाई जा सकती है और सिक्योर्टी के परपस है आप से उपर रिस्टिक्शन लगाई जा सकती है की हां आप ऐसा कुछ ना करो की कि किसी कंट्री के साथ गटबड़ ग्राउंड आंसर नबर सी इस दा राइट वान सिक्योरिटी फ्रेंड रिलेशन पब्लिक ओर डिसेंसी जाने की मॉरालेटी आपकी और किसी भी देश के साथ दूसरा आपका रिलेशन content of the court, defamation और मानहाननी करना और अगर आपने किसी भी अपराद को जो है भड़ावा देना अगर आप ऐसे करते हैं तो ये reasonable restriction में आता है और public health is not under the reasonable restriction ये याद रखना important part है चलेजे अगला गुशन बताईए Member of Rajya Sabah की बात आ रही है कि Member of Rajya Sabah कितने होंगे यहाँ पे अभी recently पंजाब और उत्रपरदेश के election होए तो पता होना चाहिए पंजाब के अंदर आपकी साथ सीटे हैं बिल्कुछ सही है पहला option सही है और UP के अंदर जो है 31 है clear West Bengal में 9 है केरल में 16 है तो इसका answer क्या बनेगा A is the correct answer यही आपका point आपका सही है मतलग जो UPSC के members है उनको हटाया जा सकता है can be removed before the completion of the term मतलग उनके काम होने से पहले ही उनको हटाया जा सकता है बिल्कुल हटाया जा सकता है कौन हटाएगा By the chairman of the UPSE गलत on the recommendation of Supreme Court गलत on the recommendation of Supreme Court by the President clear yes on the recommendation of Supreme Court by the President मतलग राष्ट्रपती ही षाटाएंगे इनको राष्टरपती ही हटाएंगे सुप्रीम कोड जब कहेगा तो अंसर इसमें क्या बनेगा C is the correct answer C option clear होगे आप लोगो राष्टरपती द्वारा अगर राष्टरपती जो है हटाएंगे अगर सरवोच चन्यालय जो है आपके आदेश देदेगी तो अंसर नंबर क्या बनेगा C is the correct answer पब्लिक सर्विस कमिशन की अगर मैं बात करता हूँ तो 315 से लेके 323 नंबर तक आपके देखने को मिलते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन का जो चेर परसन होगा उसका कारेगल 6 साल रिटार्मेंट ए 65 अपॉइंट करने की अथर्टी राष्टरपदी के बस राष्टरपदी को देंगे सब चीज़े इसमें करी जाएंगी इस तरीके सी है अर्टिकल 312 आप याद कर लिजे जिसमें हम All India Services की बात करते हैं अखिल भातियां सेवाएं जो के हमारी तीन है IAS, IPS, IFS Indian Administrative Service, Police Service and Forest Service ये तीनों All India Services में आती है All India Services जो बनाई जाएंगी वो राजय सबादवारा बनाई जाती है लोग सबाब पास करती है फिर उसके बाद Parliament इसको create कर देती है लेकिन starting process जो All India Services का होता है वो राजय सबा करती है ये आपको याद रखना है और father of All India Services किसे कहते हैं बल्लबाई पटेल जी को कहते हैं और अगर आपसे पूचा father of civil services in India that is cornwallis cornwallis जो है father of civil services in India है civil services इन्होंने start करवाई थी लेकिन All India Services की बात करें तो बल्लबाई पटेल है तो answer number C is the correct answer answer number C चलोई अगला answer बताईए yes answer number C अगला बताईए जी ये वाइस प्रेजिडेंट है ये कब से कब तक रहे है ये आपको बताना है ठीक है ये वेंकटा रमन जी की अगर मैं बात करता हूँ तो 1984 से 87 में रहे है 1984 से 87 में रहे है और उसके बाद हो है BD Jatti BD Jatti जो है 1974 से 79 में रहे है clear और K.R. Narayanan जी जो रहे है वो रहे है 92 से 97 में 92 से 97 में ठीक है और Krishnakandji जो रहे है बताइए फटाफट 97 से 2002 में रहे है clear हो गया बिल्कुल सही है ये तो अब लगाई है किसका कारेकाल पहले था और बाद में किसका था सबसे पहला कारेकाल था BD Jatti जी का फिर उसके बाद आ गया 1 का ठीक है वेंकटा रमन जी का फिर उसके बाद 2 और उसके बाद 4 3 1 2 4 तो आंसर इसमें क्या बनेगा C 3 1 2 4 is the right answer ये है vice president clear vice president जो होते है ex official chairman होते है राज्यसभा के और इनके चुनाव में सारे member parties पेड करते है पार्लेमेंट के चाहे वो elected हो चाहे वो nominated हो पार्लेमेंट का मतल़ लोकसभा और राज्यसभा के लोग जो है vote करते हैं यहाँ पे याद रखना answer number क्या बनेगा C is the correct answer answer number C अगरा बताईए जी दादरनगर हवेली जो होती है ये आपकी union territory है और जो किस jurisdiction में आती है so dad is in the Bombay high code Bombay high code में Bombay, Maharashtra और जो है Goa वाला part आता है यहाँ पे और गुजरात वाला गुजरात में है गुछाटी गुछाटी जो है आपकी कौन कौन सी high code है फटावर बताईए गुछाटी high code जो है किन राजों की है यहाँ बिल्कु सही नागालेंड, असम अरुनाच्यापरदेश और मिजोरम नागालेंड, असम अरुनाच्यापरदेश मिजोरम की आपकी high code that is called आपका जो है that is the Goaati high code उडिशा high code उडिशा की है clear answer number क्या बनेगा B high code जो है सबसे पहली कलकत्ता में then Bombay then Madras में start करीगी थी 1861 के act में clear और कलकत्ता में 1862 में पहले then Bombay then Madras में start करीगी थी clear provincial प्रांतिया high code का start करीगी थी 1866 में और कहां पे that is in the Allahabad Allahabad में start करीगी थी और एक high code जो होती है दो या दो से ज़्यादा राज्यों की common high code हो सकती है 7th Constitutional Amendment Act 1956 में ये बोला गया था point समझाए आप लोगों को और ये बोला गया high code के बारे में और total high codes कितनी है 25 high codes देखने को हमें मिलती है answer number B is the correct answer answer number B चलिए जे अगला answer बताइए जो union government कहती है मतलब center से पैसा जाएगा states को ये कौन से article में देखने को मिलता है तो this is in the articles 275 article number 275 article 280 में हम बात करते है finance commission की जिसका काम क्या होता है center और state के बीचे में पैसे का बिवाजन clear और plus center state में पैसे का बिवाजन करना तो ही है और plus tax का share करना grants का share करना लेकिन ये लिखा कहां पे गया है कि center government state को पैसा देगी 275 में लिखा गया है कौन समझा है आप लोगो जी अंसर इसमें क्या बनेगा D article 265 क्या कहता है कि बीना authority के बीना authority के आप कोई भी जो है इसके उपर tax नहीं लगा सकते tax not to be imposed without the authority of the law आंसर इसमें क्या बनेगा D clear हो गया आप लोगो जी बिल्कुल सही है हाँ अच्छा 270 270 बात करता है tax tax का share center or state के बीच में देखे tax का share center or state में 270 में लिखा गया है 275 में grants लिखा गया है ये दोनों का काम ये दोनों काम कौन करता है finance commission 280 में लिखा गया है 265 में लिखा गया है कोई भी आपके उपर tax नहीं लगा जा सकता जब तक कोई authority नहीं चाहती है finance commission का कारेकाल 5 साल होता है राष्टरपती अपॉइंट करते है resignation भी राष्टरपती देते है 1951 में finance commission बना था पहले finance commissioner कौन थे केसी लियोगी थे clear हो गया और अभी 15th finance commission चल रहा है जिनके chairperson कौन है N.K. Singh है N.K. Singh तो answer इसमें क्या बनेगा जी D is the correct answer D option clear So, यहाँ पर देखे 265, 270, 275 and 280 जो हमने discuss किया है वो ये वाले articles हैं आपके clear चलिए अगला बताइए Joint sitting को कौन आपका जो है जो chair करता है वो authority कौन है देखे Joint sitting का मतलब क्या होता है जहाँ पर आपके लोकसभा और राजयसभा दोनों मिलके बैठेंगे Joint sitting बैठेगी क्यों अगर एक bill की उपर चर्चा हो रही हो और उसकी उपर decision ना आ रहा हो एक bill की उपर चर्चा हो रही हो और उसकी उपर कोई भी decision ना आ रहा हो तो Joint sitting बुलाई जा सकती है Point समझाया Joint sitting बुलाई जा सकती है इसको बुलाने का काम, समन करने का जो काम होगा, वो किसका होगा राष्टपती का होगा, समन करने का काम होगा, राष्टपती का, प्योंट समझाया, लेकिन इसका chair person कौन होगा, इसका chair person होगा, speaker of the loksaba, अंसर नंबर क्या बनेगा, c is the correct answer, अगर speaker of the loksaba absent है, तो dpt speaker of the loksaba chair person बनेंगे आंसर इसमें क्या बनेगा सी इजप करेक्ट अंसर राश्ट्रपती का काम सिर्फ बुलाने का होगा समन करने का होगा प्रिसाइड चेयर कहुन करेगा स्पीकर ऑफ दा लोगसिभा करेंगे आंसर बसी चलिए अगला कोशन बताईए जे तो स्पीकर ओफ दा लोग सभा, नेक्स्ट कोश्चन देखे जी, अगला कोश्चन क्या गयता है, इन में से ऐसा कौन सा आर्टिकल है, जो बताता है, खतम करना और बनाना, किस चीज को, लैस्टेटिव काउंसिल को, जाने कि विधान परिश्यद को बना भी सकते हैं, खतम भी कर स सकता है, पर एक चीज जा रखना, विधान परिश्यद जाने कि स्टेट लैस्टेटिव काउंसिल जो है, पर्मनेंट हाउस है, इसको कभी डिजॉल्व नहीं कर सकते, इसको कभी डिजॉल्व नहीं कर सकते, भंग नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, इसको बना भी सकते हैं, इसको बनाना खतम करना किसके अंडर में आता है यह आता है State Legislative Assembly जाने की विधान सभा के अंडर गत आता है जब तक विधान सभा नहीं जाएगी ना तो यह बन पाएगी ना ही यह खतम हो पाएगी विधान सभा बिल पास करेगी special majority द्वारा विशेश बहुमत द्वारा फिर यह बि क्लियर होगे आप लोगो 169 is the correct answer वन आर्टिकल 168 के अब बताता है कि राज्या के अंदर जो है Constitution किस तरीके का हुआ Assembly और प्लस जो है आपका Council किस तरीके से आपके देखने को मिलेगी क्लियर होगे आप लोगो और 169 हमें बताता है यह वाला 170 बताता है State Legislative Assembly विधान सभा की composition 171 बताता है State Legislative Council की composition के बारे में हमें बताता है पॉइंट समझा है आप लोगो तो answer इसमें क्या बनेगा आपका B is the correct answer और अगर आपसे पूछा जाए कि State Legislative Council जो है कौन-कौन से राज्यों में है तो वो कौन-कौन से राज्यों में है वो है आता आपका करनाटक करनाटका में है clear तेलेंगा ना clear हो गया और कौन से है महाराष्टा बिहार UP clear तेलेंगा ना करनाटका और कहां पर है आंध्रा clear जी करनाटका तेलेंगा ना आंध्रा महाराष्टा बिहार और UP तो six states में टोटल आपका क्या देखने को मिलता है या आपका State Legislative Council देखने को मिलता है clear so guys यह थे हमारी lecture के अंदर question I hope आपको बहुत मज़ा आया होगा lecture लेक्टर लेकर छोटा सा lecture है लेकिन चीज़े बहुत हमने याद करी है fast में ने पढ़ाया है और ऐसा नहीं है कि पतानी knowledge नहीं दी आपको बहुत सारी knowledge है इस चीज़े को revise करना है पढ़ना अच्छे से और plus सारी चीज़े आपकी upload करी जाती है यहाँ पे डॉक्टर विपन गोल के telegram channel की उपर कई भी आपका lecture का आपको जो है notification नहीं आया तो channel से आपको मिल जाएगा सारा जो है PDF अगयरा सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा पेड़ जानकरी जो भी आपको important चीज़े हैं यहाँ पर मैं share करता रहता हूं आपके साथ क्लिया आप मुझे instagram की उपर भी follow कर सकते हैं कोई एक्जाम है paper है डाउट से आप मुझे यहाँ पर सेंड कर सकते हैं चलिए जी स्टार्ट करें पहले from the unforeseen expenses का मतलब क्या होता है जो चीजे जो खर्चे हमें दिखते नहीं है जो ऐसी चीजे जो हमें दिखती नहीं है और वहां पर भी खर्चा होता है हमारी पार्लेमेंट का राष्ट्रपदी करते हैं संसद हमारी पैसा खर्च करती है वहां पर जब भी unforeseen expenses की बात आती है जैसे कि अगर मैं बात करता हूं वार हो गया लड़ाई होगी प्रॉपर चीक है आपके बार्ड बगएर आगे ट्रॉट्स आगे ठीक है इस तरीके की कोई emergencies हो जाती है तो इन चीजों की उपर आपका पैसा खर्च किया जाता है तो उसमें से जो पैसा निकाला जाता है वो कहां से निकाला जाता है वो निकाला जाता है आपका that is the contingency fund of India से निकाला जाता है भारत की अक्समिक्ता निदी से निकाला जाता है अब बात यहां पर यह ह पार्लमेंट से कुछ भी पूछना नहीं पड़ेगा वो पैसा इसमें लगाएंगे खर्च करेंगे और मार्केट में वह चीज मतलब मार्केट में पैसा लगा देंगे जो चीजों की उपर जो है वहां से पैसा निकालके लगा दिया जाएगा यह द्यां रखना पॉण्ड सम सारा चीज़ चलती है Parliament की संसद की चलती है अब Parliament संसद का मतलब यहां पर यह है कि जैसे आप डेली रेगुलर खर्चाब कर रही है हमारे देश का देश की बहुत सारी companies है ठीक है PSU वगरा है उनसे पैसा अगर हम पॉजिटिव में आते हैं अगर positive का मतलब यह है कि वो company पैसा कमा रही है तो वो सारा पैसा भारत के समेक्कित को जाने की संचित निदी consolidated fund of India में जाता है और यहां से पैसा अगर हम निकालते हैं जैसे salary वगरा निकालनी लोन repayment वगरा अगर हम करते हैं वो सारा पैसा जो है आपका consolidated fund of India से जाता है यह सारा जो पैसा जाता है consolidated fund of India से इसमें आपको प्रॉपर तरह की से discussion होगी लोकसभा राज्यसभा और राष्टपती साइन करेंगे यहां पर पार्लेमेंट का निकाल सकते हैं पैसा डाल सकते हैं यह ध्यां रखना है आपको चीक है अब यहां पर अगर हम बात करें grants की जा government aid की अगर आपको याद होगा हमने point discuss किया था that is finance commission finance commission of India article 280 में 280 में इसका वर्नन किया गया है और आपका जो finance commission है 5 साल के लिए point किया जाता है finance commission को point राश्च्रपदी करते हैं अगेन इनका main काम क्या होता है जो भी grants आती है जो भी government aid आती है center और state में विवाजन करना वो finance commission का काम होता है दूसरी बात यहां पर यह होती है कि अगर हम बात करें जो भी tax collector होता है हमारे center government के पास उसमें tax sharing होती है center government की और आपकी state government की तो वो sharing जो होती है वो कौन करवाता है आपका finance commission करवाता है article 280 के according तो answer number D is the correct answer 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 number D clear होगे आप लोगो financial power राष्टपती की क्या होती है जब भी money bin article 110 की बात अगर हम करते हैं तो हमेशा वो राष्टपती की permission से आता है जब भी हम annual financial statement पेश करनी हो जाने कि budget की बात कर रहा है budget पेश करना है आपको आर्टिकल 112 के अंतरकर वो भी Parliament में राष्टपती की permission से आएगा अगें राष्टपती जो है आपके अन फोर्स इन expenditure के लिए जो है contingency fund of India अक्समिक्ता निदी से पैसे निकाल सकता है बीना किसी से पूछे हुए वो अगें यह आपको मेंने बता दिया finance commission को appoint करता है अगें central state के बीचे में पैसे का विवाजन सब चीजों का विवाजन करने के लिए हैं अगला देखिए जी क्या कहता है power to increase the number of judges in the Supreme Court of India is vested in देखिए जब आबर हुआ मतला हम सुप्रीम कोड के judges की अगर हम बात करते हैं सुप्रीम कोड के judges की salary को बढ़ाना घटाना जजिस को बढ़ाना घटाना यह सारी चीजे किस के पास होती है यह सारी discussion चलती है आपकी कहां पे संसर के पास यह पावर होती है अंसर नंबर B is the correct answer पार्लेमेंट का जो आर्टिकल नंबर है वो है 79 और इसमें आपकी पार्लेमेंट में दो सदन होते हैं लोकसभा और राजयसभा लोकसभा और राजयसभा दो सदन है यह बात हमने बृतें के constitution से ली है और इसके इलावा राष्टपती भी इसका हिस्सा होते हैं तो तीनों मिल के क्या बनाते हैं आपकी parliament बनाते हैं लोक सभा का जो article है वो होता है 81 और राजय सभा का जो article number होता है 80 और प्रेजिडेंट का article number होता है 52 तो इस question का answer क्या बनेगा B is the correct answer answer number B Chief Justice of India की अगर हम बात करें तो obviously बात है Chief Justice कौन है हमारे सरवोची नियालिया के मुख्यानियादिश लेड़ी सुप्रीम कोड के अंदर जो बैठी हैं उनके highest जो senior most ज़ज होते हैं उन्हें हम क्या क्या कहते हैं Chief Justice of India कहा जाता है यास बिल्कुल सही clear होगे आप लोगों को अब बात यहां पर करते हैं कि इनके बारे में वर्नन कहां पर है सुप्रीम कोड की अगर हम बात करें आर्टिकल 124 में इसका लिखा गया है Regulating Act 7073 के according जो है आपकी सुप्रीम कोड बनी थी year इस इन्दा 7074 यह आपका 7074 था और यह बनी थी कहां पर कलकता में अभी Government of India Act 1935 के according हमारी सुप्रीम कोड बनाई गई थी कहां पर डै के इन्दा नुडेली नुडेली के अंतरकत बनाई गई थी और the custodian of the Constitution मतला सविधान की रेख देख रेख करने वाला व्यक्ति जब पर्सन जब अथोरिटी कौन है सुप्रीम कोड देखने को आपको मिलती है यह को अन्सर नंबर बीज़ा करेक्ट अन्सर नंबर भी पार्लेमेंट अगला दिखिए कोशन एखेजी क्या है पावर है सुप्रीम कोड की डिस्प्यूट को सॉल करने की सेंटर का डिस्प्यूट होगा जार राज्या का डिस्प्यूट होगा वो किस केटागिरी के अंद्रकत देखने को मिलता है पहली बात तो Supreme Code अगर center और state का जगड़ा solve करती है जा राज्या और राज्या का state और state का जगड़ा solve करती है तो यह solve करने का मतलग यहां पर यह होता है कि वो उनका distance बना के रख रही है powers को distribute करके रख रही है तेरी इतनी power तेरी इतनी power मतलग कि दखल अंदाजी में नहीं आना जाती Supreme Code वो कहते है तू अपना रहे तू अपना रहे तो that means powers को distribution करने की बात आती है यहां पे और यह बात जो है आपकी यह कहां पे आती है that means it maintains the federal character of the constitution वो संगय चरित्र को बना के रख रही है कौन संगय चरित्र को बना के रख रही है हमारी Supreme Code और यह किस में आता है आपका original jurisdiction में आता है article 131 में देखने को आपको मिलता है यहां पे एक चीज आपको याद रखनी है कि Supreme Code जो है आपकी center state का जगडा state और state का जगडा लेकिन इसमें एक चीज आपको यह याद रखनी है कि आपके इसमें union territory role play नहीं करती union territory जो है इसका role नहीं आता जो आपके संग के जो संग परदेश होते हैं उसमें role नहीं आता union territory जो होती है वो सीधा राष्टवदी के control में आती है वो यहां पर जगडे solve करने की बात यहां पर नहीं आती यह ध्यार रखने वाली बात है यहां पर point समझाए आप लोंगो तो answer number C is the correct answer advisory की अगर मैं बात करता हूँ advisory अब एक सीधी बताओ supreme court जो होती है वो किसको advice दे सकती है supreme court को supreme court advice किसको दे सकती है only राष्ट बदी को president को advice दे सकती है under article 143 143 143 में अब supreme court advice देगी किसको supreme court देगी advice राष्ट बदी को अगर मैं आपको सला दू कि भाई ऐसे गरो ऐसे पढ़ लो इस तरीके से पढ़ लो ऐसे पढ़ लो आप मेरी बातें माने या ना माने वो किसके उपर depend करता है आपके उपर depend करता है तो that means जब भी आप किसी को advice करते है that is not binding on anyone clear so वो binding नहीं होती so supreme court के advice binding है राष्ट बदी के उपर that is not binding on the president ये याद रखना important है appealate jurisdiction की आप मैं बात करूँ appealate मतलब appeal appeal वर यहाँ पे आ रही है तो appeal करना मतलब क्या है आप lower court में decision ले लिया आपने आपको पसंद नहीं आया आप high court में जाएंगे high court का भी पसंद नहीं आया तो ultimately end वाली highest court कौन सी है आपकी supreme court मतलब appeal ये शेत्रादिकार ये यहाँ पे आप जा सकते हैं article 132, 133, 134 के according जा सकते हैं civil matters के उपर, criminal matters के उपर यहाँ पे आपको जो है appeal कर सकते हैं आप supreme court में रिट jurisdiction के अगर मैं बात करता हूँ तो हम आपके article 32 के according जाने के supreme court में रिट फाइल कर सकते हैं only for the fundamental rights हमारे अकेले जो है fundamental right के लिए जो है आप क्या कर सकते हैं रिट फाइल कर सकते हैं यहाँ पे fundamental right अगर आपके violet हो जाते हैं violet करने का मतलब आपसे छीन लिए जाएं तो आप रिट फाइल कर सकते हैं और article 32 को जो है heart and the soul of Indian constitution बोला गया था यह किस ने बोला था डॉक्टर बीमराउं अम्बेदकर जी ने बोला था heart and soul मतलब हृदय और आत्मा article 32 को बीमराउं अम्बेदकर जी ने बोला था पांच तरीके की रिट हम यहाँ पे फाइल कर सकते हैं fundamental right की जो बात है वो हमने USA से ली थी लेकिन रिट वर्ड जो है हमने कहां से लिया है ब्रिटेन के constitution से लिया है रिट हम जो है supreme court में भी फाइल कर सकते हैं लेकिन जो रिट है आपकी वो हम high court में भी लगा सकते हैं high court में रिट जो होती है article 226 में लिखी होती है और इसमें हम जो है fundamental right के लिए भी जा सकते हैं और हमारे legal right के लिए भी जा सकते हैं यहांपे आपको paper में हमेशा एक question बुचा जाता है कि रिट के मामले में power किसके पास ज़्यादा होती है रिट के मामले में high court के पास power ज़्यादा है क्यों क्योंकि यह fundamental right के लिए भी decision दे सकती है और आपके legal right कानूनी अधिकारों के लिए भी दे सकती है लेकिन आपकी जो supreme court है सिर्फ और सिर्फ किसके लिए दे सकती है fundamental right के लिए बात कर सकती है यहां पे so these are very important points clear होगे आप लोगो यह याद रखने वाली चीज़ें हैं तो यह अगला question देखें जी क्या कहता है next question देखें जी क्या कहता है yes high court का article जो है high court का article 214 होता है 214 होता है बिल्कु से सभिधानिक assembly की अगर हम बात करते हैं तो यह जो है कब बनाई गए थी सभिधानिक assembly सभिधानिक assembly बिठाई गए थी 9 December 1946 को और इसने हमारा सभिधान त्यार करना start किया था और त्यार हो गया था 26 November 1949 को इसी कारण 26 November को हम क्या कहते हैं आपका Constitution Day कहा जाता है जाने के सभिधानिक दिवस इसको कहते हैं और यह चीज़ जो लागू हुई थी वह हुई थी 26 January को लागू हो चुकी थी 26 January को हमारा जो सभिधान है Constitution है वो लागू कर दिया गया था और इस दिन हम मनाते हैं रिपब्लिक डे यह 26 जनवरी क्यों रखा गया था 26 जनवरी 1950 वाला दिन ही क्यों रखा गया था यहां हम ने celebrate किया था पून सुराज पून सुराज का मतलग complete independence की यहां पर बात करी गई थी यहां पर complete independence की बात यहां पर करी गई थी तो यहां पर इस दिन की importance रखने के लिए यह 26 जनुवरी की बात यहां पर करी गई तो इस इस इंपॉर्टन वान assembly के अंदर total लोह कितने थे 389 मेंबर थे और इसके पहले प्रेजडेंट जो अपॉइंट किये थे 11 December को किये गए थे डैडीज 11 December 1946 को और वो थे डॉक्टर सचिदानंद सिना सचिदा नंद सिना और यह सचिदानंद सिना जी जो थे यह सीनियर मोस थे एज में सबसे बड़े थे इसलिए इनका सथकार करने के लिए के रही गई थी फिर उसके बाद जो है जो ग्यारा सुरी नौ दिसमबर को इनको डॉक्तर सचिदान सिनाको जी को बिठाया गया फिर ग्यारा दिसमबर को एक जो प्रेजिडेंट हैं जाने कि सवि मुखरजी जो थे वो आपके क्या थे यहां पर एडवाज वाइस चेर परसन और डिपरटी परसन जो देखने को मिले थे असेंबली में तो टोटल 389 मेंबर जिसमें से 15 महिलाएं थी ग्यारा सेशन हुए थे 155 दिन मीटिंग हुई थी जिसमें 114 दिन प्रॉक्पत रिगी भी से डिसकुशन में रखने को मिली है सो अमसर इसमें क्या बनेगा बी ऑप्शिस बनेगा 1946 अब बद यहां पर यह है कि जब हमने यह असेंबली बठाइग थे 1946 में यह किसकी रिकमेंडेशन से और किसकी बाते हमने मानी थी काबिनेट मिशन प्लान की हमने बातें मानी पर्थिक लॉरेंस इस्टाफफ़र्ड क्रिप्स एस्टाफफ़र्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर ये लोग जो थे इस में participate किये थे यहां पे पॉण्ट समझाया प्रथिक लॉर्ड जो था वो था आपका सेक्रिटरी और गासे तो इसमें क्या बनेगा बी इस दा गरेक्ट अंसा 1946 चलि एकला अंसर बताईए इन में से कौन सी ऐसी चीज है जो सविधान गैरेंटीड नहीं कर रहा है सविधान के अंतरकत लिखी नहीं है आपको देखने से लगेगा यह भी होगा यह भी होगा वह अलग बात है कि यह भी होगा वह भी होगा लेकिन ब इक्वैलिटी की अगर मैं बात करता हूं तो यह तो लिखा गया है आर्टिकल चौदा से अठरा तक लिखा गया है राइट टो रिलिजिस फ्रीडम की अगर हम बात करें आर्टिकल 25 से 28 में लिखा गया है यह राइट टो कॉंसिशन रेमेडीज जो अभी हमने डिसकस किया आर्टिकल 32 में लिखा गया है राइट टो फ्री एड्यूकेशन फॉर और इस इस नॉट दा राइट पॉंट समझा है इस नॉट दा राइट टो टो एड्यूकेशन लिखा गया है और वह अमेंडमेंट हमने एड करी दी 86 अमेंडमेंट टेक्ट 2002 द्वारा जिसमें 6 से 14 साल के बच्चों को पढ़ना उनका अधिकार है वो आर्टिकल 21A में लिखा गया था और इसी संशोधन के अनुसार इसी अमेंडमेंट के दोरान हमने जो है ग्यार में फंडामेंटल डूटी आड करी थी पॉंट समझाया औ और इसी के दोरान जो है हमने आर्टिकल 45 भी हमने एड किया था 0 to 6 years के बच्चों को पढ़ाएगी एक राज्या बढ़ाएगा स्टेट पढ़ाएगी यह याद रखना अगर हम बात करते हैं education की तो education जो है वो कौन सी list में आता है यह education जो है आपका concurrent list में देखने को मिलता ह है जिसमें center प्लस state दोनों मिलके कानून बनाते हैं यहां पर द्यान रखना point समझाया और इसको यह पहले education जो है state list में होता था सिर्फ राज्या कानून बनाती थी अब जो है center और state मिलके कानून बनाते हैं और इसको हमने concurrent list में टाला था 42nd amendment act 1976 के दोरान इसको add किया गया थ और यह 42nd amendment act 1976 के दोरान इसको add किया गया था याद रखना this is important one clear और यह 42nd amendment के according 5 subject जो थे आपके वो राज्या सुची से हमने संभर्ती सुची में डाले थे वो कौन से थे एक था education, forest, administration of justice, administration of justice, weight and measures, weight and measures, education, forest, administration of justice, weight and measure और one more is और कौन सा रहा गया wildlife protection of wildlife and animal यह बात करी गई थी यहां पे तो यह 42nd amendment के according हमने इसको add किया था और 42nd amendment को हम बोलते हैं वैलिस्वर सचोधन को हम बोलते हैं that is mini constitution of India mini constitution चलिए अगला अंसा बता ही रहा है अगला बता है आटिकल 20 जो है यह सीधा सीधा गोशन है आटिकल 20 जो है सवीधान का जिसमें हम बात करते हैं कि अपरादों के लिए सजा के समंद में सारंग्शन यह कहां पे आता है सिधी सी बात है यह किस में आता है फंडामेंटर राइट में फंडामेंटर राइट आर्टिकल 12 से लेके 35 तक आते हैं पार्ट 3 में आते हैं और पार्ट 3 को हम बोलते हैं that is magna karta of the Indian constitution बोला जाता है बीम रावंबेद करजी ने इसको बोला था ऐसे Union Government जो है आपके पार्ट 5 में देखने को मिलते हैं Article 52 से ही स्टार्ट होते हैं State Government आपके पार्ट 6 में देखने को आपको मिलेगा Directive Principles आप याद कर लिजे यह इनका में उदेश्या होता है लेकिन बात यहां पर यह है कि Article 20 हमारे लिए हमें क्या कहता है Article 20 हमारे लिए बहुत सारी चीज़े कहता है जैसे कि X-Post-Facto-Law मतलब क्या हो गया कि ऐसी चीज़ जब आपने कोई भी क्राइम किया हो अभी बजए हैं साथ साथ बज़े किसी X-Person ने कोई भी क्राइम किया हो और साथ-Dस के उपर वो कानून चेंज हो गया हो तो डैक मीज़ जब साथ बज़े उसने क्राइम किया था तो उ साथ-दस बज़ के साथ-दस मिनट पर कानून पास हो गया हो तो उस पर्षन को साथ-दस वज़े वाली सजा मिलेगी ऐसा नहीं है कि उसको साथ बज़े मतलब पुराने कानून में सजा मिलेगी तो यह याद रखना तो दिस इस इस अ मतलब और डबल जीओ PARTY अगर कोई person जो है, एक क्राइम कर रहा है वो पर्षन क्राइम कर रहा है दोबारा से उसने सेम क्राइम कर दिया दिकि अगर आपने एक ही टाइम पर वो क्राइम कर रहे हैं तो आपको एक ही बार सजा मिलेगी डबल सजा नहीं मिलेगी लेकिन हाँ वो क्राइम कर रहे हैं तो आपको दो बार सजा नहीं मिलेगी और सेल्फ इंक्रीमेशन अगें आप अपने अपने आपके लिए अगें इस खड़े होना जैसे हम मुवीज में देखते हैं न कि हां मैं कजूर वार हूं ये वो सब चीजे कोई भी परसन आपके साथ ऐसी जबरदस परस्ती नहीं कर सकता मुझा जाया स्यारी बात अर्टिकल ंपटी में लिखी गई यह अगला दिखिंग जी कहंता है कि कूशे में कौन से आर्टिकल में Union Public Service Commission के लिए बाते यहां पे करी गई है UPSC Union Public Service Commission जो है पहली बात तो यह independent authority है आपकी आजाद सवतंत्र है यह किसी के उपर dependent नहीं है छे साल के लिए इनके members का कारेकाल होता है Retirement A65 होती है जो भी चीज़ इसमें हो Public Service Commission का जो आर्टिकल नंबर है वो है 315 315 से 323 तक चले जाते हैं यह अब बात यहां पे यह आती है Public Service Commission करवाती क्या है ब्यूरोक्रेसी हो है हमारे देश में वो इनके पास आती है हमारे देश में जैसे यह UPSC State PCS के आप एक्जाम देते हैं वो कौन करवाते हैं यह Public Service Commission वाले लोग करवाते हैं यही चीज़े याद रखने वाली चीज़े हैं आपको तो यही सब चीज़े करवाते हैं तो यह किस आर्टिकल में लिखा गया है 315 में लिखा गया है UPSC Independent Authority है याद रखना यह इस चीज़ को Confuse नहीं करना आपको All India Services से All India Services जो होता है अखिल भाते से वाएं आर्टिकल 312 में लिखा गया है उसके बारे में और वो तीन हैं अभी हमारे देश में IAS, Administrative, IPS, Police Service, IFS, Indian Forest, Jungle वाली Service तो यह जो हैं तीनों Services हमारी किस में आती है All India Services में आती है All India Services की अगर मैं बात करता हूँ तो इसका बिल जो हो है हमेशा Starting राजयसभा से होती है फिर उसके बाद लोकसभा से स्टार्ट होती है फिर उसके बाद राष्टवधी के पास बिल जाता है और at the end उस All India Services को हम Create कर लेते हैं तो अगर आप से पेपर में पूछा जाए कि All India Services का बिल आएगा तो सबसे पहली बार कहां पहेगा वो आएगा राजयसभा में लेकिन All India Services को हम Create कौन कर सकता है Create करने की पावर जो है सिर्फ और सिरफ पार्लेमेंट के पास आती है यह याद रखना सो आर्टिकल 315 जो है आपका राइट अंसर बनेगा 250 की अगर मैं बात करता हूं 250 250 आर्टिकल की अगर मैं बात करता हूं तो इसमें लिखा गया है कि इसमें पार्लेमेंट कभी भी चाहे वो स्टेट लिस्ट की उपर कभी भी कानून बना सकती है वो आपका 250 में लिखा गया है आर्टिकल 300 सो में लिखा हुआ है सूट एंड परसीडिंग्स के बारे में लिखा गया है यह आपको इतना डेटेल में जा देंगे जूरत नहीं है आर्टिकल 52 में लिखा गया है देर शैल भी ए प्रेजिडेंट आफ इंडिया कि हमेशा एक राष्ट्रपती प्रेजेंट होना ही चाहिए चलिए अगरा देखिए कोशन देखिए वेस्ट मिनिस्ट्री पार्लेमेंटरी सिस्टम हमारे देश में संसदिया पर नाली चलती है और वो वेस्ट मिनिस्ट्री चलती है वेस्ट मिनिस्ट्री का मतलब यहां पर क्या है कि जो हमारा है है होगा वो डिरेक्टरी लेक्टिड पहली बात तो और हमारे देश में head of the state जो है head of the state वो राष्ट्रपती होंगे लेकिन head of the government जो होंगे वो आपके prime minister होंगे clear prime minister होगा और उसकी जो मंत्री परिशद होगी वो collectively मतलब किसको जवाब देही है they are collectively responsible to the house of people point come clear हो गया house of people के लिए collectively responsible होंगे वो so this is important one clear parliamentary system of the government का मतलब ही यह है that means again they are collectively responsible to the लोग सबा executive is responsible to the legislature मतलब जो कानून लागू करते हैं वो किसको जवाब देंगे वो आपके कानून बनाने वालों को जवाब देंगे legislature को जवाब देंगे यह बात करता है तो parliamentary form of the government की बात जो करी है वो हमने UK के constitution से करी है UK के constitution में अगर मैं बात करूं हमने रिट वर्ड यहां से लिया है ठीक है यह वर्ड हमने लिया है parliamentary form of the government लिया है और यहां से हमने आपकी citizenship के बारे में बात करी है नागरिकता के सेंटर और स्टेट मिल के कानून बना सकते हैं USA से हमने fundamental right की बगर हम बात करें independence of judiciary की अगर हम बात करते हैं यहां पे clear independence of judiciary judicial review की अगर हम बात करते हैं प्रियंबल का concept written constitution का concept यह सब चीज़े हमने USA से बड़ो करी है public interest litigation PIL जो आपका individual concept होता है मसरी यह collective concept होता है PIL आप लगा सकते हैं अगर आपको लगे कि हाँ इसमें बहुत बड़े पैमाने की उपर society में change आ सकता है तो PIL पेश कर सकते हैं वो भी हमने USA से लिया है answer number C is the correct answer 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 number C यह सगला बदाईए जाए देखे लिए राष्टपती जो है वो declare कर सकते है financial emergency वो किस article में लिखा गया है financial emergency घूशित करने का मतलब यहां पर यह होता है कि अगर हमारे पास पैसा खत्म हो जाए देश के पास हमारे finance खत्म हो जाए हमारा consolidated fund of India खत्म हो जाए contingency खत्म हो जाए तो देश में situation आ सकती है कि financial emergency की जब भी आपकी लगानी होती है जो बिल पास होता है लुकसभा राज्यसभा से वो दो महीने के अंतरकत वो पास हो जाना चाहिए point clear हो गया और जब भी financial emergency लगेगी दो महीने के अंदर बिल पास हो गया और वो हमेशा 6 महीने के लिए लगेगी अगर 6 महीने तक problem solve नहीं होती तो obviously बात है आगे extension 6 महीने की होगी आगे extension 6 महीने की यह चलता चला जाएगा चलता चला जाएगा यह कब तक चलता जाएगा unlimited time तर जब तक कि आपकी वो problem solve नहीं होती finance की problem solve नहीं होती और इस financial emergency के time पे कोई भी person चाहे वो center में काम करता है कोई भी person चाहे वो राज्या में state में काम करता है उनकी salary wages जो भी होते हैं allowance वगारा उनकी घिरावट आ जाएगी उनको वो कम मिलना start हो जाएगे चाहे वो supreme court के judges हैं चाहे वो high court के judges हैं इनकी भी salary आपकी कम हो जाती है यह याद रखना बात यहां पर यह आती है financial emergency का article number क्या है article number 360 होता है हमारे देश में financial emergency की situation बनी थी 1991 में 1991 में बनी थी बट ऐसा नहीं है कि हमारे देश में financial emergency लग गई थी तो financial emergency हमारे देश में कभी भी नहीं लगी तो that means article 360 हमारे देश में कभी भी नहीं लगा यहां रखना है important question है आप से paper में पूछा जा सकता है इन में से कौन सा article जो है सविदान में कभी नहीं लगा तो article 360 कभी नहीं लगा clear article 32 हम discuss कर चुके है रिट वर्ड के लिए discuss कर चुके है detail में चीक है 349 जो बात करता है यहां पर वह बात करता है special procedure special procedure जो है related to the languages भाशाओं के लिए special procedure की बात आती है यहां पर otherwise हमारी official languages आठ में schedule में लिखी गई है 22 official languages हैं हमारे और article 343 जो है वह बात करता है हमारा official language that is Hindi इंदा देवनागरी script देवनागरी script में बात करता है यहां पर important article 365 क्या कहता है this is important one article 365 देखे एक चीज़ आपको मैं बदाता हूं हमने पढ़ा है constitutional emergency state emergency president rule समझाया यह पढ़ते हैं हम यह पढ़ते हैं article 356 में बढ़ते हैं article 356 में पढ़ा जाता है यह यहां पर हम बात करते हैं दो चीज़ों की हमारे देश में financial emergency दो article की कारण लगती है एक तो 356 के कारण लग सकती है और एक 355 के कारण लग सकती है 356 का मतलब यह है कि अगर हमारे राज्य की constitution जो machinery है वो फेल हो जाए constitution machinery का फेल होना का मतलब क्या है जो है सभीधान चाहता है सभीधान ने बोला हुआ है assembly होनी चाहिए cm बैठा होना चाहिए proper दरीके से काम चलते होना चाहिए अगर चलते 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 जो है आपका cm जो है उसने resign कर दिया उसने कुछ भी ऐसा कर दिया तो obviously बात है 356 के according उसके state में emergency लग जाएगी that is constitution emergency लग जाएगी लेकिन article 365 क्या कहता है article 365 यह कहता है कि center ने कुछ direction दी थी एक राज्या को कि आपको ऐसे काम करना है अगर राज्या center की union की उन direction के according काम नहीं करता तो आपके देश में क्या लग सकती है constitution emergency लग सकती है वो लिखा गया है article 365 में अगर center की जो बाते ना माने राज्या ना माने और उसके according काम ना करे तो obviously बात है वो कर सकता है ऐसे answer number C is the correct answer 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 number C चले जी next question देखे जी क्या कहता है article 173 जो है आपका qualification की बात करता है membership की of state legislature देखे हमेशा आपको सब को पता होना चाहिए qualification 3-4 तो company है भारत का नागरिक होना चाहिए office of profit नहीं होना चाहिए bankrupt या insolvent नहीं होना चाहिए और office of profit नहीं होना चाहिए बाकी age मैं टरगर जाती है age जैसे कि अगर मैं बात करूँ पंचायत और municipality का member बनना है आपको तो 21 age चाहिए state legislative assembly का member बनना है लोगसभा का member बनना है तो 25 साल चाहिए राज्यसभा का member बनना है आपको council का विदान परिशत का member बनना है तो 30 राष्ट्रपती उपर राष्ट्रपती और governor राज्यापाल इनके लिए आपको चाहिए 35 साल age तो मतलब matter आपका age की उपर कर जाता है maximum point समझाया now the parties यह आपका कहां पर लिखा गया है तो obviously बात है यह state government के अंदरकत आएगा आपका qualification के regarding की qualification आपकी match नहीं करती या करती है जो भी सब चीजी है वो यहाँ पर आ जाएंगी article जो है B option में देखने को मिलेगा that is B option yes clear क्यूंकि यहाँ पर जो article है वो 152 से लिखे 237 में आती है और आपका जो पार्ट होता है that is the part 6 में देखने को हमें मिलता है state government के बारे में directive principle आपको already में बढ़ा दिया हमें 36 to 51 part 4 fundamental writer already discuss कर चुके है 12-35 part 3 union government part 5 चीक है और आपका article कितना है 52 से 151 यह already discuss कर चुके है तो answer number B is the correct answer लेकिन qualification के regarding हम disqualify भी कर सकते हैं for example अगर आपको याद होगा disqualification करना disqualify भी किया जा सकता है किसी भी MLA को MP को किसी को भी disqualify किया सकता है article 102 के अंत्रकत उसका burden किया गया है लिखा गया है जैसे कि अगर मैं बात करता हूं regarding qualification qualification का मतलब यहां पर यह है जैसे अभी हमने बात करी ना तो जा तो citizen ना होना चाहि जा फिर उसके उपर बात आगी bankrupt हो गया जा इंसौलबेंट हो गया office of profit एज इन में से कोई criteria जो है match नहीं करता अगर वह qualification की regarding अगर disqualify कर रहे हैं तो इसको हम राष्टपती को राष्टपती इसको disqualify करेगा इसको MP को किस से बात करके election commission of India से बात करके point समझाया इसको है अगर आपने party बदल दी हो party change कर दी हो party change का मतलब यहां पे है आपने जीती हुई party अब आप सामने बैठे होगे मैं सब्सक्राइब यहां पर सामने बैठा हूं chair person और मैं इधर देख रहा हूं तो आप जो है इस party में बैठते थे suppose को रोकी एक एकस party में बैठते थे आपने वहां से उठे आप y party में चले गए तो that means आपने उधर join कर लिया जीत के person कभी भी जो है वो एक party को दूसरी party से join नहीं कर सकता जब तक उसके उस party के दो बटा तीन member यहां से उठके यहां नहीं आते उससे अगर कम आते हैं तो obviously बात है वो defection करते हैं बदल करते हैं और उसके लिए हमारे सविधान में 50 second amendment के according 50 second amendment act 1985 के according हमारा एक कानून बनाय गया था दल बदलने के विरुद्ध कानून that is anti defection law और anti defection law में उस MP को MLA को disqualify किया जाता है कौन करता है chairperson जाने के जो भी chairperson होगा क्योंकि उसके सामने होगा न मैंने आपको क्या बताया यहां बैठा था यहां से उठके यहां पर चला गया तो इस person को जो यहां से यहां गया है उस person को disqualify कर दिया जाएगा तो यहां पर बात आई थी यहां पर clear होगा आप लोगो तो इस amendment को 50 second amendment को strong बनाने के लिए एक amendment और हुई थी 91st amendment act 2003 देखने को आपको मिला था और इस amendment के according जो परधान मंत्री है अपनी मंत्री परिशद में कितने लोग रख सकता है 15% और लोग सबा सीटे रख सकता है यह याद रखना clear और यह 50 second amendment act वाला जो था anti-defection law यह आपका दस्वी अनुसूची में देखने को आपको मिलता है 10th schedule में देखने को हमें मिलता है point समझ आया तो य राइस यह थे आज के लेक्टर के अंदर question I hope आपने छोटे-छोटी चीज़ें बहुत पकड़ी होंगी यहां पर छोटे-छोटे question exam exam में कैसे पूछ जाते हैं कहां से हमें लगता है कि option बहुत easy है लेकिन option बहुत tricky होते हैं पॉलिटी के अंदरगर तो ऐसी चीज़ों को आ करते हैं पहले question से एक बचा कह रहा है कि मेरा नाम लीजिए और फिर उसके बाद कमेंट करके यह कह रहा है कि हां sir comments पर देखिए आप मेरी class में नए है ठीक है शायद आप मेरी class में नए होंगे सो मैं इन चीज़ों की उपर ध्यान बिल्कुल भी नहीं देता ठीक है काम की बात होती है यहां पर message कोई question के लिए करता है तो उसी का ही जवाब होता है बाकी किसी चीज़ का जवाब नहीं होता यहां पर according to the article 243 ZJ of the Indian Constitution the maximum number of directors of a cooperative society may be cooperative society के अंतरगत जो है कितने member maximum हो सकते हैं यह यह आपका question है yes cooperative society के अंतरगत यह provision जो है यह state legislature के अंतरगत आती है obviously बात है इसके उपर जो कानून बनाएगा वो राजय बनाएगी point समझाया और इसमें जो directors होंगे वो कितने होंगे maximum 21 हो सकते है 21 21 is the correct answer yes 21 yes 21 is the correct answer और इसमें एक चीज में आपको बता दूँ एक seat जो होती है वो SC ST के लिए reserve होती है दो सीटे जो reserve होती है वो women section के लिए जो है reserve करी जाती है यह भी आपको बता होना चाहिए so again this is super important question clear answer number one is the correct answer 21 is the correct answer अब एक चीज में आपको बताता हूं cooperative society के बारे में हमारे कौन से article में लिखा गया है article 43b में लिखा गया है और obviously बात है कहां पे आ गया यह directive principle of state policy मैंने आपको बताया था directive principle of state policy का जो mean होता है मतलब क्या होता है वो यह होता है कि आपकी society का welfare करना plus आपका social and economic democracy provide करना यह इनका main aim होता है so again जो कि आपका cooperative society है cooperation मतलब 21 director होंगे एक SCST और दो women section से represent करेंगे यहां पे so this is very very important आपको एक question मैं देता हूं आपका एक question है आप यह बताईए cooperative society को कौन सी amendment के दोरान हमने add किया था कौन सी amendment होई थी इसके लिए तो आपको यह comment section में अंसर बताना है चलते हैं दूसरे question की तरह चलिए अगला question बताईए अगला question देखिए जी क्या कहता है a bill for the purpose of creating a new state in India must be passed by ध्यान से समना है अगर आपको नया राज्या बनाना है नई state बनानी है नई state कैसे बन सकती है अगर दो states को जोड़ दो तो नई state बन जाएगी जा फिर आपकी दो state है उनको एक state है उसको तोड़ दो तोड़ दो मतलब बीच में half कर दो ये state अलग ये state अलग इस तरह के से clear तो अगर आप नई state बनाना चाते हैं जा फिर आप नया state बनाना चाते हैं नाम change करना जाते हैं ये सब चीजों के लिए हमारी जो majority होती है वो क और उसमें हमें चाहिए होती है that is simple majority in the parliament answer number B is the correct answer संसद में हमें चाहिए होता है साधारन बहुमत that is simple majority और इसका मतलब होता है 50% plus one present and voting 50% plus one present and voting जो लोग करेंगे तो obviously बात है आपकी नई state बन जाएगी यहाँ पे तो answer number B is the correct answer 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 number B clear हो गया आप लोगों को यह आपका पार्ट है यह बिल रीडिंग वगएरा की उपर है बस simple majority आपको पता होना चाहिए चलिए यह अगला answer बताईए येस कोशन देखे जी हमारे सविधान में भारत में अगर हमने fundamental rights को amend करना है fundamental rights को amend करना है जाने कि हमारे मौलिक अदिकारों को amend करना है तो amend करने की शक्ति power किसके पास होगी fundamental rights की अगर मैं बात करता हूँ part 3 के अंतरगर देखने को मिलता है हमें article 12 से लेके 35 तक इसे हम part 3 को Magna Carta of the Indian Constitution कहते हैं और यह हमने प्रावधान कहां से लिया है USA से लिया है यह सब पता होना चाहिए जस्टिशेबल इन नेचर है अर्टिकल 32 के अकॉर्डिंग अगर आपसे fundamental right छी लिया जाए तो आप रिट फाइल कर सकते हैं आपके सुप्रियम कोड के अंतरगार fundamental right के लिए तो अगर आपको amend करना पड़ेगा तो authority कौन सी होगी only the parliament only the parliament parliament जो है आपकी authority है और special majority से विशेश बहुमत से bill pass होगा और obviously बात है fundamental right जो है amend किये जा सकते है answer number c is the correct answer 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 number c again आपको एक चीज़ मैं बता दूँ यहाँ पे amend word लिखा है amendment की बात करी जाए तो article 368 के अंतरगत आती है पार्ट की बात करी जाए तो पार्ट 20 के अंतरगत देखने को हमें मिलता है और amendment का procedure हमने कहां से लिया था जब मैंने इस question को पढ़ा था तो मैं बड़ा अच्छा लगा मुझे इस question को पढ़के कि examiner ने किस लेवल तक यह चीज़ सोच ली येस बताइए कि question देखे जी क्या गयता है येस हमारे सभीधान के अंतरगत इंडियन foreign policy के लिए कौन सा आर्टिकल है पहली बात तो इंडियन foreign policy के बाते जो आती है वो सारी के सारी प्राइम मिनिस्टर के अंतरगत आती है क्योंकि वो जो होता है chief spokesman of the country है हमारे देश का कौन या इस प्राइम मिनिस्टर foreign policy वगारा सब कुछ उसके दाइरे में रहके सारा काम चलता है यहां पर लेकिन यहां पर आर्टिकल पूछ लिया उसने अब आर्टिकल यहां पर बड़ा सिंपल सा कोशन है आर्टिकल नंबर 51 क्या कहता है यह कहता है promotion of the international peace and security अंतराश्टे शांति बना के रखना और security बना के रखना भाईचारा बना के रखना यह इसके अंतरगत आता है जब international peace की बात आ गई तो वो हमारे इंडियन foreign policy का part बनता है पॉइंट समझा है आप लोगो अंसर नंबर क्या बनेगा D is the correct answer और एक इस पार्ट में दिया गया है पार्ट 4 में दिया गया है और पार्ट 4 का मतलब क्या है यहां पर डिरेक्टी प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी क्योंकि वो 36 to 51 में आते हैं नॉन जस्टिशेबल नॉन इनफोर्सेबल देखने को हमें मिलेंगे तो अलसर नंबर क्या बनेगा इसका डी आर्टिकल 51 यहां पे जो आर्टिकल लिखा हुआ है 60 आर्टिकल 60 क्या कहता है ओध ऑफ दा ओफ और अफ और अफरमेशन ऑफ प्रेजिडेंट मतलब राष्ट्रपति को शबत कौन दिलाता है डाडिस सीनियर मोस्ट जज़ और सुप्रीम कोड जा फिर वहां पे पेपर में डाल देगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो दोनों में जो भी आगया पेपर में आपको आर्टिकल 60 के अकॉर्डिंग वो डाल देना है क्लियर फॉरेस्ट जंगल वाली सर्विस क्लियर द्या रखना अब यहां पे 312 के अकॉर्डिंग जब भी आल इंडिया सर्विसिस बनेगी तो उसका बिल हमेशा राजय सभा से उठेगा फिर उसके बाद लोक सभा जाएगा फिर उसके बाद प्रेजिट के पास जाएगा और इस क्रियेट करने के लिए फादर ओफ ओल इंडिया सर्विसिस भारत में अखिल भारतिय सेवाव के जनक इसे काते हैं बल्लाबाई पटेल जी को कहा जाता है यह याद रखना बल्लाबाई पटेल जी के पास फंडामेंटर राइट की भी कमेटी थी जब हमारा सभीधान बन र या था किसकी कहने पर किसके कहने पर गिया था डैडिज ओन डरेकमेंडेशन ऑफ जोन शोर अंसर इसमें क्या बनेगा आपका डी आर्टिकल 51 इस दा करेक्ट अंसर आर्टिकल 51 पंच शिल्ट ट्रीटी इंडिया और चाइना की बीच में 1954 में साइन हुई थी जिसमें मूच बैन्फिट की बात करी गई थी पीसफ़ल को इक्जिस्टेंस की बात करी थी नॉन एग्रेशन की बात करी गई थी तो यह सारी चीजह जो आती है आर्टिकल 51 के अंतरकत देखने को आपको मिलती है और यह फोरन पॉलिसी होती है हमारे भारत देश की एंटी क्लोनिनलिजम और नॉन अलाइनमेंट जाए कि हम किसी के साथ अलाइन नहीं होंगे तो यह भी बात करी गई थी यह हमारे फॉरन पॉलिसी का पार्ट है सो दिस इस वेरी वेरी इंपॉर्डन पार्ट क्लियर चले जी अगला अंसा बताईए देखे मैं आपको पेपर में जब आपको कोश अगर मैंने आपको दे दिये ना तो आपको इतना डिफिकल्ट लगेगा यार ऐसा भी यार ऐसा भी हो सकता है मतलब पेपर में गलतियां होती है यहां पर कोशिश किया करो जब कोशन मैं दिखा दूना तो आप टिक करने के कोशिश किया करो कि हां यह अंसर हो सकता है तब वो कौन सा person है इस में से तो वो है attorney general of India भारत के महा नयवादी जो article 76 में लिखे गए है 76 article में लिखा गया है attorney general जो होता है वो उसको बनने के लिए जो supreme court के judge की requirement होती है वो ही आपको चाहिए that means भारत का नागरिक चाहिए 5 साल high court के judge का experience चाहिए 10 साल advocate का experience चाहिए और आपकी राष्टरपती की नजरों में एक अच्छा गक्ति होना चाहिए जब तक राष्टरपती चाहेंगे attorney general seat की उपर बैठे रहेंगे यह याद रखना this is important one अब attorney general करता गया है यह हमारे देश का first law officer होता है first law officer clear और आपका legal officer law officer और legal officer होता है यह याद रखना law officer legal officer इसका मतलब क्या हो गया law officer legal officer का that means जब भी आप कोई भी चीज बनाएंगे जैसे law बगरा बनाते हैं एक चीज द्यान रखना he is not related to the law minister यह law minister नहीं है अगर कोई किसी बात की उपर किसी चीज को समझाने में government जो है government का प्रधान मंत्री कोई भी एनी मंत्री कोई गडबड कर रहा हो जा उसको समझ ना रहा हो तो attorney general को खड़ा किया जाता है यह बताता है उस चीज की पूरी एहमियत तक चीजे बताता है clear और legal चीज हो की उपर और यह government को भी बचाता है अगर government के उपर कोई भी civil case चल रहा हो ना तो government की साइट सी यह लड़ेगा देश के किसी पॉर्णर में भी government के गेस हो तो यह लड़ता है आपका डेटिस अटॉर्णी जनल ऑफ इंडिया दिस इस सूपर इंपॉर्डन कोईशन क्लियर यह याद रखना है हाइस लॉफिसर होता है और यह दोनों सदनों में जा सकता है लोकसभा में भी राजसभा में भी लेकिन य यह member of Parliament नहीं है MP नहीं है तो इसमें क्या बनेगा डी स्पीकर आफ लोकसभा की बात करते हैं तो स्पीकर में के लिए में ली पावर अगर मैं बात करूं तो इसको पॉइंट करने वाली थौर्डी प्रेजिजेंट होते हैं स्पीकर जैसे मनी बिल होता है धनविदेग बिल को मनी बिल कहता है जिस जब तक स्पीकर के साइन ना हो तो मनी बिल नहीं होगा चीफ एलेक्शन कमिशनर को राष्टपदी पॉइंट करते हैं इसका आर्टिकल है 324 क्लियर 6 साल के लिए पॉइंट होता है रिटार्मेंट इस 65 एज कंटोलर एंड ऑडिटर जनल ऑफ इंड आरश्टवदी पेश करते हैं फिर उसके बाद जाती है पॉब्लीक अकॉंट कमेंटि के पास वो पॉब्लीक अकॉंट कमेंटि क्या गरती है इसकी रिपोर्ट को पभलिश कर देते हैं और वो कहते हैं कि गोटाला निकाला इसलिए क्या को बोलते हैं I and year of public account clear the custodian of the custodian of the पॉब्लिक अकाउंट और इसको और क्या कहा जाता है फ्रेंड फिलोसिफर ऑफ दा पॉब्लिक पर्स यह वर्ड यूज के जाते हैं इसके लिए तो अंसर नमबर डी राजयसभा देखे जाते कि अगर राजयसभा गया है इन दिन के बाद ये बिल पास माना जाता है यहां पे आपके money bill के case में राज्यसभा की कोई भी power नहीं होती क्यों power नहीं होती क्योंकि राज्यसभा को यह bill दखा दिया जाता है अगर राज्यसभा उस bill को अपने पास रखे तो 14 दिन तक अपने पास रखी वैठा है कोई action नहीं ले रहा automatically will pass अगर राज्यसभा ने कुछ बदलाव उसके अंतरकत कर दिये अगर बदलाव कर दिये तो वो bill किसके पास जाएगा दोबारा लोगसभा के पास जाएगा लोगसभा के पास जाएगा तो लोगसभा की मर्जी होगी उस चीज को माने या ना माने यह जानक ना अब बात करते हैं money bill के उपर, article 110 में लिखा होता है money bill के बारे में और इसकी अबदी pass करने की मैंने आपको बता दिया 14 दिन होती है, bill हमेशा कहां पर आता है, लोकसभा में आता है पहली बार, फिर pass हो के राजसभा में, राजसभा की पास कोई भी power नहीं होती, सिर्फ दिखा आना होता है इनको, और उसके बाद राष्टपदी के पास, और at the end parliament इसको pass कर देती है, लेकिन बात यहां पर यह है, जब लोकसभा में आएगा, तो राष्टपदी की permission लेनी पड़ती है, यहां रखना, राष्टपदी की permission लेनी पड़ेगी, लोकसभा के जो speaker हैं, उसकी उपर sign करेंगे और उस बिल को कहेंगे कि this is the money bill, this is called money bill, अब बात यहां पर यहां पर यह आती है, कि money bill की अगर मैं बात करता हूं, धन विदेक बिल की अगर मैं बात करता हूं, तो इसमें होता क्या है, इसमें होता है, कोई भी आपने tax लगाया हो, बढ़ाया हो, घटाया ह हो, वो लिखा जाएगा, interest आपने pay किया हो, loan आपने pay किया हो, यह सब चीज़े इसमें आएंगी, कोई आपने, जो है, custodian of the Indian constitution की उपर खर्चा हो, custodian of Indian constitution कौन है हमारा, that is आपका judiciary की उपर खर्चा हो, clear होगे आप लोगे, जा आपने loan payment किया हो, tax किया हो, यह सब चीज़ तो answer number B is the correct answer, 14 days is the right answer, 14 days, चलिए जी अगला question बताईए, यह मैंने डाल दिया, यह question ऐसे ही, क्योंकि Prime Minister की उपर question है, accidental Prime Minister, यह book जो है, यह हमारे पूर्व, प्रधार मंतरी मनमोहन सिंग जी की उपर है, और इसको publish कब किया गया था, 2014 में publish किया गया था, accidental Prime Minister, that is Mr. मनमोहन सिं clear, तो यहां पे यह पुस्तक को किसने author किया था, यह question है आपका, तो इसको author किया था, that is, Sanjay Baru ने इसको author किया था, answer number D is the correct answer, Sanjay Baru is the right one, answer number D, यह नहीं होता भाई, यह नहीं होता, कि आपने कुलदीब नायर जी का नाम सुना हुआ है, तो आप कुलदीब नायरी टिकर दो, ऐसा नहीं होता, समझाया, Sanjay Baru is the author, Sanjay Baru, the making of the, unmaking of Manmohan Singh, that is Sanjay Baru, अगला बताईए, अगला गोशिन देखें जी क्या आगाता है, इन में से कौन सा ऐसा परसने जिसने बोला था, कि democracy is the government, democracy is the government in which everyone gets a share, मतलब, democracy जो है, लोक तंतर जो है, एक सरकार है, उसमें हर बंदे का कोई ना कोई share है, उसको मिलेगा, ये word use किया गया था, और ये word किसने use किये थे, इस word को use किया था, that is, Salay ने use किया था, answer number one is the correct answer, answer number one, Salay is the correct answer, democracy word का मतलब क्या होता है, government to the people, by the people, for the people, ये जो statement मेंने आपको बोली है, government to the people, by the people, for the people, ये words जो है, ये words किसके word है, ये, so these words were given by the Abraham Lincoln जी, Abraham Lincoln, ये Abraham Lincoln जी के word है, ये याद रखना, this is important one, Abraham Lincoln, very very important question, clear होगे आप लोगों को, this is important, Salay is the correct answer, Salay, इन्होंने बोला था, अगला बताईए, union territory की उपर question है जी, maximum representation बताईए, आपकी union territories की, लोगसभा के अंतरगत कितनी होगी, maximum representation, union territory की लोगसभा में कितनी होगी, ये question है आपका, तो वो है आपकी 20, answer number क्या बनेगा, B is the correct answer, क्योंकि अगर मैं बात करूँ, आपकी maximum city कितनी थी, 552, अब तो आपकी दो एंगलो इंडियन चोड़ दी गई है, जिसमें आपकी 530, 20 और दो होती थी, ऐसे होता था, ये 20 सीटे जो है, वो union territory से आती है, ये दो एंगलो इंडियन सी, अब तो इसको हटा दिया गया है, but otherwise 20 is the correct answer, 20, clear होगे आप लोगो, और ये 530 state से देखने को आपको मिलेंगे, लोग सबा जो है, वो temporary house है, इसको कभी भी भंग किया जा सकता है, ये याद रखना, और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जो council of minister होते हैं, जाने कि मंत्री परिश्य, they are the real executive, real executive होते हैं, council of minister are collectively, collectively responsible to, collectively responsible to the लोग सबा, ये याद रखना, this is important one, collectively responsible to the लोग सबा, तो answer number क्या बनेगा, 20 is the correct answer, answer number B is the correct answer, answer number B, यहाँ बे देख लिए, लोग सबा की maximum strength जो है, 552 है, और यहाँ पे इनका कारेकाल 5 साल होता है, 5 साल से 6 साल हो सकता है, जनकी 1 साल बढ़ सकता है, कब बढ़ेगा, national emergency के time पे, 42nd amendment act, 1976 तोरह इसको add किया गया था, एक साल बढ़ाना, लोग सबा में 250 member से जादा नहीं हो सकते, और इसका member बनने के लिए 30 साल चाहिए, और इसका member बनने के लिए 25 साल चाहिए, और इसके जो भी assembly के MLA होते हैं, वो इनको vote करते हैं, और चुने जाते हैं, इनके 1,2-3 member हर 2 साल बार retirement होती रहती है, राज्ये सबा की power जो है, आपकी mainly द can be impeached हमारे राष्ट्रपती को impeach जाने कि महावियो कैसे किया जा सकता है वो तो अलग बात है लेकिन किन articles के दोरान हम उसको impeach कर सकते हैं यह कोशन आया आपका देखें एक चीज़ बताता हूं मैं आपको वैसे तो impeachment का article जो होता है article 61 होता है वो भी मैं आपको बताओंगा कि क्यों किया जा सकता है कैसे होता है वह बात की बाते हैं article 61 दवारा impeach कर सकते हैं article 56 इसमें लिखा हुआ है क्योंकि इनकी टर्म के उपर इंदर कोशन होता है यह जाने कि इनका जो कारायकाल है 5 साल है, 5 साल जाने की खतम हो रहा हो जा, इनकी office को खतम करना हो, इनके कारायकाल को खतम करना हो, तो ये चीज आ सकती है, 56 के अंदर गर, clear, तो पहले तो answer हम ठिक्या करेंगे, A is the correct answer, Article 79 किसके बारे में बताता है हमें, Parliament के बारे में बताता है, Parliament में लोकसभा, राजसभा और राश्टरपति की बात आती है, लोकसभा का Article 81 है, राजसभा का Article 80 है और राश्टरपति का Article 52 देखने को हमें मिलता है, 75 नमबर uard जो बताता है ये आपका प्रधान मंत्री, Council of Minister के बार में बताता है महा नियावादी के बारे में बताता है अब बात ये है कि राष्टपती को अगर impeach करना होगा impeachment करने होगी उसको हटाना होगा उसका reason क्या होना चाहिए that is violation of the Indian Constitution उसका reason है violation of the Indian Constitution this is the main आपका part clear अब लेकिन यहाँ पे जो violation word है उलंगन one word है सभीदान का उलंगन यह हमारे सभीदान में नहीं लिखा गया और नहीं बताया गया है कि what is the meaning of violation clear हो गया अब बात यह है जब impeachment करना हो तो यह बिल किसी भी सदन से उठेगा either house किसी भी बिल से इसको house से उठाया जाएगा किसी भी सदन से और उसके एक बटा चार मेंबर रिटन में देंगे कि हां हम राश्ट्रपति को हटाने जा रहे हैं clear अब आइदर house की बात आई है वो लोकसभा भी हो सकता है वो राजेसभा भी हो सकता है एक बटा चार मेंबर और यह बिल जो होगा बात में पहुंचा दिया जाएगा किसके पास राश्ट्रपति के पास की आपको हटाने जा रहे हैं और आपके पास 14 दिन की अबदी होती है कि य नरख के एक बटा चार लोगों की बाते माने सुने की क्या कह रहा है अगर राश्ट्रपति इन चीजों की उपर कोई जबाब ना दे तो ये बिल होगा सेम सदन में आ जायेगा अगर ये बिल लोकसभा से स्टार्ट हुआ तो लोकसभा में आ जाएगा अगर ए बिल राजे huge safety विशेश बहुमत से जाने के दो वटाथ में मेजोर्टी से राज्यसभा से भी यह दो बटा तीन स्पेशल मेजोर्टी से पास होगा तब जाके इसको हटाया जाएगा राष्ट्रपती को हटाया जाएगा तो इस इंपॉर्टन वान क्लियर यह याद रखना चलेजे अगलान से बताईए यह मैंने आपको बताया यह है टर्म्स ऑफ ओफिस का मतलब ही क्या है पांच साल का कारेकाल जो भी चीज़ है यहां पर नेक्स बताईए यह कोशन घूम फिर के आ रहा है बार बार एटाने जर्नल ऑफ इंडिया को कौन अपॉइंट करता है यह डिटेल में हमने डिस्स कर लिया है एटाने जर्नल जब तक राष्ट्रपती चाहेंगे तब तक अपनी सीट के उपर बैटे रहेंगे भारत के राष् सुप्रीम कोड ऑफ इंडिया का आर्टिकल है वल 124 रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अकॉर्डिंग जो है बनाई गई थी 7074 में कहां पर बनी थी यह कलकत्ता में बनी थी यह याद रखना अब इंडिया में कहां पर है दिल्ली में है 28 जनवरी 1950 को बनाई गई थी आपकी डि लिए इंडिया हूं चलिए अगला अंसा बताई यह आख है दी पहले ट्रीनी जन्र डोथ है एम सिसे तक रवर्ल यह अगला बटाई यह अ मैं नो original 3171 एजो बताता है यह किसके बार में हमें बताता है यह अर्टिग्ड 371 A जो बताता है वो हमें किसके बारे में बताता है ये special provisions बताई गई है special status provide किये गई है A से लेके J तक मैं आपको बताता हूँ पहले article 371 A, B, C, D, E, F, G, H, I, J clear हो गया ये J तक आपके article है article 371 और इसको मैं समझता कैसे हूँ Nama N, A, M A, A clear, समझ S, A, M, A और कौन सा रहे गया S, A, M, और कौन सा रहे गया समझ, that is G and उसके बाद की तो इस आदा मतलब चीज़े जो मैं नहीं याद करी हुई है N for is Nagaland और A is Assam M is Manipur A is Andhra Pradesh again A is Andhra Pradesh S is Sikkim M is Mizoram A is Arunachal J is Goa and K is Karnataka So these are the articles clear, Nagaland, Assam, Manipur, Andhra Pradesh again Andhra Pradesh Sikkim, Mizoram, Arunachal Pradesh Goa and Karnataka clear हो गया आप लोगो these are the articles तो these are the articles जो आपके पूछे गई है इसमें paper में पूछा गया है यहाँ पे article पूछा गया है आपका that is आपका 371D 371A पूछा गया है 371A किसके बारे में बात करता है Nagaland के बारे में बात करता है तो Nagaland का हाँए option so here is a Nagaland answer number D is the correct answer answer number D Nagaland is the correct one clear हो गया आप लोगो clear हो गया आप लोगो that is Nagaland अब Nagaland के अगर में बात करता हूँ तो Nagaland में एक चीज़ याद रखना Hornbill Festival बड़ा famous है यहाँ पे Nagaland की official language जो है वो English है समझाया सिक्किम हमारे भारत देश का 22 राज्या बना था 36 amendment act 1975 के according पहला उपन डिफिकेशन फ्री स्टेट बना था पहली organic स्टेट बनी थी भारत देश की कंचन जंगा national park आपका देखने को मिलता है यहाँ पे मनिपूर की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपका cable lamzow डैट इस नैशन पाक है यहाँ पे और यहाँ पे एक इस इस अफ्लोटिंग नैशन पाक और किस लेक के उपर है लोग तक लेक के उपर है आपको देखने को मिलता है और इस लोग तक लेक को यह आपको याद रखने है यह वाले आर्टिकल स्क्लियर जो मैंने आपको बताया है वही चीज़े यहाँ पे देखने को मिल रही है चलिए जी अगला अंसर बताई कि देखे स्पीकर को हटाने की बात आ रही है उसके रिमूवल की बात आ रही है तो यह अड्रैस कहां पे होगा कोई भी मेंबर अगर वीश करता है उसको फटाने की आपके स्पीकर अप्धी ऑप्दा लोगसभा को हटाने की जा डीपटी स्पीकर आप्धास लोकसभा को हटा लेगी तो उसको राइटिंग किसको दी जाती है वो दी जाती है Secretary General of the लोगसभा को दी जाती है Mass Achieve लोगसभा को दी जाती है Under Article 94 Under Article 94 के अंत्रकत Clear होगे आप लोगों को तो answer इसमें क्या बनने वाला है आपका Yes, answer number B is the Correct answer, answer number B Clear होगे आप लोगों को, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे यह होगे आपका Right answer, अगर लोगसभा का जो Speaker है, इसने अपना Resignation देना हो, तो अगर Resignation देना हो तो हमेशा वो DPT Speaker को देता है आपका Resignation, DPT Speaker अगर Resignation देना चाहे, तो वो Speaker को Resignation देता है, Clear होगे आप लोगों को तो answer इसमें क्या बनेगा Secretary General, पहली बात तो Resignation की बात नहीं आई है, और इसको Notice देने की बात आई है और हटाने की बात आई है, अगर इसको हटाना होगा ना, तो Secretary General को दिया जाएगा, यह address किया जाएगा लेकिन अगर Resignation दिया जाएगा तो DPT Speaker को Resignation देगा Answer number B is the correct answer Answer number B, चलिए अगलान सा बताई है Public Account Committee के लिए इनमें से जो points जो है आपका correct कौन सा है Public Account Committee, पब्लिक Account Committee इसमें 22 लोग होते हैं 15 लोग सबा से होते हैं और 7 राजय सबा से होते हैं इनका जो Chairman होता है, वो हमेशा Opposition Party का Member होता है एक साल का उसका कार्यकाल होता है और इसको appoint कौन करता है Speaker of the लोग सबा इसको appoint करते हैं, यह याद रखना और Minister जो होंगे, Minister जो है Public Account Committee में कभी भी नहीं जा सकते यह main point आते हैं, आपके That is the Public Account Committee के Clear होगे आप लोगे आप लोगे को Public Account Committee को Introduce कभ किया गया था 1921 में Introduce किया गया था और इसका वरलन किया गया था Government of India Act 1919 में किया गया था यह याद रखना और Public Account Committee मैंने आपको Detail में भी बताया था जो कैग होता है, कैग की Reports जो होती है, Publish कौन करता है Public Account Committee Publish करती है तो यहाँ पर देखे जी क्या बनेगा It consists of the 15 member from the Lok Sabha and 7 member from Rajya Sabha यह आपका सही statement है, इसने corrective उचा था यह सही है, तो यहाँ पर 20 यह गलत हो गया यह भी आपका गलत हो गया और यह भी आपका गलत हो गया Clear, क्योंकि कारेकाल जो होगा वो 5 साल ना होगी, 1 साल होता है और chair person जोगा, वो finance mister नहीं होता वो हमेशा opposition party का member होता है Answer number 1 is the correct answer Answer number 1, clear होगे आप लोगों को चलिए Next बताइए, ध्यान से question को पढ़िए और answer दीजिए Question देखेजी, क्या कहता है Speaker, लोकसभा के लिए जो है आपकी statement कौन सी correct है ऐसे question आपको समझाते हैं कि आपकी त्यारी कैसे चल रही है मैं आपको बताऊं, चीक है, जहां से समझो The election of the speaker of लोकसभा is conducted by the election commission of India ये point गलत है, election commission of इंडिया वाला नहीं होता, पहली बात हो अगर MP की बात आती है, election commission of इंडिया कौन कौन सी election करवाते हैं आपके राष्टपती का, उपर राष्टपती का clear assembly का council का, लोकसभा का राज्यसभा का, और उनके जो members हैं, उनका election करवाते हैं speaker of लोकसभा क्या होता है एक member of parliament है, speaker का जब election करवाते हैं, तो राष्टपती गोशित करते हैं, इस date को हम election रणने वाले हैं, और जो भी time decide होगा, वो करते हैं, तो ये गलत होगा राष्टपती द्वारा होता है, दूसरा देखिए speaker on assuming his office is not required to make and subscribe oath or affirmation, बिल्कुल जब speaker को आपको point कर दिया गया उसको कोई शपत लेने की कोई ज़रुरत नहीं होती, तो ये point आपका बिल्गुल सही है, इसको कोई शपत लेने की ज़रुरत नहीं है, speaker does not exercise a casting vote in case of equality of vote जब दोनों voteें, मतलब हां बराबर हो जाएं, ना बराबर हो जाएं तो in case में, जो speaker of the लोकसभा होता है, ये vote करता है ये statement गलत होगी, और उस vote को हम casting vote कहते हैं, decision vote कहा जाता है ये याद रखना आपका part है तो इसमें से statement सिर्फ दूसरी वाली correct है, तो answer इसमें क्या बनेगा only one, that is, sorry, cable 2, a option is the correct answer a option, clear होगे आप लोगो जी answer number one is the correct answer answer number one, ये चीज़े आपको बताती है कि आपकी त्यारी कैसे है, मैं आपको पहले clear कर दूँ, ये question आपको बताते हैं कि आपकी त्यारी कैसे जल रही है तो ध्यान से पढ़ते रहा करो चले जी, बड़ा simple सा question है आप लोगों के लिए हलवा question जिसे हम कहते है वो question आई है who was the president of constitution assembly constitution assembly के president का नाम बताना है अगर मैं बात करता हूँ, पहले president temporary president जो बठाए गए थे 9 December 1946 को senior most member of constitution assembly that was dr. सचिदा नंद सिना सचिदा नंद सिना जी बठाए गए थे, सबसे senior most oldest थे, फिर dr. राजिंदर परशाद को आपका permanent president बनाया गया था assembly का 11 December 1946 को बिठाया गया था और H.C. मुखरजी जो थे आपके H.C. मुखरजी इनको बनाया गया था Vice President of the constitution assembly, clear होगे आप लोगों को तो यह याद रखना answer number B is the correct answer बीमराओं अंबेदकर जी की बात करते हैं तो यह drafting committee के chair person थे drafting committee के chair person थे यह और यहाँ पे लिखा हुआ है अलादी कृष्णा स्वामी अयर इनके लिए एक special committee बनाई गया थी special committee to examine draft of the constitution to examine the draft of the constitution special committee बिठाई गया थी to examine the draft of the constitution जो constitution assembly में डॉक्टर बीमराओं अंबेदकर जी ने पेश किया था उसके लिए special committee थी अलादी कृष्णा स्वामी अयर की सर्वपाली रादा कृष्णा जी जब भारत देश आजाद हुआ था तो यूनेसको के ambassador थे जब भारत देश आजाद हो गया आजाद होने से पहले यूनेसको के ambassador थे आजाद होने के बाद पहले उप राष्ट्रपती बने थे यह और दूसरे जो है राष्ट्रपती बने थे बाद में जब नाइटीन सिक्स्टी फॉर्टी फॉर्टी साव फिफ्टी रहां आपके दूसरे प्रेजिट बने थे यह वाले कॉलन कॉलन सर्वपाल इरादा केशन जी और ग्यार पांच स्रतंबर को इनकी बर्थ अनिवर्स्री होती है और जीजिन हम सेलिब्रेट करते हैं नैशनल अब थोड़ा सा कोशन जो है घुमाने वाले आगे तो स्टूडेंट्स बागने लगे अरे यह क्या हां से आगे अरे ऐसी कोशन थोड़ाएंगे स्टेट पीसेस के एक्जाम में ऐसी कोशन आते हैं मैं आपको बता दूँ ठीक है तो थोड़ा सा ध्यान से समझ के इनके कोशन जो है आपके इन ऑप्शन में से कौनसा स्टेटमेंट जो है आपका करेक्ट नहीं है नौट करेक्ट पूछा है कौनसा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है तो पॉइंट नौब वान देखे क्या है फंडामेंटल डूटीज वर नौट दा ओरिजिनली ए पार्ट यह स्टेटमेंट बिल्कुल आपकी सही है कि फंदामेंटल डूटी आपका पार्ट नहीं थी 42nd Amendment Act 1976 के अकॉर्डिंग 10 फंदामेंटल डूटी हमने एड़ करी थी USSR Russia की मदसे एड़ करी थी 10 फंदामेंटल डूटी यह पार्ट सही है यह याद रखना Article 32 के अकॉर्डिंग लिखा गया है यह स्टेटमेंट आपका गलत है यह स्टेटमेंट आपका गलत है अगला बताओ गवर्नर जो है एक discretionary powers होती है उसके पास अपनी ही शक्तियां की उसको बिना पूछे वो कभी भी यूज़ कर सकता है कब he or she is not convinced by the advice of the council of ministers मतलर अगर उसको मंतिरी परिशद की कोई advice मिल रही है उससे वो परवावित नहीं है तो obviously बात है वो अपनी discretionary power यूज़ कर सकता है पहला point आपका बिल्कुल सही है दूसरा है the constitution requires him or her act in his discretion in certain matters बिल्कुल governor के पास सविधान ने ऐसी शक्तिय दे रखिया कि अपना decision कभी भी वो किसी भी point पे ले सकता है तो यह भी आपका point बिल्कुल सही है he or she is not appointed as a administrator of the adjoining union territories बिल्कुल यह भी आपका point आपका बिल्कुल सही है तो यह सारी की सारी उसकी discretionary power आती है तो इसमें correct statement बोला है तो answer इसमें क्या बनेगा only one a option क्या बनेगा right answer बनेगा one two three is the correct answer one two three is the right one clear होगे आप लोगो को yes he or she is appointed as a administrator of adjoining union territory this is the discretionary power point समझ आया आप लोगो yes this is a discretionary power clear बिल्कुल अगर unit अगर उसको appoint कर दिया तो यूनिटाइट के decision वो कौन लेगा वो ही तो लेगा तो answer number one is the correct one answer number one article 153 में उसके बारे में लिखा गया है और उसकी appointment कौन करता है राष्टपती जब तक वो चाहे राष्टपती चाहे तब तक ये बैठे रहेंगे 155 में appointment लिखी गई है 156 में उसको हटाने की बात करी गई है राष्टपती हटाएंगे clear होगे आप लोगो तो ये सारी वाते यहां पर करी गई है article 161 में उनकी जो है pardon power के बारे में लिखा गया है clear चलिए जी answer अगरा बताईए इनमें से कौन सा जो statement है वो true नहीं है socialism के लिए true नहीं है socialism का मतलब क्या हो दा है classless society society जो है government चलाती है classless society not true पूछा है इन्होंने और father of socialism कौन है that was Karl Marx Karl Marx ने पुस्तक लिखी थी दास capital classless society के बारे में बात करता है socialism socialist analyze society in terms of income distribution यह आपका statement जो है not true पूछाए यह आपका गलत यह socialist analyze yes यह आपका statement सही है clear इनमें से कौन सा statement आपका correct नहीं है यह बोल रहा है यहां पे इट it emphasize the centrality of the communism बिल्कुल no private ownership के बारे में बात करेगा socialism believe that class division in society are a fact and therefore irremediable यह आपका point गलत है यह सीधा सीधा point गलत है यह कह रहा है कि class division तो है society के अंदर वो fact है लेकिन उसको कभी सुधारा नहीं जा सकता यह point आपका not true है point समझ आया this is not true यह सही है यह भी सही है it believes that material benefits should be distributed on the basis of need यह भी आपका सही है mother not true पूछ रहा था तो answer इसमें क्या बनेगा c is the correct answer clear क्योंकि इसने बोला कि वो दोबारा से हम उसको सीधा नहीं कर सकते उसको हम सुधार नहीं सकते अरे ऐसे कैसे आपने देखा होगा society classless society में कालमाक्स ने बात की थी यह जो आपके पुराने टाइम पे जो भी जगड़े हुए थे capitalist society में farmer society में जो भी landlord के अगेंस चीज़े चली थी वो अगें क्यों चली थी classless society को तो यह irremediable नहीं है remedial है तो answer number क्या बनेगा c is the correct answer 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 number c clear होगे आप लोगो तो यहां पर या रखना है this is important one collectively ownership होती है सबकी censure motion के लिए इनमें से statement जो है आपकी correct कौन सी नहीं है censure motion censure motion जो होता है वो कभी भी एक मंत्री की उपर भी लगाया जा सकता है और collectively council of minister की उपर भी लगाया जा सकता है उनकी policy के लिए जा उनकी कोई भी चीज़ के लिए जो भी उन्होंने गड़बड करी हो अब बात यहा के time पर no confidence motion में देता है resignation council of minister क्योंकि इसके time पर यहां पर उसके पास majority नहीं होती तो यहां पर resignation देता है यहां पर resignation नहीं देता अब point देखे कि क्या question है आपका यहां पर तो यहां पर not correct पूछा है a leave of the house is required to move it बिल्कुल एक point आपका बिल्कुल ऐसे होना चाहिए कि ऐसा न time and date for date for its discussion government जो है आपका यह सारा काम करेगी ऐसा कुछ भी नहीं है यार यह जब भी free नहीं है वो fix time नहीं करेगी जब उनको लगेगा हाँ वो कह देंगे अब यह सारी decision खतम करो अब बात यह है कि अब sanction motion पास करो और चलाओ इसका clear it can be moved against the entirely of the council of national बिल्कुल सही है यह point speaker decide whether the motion is in order or not बिल्कुल सही है यह वाला point यह भी सही है तो answer इसमें क्या बनेगा incorrect कौन सा है answer number B is the correct answer date or time बगएर इसमें कोई भी mention नहीं होता clear होगा आप लोगो तो answer number B is the correct answer clear answer number B यह होता है no confidence motion मैंने आपको बताया था जहां पर majority अगर आप शो नहीं कर पाते तो आपको resign देना पड़ेगा आपको यहां पर आपको यहां पर मिलेंगे डॉक्टर विपन गोईल के नाम से मेरे साथ यहां पर 140,000 प्लस बच्चे जुड़े होए हैं तो आप भी आके जुड़ सकते हैं यहां पर सारी चीज़ें आपको शेयर कर देता हूँ Right to Food Security in India is A, जो Food Security है भारदेश में वो क्या है आपका? वो Constitutional right है वो एक Legal right है जा एक आपका fundamental right है. राइट टुफूट जो है आपका इसको हमने डाला हुआ है आर्टिकल 21 के अंत्रक्रक्त, so that means right to food is a fundamental right, right to life में आता है answer number one is the correct answer, answer number one, clear up एक चीज में आपको और पताना चाहूंगा, आपके कुछ articles आपको पता होंगे जैसे कि आपका article 39 है, article 39A है article 39A में directive principle में हम बात क्या करते हैं article 39A में हम बात क्या करते हैं right to adequate means of livelihood, right to adequate means of livelihood यह हम बात करते हैं, what is the meaning of this statement, इसका मतलब यह होता है कि आपको जीवन बैतीत करने के लिए आपको आपके rights, मतलब आपको प्रपर तरीके से खाना भी होना चाहिए, प्रपर तरीके से आपकी housing भी होनी चाहिए, sanitation, जो भी चीज़े living के लिए आपको चाहिए होंगी, वो इसके अंत्रगर right to adequate means of livelihood में आपको मिल जाएंगी, समझा गया? दूसरा एक आर्टिकल है, आर्टिकल 47, आर्टिकल 47 में क्या है? कि हमें level of nutrition जो आ है आपको प्रपर तरीकी से provide करवाना है, जिसके के लिए जो है आपको standard of living बढ़ाने के लिए और nutrition level को बढ़ाने के लिए सरकार आपका काम करती है, तो यह 47 वाला यह भी डिरेक्टि प्रिंसिपल में आता है, यह 39 यह वाला भी डिरेक्टि प्रिंसिपल में आता है, लेकिन यहाँ पर word right to food की बात नहीं है, यहाँ पर food की बात आती है, indirectly way में, livelihood को बढ़ाने के लिए और nutrition को लेवल बढ़ाने के लिए, तो it means, यहाँ पर word सीधा direct use नहीं हुआ हुआ food, और food word जो direct use होता है, वो आपका fundamental right में use होता है, यह याद रखना answer number one is the correct answer, fundamental right है यह, Food Security Act जो आया था, वो 2013 में आया था, जिसके अंतरगल, जो है अमारी 2 बटा 3 population को subsidized food grains मिलेंगे, subsidized food grains का मतलब क्या है, जो चीजे, मतलब rate है market में, उसे बहुत ज़्यदा सस्ते में मिल जाएगी यह चीजे, clear, और यह 12 सर्तंबर 2013 को जो है यह law बन के आ गया था, और इसमें बहुत सारी चीजे आती हैं, जैसे कि mid day meal scheme की बात करें, integrated child development service scheme की बात करें, public distribution system की बात करें, और जितने भी आपके mother बच्चा जनम देती है, तो mother की nutrition level को चेक करने के लिए, यह सब चीजे जो है, food security act में देखने को हमें मिल ली थी, so all these are, एक collective approach है, कि अगर आपको food related question पूछ लिया examiner ने, तो आपको यह points आपको पता होने चाहिए, चले जी अगला question बताईए, यह दो बड़ा simple question है, यह मैंने अपनी जो है, में मन्त की जो best 200 question थे, उसमें भी मैंने discuss किया था, सरकारिय कमिशन report जो deal करती है, वो इन में से किस चीज़ के लिए deal करती है, yes, सरकारिय कमिशन report, सरकारिय कमिशन report जो है, वो center और state के relationship के लिए बात करती है, जब भी center state relationship की बात आती है, तो that means federal character की बात आती है, federal character मतलब क्या हो गया, संग, संग word का मतलब क्या है, center की power लग है, state के पास power लग है, local government के पास power अलग है, distribution of power देखने को मिलती है, बट हमारी देश में क्या होता है, federation तो ही है, लेकिन उसमें से center क्या है, आपका strong है, federation with strong center जो के हमने कहां से लिया है, जो के हमने लिया है, federation with strong center, यह हमने कहां से लिया है, Canada से, clear हो गया आप लोगो, को yes clear हो गया आप लोगो जैसे कि हमारा कौसी फैडल की बात आती है यह सब चीज़ें अब बात यहां पर यह आ गया कि फैडल विद स्ट्रॉंग सेंटर हमारा यह वाली वर्ड है Center State के relationship को control करने के लिए जा regulate करने के लिए एक आपका पुंची कमिशन भी बैठा था यह पुंची कमिशन जो बात करता है यह 2007 में One more point is here Center State के relationship को ठीक करने के लिए आपकी Supreme Code के पास भी पावर होती है Article 131 के अंत्रगत जो औके आती है Ohashed को सौल्व करने की बात यहां पे करी जाती है तो अनसर नमबर बी इस यहां बात करते हैं भारत में करप्शन को खतम करने के लिए सेंटल विजिलेंस कमिशन बनाया गया था 1964 में और ये किस कमेटी की रिकमेंडेशन से बनाया गया था संथनम कमेटी की रिकमेंडेशन से ये संथनम कमेटी ने बोला था कि करप्शन को खतम करने के लिए हमारी Central Vigilance Commission बैठेगी और बनाई थी इन्होंने ये जो है किसी भी Ministry के अंदर responsible नहीं है ये जवाब दे ही है सिर्फ और सिर्फ Parliament को जवाब दे ही है ये याद रखना Local Governance की बात करते हैं Local Governance वर्ड का मतलब क्या होता है यहाँ पे powers जो है आपकी Local Government के पास है जिसमें आपकी पंचायत और Municipality बगरा आते हैं पंचायत और Municipality और अगें हिस्ट्री का इकोशन अगर हम याद करें Father of Local Self Governance Father of Local Self Governance किसे कहते हैं That is Lord Rippan को कहा जाता है यह याद रखना Lord Rippan को Interstate Dispute की बात करें Article 262 के अंदर का देखने को आपको मिलता है चलेजी answer number B is the correct answer Answer number B Next question बताइए कौन से Fundamental Right में Untouchability जाने की अर्स परष्टा को खतम करने की बात करी गई है कौन से आर्टिकल में अर्स परष्टा को खतम करने की बात करी गई है That is the Abolition of Untouchability Removal of the Untouchability यह बात करी गई है आपके Article number 17 के अंतरगत कि Untouchability चुआ चूट वाली जो बात पुराने जम्हाने पर चलती थी हमारे दादा पर दादा के टाइम पर चलती थी आपने दो एक सुना होगा आपके कहाने सुनी होगे आप लोगोंने तो Untouchability जो है आपकी अब खतम कर दी गई है क्योंकि Right to Equality जो आता है वो 14 से लेके अठ्छा नमबर तक आते हैं यह याद रखें और Cultural और Education राइट आते हैं 29 और 30 में आते हैं ठीक है Religion वाला जो राइट आता है आपका 25 से 28 तक आता है और उसके बाद है Liberty and personal freedom की बात करें 19 से 22 तक देखने को हमें मिलता है तो अंसर इसमें क्या बनेगा see is the correct answer untouchability से मेरे दिमाग में कोशन एक दो आते हैं क्या अगेन क्योंकि history का पार्ट है न untouchability वर्ड तो ओविसरी बात है हमारे दिमाग में दो तिन कोशन क्या आते हैं untouchability छुआ छूट के लिए एक All India untouchability league बनाई गई थी All India untouchability league यह जो है 1932 में बनाई गई थी 1932 में बनाई गई थी एंड दिस वाइदा महात्मा गांदी जी महात्मा गांदी क्लियर और महात्मा गांदी जी 32 में ही हरिजन हरिजन नाम का एक पेपर भी जो है start करवाय था so all these are the important statement untouchability के दिमाग में एक परसन और आते हैं भीमराव अंबेदकर जी ने भी इनको खतम करने के लिए अस परश्टा को खतम करने के लिए वहिश्कृत हितकरनी सभा बनाई गई थी और भीमराव अंबेदकर जी ने जैसे के अगर मैं बात करता हूं आपकी that is the beast March 1927 यहां पर आपका महड सत्यागरह किया था इन्होंने महड क्या होता है महड का मतलब होता है जैसे कि गाउंवाले कुए से पानी कठा करते ना that is महड तो उसमें जो यह वर्ड यूज करते थे तो उनको क्या किया गया उनको पानी के लिए जो है मतलब मतलब अनुमती मिलगी और पानी पीने लग गए वह वहां से अदरवाइस पानी पीने के लिए भी मतलब समझो मतलब उस टाइं पर situation क्या होगा इमेजन करने में डर लगता है समझ आया अब 20 मार्च की बात करते है तो 20 मार्च जो है आपका social empowerment day कहा जाता है social empowerment day this is very important point clear याद रखना है आपको तो answer इसमें क्या बनेगा c is the correct answer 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 number c next question देखें जी क्या कहता है gram nialia act जो के आपका 2008 का है gram nialia act जो है इन में से कथन कौन सा सही है इन में से कथन कौन सा सही है gram nialia act के लिए as per the act gram nialia can hear only the civil cases and not the criminal cases पहली बातों मैं आपको एक चीज में बता दूँ जब भी आप UPSC state PCS का paper attempt करते हैं ठीक है most of the chances most of the chances मतलब जब ऐसे question आते हैं जब word only word use होता है ठीक है तो उसमें statement maximum chances होते हैं वो गलत हो समझाया मैंने बोला कि maximum chances होते हैं जब only word लिखा हो तो वहां पर statement गलत होती है तो यहां पर statement यह गलत है civil cases नहीं criminal cases को भी समभालती है यह याद रखना समझाया दूसरा है अब यहां पर आपना जो है मतलब काफी स्टुडेंट इसको ऐसे मत समय लेना कि हां only word आया तो गलत ही करना है ऐसा नहीं होता जरूरी नहीं है मैंने आपको पहले बताया है कि only word आया तो गलत हो जाएगा पहले statement पढ़नी है और उसके बाद देखना है कि हां उस statement के related यह statement गलत भी हो सकती है सही भी हो सकते है जो भी है समझाया तो answer number क्या बनेगा जी second only is the right one gram नेया लेया एक्ट अगला बताओ next question is legal equality equality before law rule के आगे सब बराबर है कानून के सब बराबर है यह हमने ब्रिटेन के constitution से लिया था and equal protection of law जो हमने लिया था USA और यह given है आपका article 14 के अंत्रका given है समझाया 13 की बात करते हैं तो यह judicial review की बात आती है यहां पे judicial review मैंने बहुत बार आपको question समझाया है एक word होता है judicial review निया एक समिक्षा एक word होता है रिवाइजरी jurisdiction एक word होता है रिवाइजरी jurisdiction दोने में confusion नहीं लेनी है आपको रिवाइजरी jurisdiction आर्टिकल 137 में आता है जुडिशियर रिव्यू अंडर आर्टिकल 13 में आता है दोनों आपके supreme court के अंत्रकत आते हैं क्लियर हो गया अब बात क्या होती है जुडिशियर रिव्यू की जब हम बात करते हैं यह जुडिशियर रिव्यू की जब हम बात करते हैं तो इस word का मतलब यह होता है कि supreme code किसी भी जो हमारे देश में कानून लगा हुआ है उसको देखती है और उसको बताती है कि यह आनिकता है या नहीं है तो constitutional unconstitutional बताना वो जुडिशन रिव्यू का पाट आता है लेकिन रिवाइजरी जुरुजिक्षिन का मतलब क्या होता है इसका मतलब यह होता है सुप्रीम पोर्ट ने कोई क्लियर आर्टिकल 17 की बात करें और डिसकस कर चुके अभी हम आर्टिकल 26 यह रिलिजन के लिए राइट आता है आपका और इसमें 26 में हम बात क्या करते हैं कि आप अपने institutions को manage कर सकते हैं आप जो है और अपने जितने भी धर्म के affairs जो भी होते हैं कोई बात चीत है या कोई भी आपके दिमाब में चीज़ चल रही है वो आप इसमें कर सकते हैं क्लियर यह मूवेबल और इमूवेबल प्रपरटी को ओन कर सकते हैं और लेकिन यह सारा काम जब आप करेंगे अकॉर्डिंग्स विद दा लौ कानून के दाइरे में रहके आपको करना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि धर्म है और धर्म के लेटेटर आप कुछ भी कर दो कानून के धायरे में कानून ने बहुत सारे धायरे बनाए हुए हैं धर्म के लिए भी और उस तरीके से आप कर सकते हैं तो दिस इस वेरी इंबॉर्टन क्लिया अंसर नंबर की है तो यहां पर देख लिए जिए इक्वालिटी बिफोर लॉव जो स्टेट्मेंट थी इसका मतलब क्या है कानूं की आइज में कानूं की आंखों में सब बराबर है दूसरा वर्ड है इकल प्रटेक्शन ओफ लॉव मतलब सबको एक ही तरीके से ट्रीट किया जाएगा और समझाया डैट मिस एपल और ओरेंज जी आर नॉट दा सेम थर्स इनको सेम प्रविजन दी हैं डिस्वांटे सेक्शन ओड़ सोसाइटी को और प्रपर तरीके से मतलब इकल प्रटेक्शन अगला कोशन बताई है को इस इस पॉंसिबल फॉर दा एडमिस्टेशन ओफ ए यून टेरिटरी विच दू नॉट है दियर ओन लैसेटिटिव असेम्बली मतलब जहां पर विधान सबा नहीं है और उस विधान सबा की जो देखरेक होती है और मतलब जहां पर विधान सबा पर देखरेक की यून टेरिटरी को संभालता कौन है और उसको संभालता है प्रेजडेंट आंसर नंबर D क्योंकि इसके गंट्रोल में होती है बट प्रेजडेंट क्या करता है नॉमिनेट कर देता है मेंबर्स को लेटरिटीन गवर्नर को एडमिस्टेटर्स को answer इसमें क्या बनेगा D यह चो चीज होती है यह responsible राष्टपती होता है क्योंकि जब भी आपके states में बात करें यह सब चीजों की बात करें तो आपके देश में लगता क्या है president rule लगता है और जो president है वो head of the state भी कहा जाता है उसको सारा काम राष्टपती के हाथ में होता है यह जयाद रखना है राष्टपती पीछे से काम कर रहा होता है लेकिन बात यह है कि उसने अपने लोगों को पॉइंट कर रखा है वहाँ पे तो answer number क्या बनेगा D is the correct answer राष्टपती is the right one और यह हो गया जी आपका part तो answer number D is the right one answer number D यहाँ पे देख लिए जे union territory की बात कर रहे थे यह सारी की सारी union government द्वारा आपकी handle करी जाती है और इसमें unitary relationship होता है कहने का मतलब सारा control किसके पास हो गया central government के पास हो जाता है सारी power center के पास आती है president जो होता है वो आपका executive head होता है union territory का union territory जो है आपके administration करी जाती है वो administrator द्वारा करी जाती है जो के आपका appoint किया जाता है राष्टबती द्वारा और union territory smaller in area वगेरा यह वो सब चीज़े आती है clear होगे आप लोगों को यह याद रखना है point तो यहाँ पर state की बात आती है state एक administrative division है और उसकी अपनी एक government होती है federal relationship को maintain करके रखती है मतलब अपनी पावर्जायन की clear होगे आप लोगों को और यह head of the state जो है वो आपका कौन होता है that is constitutional head of the state governor होता है state जो administration करी जाती है वो आपके chief minister दवारा करी जाती है जो लोगों दवारा चुना जाता है और area बहुत बड़ा होता है और इसके पास autonomy होती है कानून बगारा बनाने की clear तो यह याद रखना this is very very important part clear होगे आप लोगों को yes तो again एक बार एक बार दवारा कोशन पढ़ लेते हैं कोशन क्या गया रहा है who is responsible for the administration of a union territory which do not have their own legislative assembly देखे एक चीज़ मैं आपको बदाता हूं इस कोशन कोई अंदरगत यहाँ पे हमें answer change करना पड़ेगा देखे answer change करने का मतलब क्या है देखे एक्चुली control जो है वो left-hand governor जा फिर आपका administrator का रहता है ठीक है एक्चुल control बट यह इनको पॉइंट कौन करता है आपका राष्टरपती करता है पॉइंट समझाया तो इसका जो answer हम change करेंगे वो a option के साथ change करेंगे responsible administration के लिए कौन है वो आपका left-hand governor जाने की administrator ही होता है तो यह point होता है राष्टरपती द्वारा तो हम टिक करेंगे आपका a option यहाँ पे हम a option को टिक करेंगे यह याद रखना येस answer number one चलिए जेगर answer बताईए IPC जो है Indian Penal Code के अंतरगत जो हमारी community है LGBT that is lesbian, gay, bisexual clear, transgenders यह community के अंतरगत इसमें Supreme Court ने यह section को scrap off कर दिया है तो यह कौन सा section जो है scrap off किया गया था यास बताईए जी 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 यह आपका IPC section 377 जो है इसको हमने हटा दिया था answer number one is the correct answer answer number one एक question लिखिये एक question लिखिया मुझे बताएंगे 498 section क्या है आप मुझे यह question का answer बताईए 498 section क्या है यह मुझे comment section में लिखिये बताना answer जो भी आपका होगा 377 अगला बताईए next question देखिये जी क्या गयता है which is a tool of the executive control to enforce administrative accountability मतलब क्या है कि जवाब देही प्रशासिक जवाब देही को लागू करने के लिए कार्यकारी नियंतरन का कौन सा उपकरण है मतलब सीदी सी बात यह है executive का मतलब क्या होता है कि चीजों को लागू करना जैसे कि हमारे देश में legislature कानून बनाते है executive क्या करते है उस चीज को implement करवाते है तो executive ने तो implement करवानी है उस चीज को लगाना है पॉंट समझाया तो उस चीज को control रखने के लिए administrative accountability के लिए टूल कौन सा है तो वो है आपका appointment and removal क्योंकि देखिए लागू करवाने का मतलब क्या हो गया चीज को लागू करवाने का मतलब executive उसका control कैसे होगा appointment और removal से जैसे कि हमारे देश में bureaucracy है UPSC students जब आपका UPSC clear करके जाते हैं तो appointment की जाती है और उनका हटाया भी जाता है तो वो क्या है executive control और वो administration में है क्योंकि वो जाके आपकी एक state में एक district में वहाँ पे बैठेंगे और अगेन उस state की उस district की चीजों को वो संभालेंगे तो obviously बात है तो this is the accountability पाइट समझाया इसमें जवाब देही है उनको appoint कर दिया राष्टरपती ने राष्टरपती ने appoint करके बेज दिया और वहाँ पे जब वो काम कर रहे है तो जवाब देही किसको है executive को जवाब देही है जो भी वो गलत करेंगे या सही करेंगे वो सारी चीज़े उनको पता चलती चली जाएंगे आगे आगे पता चलती जाएंगे तो ब्यूरोक्रेसी में executive control यही होता है तो वो होता है आपका appointment and removal तो answer number D is the correct answer answer number D बाकि आपको पता है UPSC Union Public Service Commission ऐसी State Public Service Commission है और इनके जो members होते हैं UPSC के 6 साल के लिए appoint होते है 65 साल इनकी retirement age होती है यूपियसी की members की बात कर रहा हूं clear otherwise UPSC is the independent body और किसी को जवाब देही नहीं है और UPSC के जो chair person होंगे राश्टरपती पॉइंट करेंगे members को राश्टरपती पॉइंट करेंगे 6 साल का कारयकाल retirement age 65 यह सब पता है आपको चलिए अगला answer बताईए according to our constitution India is A हमारे सविधान के according जो भारत देश है वो क्या है हमारे सविधान के according भारत देश जो है वो आपका एक secular state है answer number B secular का मतलब word क्या है धरम निर्पिक्ष इस word का मतलब क्या है बहुत गहरा word है यह secular word का मतलब यह है कि देश जो है country जो है आपके किसी धरम को नहीं मानता किसी भी religion को नहीं मानता पॉंट समझाया but हम सभी धरमों की क्या करते है respect करते है कि country का अगर आप कोई भी है हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, कोई भी है तो आप क्या करते है आप कहीं पे भी जाएं क्योंकि हमारी धरमिक सवतंतरता है आप मंदिर में माथा टेकें गुर्दवारा में माथा टेकें मस्जिद में माथा टेकें और जो है आपका जो है ये चर्च में जाएं आपके उपर कोई मनाई नहीं है point समझाया हमारा देश ये नहीं कहेगा कि हिंदों के धरम को अपनाओ जा हिंदों का तेहार मनाओ ऐसा नहीं कहेगा कि मुस्लिम के तेहारों को मनाओ ऐसा नहीं कहेगा सिखों के तेहारों को मनाओ या किसी भी धरम के तेहारों को मनाओ point समझाया हमारे धर्म में हमारा देश ये बोलता है कि हम किसी धर्म को नहीं मानते बट हम सभी धर्मों की रिस्पेक्ट करते हैं ये वर्ड जो है इस वर्ड का मतलो होता है सैकुलर अंसर नंबर B is the correct answer सैकुलर वर्ड जो है ये कहां पर लिखा गया था प्रियम्बल में लिखा गया था प्रस्तावना में लिखा गया था जिने हम कहते हैं प्रीफेस अफ दा कंट्री प्रीफेस अफ दा कॉंस्टिशुशन इसमें तीन वर्ड एड किये थे वो कौन-कौन से थे सोशलिस्ट जाने के समाजिक सेकुलर जाने के धरम निरपेक्ष पंतर निरपेक्ष और इंटीग्रीटी इंटीग्रीटी क्लियर होगा आप लोगो यहां पर यह जो वर्ड एड किया गे थे 42nd Amendment Act 1976 द्वारा जो है इसको एड किया गया था तो अंसर इसमें क्या बनेगा आपका B is the correct answer that is secular state is the right one secular state clear होगे आप लोगो और एक चीज़े में आपको बता दू हमारे एक word आता है secularism secularism जो है आपका इसको basic structure of the Indian constitution में डाला गया था basic structure की जो बात करी थी हमने वो तो बात करी थी केशम नंदा भारती case versus state of Keral 1973 में करी थी लेकिन secularism जो है वो basic structure है यह हमें पता लगा था s.r.bhomai case में s.r.bhomai case versus union of India 1995 कि secularism जो है वो basic structure of the constitution में आता है clear हो गया तो यह word है जी आपका इंडिया secularism in India सभी धर्मों के respect चलिए अगला question बताईए this is very important again simple question है simple इसलिए क्योंकि अब आपको आता होगा यह question question देखिए जो writ issue करी जाती है आपकी higher court द्वारा वो higher court कौन से हो सकती है high court भी हो सकती है supreme court भी हो सकती है और higher court क्या कहती है कि जो आपका higher court क्या कहती है अगर lower court के पास कोई case हो कि वो उनकी jurisdiction में नहीं आता उनके शित्रा दिकार में नहीं आता that means अब lower court इसचीज का decision नहीं सुनाएगी decision हम सुनाएगे हम मतलब आपकी higher court सुनाएगी तो इस चीज को क्या कहते हैं इस चीज को हम क्या कहते हैं prohibition कहा जाता है answer number B जहां से समझे क्या कह रहे हैं higher court जो है वो lower court को कह रही है कि आपकी power में नहीं आता हम ये चीज का decision खुद सुनाएंगे तो जब हम decision सुनाएंगे तो वो आएगा आपका prohibition के अंतर का देखने को आपको मिलेगा एक word होता है जब आपकी जो lower court है आपकी जा आपकी higher court जो है आपकी clear जो आपकी higher court है आपकी चाहे वो high court है चाहे वो supreme court है lower court ने कोई decision दे दिया lower court ने कोई decision दे दिया चीक है और इस decision को इस decision को आगर आपने खतम करना है लोट कोट से उठा लिया गया और किसने किस के पास आ गए आपकी हाइर कोट के पास आ गया पूंट समझ आया और इस केस में गुए आपको बताया है लोर कोट ने डिसीजन दे दिया था और उसका डिसीजन केंसल कर दिया और सारी पावर किसके पास लागी हाइर कोट के पास आ गी decision कर दिया और सारा decision यह सुनाएंगे and that is called territory दो वर्ड है चलता चलता केस आ जाना higher code के पास prohibition decision दे दिया और उसको cancel करना और वो होता है आपका that is territory यह याद रखना हीबेस corpus का मतलब क्या होता है हीबेस corpus का मतलब होता है you have a body मतलब अगर आपके fundamental right आपसे violet हो जाएं चीन लिए जाएं तो आप कहां पर जाएंगे high court या supreme court जाएंगे under article 32 और वो आप पेश करेंगे आपका जो case होगा वो that is the habeas corpus के दोरान एक word है mandamus mandamus का मतलब होता है activate करना like for example को government authority है आपकी government official है वो काम नहीं कर रहा अगर वो काम नहीं कर रहा तो उसके against हम रिट फाइल कर सकते हैं और यह mandamus में आता है तो सरकार जो भी court है उसको कहते है activate होने के लिए बोलते भाई इसका काम कर तो क्या कर रहा है ठीक है तो यह activate होने के लिए बात करती है और यह रिट हम राष्टपती जा गवरनर के against नहीं लगा सकते क्योंकि they are the highest authorities clear prohibition मैंने आपको बता दिया क्यूव रंटो का मतलब होता है what is your authority what is your authority like for example like for example अगर कोई एक government office है जहां पे a person की promotion होनी थी और b person भी promotion की race में था तो उस जगह का head मैं हूँ अब मुझे सरकार बेजेगी की a को promote कर दिया जाए a को भी एक चिठ्थी आएगी कि हाँ तुम promote हो चुके हो अब मैंने सरकार की जिठ्थी को reject कर दिया और मैंने b को promote कर दिया a की जगह पे अब a वाला person जो है वो मेरे against case फाइल करेगा और सरकार मुझे से पूछेगी की what is your authority किसके according q वरंटो के according ये द्यान रखना ये statement है ये so q वरंटो ये वो सब चीज़े आपको पांच रिट है पांच की पांच रिट मैंने detail में आपको समझा दिया यहाँ पे अब बात यहां पे करते है यह रिट वर्ड कहां से लिया है हमने ब्रिटेन के constitution से हमने यह वर्ड लिया है ब्रिटेन के constitution से पॉलिटिकल डेमोक्रेसी बना के रखते हैं, पार्थ्री को हम क्या कहते हैं, मेगना काटा ओफ दा इंडियन कॉंसिशन कहा जाता है, पॉंट समझ आया, अब फंडामेंटर राइट को बचाने के लिए रिट इशू करी जाती है, अब अगर मैं सुप्रीम कोर्ड की बात करता हूं, तो अंडर अटिकल 32, अगर हम हाई कोर्ट की बात करते हैं, तो हाई कोर्ट में आपका जो रिट होती है, वो 226 में होती है, जहां पे आपका फंडामेंटर राइट के लिए भी बात आती है, और आपके Legal Rights के लिए वी बात आती है हाइकोट में हम Fundamental राइट के लिए भी जा सकते हैं हम उसमें Legal राइट के लिए भी जा सकते हैं अगर Fundamental राइट के लिए भी जा सकते हैं और हमने Supreme Court में जाना है अंटर आर्टिकल 32 जा सकते है सीधा पर power सबसे जादा किसकी होगी high court की क्योंकि उसमें legal right की power भी देखने को मिल रही है तो answer number क्या बनेगा जी आपका C is the correct answer चलिए जी एकला answer बताईए next question बताईए forest जो हमारे देश में है एक subject है ये 7th schedule में लिखा गया है कौन सी list में पहली बात तो मैंने आपको बताया हुआ है जो schedules होते हैं अनुसूचियां होती है ये देश की governance करने में आपको मदद करती है और schedules जो है governance करने में और जो 7th schedule है जिसमें आपका powers को distribute करने की division करने की बात करी गई है center, state और concurrent list बात करी गई है यहाँ पे powers को division, distribution करने की बात करी गई है और यह forest जो आता है आपका वो आता है concurrent list में समवर्ती सूची में union plus state मिलके कानून बनाती है यहाँ पे क्योंकि अगर union की बात करते हैं union list में center कानून बनाती है state list में state कानून बनाती है concurrent list में दोनों मिलके कानून बनाती है यहाँ पे 7th list में clear और यहाँ पे concurrent list जो है वो forest concurrent list के अंतरगत आता है जिसमें दोनों मिलके कानून बनाएंगे concurrent list का जो idea है वो हमने कौन से सविधान से लिया था Australia के constitution से हमने ये चीज़ बोरो करी थी एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा मैं कि forest को हमने concurrent list में डाला था पहले ये state list का subject होता था फिर हमने concurrent list में डाला 42nd Amendment Act 1976 के according clear 42nd को हम और क्या कहते है mini constitution of India भी कहा जाता है 42nd के according हमने 5 subject को change किया था state list से concurrent list में और वो 5 subject क्या थे forest था education था weight and measures था clear administration of justice था और एक था protection of wildlife protection of wildlife and animals wildlife and animals तो ये सब चीज़े जो बात आई थी वो concurrent list के अंदर का देखने को मिली थी 5 subject हमने state list से concurrent list में डाल दिये थे तो answer इसमें क्या बनेगा D is the correct answer answer number D अगर कोई चीज ना center में लिस्ट में हो ना state में हो ना concurrent में हो तो उसको हम डाल देते हैं और इसमें सारी पावर वो आ जाती है पार्लेमेंट के पास center government के पास आ जाती है अगर कोई भी लिस्ट में वो कानून ना बना हो तो वो हम सीदा का सीदा डाल देते हैं आपका रेजुडरी लिस्ट में और उसमें center union जा पार्लेमेंट कानून बनाती है यह याद रखना इस इस वेरी इंपॉर्टन पॉइंट चलिए एक लांसा बताईए दसवी अनसूची जो है हमारे सविधान में वो किस चीज के लिए बात करते हैं यह दो सबको पता होगा दसवी अनसूची जो बात करती है वो बात करती है एंटी डिफेक्शन लौ के बारे में दल बदलने की विरुद्ध कानून के बारे में जिसमें हमने 52nd Amendment Act 1985 किया था कि कोई भी जीता हुआ परसन अपना दल नहीं बदल सकता अनलेस दो बटा तीन लोग जो है उठके एक पार्टी से दूसरी पार्टी में नहीं जाते कॉइंट समझाए आप लोगंको डिफेक्शन और अन्टी डिफेक्शन लौ अन्टी डिफेक्शन लौ फिफ्टी सेगंड अमेंडमेंट एक्ट को स्ट्रॉंग करने के लिए आपका 91st Amendment Act 2003 भी किया गया था इस चीज़ को स्ट्रॉंग करने के लिए जिसमें परधान मंत्र अपनी मंत्री परिश्यद में कितने लोग रख सकता है 15% ओफ लोग सबा सीटे रख सकता है ऐसी ही स्टेट का जो सीएम होगा अपनी मंत्री परिश्यद में विधान सबा के 15% सीटे रख सकता है यह याद रखना answer number one is the correct answer election commission independent body है आर्टिकल 324 में लिखा गया था छे साल के लिए पॉइंट किया जाता है अगेन six year 65 is a retirement age election commission of India जो होता है वो सभी election करवाता है जैसे कि आपका प्रेजिदेंट का वाइस प्रेजिदेंट का लोग सबा का राजय सबा का assembly का और council का सब के election कौन करवाता है election commission of India स्टेट election commission जो election करवाता है वो पंचायत और municipality का करवाता है सिर्फ यह याद रखना independent body है किसी की उपर dependent नहीं होती finance commission की अगर मैं बात करता हूं तो वो article 280 में देखने को मिलता है जिसका में काम क्या होता है विवाजन करना पैसे का सेंटर और स्टेट में विवाजन करना चाहे वो टेक्स की बात आए चाहे वो ग्रांट की बात आए तो वह सेंटर सेट में डिवाइड करनी वह article 280 में finance commission करवाता है यह याद रखना backward class of the society backward class of the society को बनाने के लिए आपका अगेन अर्टिकल 340 के according बनाया जा सकता है इसमें सारी powers जो होती है वो राश्ट्रपती के हाथ में होती है तो answer number one is the correct answer defection is the right one defection चलिए जगलान से बताएए अगला बताएए public interest litigation यह कहां से originate किया गया था यह कहां से originate किया है और हमारे देश में लगाने वाला कौन है हमारे देश में इस चीज को लगाने वाला कौन है बताएए अंसर इसका अब इसमें ध्यान से समझेए public interest litigation word का मतलब क्या होता है public interest litigation का मतलब होता है कि public interest देखना है पब्लिक इंट्रेस्ट का मतलब एक लाज नंबर ऑफ जिसमें लोग इंवॉल्ड होते हूं देखे ध्यां से समना है एक होता है फंडामेंटर राइट यहां पे एक इंडिविजुल की बात आती है इस इस इंडिविजुलिस्टिक कंसेक्ट मतलब आपके फंडामेंटर आप सुसाइटी को लेके चल रहे हो अगर मैं बात करूं टेरर्रिजम की तो वह एक व्रक्ती की उपर बात ने चले between में appreciate की बात करें तो एक विमेन वर्ग को बात करें कि women work बहुत बड़ा है हमारे देश के अंतरगत clear हो गया आप लोगों को yes road safety की बात करें कोई construction हो रही है उसके हमें क्या नुकसान हो सकते हैं उस construction से so these subjects are included in the that is in the public interest litigation और ये चीज़ हमने बोरो करी है कहां से यूएसे से बोरो करी है answer number c is the correct answer हमारे देश में इस concept को लगाने के लिए जो पहले परसन थे डैड़ वास पी अन भगवती so he was responsible for this इंडिया में public interest litigation answer number c is the right answer बाकी आपको पता है यूएसे से फंडामेंट राइट भी ले रहे हैं independence of judiciary judicial review का concept clear preamble का concept written constitution का concept यह हमने यूएसे से लिया है Canada से मैंने आपको बताया था federation with strong center की बात करी गई है और स्टेलिया से concurrent list की बात करी गई है UK के सविधान से parliamentary form of the government की rule of law की रिट वर्ड का by camera legislature का यह सब वर्ड जो है हमने इन सविधान से यूज़ करें हुए है answer number c is the correct answer answer number c चलेजे अगला कोशन बताईए कि अगला कोशन बताईए कि नेक्स कोशन इस कि 73rd amendment act 73 संशोधन एक्ट जो हुआ है वह एक्ट क्या करता है कि पंचाइती राज institution को promote करना है हमारे देश के अंत्रगत तो इसमें कौन-कौन सी provisions जो है आती है और कौन सी provisions नहीं आती तो point number one देखते है कि क्या कहता है point number one the constitution of the district planning committee जिले के अंदरगत planning committee बनाना यह आपका municipality के अंत्रगत आता है इसको हमने add गया था 74th amendment act 1992 के according जो implement हुआ था 93 में clear तो इट मेंज इस इस नॉट included इन पंचाइती राज institution दूसरा point देखिए state election commission हम बनाएंगे जो के पंचाइत election के पंचाइत के election करवाएगा पांस साल के लिए कारागाल होता है उसके बाद है election करवाता है यह बिल्कु सही है state finance commission हम बनाएंगे जिसमें पैसा विवाजन करने की बात करेगा यह तो यह भी आपका point सही है तो मतलब दूसरा और तीसरा option आपका सही है answer number c second and third option is the correct one second and third option clear होगे आपनों को तो पहला option गलत है दूसरा और तीसरा सही है 73rd amendment act की बात करें 1992 में लगा लेकिन implement कब हुआ था 93 में पंचायत के लिए 29 subject की उपर कानून बना सकती है पंचायत 11 schedule में लिखा गया है और part 9 के अंतरगत यह लिखा गया है पंचायत के लिए this is very important point clear हो गया पंचायत की बात करें organization of village पंचायत को बनाने का power जो होती है directive principle of state policy में article 40 के अंदरगत आती है कि state बना के देगी एक state के अंदरगत पंचायत वो बना के देगी पंचायत की बात करते हैं पंचायत राज institution की बात करते है आर्टिकल 243 एस लेके ओ तक आपके आर्टिकल्स हैं पंचायती राज institution के पंचायती के बारे में बात करते हैं तो यहां पे आपके देश में जो है यहां पे पंचायत नहीं देखने को मिलती दिल्ली में भी पंचायत नहीं देखने को मिलती पहली पंचाय नागोर डिस्टिक में स्टार्ट करी गई थी नागोर डिस्टिक राजासान में दूसरी आपकी आंध्रापरदेश में हमारे देश में तीन लेवल के उपर जो है रवंत राय कमेटी ने ही 57 में बोलाता कि पंचायत कौन 300 में डिवाइड करेंगे विलेज पंचायत, ब्लाक समती, जिला परिशत जो हमारे देश में देखने को हमें मिलता है और इन में से एपेक्स अथारिटी जिला परिशत जिसको हैंडल कौन करता है डिस्टिक कलेक्टर ह देखने को हमें मिलता है 24 अपरल पंचायती राज डे चलिए एकला अंसर बताईए पाकिस्तान को एक डूमीनियन बना दिया गया था अलग जो है डूमीनियन बना दिया गया था डूमीनियन का मतलब यह है कि जब तक कस्विदान नहीं बनेगा तब तक अंग्रेज जो है इसको हैंडल करेंगे यह बात करी गई थी आपकी यहां भी ठीक है तो डूमीनियन का मतलब यह होता है अब नाउधा पार्टी सेपर डूमीनियन पाकिस्तान को बनाया गया था 14 अगस्त 1947 को बनाया गया था क्यूंकि अगर आपको याद होगा 3 जून 1947 हिस्ट्री का पार् प्लाइगरांड अफ दो इसके अकॉर्डिंग क्या किया गया था कि हमारा देश इंडिया आजाद होगा 15 अगस्त 1947 को और उससे एक रात पहले 14 अगस्त को पाकिसान को बवाजित कर दिया जाएगा और देश के बीच में एक लाइन खीच दी जाएगी रैडड क्लिफ ला पाकिसान वर्ड जो दिया था हमें किस ने दिया था पाकिसान वर्ड वाज इवन बाई चौदरी रहमत अली चौदरी रहमत अली ने जो है यह वर्ड हमें बताया था इसमें वर्ड का मतलब क्या है पी ए इस पंजाब क्लियर और के इस कश्मीर आई एस इस सिंद और टी ए एन इस बलूचिस्तान तो दीज आर दा वर्ड्स दीज आर दा मुस्लिम प्रोविंस जिसमें इनको कंबाइन करके पाकिस्तान वर्ड यूज कर दिया गया था क्लियर हो गया आप लोगों को तो अंसर नंबर ए इस दा करेक्ट अंसर फुर्ट इन ऑगस चलिए अगला अंसर बताईए अगला अंसर बताईए यह अभी मैंने उनिस सो सेंतालिस को इन्हों ने एटली डेक्लरेशन दी थी और इसने बोला था कि हम इंडिया को आजाद करेंगे 30 जून 1948 को आजाद करेंगे पर बाद में 20 फरवरी के बाद आपका तीन जून का प्लाइन आ गया था और उसके बाद बाद कर दी गए थी कि नहीं इंडिया को हम 15 गस को ही अजाद करेंगे यह सब पता होना चाहिए आपके दिमाग में बैबल जिसने शिमला कॉंफरेंस कराई थी फेल होगी थी करजन वो ही है जिन्होंने बेंगॉल पार्टिशन किया था और 16 अक्तूबर 1905 को और फिर उसके बाद बेंगॉल पार्टिशन कैंसल हो गया था 1911 में यह सब पता है आप लोगो अंसर नंबर डी ठीक है अंसर नं चेर पर्सन की अगर मैं बात करता हूं तो वो तो थे बीम राओ अंबित करजी पॉइंट समझ आया लेकिन यहां पर सलहाकार की बात आ गई है तो वो कौन थे बी एन राओ तो अंसर इसमें क्या बनेगा डी तो कॉंसलिशन अडवाइजर कौन थे बी एन राओ थे अंसर क्या बनेगा डी इस दा करेक्ट अंसर एक पर्सन का नाम आता है मन रॉय मन रॉय वो पर्सन है जिनों ने हमें आइडिया बताया था सविधान का तो गन्फ्यूज मत कर लेना एम और बी में कन्फ्यूज मत कर लेना चीक है इस बी एन राओ क्लियर दिस इस कॉंसिशन अड एमन रॉय ही वाज गिवन दा आइडिया आफ कॉंसिटूशन यह याद रगना इंपॉर्टन पार्ट है अंसर नमबर दी हमारा सविधान जो बनने लगा था वो 9 दिसंबर 1946 को जब पहली मिटिंग थी और 26 नवंबर 1949 को हमारा सविधान बन गया था 26 नवंबर को हम सविध थे 389 मेंबर से जिनमें 15 महिलाएं थी ग्यारा सेशन हुए थे आपके प्रॉपर दरिश के डिसकर्शन के सचिदा नंज सिना जी को प्रेजिडेंट बना दिया गया था कॉंसिशन असेंबली का 9 दिसंबर को ही फिर 11 दिसंबर को आपके पर्मानेट प्रेजिडेंट बना दिया गये थे डॉक्टर राजंदर परशाद जी को बना दिया गया था सचिदा ना सिना जी को इसलिए बनाया गया था को कि सीनियर मोस्ट मेंबर थे आपकी पूरी कॉंसिशन असेंबली के लाग अगला बताईए और यह बड़ा सिंपल गोश्टन है दो सेशन के बीच मे कितना गया हो सकता है आपका दो सेशन के बीच में मैक्सिम्म गया भूसकता है छे महीने अंसर नumre b is correct answer छे महीने से एक कोशिन ओर आता है कि एक बिल की life कितनी होती है छे महीने पॉइंट समझाया जब बिल खतम हो जाता है तो राश्टर पती चाहें तो समन कर सकते हैं बुला सकते हैं दोनों सेशन को और ये समन करने का काम होता है प्रेजिजेंट का अगर वो joint sitting करना चाते हैं राष्टपती तो joint sitting करवाते हैं दोनों सदन को इकठा बिठाते हैं लोगसबा और राजय सबा को इकठा बिठाते हैं और इसमें chair person कौन होता है speaker of the लोगसबा, speaker of लोगसबा इसा chair person अगर speaker absent हो तो dpd speaker बैठ जाते हैं यह याद रखना और joint sitting में जो bill pass होता है वो आपका साधारन बहुमत simple majority से bill pass होता है यह याद रखना ठीक है session को start करने का process राष्ट्रपती के पास होता है बंद करने का process भी राष्ट्रपती के पास मतलब समन भी करेंगे और खतम भी session को यही करेंगे कौन राष्ट्रपती और अगर मैं बात करूं आपसे की अगर ऐसा भी कोशीन आ सकता है कि जब राष्ट्रपती पार्लेमेंट को मिलते हैं तो दो मीटिंग होती है उसके मीच में मैक्सिमम गैप केतना हो सकता है उसके बीच में मैक्सिमम गैप भी छे महीने का ही हो सकता है यह आपको याद रखना है answer number b is the correct answer answer number b छे महीने नेक्स बढ़ाईए नेक्स बढ़ाईए इनमें से ऐसी कौन सी चीज है जिसका particular proper तरीके से article है सविधान के अंत्रगत किसी एक particular article में उसका वर्नन किया गया है UPSC की अगर मैं बात करता है तो UPSC नहीं है पबलिक सर्विस कमिशन की बात होती है जो के आपकी बात करते है 315 और से लेके 322 तक बात करते है पॉइंट समझाया 315 से लेके 322 तक clear Central Vigilance Commission भी 1964 में बना था संथरन कमेंटी की recommendation से अलड़ी मैं बता चुका हूं आपको यूमर राइट्स यह 1993 में बनाया गया था और 10 December is a national human rights day human rights day celebrate करते हैं 93 में आपके human rights commission की बात करी गई थी यहां पे union public service commission के लिए exact कोई आर्टिकल नहीं है public service commission के लिए आर्टिकल है 315 तो अंसर इसे में क्या बनेगा election commission of India so this is particularly given in the article देखे वो question जो था अभी वो यह question था कि आर्टिकल बताना है अब चीजों का वर्नन तो सभी कही किया हुआ है लेकिन आर्टिकल तो हमारा इसमें हम सिरफ supreme court जा सकते हैं आपको लोर कोड में जाने की जुरूरत नहीं है और वो आता है कि इसमें रिट की jurisdiction में देखने को आपको हम बिलता है रिट को ध्यान से समझते हैं को ध्यान से समझते हैं बिलकुल बचे आप लोग समझे कुए हैं जो मैं मैंने यहां पर टिक गल्दा कर दिया था येस और इसमें हम सिरफ supreme court जा सकते हैं रिट के अंदर हम सुप्रीम कोड भी जा सकते हैं हम लोर कोड भी जा सकते हैं पॉंट समझाया तो यह नहीं बनेगा हम यह बोल क्या रहा है कि आपको लोर कोड में जाने की जुरूरत नहीं और इसमें ध्यान रखना कि union territory जो word है वो include नहीं होता union territory word include नहीं होता क्योंकि union territory are directly controlled by the that is by the president और वो administrator को appoint कर देते हैं वहाँ पे तो अगर center state के जगड़े solve हो रहे है state और state के जगड़े solve हो रहे हैं तो it means यह क्या कर रहा है federal character of the constitution को maintain करके रखता है रिट मेंने आपको detail में समझाया था affiliate highest court of appeal आपकी supreme court है advisory supreme court advice किसको दे सकती है राष्टपती को दे सकती है राष्टपती की उपर यह चीज़ binding नहीं होती under article 143 clear यह यादर ना answer number a answer number a who is the first law officer of the country पहला law officer country का कौन है इन में से first law officer कह लो legal officer कह लो ठीक है and he is not related to the law ministry and he is attorney general of India attorney general of India attorney general of India article 76 में लिखा गया है इसको बनने के लिए जो supreme court के judge की requirement होती है वो ही same चाहिए that means भारत का देश नागरित होना ही चाहिए पांस साल high court के judge के experience 10 साल जो है आपको जो है एक advocate के experience होना चाहिए तो ये चीज़े चाहिए होते है इसको attorney general क्या करता है ये law officer इसी लिए कहते है legal advice provide करता है running government को running government को legal advice provide करता है law बनाने के लिए advice provide करता है ये ये पार्लेमेंट में जा सकता है बैठ सकता है discussion कर सकता है बोल सकता है anything तो बट वहां पर ये सिर्फ और सिरफ जो है vote नहीं कर सकता क्यूं क्यों क्योंकि he is not the member of the लोगसभा और राजसभा और पार्लेमेंट ये याद रखना है जब भी government के उपर case होता है और वो case आपका civil case हो तो civil case में बचाता कौन है attorney general of India ही बचाता है हमारी government को ध्यां रखना है criminal case में कोई भी कोई सुरवाई नहीं है कोई बचाता नहीं है ये कौन attorney general of India और ये full time member नहीं होता आपका government of India का ये अपनी private practice कर सकता है लेकिन वो private practice के अंतरकत क्या होगा कि ये case जो होगा वो running government के against नहीं लेके आ सकता मतलब government के case case नहीं लड़ सकता ये उनके लिए case लड़ता है उनके against नहीं लड़ सकता ये याद रखना clear होगे आप लोगो तो answer number B is the correct answer और इनकी help के लिए solister general होते हैं याद रखना clear so guys ये थे आज की lecture के अंदर question I hope आपको lecture अच्छा लगा होगा lecture अच्छा लगा है तो like और share कर दीजिए बाकि जो भी updates होंगे वो आपकी telegram channel की उपर आपको मिलेंगे डॉक्टर विपन गोईल के नाम से मेरे साथ यहां पर 1,40,000 प्लस बचे जुड़े होए हैं तो आप भी आखे जुड़ सकते हैं आप मुझे Instagram की उपर भी follow कर सकते हो और कोई paper हो exam हो doubts हो आप मुझे यहां पर send कर सकते हैं first question से yes first general elections was held in India during जो पहले elections थे आज इस particular lecture में जो हम discuss करेंगे ना ऐसे points डिसक्स करने बाले हैं जो आपको आते होते हैं लेकिन आप उसी उसको पढ़ने में इग्नोर करते हैं यह थोड़ा पूछेगा समझाया तो वो points आज हम discuss करेंगे particular तो देखे जी पहले general elections जो हैं आपके कब देखने को आपको मिले थे तो exact date is 25 October 1951 से लेके 21 February 1952 तक यह आपके प्रॉपर तरीके से जो है elections देखने को आपको मिले सो अंसर इसमें क्या बनेगा C is the correct answer 1951 52 is the correct answer yes answer number C is the right answer elections की बात आ जाती है तो जब elections की बात आगी आपका एक election commission of India है और एक आपका state election commission है election commission of India सारे election करवाता है president vice president state legislative assembly council लोकसभा राज्यसभा सबके election करवाता है यह लेकिन state election commission जो है आपका सिर्फ पंचायत और municipality के जो है elections करवाते हैं this is important one clear elections की बात करते हैं आपके article आपको बता होगा 324 जो election commission of India का बात करता है election commission of India जो होते हैं वो 6 साल के लिए पॉइंट के जाते हैं retirement is 65 राष्टपती यह पॉइंट करेंगे राष्टपती को ही resign देंगे article 326 important है आपका 326 होता है right to vote vote देने का हक है आपको अधिकार है 61st amendment 1988 में बोला गया था जो के implement हुआ था 1989 में इसमें 21 साल से 18 साल एज कर दी गई थी और right to vote जो है आपका एक constitutional right है legal right है यह याद रखना और इसको हम और के कहते हैं universal adult franchise universal adult suffrage के नाम से जाना जाता है तो answer इसमें क्या बनेगा c that means answer number c 51 52 is the correct answer 51 52 अगला गोश्य देखें जी क्या गयता है कि चाबश कि विच आर्टिकल स्पैसिफाइड अफंडेमेंटल ड्यूटी आफ एवरी सिडिजन मॉली कर्तव्यों के उपर बात आ रही है तो कौन से आर्टिकल में देखने को में मिलते हैं पहली बात तो फंडामेंटल ड्यूटी जो है हमारे सविधान में हमने USSR रशिया से इसको बोरो किया था सोवन सिंग कमेंटी की रिकमेंडेशन थी जब हमने एड़ किया था फंडामेंटल ड्यूटी तो दस फंडामेंटल ड्यूटी एड़ करी थी 42nd Amendment Act 1976 दोवारा और 42nd Amendment को Mini Constitution of India कहते है Fundamental duties अभी total कितनी है 11 तो 11 जो add करी थी 86th Amendment Act 2002 दोवारा add करी गई थी clear और fundamental duties are non-justiciable non-enforceable यह याद रखना है आपको these are very important points article 51A में लिखी गई है और part 4A के अंत्रगत लिखी गई है fundamental duties so इसका answer क्या बनने वाला है answer number C article 51A is the correct answer article 51A this is very important point article 80 की अगर मैं बात करता हूँ तो यह राज्यसभा के हमें बारे में बताता है that means council of states के बारे में हमें बताता है council of state clear होगे आप लोगों को अगें राज्यसभा की seeds के बारे में कहां पे लिखा गया है आपका fourth schedule में लिखा गया है allocation of the seeds चौथी अनुसूची में लिखा गया है याद रखना article 343 343 बड़ा important part है article है मतलब इसमें हम लिखते है जो हमारी country की जो official language है वो है हिंदी that is in the devnagri script devnagri script clear एक चीज़ मैं आपको बजा दू हमारे देश की national language के उपर अभी विवाद भी हुआ था हमारे देश की कोई national language नहीं है अगर होती तो सब को आती one समझ आया सबी स्कूलों में पढ़ाई जाती हमारे देश की official languages है जो official purpose के लिए use करी जाती है और वो हमारी official language total कितनी है 22 और इसमें आपकी हिंदी को official status provide किया गया है देवनagri script में article 343 में दिया गया है this is very important ये 22 official languages जो है ये 8 schedule में लिखी गई है आपकी जब सविधान बना था तो 14 थी अब total है 22 last में 4 भाषाई एड करी गई थी 91st amendment act 2003 द्वारा जिसमें bordo, डोगरी, मैथली और संथाली एड करी गई थी तो this is important one article 356 की अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमें बताता है constitutional emergency के बारे में president rule के बारे में clear और state emergency के बारे में इसमें क्या होता है अगर कोई एक राज्या proper तरीके से काम नहीं कर रहा सविधान के according काम नहीं कर रहा constitution के according काम नहीं कर रहा तो उस परदेश में जो है आपकी उस state में जो है आपका president rule लगा दिया जाता है constitution emergency लगा दिया जाती है आपका तीन साल तक आपकी maximum लग सकती है यह याद रखना है आपको minimum 6 महिने maximum 3 साल फिर आपका कोशन यह आता है कि 3 साल से आगे बढ़ाई जा सकती है यह नहीं जैसे पंजाब के केस में वह था 1984 के टाइम पे अब बात यहां पर यह आती है कि 3 साल से भी अगर हमने शाधthon के 6 महीन और बढ़ाना व 124 साल पिर 4 मेहीन बढ़ाना तो यह महीन बढ़ा सकते हैं बिलकुल बढ़ा सकते हैं उस चीज़ के लिए आपको क्या करनी पढ़ेगी एक करनी पढएगी एक संशोधन करना पड़ेगा तो this is very important part clear answer number C is the right answer so all these are the fundamental duties यह याद रखना है आपको चलिए जी अगला answer बताईए है नेक्स्ट कुश्चन a person will loss is citizenship नागरिक्ता जो है अपनी खो सकता है कैसे खो सकता है citizenship के लिए अगर हम दो तिन पॉंट याद करें citizenship act जो है 1955 का है clear article की बात करें तो 5 से 11 तक आता है part की बात करें तो part 2 में आता है clear हो गया citizenship हमारे देश में single citizenship है और इसकी बात हमने कहां से लिए यूके के constitution से citizenship की अगर हम बात करते हैं तो यह ministry of home affairs के अंतरकत देखने को हमें मिलती है अब हम single citizenship है loss तो बात की बात है कैसे ले सकते हैं यह आपको word याद करना है brand clear हो गया यह brand word से हम इस तरीके से ले सकते हैं by birth मतलब अगेन हमारा जन्म यहां पे हुआ हो हम बाहर से हैं यहां पे आके registration कर दिया हो हमने अमारे देश ने किसी देश की property को acquire कर लिया हो जा फिर हम बहुत time से यहां पे रह रहे हैं natural तरीके से जा फिर descent मतलब क्या हो गया आपके माता पीता जो है यहां के होने चाहिए तो that means इन कारणों से जो है हमारी citizenship हमारे पास रह सकती है लेकिन बात यह है कि खो कैसे सकते हैं अगर आपने मर्जी से खुद से अपनी सरंडर कर दी citizenship बिल्कुल हो सकती है गवर्मेंट ने विड्रॉग कर ली citizenship गवर्मेंट विड्रॉग कब करेगी जब आपका आप जो है किसी दूसरे देश की citizenship ले ले लेंगे तब आपकी विड्रॉग करी जाएगी और जो है वोलंटरी एक्सेट दा सिटिजन्शिप आफ अनदर कंट्री बिल्कुल सही है जा फिर ऐसे हो अगर कोई परसन जो है क्रिमिनल एक्टिविटी में involved हो वो क्रिमिनल एक्टिविटी जो है वो हमारे देश के गेंस्ट हो डाला इक फॉर एक्जामपल डिफेंस जो हमारा देश का डिफेंस है उसकी बहुत सारी इंफोर्मिशन लीक करके दूसरे देशों को दे रहा हो टेररिस्ट हो उनको हम सिटिजन्श जो है खो सकते हैं अंसर इसमें क्या बनेगा डी इस दा करेक्ट अंसर नंबर डी चलेजी नेक्स कोशन बताइए पंजाईती राज की उपर कोशन है इसका अंसर बताना है आपको कि क्या बनेगा एक चीज़ आपको मैं बता दूँ अगें काफे बच्चे अभी दोवारा चुड़र रहे हैं तो हमारी आज शाम को साड़ेचे बज़े क्लास है जो है तो उसमें आना मत बूलना शामकलम लंबनास होगी मज़ा आएगा आपको बहुत ज़ गया था कहां पर इंटर्ड्यूस किया गया था देखे पहली बात को मैं पंचाइटी राज कि अगर मैं बात करता हूं तो पहले ठीड आपको important है दो एक्तूBER 1959 सबसे पहले कहां पर गया था नागो डिस्टिक राजयश्तान में किया गया था पॉइंट समझाया और दूसरी बात करते हैं तो दूसरी आपकी आंधरा प्रदेश थी पूरी की पूरी स्टेट जहां पर ये आपका लगाया गया था डैडिस पंचाइती राज अगर हमने पंचाइती राज को और्गनाइज करवाना है तो आर्टिकल 40 में लिखा गया है इसके बारे में पंचाइती राज का आर्टिकल 243 एसी लेकि ओ तक आपको देखने को मिलता है पार्ट 9 में देखने को हमें मिलता है और स्केडूल अनुसूची की बात करें तो आपका 11 में देखने को हमें मिलता है ये पंचाइती राज के बारे में समझ आया पंचाइत की बात आपको करनी है इसमें एक अमेंडमेंट हुई थी that is 73rd Amendment Act 1992 जो के इंप्लिमेंट हुई थी 93 में और इसके अकॉर्डिंग जो है 29 सब्जक्ट के उपर कानुन बना सकती है पंचाइत बना सकती है अगें important points clear पंचाइत के बारे में अगर हम discuss करना चाहें तो आपकी पंचाइत जो है बलवंत राय कमेटी थी एक बलवंत राय कमेटी की recommendation से आपकी पंचाइत 300 में डिवाइड होई विलेज पंचाइत ब्लॉक समती और जिला परिशर और इसमें Apex Authority कौन है आपकी जिला पर आज डे होता है याद रखें तो अंसर नंबर क्या बनेगा A is the correct answer answer नंबर A चलिए अगला अंसर बताईए अगला गुशन देखें who decided the dispute regarding the election of Vice President of India Vice President के election में कोई dispute पढ़ गया है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा Vice President, President जो भी dispute होते हैं वो हमेशा Supreme Court इसी इसको संबालती है अंसर नंबर क्या बनेगा C option बनेगा right answer Article 71 के according राष्टरपति और उपर राष्टरपति की election को संबालती है कौन Supreme Court Next word is कि Vice President को अगर हमने चुनना है तो कौन कौन चुनेगा All the members of Parliament सभी Member Parliament के यहाँ पर All का मतलब क्या है Elected Plus Nominated Member Clear यहाँ पर Parliament word का मतलब है लोकसभा एंड राजेसभा समझाया जाने के Elected Plus Nominated Member of लोकसभा एंड राजेसभा वोट करेंगे उपर राष्टरपति के election में यह याद रखना है आपको Answer number C is the right answer Supreme Court of India बात करते हैं तो Regulating Act 70-73 के according बनी थी 70-74 में कहाँ पर कैलकटा में फिर अभी कहाँ पर है दिल्ली के अंतरकर देखने को मिलती है यह आई थी आपकी Government of India Act 1935 के according और बनी कब थी 28 जनवरी 1950 को यह बनी थी आपकी दिल्ली के अंतरकर सुप्रीम कोड जो होता है यह कस्टडियन है हमारे Constitution का हमारी देखरेक जो है आपके सविधान की कौन करता है सुप्रीम कोड करता है अगर सुप्रीम कोड ऑप्शन में नहीं आता तो वहां पर आपको आजाएगा Chief Justice of India तो भी आपका अंसर सही बन जाएगा सब्सक्ben आप regalinhran NBC प्रेजैन की बात करते हैं तो प्रेजज depend क्या करता है अपना इस्तीफा उपरास्टरपती को देता है उपरास्टेपती राश्टरपती न को देती है और देर शाल भी ए प्रेज़ेंट ऑफ इंडिया आर्टिकल 52 में लिखा गया है एलेक्शन कमिशन डिस्कस कर लिया था चेर पर्सन ऑफ राज्य सब्सक्राइब कर लिया था यह तो सिधा सिंपल कोशन है कि इंड कितने तरुगों से इंडिया की सिटिजनशिप हम ले सकते है अलडि हम डिसकस कर चुके हैं यह तो पांच ब्रैंड वर्ड में आपको बताया था तो अंसर नबर सी जार डेटेल में नहीं जाएंगे अलडि हम कर चुके हैं नेक्स कोशन देखिए आर्टिकल 360 ऑफ दा कॉंसिशन ऑफ इंडिया रिलेट सो पहली बात तो हमारे सविधा में आर्टिकल 360 कभी भी लागू नहीं हुआ कभी भी इंप्लिमेंट नहीं हुआ तो यह किस चीज का आर्टिकल है तो यह आर्टिकल है आपका फाइनेशल एमजनसी का वित्या पात कालिन स्थीति का कल को हमारे देश में कोई पैसे की कमी हो जाए जा देश डूब रहा हो जा हमारा देश ने बाहर के देशों को पैसे देना हो नेगटिव बैलेंस ओ पेमेंट हो रहा हो जा कोई भी ऐसे सिचुएशन जिसके कारण देश के अंतकत प्रॉब्लम चल रही हो तो आपके देश में फाइनेशल एमजनसी लग सकती है यह फाइनेशल एमजनसी आर्टि जब तक वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाती पॉइंट समझाया जब तक वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाईगी तब तक हमारी फाइनेशल एमजनसी एक्स्टेंड होती रहेगी और अगेन फाइनेशल एमजनसी कभी भी हमारे देश में नहीं लगी है तो तो आप कहेंगे government of India Act 1930 35 से लिए है clear जहां से हमने सविदान का तीन बटा चार हिस्सा जाने के 75% हिस्सा यहां से हमने लिया है अगर हम बात करें कि fundamental right emergency में जो है suspend हो जाते हैं तो यह process कहां से लिया है यह हमने लिया है Germany से emergency में fundamental right खत्म हो आते हैं तो वह हमने जर्मनी से लिया है और अगेन मैंने आपको बता रखा है कि कौन से fundamental right खत्म होते हैं आपके सारे fundamental right खत्म हो जाते हैं एक्सेप्ट आर्टिकल 20 and 21 यह आपको पता है और वह national emergency का पार्ट होता है clear होगे आप सरकारिय कमिशन जो है बैठा था setup किया गया था for review the relationship between जो सरकारिय कमिशन है आपका वो किस चीज़ के relation को review करने के लिए setup किया गया था सरकारिय कमिशन की अगर मैं बात करता हूं तो यह आपका 1973 में बैठा था और यह हमें बताता था center and state के relationship के बारे में center or state के रिलेशनिशिप के बारे में बटाता है तो डैट मीज जब भी Central State की relationship की बात आती है तो हमें word use करते है federal और federalism की बात करते हैं clear हो गया आप Commission भी बिठाया गया था, again this is also very very important point, clear यह याद रखना है, एक point आपको और याद रखना है कि हमारे देश में कभी भी यह word कभी भी use नहीं हुआ, the federal word is not used anywhere in the constitution, but federal word का मतलब क्या होता है, federal word का मतलब होता है, distribution of power center में, state में, local government में जो है आपकी powers distribute है, divide करी गई है यह हमारे federal word का मतलब होता है हमारे देश में क्या है हमारे देश में है, federal with strong center मतलब powers divided है लेकिन हमारे देश में center strong है, यह provision हमने कहां से ली थी, Canada के constitution से हमने ली थी, तो this is again very very important point, clear, again यहाँ पे एक और चीज़ याद करो कि हमारे देश के federal character को बना के रखने वाली organization कौन है, तो वो है supreme code, supreme code article 131, जिसमें original jurisdiction के अंत्रकत वो क्या करती है, प्रागंबिक शेत्रादिगार के according क्या करती है, वो federal character of the constitution को बना के रखती है मतलब center और state का relationship को maintain करके रखती है state के relationship को maintain करके रखती है, मतलब इनके dispute नहीं होने देदी, जब इनके dispute नहीं होंगे तो obviously बात है, federal character of the constitution बनके रहेगा already मैंने जितने भी points आपके federalism वगरा के बनते थे वो सारे मैंने यहाँ पर discuss कर दी है answer number D is the correct answer answer number D, चलेजी, अगला कोशन बताईए अगला कोशन बताईए money bill has defined by the constitution under, जो money bill है धन विदेग बिल है आपका वो किस article किस सविधान, मतलब सविधान के किस जो है अनुछेद में दिया गया है आपको पता होना चाहिए पहली बात तो अगर हम बात करते है article 109 की तो इसमें कुछ आपकी special provision है जाने कि regarding the money bill special procedure है with respect to the money bill money bill लिखा क्या है 110 के अंदर लिखा गया है answer number पहले तो C बनाएंगे और article 111 क्या है जब हम इसको ascent करते हैं ascent का मतलब क्या हो गया जब राष्ट्रपती हां करता है sign करता है तो that means answer इसमें क्या बनेगा money bill जो है define क्या गया है article 110 में clear answer number C एक bill bill क्या होता है एक proposal होता है एक just proposal की हां हम ये करने जा रहे हैं bill को money bill तब कहा जाता है जब उसकी उपर speaker के sign हो जाने के speaker के sign होने बहुत जड़ा ज़रूरी है money bill हमेशा आता है लोकसभा में clear किस से पूछ के आता है राष्टपती की permission से आता है money bill को पास करने के लिए 14 दिन की अफ़दी होती है और सारी powers लोकसभा की होती है ये bill राज्यसभा को ज़रूर दिखाया जाता है राज्यसभा अगर ये bill 14 दिन के लिए अपने पास रखे तो automatically 14 दिन के अंतरगत पास हो जाएगा राज्यसभा अगर कुछ भी changes करती है बदलाव करती है तो वो लोकसभा की मर्जी होती है वो बाते माने या ना माने तो that means सारी powers किसकी होगी लोकसभा की पावर हो जाती है राज्यसभा की कोई भी पावर देखने को नहीं मिलती अब बात करते है money bill में लिखा क्या क्या है money bill में लिखा होता है कि कोई tax आपने लगाया है बढ़ाया है घटाया है वो लिखा होगा salaries के बारे में खर्चा लिखेगा मतलब आएगा आपका भारत की संचीत निदी से कोई भी पैसा आएगा वो भी इसमें लिखा होगा जुडिश्री की उपर आप पैसा खर्च कर रहे हैं नयालया की उपर पैसा खर्च कर रहे हैं तो भी वो मनी बिल में देखने को मिलेगा तो अंसर इसमें में आपको समझा चुका हूँ चले जी अगला अंसर बताईए एक राज्य का जो गवर्णर होता है राज्यापाल होता है वह पॉइंट करते हैं राश्टपती बिल्कुल राश्टपती अपॉइंट करते हैं किसकी अडवाइस पर गरते हैं तो यह हमेशा प्राइम मनिस्टर की अडवाईज के ऊपर जो है इन पर्शन को जो है अपाइंट किया जाता है अब बात करते हैं गुवर्नर के बारे में गवनर आचिकल 153 में लिखा गया है कि देश एल्बे गवेर्नर ओफ स्टेट ऐर्टिकल 55 में इनकी यापाइंट के बारे में लिखा गया है 156 में इनको हटाने के बारे में लिखा गया है दोनों कौन करेगा राष्टपती करेंगे पॉइंट समझाया गवर्नर अपनी सीट की उपर तब तक बैठा रहता है जब तक राष्टपती चाहें मतलब राष्टपती की जब तक मंजूरियों की रा ज्यादा स्टेट्स का common governor हो सकता है सेवंथ constitutional amendment act 1956 द्वारा ये बात करी गई थी ये आपकी governor के बारे में clear the second part is कि 7th amendment act जो है हम और कहां पर पढ़ते हैं 7th amendment act एक तो governor के case में पढ़ते हैं कि एक governor दो या से ज्यादा स्टेट्स की common high court हो सकती है एक हम पढ़ते हैं तीसरा state reorganization act के बारे में जिसके according हमने 14 state और six union territory में पूरा देश जो है आपका तब्रील कर दिया था और ये amendment थी 7th constitutional amendment act clear एक चीज़ आपको और बताना चाहूंगा मैं कि ये सारी चीज़े जो unification होई थी हमारे राज्यों की वो किस ने करवाई थी बल्लबाई पटेल जी और वीपी मैनन जी ने करवाई थी इसी कारण बल्लबाई पटेल को हम क्या कहते हैं बल्लबाई पटेल जी को क्या कहते हैं जैसे जर्मनी की यूनिफिकेशन जो है बल्लब बिसमार्क ने करवाई थी ऐसे हमारे इंडिया की यूनिफिकेशन के से करवाई थी इसलिए उनको बिसमार्क आफ इंडिया के नाम से जानते हैं So this is very very important point. Clear यह याद रखना है आपका. तो अंसर इसमें क्या बनेगा? That is Prime Minister. Governor की जो है आपकी और गवर्नर की pardon power 161 में लिखे गई है और आपकी ordinance power लिखे गई है 213 में लिखे गई है. याद रखना. तो answer number A is the correct answer. चलिए जी अगला answer बताईएगे. Next question is. President gives his resignation to बड़ा simple question है कि राष्टरपती जो है अपना resignation किसको देंगे? अभी मैंने आपको बताया था उपर राष्टरपती को डैडिस Vice President of India को और Vice President resignation किसको देंगे? राष्टरपती को देंगे. राष्टरपती जो होता है आप वो शपत कहां से लेता है? Chief Justice of India से लेता है जाने के Senior Most Judge of Supreme Court से लेता है ये ध्यान रखना important part है यहाँ पे. तो answer इसमें क्या बनेगा? C is the correct answer. Answer number C. The term of the office जो लिखी गई है वो 56 में लिखी गई है और आपको पता है 5 साल में 5 साल कारेकल होता है और resign अपना Vice President को देंगे देता है. चले जी अगला कोशन बताइए अगला भी बड़ा simple कोशन है देकिन अगेन पेपर में गलत हो जाता है Vice President जो है अपनी seat कितने टाइम तक जो है अपने पास रखते हैं that means कितने साल के लिए उनको पॉइंट किया जाता है देकिए Vice President is the ex official chairman of राजय सभा Vice President जो होगे वो 5 साल क six year जो लिखा गया है यह कुछ मतलब वो है मतलब office है जिनका होता है जैसे election commission उनके जो भी members होंगे 6 साल के लिए यूपी से के members जो भी होंगे 6 साल के लिए क्याग जो होगा क्याक के members अगेन आपका 6 साल के लिए होंगे सो यह तीन ऐसी मतलब authorities हैं office हैं जो आपके 6 साल तक चुने जाते हैं बागी सब 5 साल के लिए होता है answer number A is the correct answer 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 number A clear सर्वपाली राधा कृष्णन जी हमारे देश के ऐसे पहले वाइस प्रेज़ेंट है जो लगातार दो बार चुने गए थे सर्वपाली राधा कृष्णन जी जो है UNESCO के अंदर ambassador भी थे UNESCO के headquarter कहां पे हैं पैरिस में और सर्वपाली राधा कृष्णन जी की birth anniversary होती है 5 सब को और इस दिन हम celebrate करते हैं National Teachers Day National Teachers Day और सर्वपाली राधा कृष्ण जी की अगर हम बात करते हैं तो इनको पहला भारत रतन अवार्ड मिला था और भारत रतन जो है execute मतलब बनाया कब गया था constitute कब किया गया था 1954 में भारत रतन सीवी रमन जी को भी मिला था उसी टाइं और स इन पर्सन को इकठा मिला था पहला भारत रतन जो के हमारे देश का highest civilian award होता है याद रखें चले जे अगला कोशन बताईए अगला कोशन बताईए चीफ मनिस्टर आफ आल दा स्टेट इस एक्स ओफिशियो चेर्मेन ऑफ चीफ मनिस्टर जो होते हैं वह आपके किस चीज का जो है एक्स ओफिशियो चेर्में परसन होते हैं यह तो दिस इस दा इंटर स्टेट काउंसिल के इंटर स्टेट काउंसिल के अंसर और सी इस दा करेक्ट आंसर यह आपकी बॉदी नहीं है यह पार्लेमेंटरी लॉद्वरा बनाई गई नहीं बॉडी 1990 में इसको execute किया गया था और इसके chair person कौन होते हैं home minister देखने को आपको मिलते हैं और ex official chairman होते हैं आपके chief minister of all the state clear जहां पे president rule लगा होगा वहां के president उनके वहां के क्या आएंगे governor आएंगे और जहां पे आपकी union territory के अंदर assembly है जनकी विदान सबा है उनके cm आएंगे और जहां पे आपकी assembly नहीं है तो वहां के administrator या lieutenant governor जो है आपके आएंगे clear होगे आप लोगों को तो answer number क्या बनेगा interstate council is the correct answer yes interstate council answer number c is the right one answer number c यहां पे अगर मैं बात करता हूँ finance आपका finance commission की अगर हम बात करें तो finance commission जो है आपका यह बना था article 280 के अंत्रकत बना था clear और इसका काम क्या होता है center or state के बीचे में पैसे का बिवाजन clear पैसे का बिवाजन मतला tax का और plus grants का यह बिवाजन करना जो होता है वो इसके पास होता है finance commission के पास अभी 15th finance commission चल रहा है जिनके chair person कौन है N.K. Singh है planning commission scrap off कर दिया गया है 15 मार्च 1950 को यह बनाया गया था जो बाद में change किया गया था नीती आयोग में National Institution for Transforming India में जो के बना था 1 जनवरी 2015 को बना था clear और N.D.C. जो है आपका 6 अगस 1952 को बना था इसमें आपके एक्स-official chairman होते हैं आपके डैडिस प्राइम मिनिस्टर सीम इसका पार्ट होते हैं चीफ मिनिस्टर इनका पार्ट होते हैं और भी बहुत सारी चीज़े हैं प्लैनिंग कमिशन क्या करता था आपका प्लैन बनाता था उसको हां कौन करता था फाइनल डिसीजन कौन देता था N.D.C. नैशनल डेवल्मेंट काउंसेल लेकिन अब जो चीज़ें हैं अब किसके पास आ चुकी हैं सिर्फ और सिरफ नीति आयोग के पास क्योंकि नीति आ इंडिया जो भी आपकी पब्लिक मनी है उसको अगर आपने निकालना है उसको सेंक्शन करने वाली जो बाड़ी है वो इन में से कौन सी है वादा कि आप पैसा वहां से निकाल सकते हैं और पार्लेमेंट ऑफ इंडिया अंसर नंबर क्या बनेगा दी इस दा करेक्ट असर प 26 में इसका वर्नन किया गया है और एक आपका पैसा होता है जो राष्टपती के पास होता है जिसे हम क्या कहते हैं कॉंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया कहा जाता है और आपका आर्टिकल 267 में आता है वो और इसका सारा मतलब जो भी इनकी भागदोड होती है प्रपर तरिक के पावर के पास होती है कैग करता है और किया करता है वो रिपोर्ट देता है रिपोर्ट आगे पब्लिश होती है जो की पब्लिक अकाउंट कमेटी करा देती है जिसमें बाइस लोग होते हैं 15 लोग सबसे और साथ राजय सबसे तो यह पोइंट्स आपको पता होने चाहिए अंसर नबर डी इस दा करेक्ट अंसर अंसर नबर डी चलिए अगला अगला कोशन बताईए अगला कुशन बिताइए चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोट इज अपॉइंटेड बाई यह कोशन बड़ा सही है लेकिन पेपर में गलत हो जाता है कैसे देखो चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोट की बात आ रही है हाई कोट आगी तो मतलब स्टेट के अंदर कर तो हाई कोट के अपॉ गवर्नर आफ डाट स्टेट जिस राज्या में आपके मतलब हाई कोट के जज को अपॉइंट करना है उस स्टेट का जो गवर्नर होगा उससे बात करके तो हम उसको अपॉइंट करवा देते हैं तो इसलिए अंसर क्या बनेगा आपका बी इस दा करेक्ट अंसर नमबर बी और अगेन हाई कोड में ने आपको बताया था कि एक हाई कोड दो या दो से ज्यादा स्टेट की कॉमन हाई को ऑसकती है सेवंथ कॉंस्योंशन अमेंडमेंडमें आक 59 6 में लिखा गया है हाई कोड के बारे में बात करते हैं तो गवर्नमेंट ऑन्व एक 1861 के अकोрडिक जो है आपकी हाई कोट बनी थी 1862 में पहली बनी थी कलकत्ता में दैन मदरास में यह याद अखना पहले कलकत्ता में बनी थी अगला कोशन बता यह क्या कहता है यह कोशन हमने डिसकस कर लिया है डिटेल में नहीं जाएंगे सिर्फ इसका अंसर टिक करेंगे क्योंकि आप लोग ही अंसर बता दोगे यहां पे हाँ एक बच्चा बोल रहा है हाई कोट का जो आर्टिकल है वो कितना है आपका 214 है एसे ही सुप्रीम कोट का आर्टिकल कितना होता है 124 होता है यह यूद रूंद है किस एमेंड्मेंट के अक़्ूरडिंग 21 साल jan 8 Augen सै तrebू कर दिया है डाट याइज कर दियू ए憤 दैला थी 1989 में amendment का article कितना होता है 308 होता है 368 होता है amendment procedure हमने लिया है South Africa के Constitution से और आपका part 20 के अंतरगत amendment procedure के बारे में लिखा होता है answer number C is the correct answer answer number C 61st amendment act चलिए अगला answer बताइए अगें यह भी पुछा जा सकता है कि यह amendment कि परधान मंत्री के टाइम पर पास होई थी तो राजीव कांदी के टाइम पर पास होई थी चलिए नेक्स question बताइए क्या कहता है article 18 जो है सविधान का वो किस चीज़ के लिए हमें guarantee provide करता है article 18 जो है हमारा यह कहता है abolition of title abolition of titles के बारे में बात करता है that means आप अपने नाम के आगे नाम के पीछे टाइटल नहीं लगा सकते यह टाइटल वो होने चाहिए जो आपने मदद सरकार ने आपको दिये हो जैसे कि भारत रतन पदम भूशन पदम विभूशन यह यह अगर कोई हो जाएंगे मैं बहुत बड़ा हो जाएंगा सविधान के लिए हमारे नाम के टाइटल जो होते हैं आगया पीछे नहीं लगा सकते एक्सेप्ट कौन से टाइटल आप लगा सकते हैं सिर्फ एजुकेशन डिगरी वाले जा फिर आपके आर्मी वाले जैसे कि फॉर एक्जामपल में बात कुरूं जैसे मैं डॉक्टर लगाता हूं कि मैंने पढ़ा ही करी है तो डॉक्टर विपन गोई तो मेरी एजुकेशन डिगरी है काफी बच्चे आप मैं इसे इंजिनिरिंग लगाते हैं सी ये लगाते हैं तो वो आप लगा सकते हैं क्यों लगा सकते हैं दिस ड्यू टू दा इक्वालिटी मतलब इस यूर एजुकेशन डिगरी पॉइंट ऑप पर नमो वान दूसरा है आर्मी जैसे हम कहते हैं कि शौरे चक्र ये विजेता परमवीर चक्र ये करता है एक के बारे में फ्रीडम की अगर मैं बात करूं फीडम और स्पीच एक्सप्रेशन 19-22 तक आता है फ्रीडम ओफ रिलीजन की बात करें तो 25-28 तक आता है आपका आर्टिकल क्लियर कॉंस्टिशन रेमिडिस की बात करते हैं तो आर्टिकल 32 में लिखा गया है इसके के बारे में और इसको हाट एंडा सोल ऑफ इंडियन कॉंस्टिशन कहते हैं जो बोला था बीमराव अंबेदकर जी ने क्यों क्योंकि जैसे अगर आपके फंडामेंटर राइट आप से खीच लिए जाए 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 तो आप आर्टिकल 32 के रिट फाइल कर सकते हैं आपके स समझाया आप लोगं को तो इस हमारे देश के सविधान का सरंख्षन कौन होता है घैस बताए यह जो दिस इजा सुप्रीम पॉट आफ इंडिया इजा करेक्ट अंसर आर्टिकल डी क्लिर आर्टिकल डी इस असरी आप्शन डी इस आप्शन डी चलियो जी स्टाट करते हैं पहले कोश्चं से बच्चा गह रहा है कि पीडिएफ नहीं मिल रहा है टेलीग्राम पे कि इकठी हो जाती है तो मैं शेर कर देता हूं वहां पे ताकि आपको भी पढ़ने का हो ठीक है नोट्स भी बनाओ ऐसा नहीं है कि हाँ जो मैंने दिया और लिखिया और उसी सब चीज़े हो गई थोड़ा सा अपनी मेहनत भी किया करो जिरूरी नहीं है कि टीचर ही मेनत कर आप लोग भी मेनत परोगे तब ही आपको रिजल्ट मिलेंगे अधरवाइज नहीं मिलने वाला चलिए जी स्टार्ट कर यह पहले कोश्यों से अंसर दीजिए इन में से कॉंसी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट नहीं है नमबर वान देखिये दा राइट वोट इन दा पंचायत मीटिंग पॉइंट नमबर वान देखिये यह जी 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 देखिये क्या होता है आर्टिकल 243C में लिखा हुआ है आपका इस चीज के बारे में देखिये चेर परसन जो होता ना जैसे के आपके स्टेट के legislatures होते हैं उनके चेर परसन पॉइंट के जाते हैं जो उनके members को members उनको elect करके करते हैं तो वो करेंगे आगे elect देखिये पंचायत के अंदर जो लोगों को सिर्फ चूना जाएगा लोगों के द्वारा लेकिन उनकी post जो decide होगी वो अंदर के members द्वारा decide करी जाएगी तो प पंचायती पंचाय सार इजर्फ और से एसी सटी और विमिल यह मतलब ऐसा नहीं मतलब दस्टेट ऐसार है साराय तो डिसाइड बिल्कूल स्टेट लेसर जो है डिसाइड कर सकता इसटी इसको unless डिशॉल अर्लियर वरी पंचायत कंटिवर यस जब पंचायत पांचायत के ल बना सकती है, audit करने के लिए account को, तो ये भी point आपका सही है, तो answer इसमें क्या बनेगा, आपका one option बनेगा correct answer, one option clear, again हम बात करते हैं, पंचायत के लिए, तो पंचायत को बनाना article 40 में लिखा गया है, organization of village पंचायत, जो के directive principle of state policy का part है, राज्या बनाएगी पंचायत, और पंच हुआ था, 93 में, 29 subject के उपर कानून बना सकती है, पंचायत, 11 schedule था आपका, clear, part जो था, part आपका 9 था, तो ये याद रखना है, आपको पंचायत के लिए, clear, पहली पंचायत नागोवर डिस्टिक में start करेगी थी, फिर उसके बाद जो है, आंधरा परदेश में करी गई, और बलबंत राय कमेटी की recommendation से किया गया था, बलबंत राय कमेटी जो है, आपका 1957 में देखने को आपको मिली थी, so this is important one, clear, नागालेंड में घाल्या, मिजोरम में पंचायत नहीं है, दिल्ली में पंचायत नहीं है, और जो है, that's it, चीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, so these are very important facts, तथ है, बड़े important हैं ये वाले, चलिए जय अगरान से बताईए, Indian Constitution का जो basic premise है, वो हमें कहां से मिला है, वो किस चीज़ से मिला हमें, कौन से act से, कौन से country से, किस से मिला है वो, देखे, सबसे बात, अगर मैं बात करता हूँ, Indian Constitution की सबसे बड़ा हिस्सा हमें मिला है, Government of India Act 1935 से, answer number one, इस से हमें मिला है, 75% हिस्सा, जाने की आपका तीन और इससे Government of India से federal structure की बात करी जाए, provisions of emergency की बात करी जाए, clear, यह सब चीज़े, administrative details की बात करी जाए, यह सब चीज़े जो है, 1935 के according मिली है, हमें, emergency provisions की बात करी जाए, यह सब कुछ, clear, answer number one, सब से हिस्सा, 75%, 3,4 यह हमें यहां से मिला है, clear, US के constitution से हमें मिला है, हिस्सा, that is, जैसे प्रेम्बल का concept आपका हुए, जिक है, written constitution का concept, जुडिश्री का concept, independent of judiciary, judicial review का concept आपका, clear, और क्या हो सकता है, fundamental right का concept आपका, यह सारी चीज़े हमें मिली है, US के constitution से, ब्रिटेन की constitution की अगर मैं बात करता हूँ, तो यहां पे rule of law, rule of law का concept आपका आगया, ठीक है, ब्रिटिश के constitution से हमें rule of law का मिला है, single citizenship मिली है, हमें यहां पे, एकल नागरिकता का concept हमें यहां पे मिला है, ब्रिटेन के constitution से, ब्रिटेन के constitution से हमें और के चीज़ मिली है, yes, rule of law, single citizenship, और that is parliamentary form of the government, bicameral legislature, रिट वर्ड का concept, यह सब चीज़े हमें यहां से मिली है, तो answer number one is the correct answer, answer number one, clear, the government of India Act, 1935, next question बताइए, मलिमत कमेटी 2003, मलिमत कमेटी 2003, looked at the ways to reform the, किस चीज़ के रिफॉर्म के लिए देखने का आपको मिली थी, yes, शाबाश, मलिमत कमेटी जो है, वो किस चीज़ के रिफॉर्म के लिए आपको मिली थी, yes, बिलकुल सही, so this is for the reform in the criminal justice system in India, criminal justice system in India को reform करने के लिए देखने को मिली थी, answer number B is the correct answer, answer number B, very very important point, answer number B, मलिमत कमेटी, justice V.S. मलिमत, clear हो गया आप लोगो, so this is the, this is for the criminal and ये report आई थी आपकी 2003 के अंतरगत, recommendation, 158 recommendation दी थी, इन्होंने crime investigation के लिए punishment के लिए among the others, so this is very important part, मलिमत कमेटी, yes, criminal justice system के लिए दी थी, next question देखेंजी क्या कहता है, which of the following statement are correct, with regard to speaker, DPD speaker of the looks bar, speaker और DPD speaker के लिए statement आपको बतानी है, कि इसमें से कौन सी सही है, on dissolution of the looks bar, जब looks bar dissolve हो जाएगी, speaker और DPD speaker cease to be the members of the looks bar, or the house, बिल्कुल सही है, अगर आपकी looks bar dissolve हो भी जाती है ना, तो ये speaker और looks bar, DPD speaker जो होंगे, वो अपनी seat के उपर रहेंगे, 100% रहेंगे, दूसरा point देखते हैं, both speaker and DPD speaker vacate their office on the dissolution of the looks bar, ये point आपका गलत है, ये seat vacate नहीं करते, ये उस time तक अपनी seat के उपर रहते हैं, थर्ड number one, थर्ड point देखते हैं, only DPD speaker vacate his office and speaker shall not vacate his office until immediately before the first meeting of the looks bar after the dissolution, ये point भी जो है आपका बिल्कुल correct है, जैसे ही आपकी पहली meeting होती है after the dissolution, clear होगे आप लोगों को, और ये लोकसबा DPD speaker जो है छोड़ देता है, और speaker नहीं छोड़ता, जब तक आपका नया speaker जो है, वहाँ पे पॉइंट नहीं हो जाता, तो ये बनेगा आपका one and three is the correct answer, one and three, so answer number क्या बनेगा, that is four is the correct answer, yes, yes, बिल्कुल सही, ठीक है, चलिए जी, answer number क्या बनेगा, D, one and three is the correct answer, next point देखें जी क्या कहता है, 73rd Amendment Act, जो हुआ था, ये लागू कब हुआ था, मैंने भी आपको बताया था, 1992 में, implement हुआ था, 93 में, 29 सब्जक्ट की उपर कानू बना सकती है, पंचायत, 11 स्केडूल था आपका, अनुसूची, पार्ट 9 के अंतरगत आता है, भाग 9 के अंतरगत आता है, अब ये 24 अपरल 1993 को जो है, लागू हुआ था, अब 24 अपरल का मतलब यहां पर क्या है, कि 24 अपरल जो होता है, वो होता है हमारा पंचायती राज डे, पंचायती राज दिवस होता है, उसी दिन जो है ये लागू किया गया था, उसी दिन जो है चीज लागू करी गई थी, अंसर नमबर डी इस दा करेक्ट आंसर, 24 अपरल 1993, देखेजी पास हुआ था, 1992 के अंतरगत, और लागू हुआ हमारा 24 अपरल, 24 अपरल 1993 को आपका लागू हुआ, और इसका मतलब क्या हुआ, स्टेटस भी मिल गया, इसको ग्रास रूट लेवल के उपर, डेमोकरिसी भी आपको मिल गी, पावर्स मिल गी, यह सब चीज़े यहां पर देखने को आपको मिल जाती है, अगला कूशिनत बताईए, पंचायत और मुंसिपलिटी के जो इलेक्षन वोते हैं, वो कौन करवाता है, देखे, इलेक्षन की कॉंसेt कि अगर मैं बात करता हूं, तो आपको पता होना चाहिए हमारे देश में जितने भी elections होते हैं वो election commission of India करवाते हैं सिर्फ दो election को छोड़के पंचायत और municipality के election को छोड़के और वो करवाते हैं state election commission election commission of India करवाता कौन कौन सी election है लुक सभा के राजय सभा के clear president का vice president का और किस चीज के assembly के विधान सभा के council क सबके election कौन करवाता है आपका election commission of India लेकिन सिर्फ election पंचायत और municipality का कौन करवाता है state election commission करवाता है यह याद रखना state election commission state finance commission they are appointed by the governor they are appointed by the governor of the state लेकिन अगर इनको हटाना होगा तो इनको हटाएंगे राश्टरपती हटाएंगे यह याद रखना यहां रखना समझ के चलना अगर इनको appointment की बात आती है इन commissions की तो अपॉइंट करेंगे governor लेकिन इनको हटाएंगा कौन हमेशा राश्टरपती हटाएंगे यह याद रखना है important part है आपका already मैं बता चुका हूं municipality के लिए आपकी जो है 74th amendment हुई थी 1992 में इंप्लीमेंट हुआ था 1993 में और पहली municipality चिन होते हैं यह है नेक्स कोशन देखे जी फाइनेशल पापर अपर लोकल गवर्मेंट के लिए कोशन है आपका इन में से कथन जो है आपका करेक्ट कौन सा है इन में से कथन जो है आपका सही कौन सा है यह कोशन है आपका the number one point the local government have the constitutionally here mark the taxation power local government are empowered to levize such tax as permitted under the law local government are empowered to levize charges all the time within their share of activities local government are empowered to levize taxes with the permission of the department concerned देखे जी यह होता है कि आपकी जो local government है यहाँ पे पंचायत की बात आती है municipality की बात आती है यह empower करते हैं यह tax लगा सकते हैं इनके पास power होती है लेकिन कब under the accordance with the law जो constitution के अंतरकर जो चीज़े लिखी गई है वो जैसे के पंचायत अगर मैं बात करूं तो 29 subject के उपर ही कान बना पाएगी वो तो इट मीज़ इसमें क्या बनेगा बी option बनेगा correct answer answer number B answer number B is the correct answer जैसे ही law के अंतरकत की बात करते हैं वो ही कानून बना पाएगी आपकी यह yes answer number B is the correct answer that is as permitted under the law as permitted under the law देखे मैंने आपको हमेशा बताया है कि examiner आपको आता question भी गलत करवाएगा वो आता ह हुआ question गलत करवाने का मतलब यहां पर यह है कि आपको लगेगा बहुत simple question है आपको लगेगा खासकर के पॉलिटी में आपको ऐसा लगेगा कि मुझे आता है लेकिन आपको वर्डिंग के उपर ध्यान देना पड़ेगा इसमें सारी वर्डिंग एक दूसरे से मिलती जुल इस लेवल की बात चल रही है टॉप मोस्त अथोर्टी की बात चल रही है कौन है टॉप मोस्त अथोर्टी के ऊपर यह दो आप अंसर बता सकते हैं सिदा सिदा डाड़ी जिला परिशन जिला पंचायट अंसर नमबर क्या बनेगा सी और इसको हैंडल करने वाली अथॉरिटी डाड़ी डिस्टिक कलेक्टर और अगेन मैं आपको बताया था कि पंचायट के अंद्रगत आर्टिकल 243 एसी लेके वह तक आपके आर्टिकल्स देखने को मिलते हैं दूसरी बात यहां पर हमने बात करी है कि सीटे जो रिजर्व होती है वो सीट्स रिजर्व होती है उसमें 1 बटा 3 सीटे जो बी रिजर्व होंगी वो आपकी विमेन के लिए होंगी clear SCST के लिए city reserve है under article 243 D के अंतरकाद देखने को हमें मिलती है answer इसमें क्या बनेगा C is the correct answer गाउं के अंतरकाद जो gram सबा होती है gram सबा का मतलब क्या होता है gram सबा का मतलब यह होता है कि कोई भी person ऐसा जो के 18 या 18 plus वाला member plus member है मतलब लोग हैं वह gram सबा का पार्ट बनते हैं यह लोग जो है आगे चुनते हैं तो डेट मेंस ऐसमें क्या बनेगा C is the correct answer यहां पर देख लिए जो थ्री स्ट्रॉक्चर ऑपंचाहिती राज विलेज रेवल ग्राम पंचाहित जो के gram सबाग राम पंचाहित नयाय पंचाहित आपने पंचायती राज पूरा डेटेल में समझा दिया पूरा पंचायती राज आपको पूरा concept समझ में आ जाएगा लोकल सेल्फ गवर्मेंट आज और इंक्लूटेट इन दा विच लिस्ट इक है लोकल सेल्फ गवर्मेंट की बात अगेन वहीं पर आगी आपकी पंचायत और मुंसे पलेटी की उपर बात आगी तो यह कौन सी लिस्ट में दिया गया है मैंने भी आपको बताया था आर्टिकल 40 40 आर्टिकल 40 क्या बनाता है आपका और्गनेशन विलेज पंचायत जो के डिरेक्ट बनाती है यह सैंट अटेंट में सेंटेमिल के कानून बनाते हैं आपके यह अधर रखना है यह यह एस सब चीज़े आपको देखने को मिलेंगे तो इसमें क्या बनेगा वान इस दा टरेक्ट अंसर नुब यह पॉइंट्स आपको पढ़ने हैं कि सेंटर में स्टेट में कौन कौन सी चीज़ आती हैं जैसे कि सेंटर में डिफेंस की बात आ जाई बैंकिंग करनसी फॉरें अफेर्स जैसे के education, forest, trade, marriage, adoption, succession, तो ये concurrent list का part हो जाता है, जिसमें center plus state दोनों मिलके कानून बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर important part एक ये भी है, कि अगर ऐसा कोई भी कानून आता है, जो इन तीनों list में ना लिखा हो, कल को हमारे सविधान में, कल को हमारे देश में एक need हो, किसी कानून को बनाने के लिए, ना वो center में आता हो, ना state में आता हो, ना concurrent में आता हो, तो वो कहां जाएगा, वो जाएगा हमारा residery list में, अवशिश शक्तियों के अंतरगत, article 248 में, यह सारा कानून कौन बनाती है, आपका Parliament बनाएगी, that means Parliament बनाएगी यह कानून, clear यह यादर ना important है, एक चीज़ important और भी है, एक ऐसे 5 सब्जक्ट हमने, 5 सब्जक्ट हमने, state list से, concurrent list में डाले थे, वो 5 सब्जक्ट जो थे आपके, वो एक amendment होई थी, protection of wildlife and animal, clear, और weight and measures, weight and measures, तो यह 5 सब्जक्ट जो हैं, आपके इस तरीके से चीज़ें करी गई थी, यहाँ पे, so this is important one, चलिए अगला कुशन बताएगे क्या कहता है, अगला कुशन बताएगे क्या कहता है, preamble of the Indian constitution, जो सविदान है, प्रस्तावना है हमारे सविदान की, तो वो बहुत ज़दा importance role play करती है, and constitution should be read and interpreted in the light of the grand and novel vision expressed in the preamble, की जो भी, मतलब हम justice provide करेंगे, जब कोई भी interpretation देंगे, वो हमें preamble के दाएड़े में रहके करनी है, प्रियम्बल में दाएड़े में रहके करने का मतलब यहां पर क्या है, क्योंकि वहां पर बहुत बड़े बड़े word है, जैसे के socialist, समाज के लिए करना है, secular किसी धर्म के उपर बात ना हो, secular मतलब पंत निर्पेक्ष, धर्म निर्पेक्ष की तरह बात करना है, integrity बना के रखनी है, unity बना के रखनी है, justice प्रवाइड करना है, social, economical, political, clear और freedom देनी है, expression की, कोई ऐसा ना हो किसी की freedom हम रोक लाएं, और liberty देनी है, equality देनी है, fraternity देनी है, यह सब चीज़े करनी है, यहाँ पे और इन चीज़ों से जो है, आपका प्रियम्बल का जो idea है, noble vision है, वो भी आपकी complete हो पाए की, तो अब बात यह है, कि यह किस case में बोला गया था, so this was in the, केशव नंदा भारती case versus union of india, 1973 के अंतरकत बोला गया था, state of care, answer number 4 is the correct answer, answer number 4, clear, और इसी केशव नंदा भारती के इसके अंतरकत, हमारा एक structure आया था, basic structure of the constitution, basic structure of the constitution, clear होगे आप लोगे को, यह basic structure of the constitution का concept है, क्या, यह हमें भी नहीं पता, लेकिन बात यह यह कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ, supreme court time to time, हमें बताती रहते हैं कि, what is basic structure, what is basic structure, clear, कोई भी चीज है, उसके अंतरकत include हो सकती है, जैसे कि, independence of judiciary की बात करूं मैं, clear, judiciary independent है, और आपका, जो constitution है, वो आपका supreme है, तो, और bicameral legislature है, so all these are things, all these things are in the, that is in the basic chapter of the constitution, clear, time to time हमें, judiciary बताती रहते हैं कि, what is the basic structure of the constitution, तो answer इस में क्या बनेगा, आपका four is the correct answer, प्रेम्बल की अगर मैं बात करता हूं, तो प्रेम्बल, प्रेम्बल की बात करें, इसका पहला नाम था, objective resolution, objective resolution, clear, 13 December 1946 को, प्रदार मंदरी, जो आला नहरु जी ने इस इसको state किया था, और इसके बाद जो है, आपका, डेट इस मेंड प्रेम्बल, objective resolution स्टार्ट होगा, फिर objective resolution के बाद, अगर मैं बात करूं, तो प्रेम्बल बना, प्रेम्बल बना, और प्रेम्बल को बोला गया था, डेट इस अ मौडरन होरोस्कोप ऑफ इंडिया, होरोस्कोप ऑफ मौडरन इंडिया, जाने के हमारे देश का, आदुनिक भारत का भविश्या है ये, ये किसे ने बोला था, ये बोला किसे था, तो इस इस बाइदा के एम मुशी, प्रेम्बल जो है, वो हमारी Soul of Constitution है, comment section में लिके बताईए, किसने बोला था, प्रेम्बल जो है, वो Soul of Constitution है, प्रेम्बल जो है, वो identity card है, identity card है, ओफ दर कॉंसिलिशन, ये दोनों statement बताईए, ये वाले, ये किसने बताये था, Soul of the Constitution किसने बताई था, और प्लस आइडेंटिटी कार्ड किस ने बताया था यह आपको बताना है चलिए जी आंसर नंबर फॉर इस दा करेक्ट अंसर नेक्स बताईगे कॉंचुशन ऑफ इंडिया ऐस बारइड इस फेडल स्टीम ओ यूनियन ऑफ स्टेट फ्रॉम विच कांट्री यह की देखे फेडर स्कीन का मतलब क्या है यहां पर पावर डी सैंटराइज है इन पावर डीवाइड है आपकी लेकिंस खिशम में सुप्रिम कौन है आपका डैडी सेंटर है सेंटर का इसा सुप्रीम वान वान लोगों को तो यह सब घृब करी है एडवाईजरी यूरिजिक्षण जो सुप्रीम कोड अडवाइस कि सको देती है आपके राश्रपती को अंडर आटिकल 143 वो कॉंसेट भी हमने कहां से लिया है कैनडा सी गवर्मन से लिया है याद रखना है अमेरिका का कॉंसेट हमने याग किया था प्रियंबल का कॉंसेट फंडामेंटर राइट का कॉंसेट जुडिशिल रिव्यू इंडिपेंडनेंस ऑफ जुडिश्री और यह सब सब्सक्राइब का कॉंसेट यह सब चीजे आइलेंट से बोरो किया है बिल्कुल सही और आइलेंट से तो हमने वह भी बोरो किया है किस तरीके से आपके मैथट क्या है एलेक्शन ऑफ प्रेजिजेंट का प्रेजिजेंट का इलेक्शन मैथट क्या है वो लिखा हुआ है यहां पे और प्लस नॉमिनेशन नॉमिनेशन जो राश्च्रपदी करते हैं राजय सभा के अंतरकत 12 लोगों को वह भी प्राब्धान हमने कहां से लि दिया है 75% हिस्सा अगला बताये है है कि इस है यह इस बताइये तो पार्ट थ्री में जो वर्द है एक स्ट्वल इनमें से वो स्ट्वल्वड का मतलब क्या नहीं है ते ए स्ट्वल मतलब वह होता है जिसमें हम बाद क מה आता होिए जब पार्लेमेंट का पार्ट होगा चीक है जब फिर गर्मोंट ऑथरटी जब गर्मोंट के कंट्रोल में जो चीज़ें रहाएं तो वह आपका स्टेट का पार्ट बन जाता है यहां पे तो इन में से कौन सा पार्ट जो है स्टेट का पार्ट नहीं होगा जो इन में से गवर्मेंट ऑफ इंडिया के कंट्रोल में नहीं होगा वो जैसे के ONGC की बात करें, तो ये तो आपका Government की इंडिया के अंदरगत आता है आपका NCERT की बात करें ये भी Government के अंदरगत आता है Legislative Assembly भी Government के अंदरगत आती है Industrial and Finance Corporation ये इंडिया का पार्ट नहीं बनेगा मतलब State का पार्ट नहीं है ध्यान रखे, तो answer number one is the correct answer Clear होगे आप लोगे को बाकी तीनों चीजे जो हैं, वो Government के अंदरगत आती है Parliament ये स्टेट के अंदरगत आती है लेकिन ये Industrial and Finance Corporation स्टेट के अंदरगत नहीं आता Clear होगे आप लोगे को Answer number a is the correct answer Answer number one Industrial and Finance Corporation Government of India के अंदरगत नहीं आता Part three को Magna Carta of the Indian Constitution भी कहते हैं Clear और Part three को Magna Carta किसे ने बोला था भीमराओं अंबेदकर जी ने बोला था याद रखे Answer number one is the correct answer Next question बताईए जितने भी बच्चों ने अंसर दिया ना वो सबने गलत अंसर दिया है वो reason क्या है जल्दबाजी में ठीक है आप समझ भी ने रहे हैं सुन भी ने रहे हैं आपको बस ABC लिखने की या लगी पड़ी है तो यहाँ पर सुन लो पर ले बात मैं क्या कह रहा हूँ Article 14 Article 14 Guarantees Equality before law and Equal Protection of law 2 Equality before law Equal Protection of law Equality before law का मतलब क्या है कि कानून के आगे सब बराबर है Equal Protection of law सब कानून सब की जो है रक्षा करने के लिए है यह सब चीज़े यह बाते हैं आपके Article 14 में करी गई थी और यह बाते करी गई हैं कि कानून के आगे सब बराबर है Within the territory All person living within the territory मतलब हमारे देश के अंतर का जो भी चीज़े आएंगी इसमें तो वो पार्ट जो है हम लेके चलेंगे इसमें The All person living within the territory of India Guarantees Equality before law Equal Protection of law Article 14 के अंतर का देखने को आपको मिलेगा So answer number 1 is the correct answer Answer number 1 यहां भे देख लिए हैं Provide for equality before law Equal Protection of law Article 19 में बात क्या करता है That is the right related to the freedom Speech, expression, assembly, movement, trade Occupation, reasonable restriction बगएरा Article 21 क्या बात करता है Right to life, personal liberty These are the golden triangle This is called golden triangle Article number 14 Article number 19 Article number 21 यह कोशन में पूछा जा सकता है कि आपके सवीधान में golden triangle किसको बोलते हैं कौन कौन से articles को बोलते हैं 14, 19, 21 को बोला जाता है This is very important Clear? एक सीज में आपको और बताता हूँ अगर आपसे paper में पूछा जाए ऐसे कौन से right हैं देखिए अगर कोई बाहर से आता है तो उसको भी right मिलते हैं ना हमारे देश में लेकिन एक ऐसे कौन से right हैं जो exclusively हमारे इंडियन के पास है कोई बाहर से आएगा भी तो उसको rights वो मिलेंगे नहीं हमारे इंडियन के right है वो अर्टीकल नमबर पंत्रह शोलांटीस उन्तव पर तीस थी आर Assault प्रुष्व लिए डा गंट्यांटीस और इंड थी आर्टीस अर्टीस अर्टीस इस आर्टीस दूट इंडियन शीजन अगला अंसर बताईए अन्टचेबिलिटी अन्टचेबिलिटी येस अन्टचेबिलिटी का जो पनिशिबल अफेंस है आपका अर्स परश्टा जिसे कहते हैं कि छूने से हमारा धर्म भरश्ट हो गया जो पहले बाते करते थे ऐसा कुछ नहीं आ आज कल ठीक है तो अन्टचेबिलिटी की बात करते हैं तो पनिशिबल अफेंस है तो ये किस में लिखा गया है सो आर्टिकल 17 में लिखा गया है और इसके लिए हमारा एक राइट भी बना दिया गया है एक्ट भी बना दिया गया है पोटेक्शन ओफ सिविल राइट एक्ट पोटेक्शन ओफ सिविल राइट एक्ट नाइकिन सवेंटी सिक्स्ए मोट भी देखी भी होगी sex के अधार पे race के अधार पे place of the birth के अधार पे है उसको discriminate नहीं किया जाएगा article 15 मूँ भी देखी भी होगी आप लोगों ने आईश्मान कुराना वाली उसमें भी यह सब चीज़े दिखाई गई है article 16 के अगर हम बाग करते हैं तो कोई भी person जो है उसको discriminate नहीं किया जाएगा अगर वो public employment लेने जा रहा है again race, religion, car, sex, birth इसी चीज़ के अधार पे नहीं किया जाएगा 17 में ने आपको बता दिया 18 number क्या कहता है abolition of titles आप नाम के आगे नाम के पीछे अपने titles नहीं लगा सकते लेकिन आप titles लगा सकते हैं कौन से अगर आपने education degree हासिल कर रखी हो जा फिर आपने मतलब सेना में कुछ हासिल कर रखा हो कोई पद पद जिता हो जैसे परमविर चक् अगें education degree जैसे doctor as engineers CA यह अपने नाम के आगे लगा लेते हैं तो obviously बात है यह आप लगा सकते हैं इसमें आप जो है equality inequality की बात नहीं करते तो answer number क्या बनेगा इसमें that is C is the correct answer article 17 Abolition of untouchability very very important part next बताइए है हमारे देश में freedom है लेकिन साथ के साथ restriction भी है वह reasonable restriction है reasonable restriction का मतलब मैं आपको बता दूँ example जैसे अभी कोरोना का काल बहुत ज़्यादा बढ़के आया था लास्ट दो तीन सालों में ठीक है तो आपने देखा होगा आपको एक जगह से दूसरी जगह पर भी जाने दिया जा रहा था डैट मेंस reasonable instruction तो आपके बार अगर आपके के लिए मतलब security के लिए हो गया तो यह किस चीज में आता है तो वाट इस इस दिस इंदा येस reasonable restriction इंदा बिल्को सही तो इस इस आप speech and expression reasonable restriction जो है आपका speech and expression में देखने को मिलता है मेली क्योंकि speech and expression का मतलब यह है कि अगर आपने कोई भी कोई भी बात कर दी यह मैंने example देके बोला है लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ movement के लिए बात आएगी speech and expression आपने अगर जो है भड़काऊ भाशन दे दिया और लोग भड़क गए और इंडिया में दंगे हो गए जब कुछ ऐसे आपने एक्सप्रेस कर दिया जो आपको नहीं करना चाहिए था और अगेन पूरी जंता बढ़क गई तो वह है आपका डेडिस speech and expression speech and expression में जो है आपका देश में यास अंसर नंबर यह आपका आर्टिकल 19 में देखने को मिलता है अगर देश की security की बात उपर मुरलेटी की बात पार हो क्लियर् ओड़क की बात पूर्ट की बात की बात ऐसरे के डियान तब नेक्स कोशन बताईए यह कोशन भी बड़ा सिंपल है और मज़ेदार है राइट टू फ्रीडम आफ रिलिजन आर्टिकल 25 उसमें हम बात करते हैं कि राइट टू फ्रीडम आफ रिलिजन है और उसके अंतरगत हम रिस्रिक्शन नहीं लगा सकते on the ground of हमारे देश में सभीधा के अंतरगत जो रिलिजन है आप उसका परचार कर सकते हैं लेकिन अगर किस चीज़ के उपर रिस्रिक्शन नहीं लगाई जाती देखिए अगर मैं बात करता हूं हेल्थ के लिए हैल्स आपको ऐसे नहीं है कि अगर आप फ्रीडम कर रहे हैं तो आप किसी के धरम के उपर पात करी आ रहे हैं मतलब उसकी हैसं के ऊपर बात आ रही है जा आपकी moral values की ऊपर बात आ रही है कुछ ऐसा नहीं कर रहे कि आपके public order नहीं होती है यह सिक्यूर्टी ओफ स्टेट के लिए नहीं होती security of state is not mentioned in the article 25 of the Constitution 25 of the Constitution में क्या लिखा हुआ है health morality और public order के लिए आपको restriction लगाई जाती है यह याद रखना answer number क्या बनेगा D is the correct answer answer number D clear होगे आप लोगो answer number D is the correct answer security of India जो है उसमें नहीं लिखा गया क्लिया चलिए अगलान से बताइए कोशें नेखें जी राइट प्रॉपर्टी वस ड्रॉप्ट फॉन लिस्ट फंडामेंट राइट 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 था राइट राइट को हमने हटा दिया था किस फंडामेंट राइट के मतलिस एक्ट के अकॉर्डिंग 44th amendment act 1978 के अकॉर्ड पहले क्या था यह फंडामेंट राइट था अब यह एक कॉंसिशन राइट बन गया है अब एक यह जो है आपका लिगल राइट बन गया है कॉंसिशन राइट इस आ मेंट पार्ट 44th amendment के अकॉर्डिंग जब हमारे देश में नैशनल एमजनसी लगती थी एक इंटरनल डिस 75 में इंद्रा गांदी जी की सरकार में लगी थी इंटरनल डिस्टरबेंस अब उसको वर्ड को चेंज करके हमने क्या डाल दिया है अब यह कारण जो है आपकी एमर्जनसी लगती है तो आम डूर्ट 44 के अकॉर्डिंग आया है क्लियर 42 अमेंडमेंट जिसे हम मिनी इंडिया भी कहते हैं अगर हम बात करें फंडामेंटल डूटी इसकी दस फंडामेंटल डूटी आड़ करी हमने और डैड़ी जड़ी सेकुलर इंडिक्रिटी वर्ड एड़ किया प्रेंबल में और 42 द्वारा जो है लोकसभा का कार्यकाल पांसाल से छे साल हो जाता है उसक 24th Amendment Act क्या कहता है गोलगनाथ केस हुआ था और उसमें बोला गया था पार्लेमेंट ने क्या बोला था कि पार्लेमेंट जो है फंडामेंट राइड को कभी भी अमेंड नहीं कर सकती यह वर्ड यूज किया गया था 24th Amendment Act 1971 में क्या बोला गया था कि पार्लेमेंट जो है किसी भी फंडामेंट राइड को अमेंड कर सकती है और इस गोलगनाथ केस की चीजों को बदला था उसने और उसने बोला था कि अमेंड तो कर सकती ही करती है लेकिर आप अंडर आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 के दोरान ज आश्टरपती के पास उसको हां करना ही होगा उसको जवाब देना ही होगा एसेंट करना ही होगा उसको तो यह बात करी गई थी आपकी डैडी जिन्दा 24th Amendment Act 1971 के अकॉर्डेंग क्लिर होगे आप लोगों को सो गाइस यह थे कोश्चन हमारे लेक्चर में I hope आपको लेक्चर यहां पर जुड़ जाएंगे मेरे साथ यहां पर 1,40,000 प्लस बच्चे जुड़े होए हैं तो बहुत साथ बच्चे यहां पर आते हैं और मैं मॉक्त टेस्ट मदर में कुछ नब यहां पर भी डालता हूं और प्लस अगेन यूट्टीब पे भी हम कुछ नब उन्या हैं और साथ लेक्चर्स पीडिया पगेरा में यहां पर आपको शेर कर देता हूं यहां पर चिक है आप मुझे इंस्टाग्राम के उपर भी फॉलव कर सकते हैं और कोई पेपर हो डाउट्स हो तो आम मुझे इमेल कर सकते हैं इस इमेल आइड के ऊपर जी सार्ट विदा फ अलपसंख्यक जिंकी संख्या कम हो कमाँ जाया औपलेशन जिनकी कम हो उनको हम अलपसंख्यक गार्ट से जानते हैं अगर हमारे सविधान की बात करें आर्टिकल आर्टिकल 30 में बूला गया है कि जो हमारी minorities हैं जो language के आधार पे जा फिर उनकी भाशा के आधार पे वो अपना school college जो है education के लिए अपना संस्था वो start कर सकते हैं तो इसलिए यह सब चीज़े जो लिखी गई है so that is the minority status तो यहाँ पे जो option है यहाँ पे अकेला word जो है religion word आ रहा है तो इसलिए इसको हम टिक क्या करेंगे religion basis के आधार पे otherwise हमारे देश में language basis के आधार पे भाशा के आधार पे और आपके religion के आधार पे जो है हम इन चीज़ों की मतलब minority की बात करते हैं तो answer number A is the correct answer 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 number A yes answer number A is the correct answer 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 number A चले जी अगला question बताइए और minorities की जो rights है वो article 29 और 30 में दिये गए है that is the cultural or educational rights के बारे में the next question is during the emergency imposed under article 352 which of the following constitutional provision stand suspended मतलब जब article 33 55 352 लगता है तो कौन सी चीज़े खतम हो जाती है पहली बात आपको पताना चाहिए article 352 बताता है हमें national emergency के बारे में national emergency तीन कारणों से लग सकती है external aggression external aggression war जा फिर armed rebellion armed rebellion सैन्य विद्रोज इसे हम कहते हैं यह armed rebellion पहले वर्ड क्या था पहले इसका वर्ड था internal disturbance इसकी जगा के उपर अंत्रिक असंतुला यह तीन कारणों से लग सकती है और तीनों ही कारण से हमारे भारदेश में लगी है external aggression 1962 इंडिया चाइना और इस 1971 इंडिया पाकिस्तान क्लियर इंडिया चाइना था और disturbance के कारण 1975 में इंद्रा गांधी जी के टाइम पे जब फक्रुदीन अली एमध वाज़ा प्रेजिटेंट उस टाइम पे यह लगी थी internal disturbance के कारण फिर हमने internal disturbance वर्ड आम डिविजन में चेंज कर दिया था 44th amendment 1978 के दो रांग वांट समझाया तो नाव दा कोशन इस कि 352 में आपके आर्टिकल कौन से सब्सक्राइब होते हैं आपके आर्टिकल सारे सब्सक्राइब हो जाते हैं एक्सेप्ट आर्टिकल ट्विंटी एंड ट्विए बीस और एक्कीस को छोड़के आपके सारे फंडामेंटर राइट जो है वाय अमदाच सस्पेंड हो जाते हैं एक चीज़ बड़ी इंपोर्टन चीज़ ये है कि अगर आपका एमर्जंसी एक्स्टरनल एग्रेशन के कारण लगेगी जा फिर आपकी वार के कारण लगेगी ध्यांसे समना अगर आपकी एमर्जंसी ए इसको फंडामेंटर राइट इज राज्या के पास ना जाए जो हमारे देश के हित में ना हो तो यह ध्यान रखना answer number C is the correct answer that is fundamental right is the right one very very important अब बात करते हैं fundamental right की fundamental right article 12 से 35 तक लिए गई हैं हमने part जो है आपका part 3 के अंतरकत आता है जिसे हम और क्या कहते हैं Magna Carta of the Indian Constitution कहा जाता है और plus fundamental right जो है हमें political democracy प्रवाइड करते हैं याद रखना क्यूंकि इसमें अगर हमारी चीज़े वाइलेट होती हैं हमारे fundamental right वाइलेट होते हैं हम जा सकते हैं रिट रिट डाल सकते हैं article 32 के according इस इंपॉर्टण वा जुदिशन रिवियू की बात करूँ article 13 में लिखा होता है जुदिस्यल रिवियू एक वर्ड होता है एक वर्ड होता है कि अगर सुप्रीम कूड अपनास कर रही है तो रिवाईस करना इस रिवाईसरी जिन के अंतर गताता है अगर अगर सब करो कि कोईचीज बोल दी है कानून लगा दिया गया है और उस कानून को बताना है कि वो Constitutional है ज़ा Un-Constitutional है सवेधानिक है ज़ा असवेधानिक है तो वो बात करता है आपका Judicial Review की करहा है अंसर इसमें ये है अमेंडमेंट प्रोसीजर की बात करें Article 368 में लिखा गया है और ये प्रोसीजर हमने लिया है साउथ अफ्रीका से और आपका पार्ट जो है पार्ट 20 में आता है ये अगर हम बात करते है डिरेक्टी प्रिंसिपल ऑप स्टेट पॉलसी की Article 36 to 51 में आते हैं ये और पार्ट 4 में देखने को मिलता है और ये चीज़ हमने बोरो कहां से करी थी आयरलेंड से करी थी और इसका जो में एम होता है सोशल एंड इकनोमिक डेमोक्रेसी प्रवाइड करना और प्रस साथ के साथ जो है आपकी वेलफेर ऑफ दा स्टेट करना ये किसके पास आता है आपका आयलेंड से डिरेक्टी प्रिंसिपल में और हमने यह जिस बोरो करी है अंसर नंबर सी इस दा करेक्ट अंसर अंसर नंबर सी तो इस आपके राइट तो आपके राइट चलिए यह एकला कोशन बताईए इनमें ऐसे कौन से राजया है जहां पे आपका पंचाइती राज सिस्टम पहली बार इंप्लिमेंट किया गया था पंचाइती राज सिस्टम की बात करें जब पंचाइती राज इंस्टिशन की बात करते हैं तो यह आपके आर्टिकल 243 ए से लेके ओ तक आपके लिखे गए हैं पहली बात दूसरा आर्टिकल 40 हमें क्या बताता है आर्टिकल 40 बताता है और्गनाइजिशन ओ विलेज पंचायत वो हमें स्टेट बना के देती है किसी भी एक गाहों के अंदर स्टेट के अंत्रगत अब बात यह है कि पहली स्टेट कौन सी थी तो डैट वाज राजस्थान और आंधरपरदेश तो अंत्रगत इसमें क्या बनेगा 1893 में इंप्लिमेंट हुआ था 29 स analysis के बना इसकिए पंचायित 11th schedule में लिखा गया है आपका जो पंचायत के बारे में और पार्ट 9 के अंदर में और उस्में village पंचायद block समती और जीला परिश्द के बारे में बात करी थी village पंचायद को फंच 10 पर ब्रमुख जो संभालते हैं और ये block समती को block पर समालते हैं jó आ परिश्द को आपके district collector जो है संभालते हैं और इन में से IPEX authority topmost authority होती है जिला परिशर जितनी सीटे रिजर्व होती है पंचायत में उसकी एक वटा तीन सीटे जो होती है विमन के लिए रिजर्व होती है यह याद रखना है आपको आर्टिकल 243 डी में लिखा गया है इस चीज़ के बारे में पांस साल के लिए चुनी जाती है ग्राम सबाब वो होती है जो ग्राम पंचायत को चुनती है डैट मिस ग्राम सबा में वो लोग होते हैं जो 18 या 18 प्लस होंगे और ग रखलान से बताइए बस लु है को ऊщंड इशिए सेंटल विजिलेंस कमिस्जन जो इस्तफे किया है अगे ओर इसके लिए संट्रेंटल विजिनेस कमिशन्रिक बिठाया गया था यह 1964 में बना था आपका और संथनम कमेटे की recommendation से और एक संथनम कमेटे इस दा संथनम कमेटे ऑन दा prevention of corruption कलियर होगे आप लोगों को तो डिस इस वेरी वेरी important point yes जी बिल्कुल तो यह है आपका डेटी सब्सक्राइब का सी option बने का correct answer अगर आप से पूछा कि इसको control करता है मनिस्ट्री कौन सी कंट्रोल करती है कोई मनिस्ट्री कंट्रोल नहीं करती यह किसी की अधीन नहीं होती इसको कौन संबालता है सारा पार्लेमेंट संबालता है और यह संतनम कमेंटी की रिकमेंडेशन से आया जैसे मैंने आपको बताया है क्लियर 1964 में and this is a statutory body parliamentary law द्वारा बनाई गई यह body है यह याद रखना answer number क्या बनेगा आपका C is the correct answer yes answer number C बिल्कुल सही statutory status इनको 2003 में मिला था 2003 में answer number क्या बनेगा C संतनम कमेटी is the correct answer संतनम कमेटी so this is in the 1964 पहली बात हो और government के corruption charges के बारे में हमें बताता है vigilance करता है and this committing on the prevention of the corruption संतनम द्वारा जो है इनको chair chair किया गया था so this is very important one यही आपका point है यहाँ पे चलेजी next question देखें स्क्रीन क्यों पर क्या गयता है members of the Rajya Sabha are elected by जो members होते हैं Rajya Sabha के वो elect कौन करता है और कैसे elect होते हैं Rajya Sabha मतलब राज्यों का संग that means this is also called the council of states this is also called the council of states Rajya Sabha की बात आपके article 80 में देखने को आपको मिलती है इसको कभी भी भंग नहीं किया जा सकता कभी भंग नहीं किया जा सकता abolish नहीं किया जा सकता, dissolve नहीं किया जा सकता और इसके जो members होते हैं उनका कारेकाल होता है 6 साल और उनके एक बटा तीन member हर 2 साल बाद जो है उनकी retirement होती रहती है अब बात करते हैं कि राज्य सभा के जो member होते हैं ये कहौन होते हैं तो मतला obviously बता है राज्य सभा मतला राज्यों का संग तो that means राज्या से चुने जाएंगे राज्या में क्या होते हैं हमारे विदान सभा जिसे हम state legislative assembly कहते हैं तो that means assembly वाले लोग इनको चुनके बेशते हैं और किस तरीके से indirect तरीके से that is indirectly elected by the elected member of state legislative assembly जाने के विदान सभा वाले लोग इनको चुनके बेशते हैं तो यहां पे answer क्या बनेगा answer number c is the correct answer that is elected member of legislative assembly तो answer इसमें क्या बनेगा आपका c option बनेगा correct answer राजय सभा के अंतरगर जो आपके member होते हैं 12 वो nominate कौन करता है आपका राश्टरपदी करते हैं और राश्टरपदी जो हैं वो कौन-कौन से field से लेते हैं cooperative society से लेते हैं literature से लेते हैं, arts से लेते हैं, science से लेते हैं और social service से लेते हैं all India service के case में अखिल भारतिय सेवाओं के case में all India services article 312 में लिखा गया है और all India services अभी क्यों कौन सी है IES है IPS है आपकी और आपकी IFS है, so all these are the all India services, कल को अगर हमने नई all India services बनानी है तो हमेशा बिल उठेगा राज्यसभा से, फिर जाएगा लोक्सभा में, फिर जाएगा राष्ट्रपती के पास पास होने के लिए और इस तरीके से all India service बनेगी इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो डील करता है आपका, yes डील करता है किसके साथ, citizenship के साथ, citizenship की अगर मैं बात करता हूँ, first of all हमारे भारत देश में single citizenship की बात आती है, ये प्रावधान हमने बिटेन के constitution से लिया है और citizenship act की अगर हम बात करें 1955 का है, part की बात करें तो part 2 में आता है और article 5 से 11 में देखने को हमें मिलता है और कौन से ministry के अंतरगा citizenship की बात आती है, ministry of home affairs के अंतरगा देखने को हमें मिलती है Now the part is citizenship कौन से act part में आता है, part 2 में देखने को हमें मिलता है, answer number 4 is the correct answer और उसके बाद अगर मैं बात करूं part 8 की तो part 8 में part 8 तो आपका नहीं बनता यहां पे yes yes part 8 is union territory union territory के बारे में बात आती है यह state government के बारे में आती है यह आती है finance contract जो भी आपकी states के बीच में होते हैं वो 12 नंबर में लिखे होते हैं yes बिलकुल सही बिलकुल सही तो answer इसमें क्या बनेगा that is 4 is the correct answer part 2 is the right one और कैसे हम जो है citizenship ले सकते हैं अगर आपका यहां पे birth हुआ हो जनम हुआ हो clear जा फिर आपने यहां पे registration कर लिया हो आके जा फिर आपने किसी property को acquire मतलब किसी दूसरे देश को acquire कर लिया हो naturalization के तरीके से कोई crime नहीं किया आप बस आप यहां पे आके रहने लगे तो natural तरीके से आप citizen बन जाएंगे और उसके बाद decent मतलब आपके माता पिता यहां के होने चाहिए इस तरीके से हम citizenship ले सकते हैं बारदेश की तो यहां पे देखे थी part 2 जो है आपका citizenship के लिए है part 6 जो है आपका state government के लिए है और उसके बाद जो है part 12 की बात करी थी finance, property, contracts and suits के बारे में part 8 is the unit territories के बारे में लिखा गया है यहां पे चले जी next question देखे क्या कहता है The largest committee of the Parliament of India सबसे बड़ी जो committee है आपकी Parliament की वो इन में से कौन सी आती है सबसे बड़ी committee जो आती है वो होती है estimate committee जिसमें 30 लोग होती है और 30 के 30 लोग लोग सबासे होती है Budget estimation लगाना पैसे का estimation लगाना वो सब कुछ estimate committee के पास होता है Estimate committee और यह जो पहली ABC की बात करते हैं तो all these are the financial committees हमारे सभीधान में Parliament में तीन ही financial committees है और तीनों की तीनों आपके option में देखने को मिल रही है और estimate committee में 30 के 30 लोग सबासे होते हैं Public account committee की बात करें तो इसमें 22 लोग होते हैं 15 लोग सबासे होंगे और साथ आपके राजय सबासे होंगे अब इन दोनों committees को A and B को इसको बोला जाता है sister committee के नाम से जानते हैं ज़र twin committee के नाम से इनको जाना जाता है इसलिए हम कहते हैं कि CAG ने घोटाला निकाला वो actually publish ये कर रहे हैं वो तो audit करने का काम है इनका इसलिए CAG को बोलते हैं the eye and ear of the public account, the guardian of the public purse ये सारे नाम उनके लिए जाने जाते हैं पब्लिक undertaking committee में भी 22 लोग होते हैं आपके 15 आपके लोग सभा से अगें साथ आपके राजय सभा से देखने को हमें मिलते हैं अगें डेली की जो डेली होती है वो इससे होती है तो answer number B is the correct answer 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 number B चलिए जी अगला answer बताईए विच और फॉलिंग इस आफ फीचर ऑफ दा प्रेजिडेंशिल फॉर्म अवड गवर्मेंट का मतलब क्या होता है देखें प्रेजिडेंशिल वर्ड की अगर हम बात करें दो तरीके की आपकी गवर्मेंट होती है एक होती है parliamentary form of the government जो के हमारे देश में देखने को मिलती है एक होती है presidential parliamentary form of the government के मतलब क्या होता है यहाँ पे जो executive होते हैं जो चीजों को लागू करते हैं They are responsible to the legislature. मतलब क्या हो गया? वो आपके जवाब देही है किसको कानुन बनाने वालों को. लेकिन presidential form of the government में क्या होता है? There is a separation of power. मतलब legislature की अपनी power है, executive की अपनी power है और judiciary की अपनी power है. तो इसमें अलग चीज़े हैं, उसमें अलग चीज़े हैं. हमारे देश में जो executive के लोग होंगे, वो कुछ आपके legislature से भी आते हैं, ज़र legislature के कुछ लोग executive में भी आते हैं, बट यहाँ पे powers different हैं, और सारे लोग different देखने को मिलते हैं. जैसे के presidential form of the government की अगर मैं बात परूँ, तो यहाँ पे head of the government कौन होता है? That is the president of India. So, यहाँ पे presidential की बात आ रही है, So, क्या है? It protects the freedom of the people. Yes, यह लोगों की freedom के बारे में, मतलब, obviously, बात रखक्राइब पर्ट करता है. It ensures the speedy execution of the policies. बिल्कुल speedy execution of the policies, जो है आपती यह ensure करी जाती है. तीसरा है, It fixes term, It fixes term stabilizes the system. बिल्कुल ये 5 साल के कारेकार है उसका stabilize करता है तो it means answer इसमें क्या बनेगा D All of these are the correct answer, all of these are the statements जो presidential form of the government में देखने को मिलती है लेकिन याद रखना paper में गलती मत करना यहाँ पे paper में बहुत आर पूचा जाता है कि what is the feature तो आप answer क्या देंगे separation of power very very important question है answer number D is the correct answer यहाँ पे देखें जी executive अलग होता है legislature से power separate होती है co equal branches मत्रा सबकी power बराबर centralization and decentralization देखने को मिलेगा federal system देखने को मिलेगा powers divided देखने को आपको मिलेगी यहाँ पे चलिजी next question देखें क्या कहता है liberalism is a symbol of liberalism is a symbol of यह question मैंने paid course में भी डाला था अपने mock test में liberalism का मतलब क्या होता है what is the meaning of liberalism liberalism का मतलब होता है आपको freedom provide करता जैसे कि अगर हम बात करें justice, equality, liberty, fraternity यह word जो आते हैं आपके कहां पे आते हैं प्रियंबल में देखने को मिलते हैं और उस प्रियंबल में liberalism वर्ड का मतलब क्या होता है तो आंसर इसमें क्या बनेगा c is the correct answer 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 number c freedom of social political and economic aspect is called liberalism चलेजी next question बताईए next question is 10th schedule of the Indian constitution deals with जो 10 वी अनिसूची है सवीधान में वो किसके साथ deal करती है पहली बात तो schedule जो होते हैं हमारे देश में किसी भी चीज के लिए governance जाने की जो शासन चलाना है आपको उस चीज के लिए आपका schedule होते हैं जब सवीधान बना था तो 8 schedule थे अब total कितने schedule है 12 schedule देखने को हमें मिलते हैं जिसमें से एक जो 10th schedule है वो है आपका anti-defection law दल बदलने के विरुद कानून की बात आती है आपकी किसमे anti-defection law में और ये anti-defection law हमने add किया गया था सवीधान के अंतरकत 52nd amendment act 1985 के दोरान और इसको आगे strong बनाने के लिए भी एक amendment हुई थी that was 91st amendment act 2003 ये देखने को हमें मिली ती जिसमें परधान मंत्री अपनी मंत्री परिशद में कितने लोगों को रख सकता है 15% of the looks of a city रख सकता है ये याद रखना so this is important one clear ये clear होगे आपके दिमाग में अब बात करते हैं कि कौन कौन से schedules हमारे सवीधान में दिये गए हैं इनके बारे में हम डिस्क्रस करतेंगे detail में यहाँ पर मैं बात करूँ अगर पहले schedule की तो union and states के बारे में आता है दूसरी बात करते हैं तो यहाँ पर salaries के बारे में बात आती है यहाँ पर चुछे की बात करें तो यहाँ पर भी schedule एरिया administration होती है जो पर असम तरिपूरा और मिजोरम की इलाके देखने को मिलते हैं सात्में की की बात करें तो यहां पे list की बात आती है जिसमें center, state और concurrent list के बारे में बात होती है आठमे की बात करें तो languages के बारे में बात आती है भाशाओं के official languages कितनी हमारे बारदेश की 22 और Hindi is not the national language, Hindi is the official language of the country जो के article 343 में लिखी गई है आपकी क्लियर होगे आप लोगो और 9th schedule की अगर हम बात करें तो that is land reform, जमिदारी प्रथा खतम करी गई थी और validation of the certain act, validation of certain act यह बात करी गई थी यहां पे clear and this is in the first, this is by the first amendment act 1951 और 10th की बात करते हैं तो यह anti-defection law की बात करी गई थी यहां पे again 52nd amendment act 1985 और इसको strong बनाने के लिए आगे amendment 91st amendment act 2003 जो मैंने आपको भी समझाया था 11 में के लिए थी आपकी 73rd amendment act 1992 जो की implement हुई थी 93 में 29th subject की उपर कानून बना सकती है आपकी पंचायत बार्मा schedule जो बात करता है that is municipality 74th amendment act 1992 इंप्लिमेंट हुई थी आपकी 93 में clear और जो है 18 subject की उपर कानून बना सकती है municipality so all these are the आपके पूरे के पूरे बारा schedule चलिए नेक्स कोशन देखे क्या कहता है नेक्स कोशन देखे जी फड़ा फड़ा अंसर दीजे स्क्रीन पे तो whom does the public account committee submit its report अपनी रिपोर्ट जो है वो किसको पेश करता है येस बताइए public account committee जो है आपकी 1921 में आपकी पेश करी गई थी बिल्कुल public account committee जो है आपके ये कर क्या देते हैं ये कर देते हैं आपके प्रॉपर तरीके से मतलब जितने भी government के account होते हैं उनको audit करते हैं उनकी report बनाते हैं कहां पे खर्चा हुआ कहां पे नहीं हुआ clear हो गया so public account committee जो अपनी report होती है वो राष्टपदी को देते हैं और राष्टपदी आगे Parliament में वो चीज़ को पेश कर देते हैं येस बिल्कुल सही बिल्कुल बिल्कुल अभी हमने बात करी थी public account committee के बारे में येस जी clear हो गया so answer में क्या बनेगा the president of इंडिया और president of इंडिया आगे किसको दे देते हैं Parliament में वो पेश कर देते हैं तो answer number क्या बनेगा आपका yes B is the correct answer जी चलिए अगला कोशन देखिए public account committee मतलब क्या है delivery करती है public services or by the government और ये government के accounts को audit करते हैं मतलब क्या करता है और क्या जो ensure करता है कि पार्लेमेंट का control जो की government के expenditure के हुआ और ये responsible है कि जो भी आपकी semi autonomous autonomous body है उनके accounts को भी scrutinize करें उनके accounts को भी देखें ये सब चीजें इसमें देखने को मिलती है चले जी अगला देखिए नेक्स कोशन देखिए फड़ा फड़ वो तो ठीक है यार 15 members लोकसभा के साथ में राजय सबगी अभी मैंने इसको दिसक्स करने का मतलब नहीं बनता था चले जी नेक्स कोशन देखिए जी क्या गयता है दा एक्स कोशन इस चलिए दा नेक्स कोशन इस अंडर दा कॉंसिट ऑफ इंडिया पहली बात तो एक वर्ड है यहां पे गार्जिन वर्ड बोला है गार्जिन मतलब देख रेक करने वाला हमारे सविधान का गार्जिन कौन है डाड़े सुप्रेम कोट जाने के जुडिश्री अगर सुप्रेम कोट नहीं आता तो चीफ जसिस ऑफ इंडिया आ जाएगा तो इस तरीके से कोट सा जाएगा तो ऑबिसली बाता सबका गार्जिन कौन है हमारा जुडिश्री है कोट समझाया निया पालिका हूँ इस दा गार्जिन ऑफ दा कॉंस्टिशिशन सविधान के अंदर ही तो लिखी गई है फंडामेंटल डूटीज फंडामेंटल राइट्स यह सब चीज़े तो गार्जिन हमारा कौन हो गया जुडिश्री बड़ा सिंपल कोशन है देखे मैं आपको हमेशा बदाता हूँ कि जब भी पेपर में कोशन आता है आप लोगों को तो हमेशा लगता है बहुत इजी है लेकिन पॉलिटी में ऐसी चीज़े होती है अगर आ आपका विधान के अंतरगत सुप्रीम कोट है चलिए अंसर बताईए नेक्स्ट बताईए भी लिए ग्Most कोशन के इंडियन यह बड़ा सिंपल सा गोश्य ट्विशन है आप लोगो को लेकिन इस कोशन का तो रट्टा मारना है तो इसका पर सिब्स्त्रिया आया हुआ है अगला देखे जी यह कोशन आप बताए कमेंट सेक्शन में अभी बताओ फट फट यह तो ऑरड़ी हम डिसकस कर चुके हैं कि राजय सभा की सीड्स के बारे में कहां पे लिखा गया है कौन से स्केडूल में लिखा गया है नाइन स्केडूल की बात करूं तो जम इंप्लिमेंट हुआ था नाइन्टी थ्री में टूंटी नाइज सब्जक्ट के उपर कानून बना सकती है पंचायत फिफ्ट स्केडूल स्केडूल एर्या की एड्मिस्टेशन के बारे में बात आई थी यहां पे और अंसर इसमें क्या बनेगा फॉर स्केडूल इस दा करे चलिए आगे देखते हैं कि एवरी पंचायत अनलेस सूनर डिजॉल अंडर एनी लॉफ और दा टाइम बिंग इन फो शेल कंटिन्यू फॉर कितने टाइम तक वो कंटिन्यू रह सकती है अगर बीच में ही कि यस अगर बीच में ही वो अपना जो है काम कर दे ऐसे बदब कितने टाइम के लिए जो है करी जाती है so that is the five years पांच साल के लिए बड़ा सिंपल सा कोशन आये तो पंचायत पांच साल पंचायत के बारे में सब कुछ पढ़ चुकी है पंचायत में बस एक यह चीज़ याद कर लेना इनके election पंचायत और मुन्सिपलिटिक कांसिल उनके election करवाता है वह अंसर नंबर सी चलिए अगला अंसर बताईए पांच साल कि नेक्स्ट कोशन देखिए जी फूवाज चेर मैं नहुता सेकंड बैकवर्ड क्लास कमिशन सेकंड बैकवर्ड क्लास कमिशन के चेर परसन का नाम बताना है क्या बनेगा देखिए अ बीपी मंडल और बैकवर्ड क्लास कमिशन बनाना आर्टिकल 340 में लिखा गया है कि राष्टपती जब भी चाहें इस तरीके की बात वो कर सकते हैं तो अंसर नंबर A is the correct answer अंडर दा चेर्मेंशिप ऑफ काका के लेकर देन उसके बाद बीपी मंडल और यहां पर अगर मैं बात करूं जोतिवा फूले जी तो यह वो हैं सत्या शोजक समाज के संस्तापक जिन्हों ने एक पुस्तग लिखी थी डैडी जुलाम गिरी और विमेन एजुकेशन को बह दर्म को फॉलो भी किया था इन्होंने मूख नाइक पेपर भी जो है आपका लिखा हुआ है इन्हें ने बीम राव अमबेदकर जी ने बीम राव अमबेदकर जी इस फर्स लॉव मिनिस्टर आफ इंडिया डाफ्टिंग के चेर परसन आर्किटेक्ट आफ इंडिन को बु इन्हें से आर्टिकल जो बताता है हमें Re-election to the post of the President of India मतलब हम राष्टर पदी का Election करवा सकते हैं election करवाना लेकिन उसका re-election करवाना वो किसमें लिखा हुआ है re-election की अगर मैं बात करता हूँ तो article 57 में लिखा गया है otherwise election की बात करें तो article 54 में ध्यां से समयना 54 में elections के बारे में लिखा गया है clear और 57 में re-election के बारे में यहां पे लिखा गया है याद रखें very very important part है 52 में president के बारे में 53 में जो भी executive power होंगी वो राष्टपती के नाम पे ली जाएंगी और 55 में किस तरीके से election होगा राष्टपती का और कितने साल के लिए चुना जाएगा 5 साल के आपको पता है 58 में उसकी qualification के बारे में लिखा गया है तो यहां पे जो अंसर बनेगा वो बनेगा 57 अंसर नंबर क्या बनेगा डी क्योंकि यहां पे वर्ड है reelection अगर election होता तो यहां पे 54 आपका बन जाता clear हो गया आप लोगों को यह याद रखना है आपकी यह किस ने हमें बताई थी त्री यह अभी हमने डिसकस भी किया है वह बताई थी बलवांतराई कमेंटे की रिकमेंडेशन से 1957 में बैठी ती यह शोकर मैता ने टू टियर बताया था 1977 में पैटी थी इन्होंने बताया था कि ब्लॉक समधी को आप abolish कर दिया जाए इसके अंदरगत बात करी गई थी और GVK RV Rao की बात करते है तो 1985 में ये कमेटी पैटी थी 1985 में और उसके इलावा अगर मैं LM SINGHVI जी की बात करता हूँ तो that कमेटी is in the 1986 PAPER में जब ये QShine आता ना आपको match at the Falling में आ जाता है जब ये PAPER में पूछ लिए जाता कि अच्छा ये बताओ कि इनकी कमीटी पहले कहुंसी थी दूसरी कहुंसी थी इस तरीके से वसका ये स्ती कर सो फ में क्या बनेगा आपका ये ज्दिन भी इटियर सब्सक्राइब करनात्क में क्लियर या अभी के लिए बात कर रहे हैं अंधराप्रदेश में हैं बिहार में है और यूपी में है तो यह च्रेट के अंतरगाँ देखने को आपको मिलती है लैस्टेटिव काउंसिल तो कहां पे कहां पर है यह पूछा है तो करनाटक में भी है तमिलाटों में तो नहीं है केरल में भी नहीं है और आंदरप्रदेश में है मतलब 1 & 4 दूनों आपके option बनेगे 1 & 4 is the correct answer legislative council को बनाना article 69 में लिखा हुआ है ध्यां से समयना create करना मतलब बनाना ठीक है abolish करना मतलब खदम कर देना ये हम कर सकते हैं article 169 द्वारा बट ध्यार रखना इसको कभी भी हम dissolve नहीं कर सकते कभी भी dissolve नहीं कर सकते क्योंकि ये permanent house है आपका थाई सदन देखने को हमें मिलता है कौन council और article 169 के दौरान जो है हम इसको create और abolish कर सकते हैं कैसे आपकी जो assembly है assembly ये bill पास करेगी अगर assembly ने इस bill को special majority से पास कर दिया विशेश बहुमत मतलब दो बटा तीन से पास कर दिया तो obvious वी बात है इसके बाद ये जाएगा parliament के पास parliament जो है आपका simple majority से साधारन बहुमत से 50% plus 1 से जो है इस bill को pass कर देगा और आपका that means council बना भी जाए सकती है और खतम भी करी जा सकती है अगर बन चुकी है तो उसको हम dissolve नहीं कर सकते ये द्यान रखना पॉइंट समझाया तो इसका answer क्या बनेगा one and four is the correct answer और जितने भी council के अंतरकत member होते हैं उनकी एक पड़ा छे members को nominate कौन करता है governor nominate करता है और वो होते हैं corporate society literature arts science और social services ये लोग होते हैं ये याद रखना तो one and four is the correct answer one and four चले जेगरा से बताइए अगर no confidence motion की बात करी जाए और दूसरे non confidence motion की बात करी जाए तो उनमें कारेकाल कितना होता है उनमें difference कितना होता है देखें पहली बात तो no confidence motion या confidence में 100 सीटे हैं तो आपके पास 51 सीटे होनी चाहिए अगर आपके पास 200 सदन में 200 सीटे हैं तो आपके पास 101 होनी चाहिए That means 50% प्लस 1 सीटे जिसके पास है तो वो majority में है अगर opposition सरकार ये चलाती है कि हाँ आपके पास वो सीटे नहीं हैं तो obviously बात है no confidence motion पास हो जाता है अगर opposition सरकार में ये 50 लोगों द्वारा स्टार्ट होता है 50 लोगों द्वारा स्टार्ट होता है लोगसवा में ही स्टार्ट होता है अगर ये पास हो जाए तो क्या होती है जो running government होती है जाने कि council of minister मंतरी परिशद इसको क्या करना पड़ता है resign करना पड़ता है ये याद रखना clear और ये कारेकाल जो होता है month कितने difference होता है 6 महिने मतला 6 महिने के पहला और दूसरे के बीच में maximum 6 महिने का gap आपका होना चाहिए अब बात ये है कि ये लिखा कहां पे गया है तो ये rule 198 of rule of procedure में लिखा गया है ये याद रखना इस confidence no confidence motion के बारे में यहां पे लिखा गया है तो answer इसमें क्या बनेगा C is the correct answer 6 month is the right one अब 6 month से मेरे दिमाग में दो question आते हैं Parliament को राष्टरपती मिलते हैं तो उनकी meeting में भी 6 महिने का ज्यादा से ज्यादा difference नहीं हो सकता और एक bill की life भी कितनी होती है 6 महिने होती है उसके बाद deadlock हो जाता है राष्टरपती चाहे तो deadlock को तोड़ने के लिए समन कर सकते हैं बुला सकते हैं और उसकी सबा में speaker of the log सबा जो है chair person होते हैं याद रखना answer number 3 is the correct answer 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 number 3 तो ये बहुत सारी non confidence motion जो है आपके चलाये गए हैं और पहला 63 में चलाया गया था ये याद रखना clear so guys ये थे आज के lecture के अंदर question I hope आपको lecture अच्छा लगा होगा lecture अच्छा लगा है तो like और share कर देजिए बाकी updates आपके telegram channel के ऊपर आपको मिलेंगे डॉक्टर विपन गोईल के नाम से और यहाँ पे मेरे साथ 140,000 प्लस बचे जुने होए हैं तो आप भी आके जूड सकते हैं आप मुझे Instagram के उपर भी follow कर सकते हो यहाँ पे और कोई exam paper doubts हैं आप मुझे यहाँ पे send कर सकते हैं अगर क्लास अच्छी लगी है तो इसको like करना चैनल को subscribe करना और हमें motivation आप लोगों के like और चैनल को subscribe करने से आती है अगर आपको अच्छा लगता है कि हाँ PCSR की आपकी help कर रहा है exams की preparation में तो comment section में लिखके बताना और दूसरी बात यह है कि अगर आप किसी और class की भी marathon चाते हैं तो वो भी आप मुझे comment section में लिखके बताना तो मैं और भी marathon इसमें plan कर दूँगा आप लोगों के लिए और चाहिए हमारी history की class हो हमने history की plan करी है चीक है और हमने science की marathon में ने plan करी थी तो आपको और भी marathon मिलती चली जाएंगी अगर आप मुझे comment section में लिखके बताएंगे तो आप जो है बस पढ़ें और मैं पढ़ाऊंगा और मिलके दोनों का जो है सपना सफल होगा हमारा channel गुरो होगा और आपकी selection होगी that's it clear so thank you so much guys all the very best for your exams good luck take care bye bye jack in